मोटिवेशनल हिंदी ओडियो बुक सिरीज के अंतरगत प्रस्तुत है प्रसिद अंतराष्टिय लेखक सीव खेरा दुवारा रचित अंग्रेजी पुस्तक यू कैन वीन का हिंदी अनुवाद जीत आपकी यह किताब आपको मदद करेगी यह सब करने के लिए अच्छी सोच के साथ कदमों पर विशेष्था हासिल करके पुद में आत्मिस्वास लाएं अपनी कमजोडियों को फुवियों में बदलकर सफलता हासिल करें सही कारण के लिए सही कदम उठाकर अपनी ख्याती को बढ़ाए प्रस्तितियों को अपने उपर हावी होने देने के बजाए उन पर काबू करना सीखें अपने आसपास के लोगों के साथ प्रसपर मान सम्मान बढ़ाकर आस्ता और विस्वास को बनाए अपनी रुकाउतों को हटाकर असरदार कदमों पर विसेशता हासिल करके पुद में आत्विश्वास लाए अपनी कमजोडियों को फुवियों में बदलकर सफलता हासिल करें सही कारण के लिए सही कदम उठाकर अपनी ख्याती को बढ़ाए प्रस्तितियों को अपने उपर हावी होने देने के पजाए उन पर काबू करना सीखें अपने आसपास के लोगों के साथ प्रस्पर मान सम्मान बढ़ा कर आस्था और विस्वास को बनाए अपनी रुकाउतों को हटा कर असरदार बने उस तक शुरू करने से पहले आपसे अनरोध है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक एवं सेयर अवस्य करें तो आईए शुरू करते हैं जीत आपकी जीतने वाले कोई अलग काम नहीं करते वे हर काम को अलग धंग से करते हैं अधियाए एक नजरिये की अहमियत Importance of Attitude सकारात्मक नजरिया अपना है Building a Positive Attitude एक आदमी मेले में गुबारे बेचकर अपनी गुजर बसर करता था उसके पास लाल, नीले, पीले, हरे, चारो रंग के गुबारे थे जब कभी उसकी बिक्री कम होने लग थी तब वह हिलियम गयस से भरा एक कुबारा हावा में छोड़ देता था बच्चे उसे उड़ता देखकर वैसा ही उड़ने वाला कुबारा पने के लिए मचल ऊड़ते बच्चे उससे गुबारा खरीते और इस तरह उसकी पिक्री फिर से बढ़ जाती दिन भर यही सिलसिला चलता रहता एक दिन वह आदमी बजार में खड़ा गुबारा बेच रहा था अचानक उसे महसूस हुआ कि पीछे से कोई उसका उरता पकड़ कर खीच रहा है उसने पीछे मुर कर देखा तो एक छोटे से बच्चे को खड़ा पाया उस बच्चे ने गुबारे वाले से पूछा अगर आप काला गुबारा छोड़ेंगे तो क्या वह भी उड़ेगा बच्चे की बात उसके दिल में लगी और उसने प्यार से जवाब दिया बेटे गुबारा अपने रंग की वज़ा से नहीं उड़ता बलकि उसके अंदर क्या है इस वज़ा से ही वह उपर जाता है ठीक यही बात हमारी जिन्दगी पर भी लागू होती है कीमती वह चीज है जो हमारे अंदर है और वह चीज जो हमें उपर की ओर ले जाती है वेक्ति कमपनिया या देश दूसरे के मुकाबले ज़्यादा काम्याब क्यों होते हैं यह कोई राज नहीं है ऐसे लोगों के सोचने और काम करने का तरीका ज़्यादा असरदार होता है यह लोग सीख चुके हैं कि अपने सबसे कीम्ती संसाथनों यानि लोगों में पुंजी की लगा कर काम और को असरदार कैसे बनाया जाय या लोग ही उनकी सबसे बड़ी पुंजी है मेरा यकीन है कि किसी इंसान संसा या देश की काम्याबी उसके लोगों की कूबियों यानि क्वैल्टी पर निर्वर करती है मैंने दुनिया भर की बड़ी कमपनियों के बड़े उनसे एक सवाल पूछा अगर आपके हाथ में जादू की छड़ी हो और एक चीज बदलनी हो जो आपको अपने काम में बेहतरी और लाब दिलाए तो वह क्या चीज है इसका सब का जवाब एक जैसा था सबने कहा कि अगर लोगों का नजरिया बेहतर हो काम करने की ख़ाई से भरा हो तो वे बिल्कुल मिल जूल कर काम करेंगे इससे नुकसान कम होगा वफादारी बढ़ेगी और आम तोर पर कमपनिय में लगन से काम करने का एक माहूल बन जाएगा हारवर्ड युनिवर्सिटी के विलियम जेम्स का कहना है मेरी पीठी की सबसे बड़ी खोज या है कि इनसान अपने नजरिये में बदलाव लाकर अपनी जिन्दगी को बेहतर बना सकता है तजुर्बे से पता चलता है कि किसी भी बेवसाय का सबसे जरूरी और कीमती संसाथन इनसान होता है इसकी अहमियत तो पुंजी और मसीनों से भी जादा होती है पर बदकिस्मती से यह सबसे जादा बेर्थ या बेकार चला जाता है आदमी ही आपकी सबसे बड़ी पुंजी या सबसे बड़ा बोज हो सकते हैं खुबियों से भरे लोग TQP Total Quality People बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम में जैसे Customer Service, Selling Skills और Strategic Planning के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि इन सारे बड़े प्रोग्राम के सामने एक ही चुनोती है ये प्रोग्राम तब तक काम्याब नहीं होते जब तक इनकी सही बुनियाद ना हो और इनकी सही बुनियाद है TQP यह TQP क्या है इसका मतलब है Total Quality People यानि वे लोग जो अच्छे चरित्र वाले इमांदार नेतिक मुल्यों और सकारात्मक नजर ये वाले होते हैं मुझे गलत न समझें आपको दूसरे सारे प्रोग्रामों की जरौत है मगर वे तभी सफल होंगे जब आपकी नीव सही होगी और वह नीव है TQP एक उदारन के तोर पर कुछ ग्राहक सेवा प्रोग्रामों में भागीदारों को महरबानी और सुकरिया जैसे लफजों का इस्तमाल करने के साथ ही खड़ितारों के सामने मुस्कुराने और हाथ मिलाने की बात सिखाई जाती है लेकिन जोटी मुस्कान व्यक्ति का साथ कवतक देगी अगर उसके दिल में सेवा करने का जजबा ही न हो और फिर लोग ऐसी जोटी मुस्कान को बड़ी असानी से भाव लेते हैं यदि मुस्कान जोटी है तो लोग उससे चिठ जाते हैं मेरे कहने का मकसद या है कि असलियत का होना दिखावे से ज्यादा जरूरी है न कि दिखावा इसमें कोई सक नहीं है कि महरबानी, सुक्रिया, मुश्कराना अब वगरा बेहत जरूरी है मगर याद रखें कि अगर सेवा की भावना हो तो ये सब फुद बखुद बहुत असानी से आ जाते हैं मसुहूर फ्रेंड चिन तक बिलेज पासकल के पास एक आदमी आया और कहने लगा कि अगर मेरे पास आप जैसा दिमाग हो तो मैं एक बहतर इंसान बन सकता तब पासकल ने जवाब दिया एक बहतर इंसान बनो तुम्हारा दिमाग फुद बखुद मेरे जैसा हो जाएगा केलगेरी टावर की उचाई एक सो नब्य दसमलब आठ मीटर और वजन दस हजार आठ सो चौरासी टन है पुल वजन में तकरीबन 60 फिस्दी यानि 6,349 टन हिस्सा जमीन के अंदर है इससे जाहिर है कि जितनी बिसाल इमारत होगी उतनी ही मजबूत उसकी बुनियाद होगी जिस तरह मजबूत इमारतों के लिए मजबूत बुनियाद की जरुरत होती है उसी तरह सफलता के लिए भी एक मजबूत बुनियाद की जरुरत होती है और वह बुनियाद है आपका नजरिया सफलता में आपके नजरिये का हिस्सा हरवर्ड युनिवर्सिटी दुबरा की गई एक स्टेटी में पाया गया है कि जब कोई व्यक्ति नौकणी पाता है तो उसमें 85 फिजदी हिस्सेदारी उसके नजरिये की होती है और बाकि के 15 फिजदी में उस व्यक्ति की smartness और काम की जानकारी सामिल होती है हैरत की बात तो यह है कि पठाई पर खर्च होने वाली पूरी की पूरी यानि सत परतिसत रकम इसी स्मार्टनेस पर खर्च की जाती है जबकि सफलता में उसकी हिस्सेदारी सिर्फ 15 फिजदी है यह किताब सफलता के बाकी 85 फिजदी के बारे में ही है अंग्रेजी भासा में एटिचूड सबसे महतपूर्ण लव्ज है जिंदगी के हर हिस्से में इसका महतव है चाहे वह आपकी जिंदगी हो या फिर आपकी बेफसाई की जितगी क्या एक अफसर अच्छे नजरिये के बगएर एक अच्छा अफसर बन सकता है अच्छे नजरिये के बगएर क्या कोई विद्यार्थी अच्छा विद्यार्थी बन सकता है क्या माबाब, गुरू, दुकांदार, मालिक और करमचारी अच्छे नजरिये के बिना अपने काम में अच्छे हो सकते हैं चाहे आप किसी भी छिद्र में काम कर रहे हों काम्यावी की बुनियाद एक ही है और वह है आपका नजरिया अगर आपका नजरिया काम्याब और लक्ष प्राप्ति के लिए इतना ही महत्कुन है तो क्या आपको जिंद्गी के परती अपने नजरिये को जाचना नहीं चाहिए क्या खुछ से यह नहीं पूछना चाहिए कि आपका नजरिया आपके मकसद पर किस हद तक असर डाल सकता है। हीरों से भड़ा खेत। अफरिका में एक खुस और संतुष्ट किसान रहा करता था। वह खुस था क्योंकि वह संतुष्ट था। और संतुष्ट था क्योंकि वह खुस था। एक दिन उसके पास एक ग्यानी वेक्ति आया जिसने उसे हीरों की आहमियत और उनकी ताकत के बारे में बताया ग्यानी वेक्ति ने कहा अगर तुम्हारे पास अंगुठी के जितना भी हीरा हो तो तुम अपना एक सहर खरीज सकते हो और अगर तुम्हारे पास मुठी के बराबर का हीरा हो तब तो तुम सायद अपने देश के ही मालिक बन सकते हो ऐसी बातें किसान को बता कर वह ग्यानी विक्ती चला गया उस रात किसान बिल्कुल नहीं सो सका वह नाखुस और असंतुष्ट हो गया वह नाखुस था क्योंकि वह असंतुष्ट था और असंतुष्ट इसलिए था क्योंकि नाखुस था अगले दिन सुबा उसने अपने खेतों को बेचने का बंदोबस्त किया और अपने घरवालों की देखवाल का इंजाम करके वह हीरों की कोज में निकल पड़ा पूरे अफरिका में वह गूमता रहा लेकिन कुछ न मिला सारे यूरोप का चक्कर लगाने के बाद भी उसकी खोज पूरी नहीं हुई जब वह एस्पेन पहुँचा तब तक वह भवनात्मत सारीरिक और आर्थिक कमी से बिलकुल तूट चुका था उसकी हिम्मत इतनी ज़्यादा तूट गई थी कि उसने वार्सी लोना नदी में खूद कर खुद कुद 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 कर ली उधर जिस बैक्ति ने उसके खेत खरीदे थे एक बार जब वह खेतों से गुजरने वाली एक नहर से अपने उटों को पानी पिला रहा था तो नहर की दूसरी किनारे पर सूरज की रोशनी जैसे ये एक पत्थर पर पड़ी तो इन धनुस की तरह साथ रंग जगमगा उठे उस बैक्ति ने सोचा कि यह पत्थर बैठक में सजाने के काम आएगा और वह उसे उठा कर घर ले आया और बैठक में सजा दिया उसी दो भर वह ग्यानी बैक्ति फिर वहां आया उसकी नजर जगमगाते पत्थर पर पड़ी तो उसने पूछा कि क्या हाफीज वापस आ गया है नए मालिक ने जवाब दिया नहीं लेकिन आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं तब ग्यानी बैक्ति ने जवाब दिया वह सामने पत्थर हीरा है मैं देखते ही पहचान जाता हूं नए मालिक ने फिर कहा नहीं वह सिर्फ एक पत्थर है मैंने उसे नहर के पास से उठाया है चलिए मैं आपको दिखाता हूं वहां ऐसे बहुत सारे पत्थर पड़े हैं वे दोनों गए और पत्थरों के कुछ नमुने हुए थे इस कहानी से क्या सबक मिलता है इस कहानी से पांच सबक मिलते हैं एक जब हमारा नजर्या सही हो तब हमें एहसास होता है कि हम सब हीरों की खानों पर चल रहे हैं जो अक्सर हमारे पैरों के नीचे होते हैं हमें इसके लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं है जरूरत है तो सिर्फ इसे पहचानने की। दूसरी और घास हमेशा हड़ी दिखती है। तीन जैसे हम यह सोचते हैं कि दूसरे का आस्थान हासिल करके हमें खुसी होगी, उसी तरह दूसरे भी यही सोचते हैं कि हमारा आस्थान पाकर उन्हें भी खुसी मिलेगी। इसी ख्वावी सोच को लेकर लोग अदला बदली को तयार रहते हैं चार जब लोग मोके को पहचान नहीं पाते तो अवसर का खट-खटाना उन्हें सोर लगता है पांच एक मोका दोबारा नहीं खट-खटाता दूसरा मोका अच्छा या बुरा हो सकता है लेकिन वो नहीं होगा जो पहले था इसलिए सही फैसला करें समय पर चलना और करना बहुत आमियत रखता है डेवीड और गोली यत डेवीड और गोली यत की कहानी हम सभी जानते हैं एक राक्षस था जो गाउं के बच्चों को डराता धमकाता और परिसान करता था एक दिन 17 साल का एक गरड़िया अपने भाईयों से मिलने आया और पूछा कि तुम लोग राक्षस से लड़ते क्यों नहीं हो भाई बहर डरे हुए थे उन्होंने जवाब दिया क्या तुमने देखा नहीं कि वह इतना बड़ा है कि उसे मारा नहीं जा सकता है तब डेवीड ने जवाब दिया नहीं ऐसी बात नहीं है कि वह इतना बड़ा है कि उसे मार नहीं सकते बलकि वह इतना बड़ा है कि उसे मारो तो चूक नहीं सकते बाकि सब इतिहास है हम सबी जानते हैं कि क्या हुआ डेवीड ने गुलेल से ही राक्षस को मार डाला राक्षस वही था लेकिन उसके बारे में डेवीड का नजरिया अलग था हमारा नजरिया इस बात को तेक करता है कि हम हार को किस तरह देखते हैं सकारत्मक सोच वालों के लिए हार सफलता के लिए एक सीड़ी हो सकती है तो नकारत्मक सोच वालों के लिए यह रास्ते की बाधा हो सकती है अच्छी संस्थाओं की पहचान तनखाओं और काम के हाला से नहीं मापी जाती बलकि उनकी पहचान तो एहसास नजरिया और आपसी संबंधों से मापी जाती है जब करमचारी कहते हैं मैं यह काम नहीं कर सकता तो इस बात के दो मुमकीन मतलब हो सकते हैं क्या वे यह कह रहे हैं कि उन्हें काम करना नहीं आता या वे काम करना नहीं चाहते अगर उन्हें यह काम करना नहीं आता तब तो उन्हें ट्रेनिंग की जरुवत है अगर वे यह कहते हैं कि काम करना नहीं चाहते तो यह उनके नजरिये का मुद्दा हो सकता है यानि वे परवाह नहीं करते या यह वसूलों का मुद्दा हो सकता है यानि वे सोचते हैं कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए संपुर्णता का रास्ता मैं संपुर्णता की सोच में यकीन करता हूँ हम सिर्फ एक हाथ या पैर नहीं है बलकि पूरे एक इनसान है पूरा आदमी काम पर जाता है और वही पूरा आदमी लोटकर घर आता है हम घर की परिसानियों और मुश्किलें दफ्तर में और दफ्तर की मुश्किलें घर में ले आते हैं जब हम घर की मुश्किलें दफ्तर में ले जाते हैं तब क्या होता है हमारा तनाव बढ़ जाता है और काम की छमता कम हो जाती है उसी तरह दब्तर और समाज की मुश्किलों का असर हमारी जिन्दगी के हर पहलू पर पड़ता है इसमें से किसी एक मुद्य पर जिम्मेदारी के साथ एक समझदार बेक्ति के रूप में सोच विचार करें इसे परिवारिक जिन्दगी या अपने काम या अपनी सरकार या अपनी दुनिया पर लागू करके देखें यह सही साफ और ठोश साबित होगी हमारा नजरिया तरह करने वाले कारक क्या हम नजरिया लेकर पैदा होते हैं यह उम्र के साथ विक्सित होता है वे कौन से कारक हैं जो हमारा नजरिया बनाते हैं अगर अपने माहोल की वज़ा से जिनकी की परती आपका नजरिया नकारात्मक है तो क्या आप इसे बदल सकते हैं हमारे नजरिये का जादतर हिसा हमारी कच्छी उम्र के दोरान ही रूप ले लेता है मुखी रुप से ये तीन कारक हमारे नजरिये को तै करते हैं एक माहूल यानि इनवरामेंट दो तजर्बा यानि एक्सपेरियेंस तीन सिख्छा यानि एजुकेशन हमें इन तीन नजरिये को इज तिरी इज कह सकते हैं आईए अब अलग-अलग इन तीनों पर नजर डालें एक माहूल माहूल नीचे लिखी बातों से बनता है घर सकारात्मक या नकारात्मक असर साथियों का दबाव मदद करने वाले या ज्यादा मीन मेख निकालने वाले या आलोचक सुपरवाजर मीडिया टेलिविजन अखवार मेगजीन रेडियो फिल्मे सांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी धार्मिक प्रिष्ट भूमी परंपराएं और आस्थाएं समाजिक माहूल राजनेतिक माहूल ये सारे माहूल मिलकर एक तहजीब बनाते हैं चाहे घर हो या दबतर हो या देश हो हर किसी की अपनी तहजीब होती है क्या आपने कभी इस बात पर गोर किया है कि जब आप किसी दुकान पर जाते हैं वहां का सेल्समेन अदब वाला होता है और वहां का सुपरवाजर और मेनेजर और मालिक भी अदब वाले होते हैं लेकिन जब आप दूसरी दुकान पर जाते हैं तो पाते हैं कि वहां हर कोई बड़ा रुखा और बदतमीज है आप किसी के घड़ जाते हैं तो वहां बच्चों और उनके माबाप सभी को अच्छा विभार वाला तमीज वाला और ख़याल रखने वाला पाते हैं जब आप दूसरे घर में जाते हैं तो वहां के लोगों को आपस में उत्ते बिल्लियों की तरह लड़ते जगरते ही पाते हैं जिस देश की सरकार और राजितिक माहुल में इमंदारी होती है वहां के लोग भी आमतोर पर इमंदार, मददगार और कानून का बालन करने वाला होता है इसका उल्टा भी उतना ही सच है जिस तरह बैमान और भरष्ट माहुल में एक इमंदार आदमी का जीना मुस्किल हो जाता है उसी तरह इमंदारी से भरे माहूल में बैमान बेक्ति को मुस्किल होती है अच्छे माहूल में मामूली करमचारी की भी काम करने की सकती बढ़ जाती है जबकि घटिया माहूल में अच्छा काम करने वाले की कारचमता गिर जाती है किसी भी जगह ताजीम उपर से नीचे आती है नीचे से उपर कभी नहीं हमें पीछे मुड़कर देखना चाहिए कि हमने अपने लिए और अपने आसपास के लोगों के लिए कैसा माहूल बनाया है घटिया माहूल में अच्छे बेवार की उम्मीद करना भी मुश्किल है जहां कानून का ना होना ही कानून बन जाता है वहां इमंदार नागरी भी चोर उचक्के और बैमान हो जाते है क्या यही वह समय नहीं है जब हमें जानना और परक्ष्णा चाहिए कि हम किस माहूल में है या हमने अपने लिए और दूसरों के लिए कैसा माहूल बनाया है दो तजुर्बा जिंदगी में लोगों से और हालस से जैसा हमारा अनुवव होता है उसी के अनुसार हमारा वेभार बदलता है अगर किसी बेक्टी के साथ हमारा अनुवब अच्छा होता है तो उसके परती हमारा नजरिया भी अच्छा होता है इसका उल्टा भी उतना ही सच है 3. सिक्छा मैं सिर्फ अक्षर के ग्यान या डिग्री की बात नहीं कर रहा बल्कि अपचारिक और अनपचारिक दोनों तरह की सिक्छा की बात कर रहा जब ग्यान को योजनाबत तरीके से इस्तमाल किया जाता है तो वह बुत्ति मत्ता में बदल जाता है और काम्यावी एक तरह से पक्की हो जाती है मैं सिख्षा की बात एक विश्रित अर्थ में कर रहा हूँ इसमें सिख्षक यानि सिख्षा देने वाले की भूमिका बड़ी ही आम होती है सिख्षक का असर अनंध है इसके असर की लहरे अंगिनत है हम सुचनाओं के समुद्र में तो डूब रहे हैं लेकिन सही ग्यान और समझ के लिए तरस रहे हैं सिख्षा तो ऐसी होनी चाहिए जो हमें न केवल रोजी रोटी का माना सिख्षाए बलकि हमें जीना भी सिख्षाए सकारात्मक नजरिये के लोगों की पहचान कैसे करें जिस तरह से खराब सेहत ना होने का मतलब अच्छी सेहत नहीं है उसी तरह किसी बेक्ती में नकारात्मक था ना होने का मतलब यह नहीं हो जाता कि वह सकारात्मक है अच्छे नजरिये वाले लोगों की सक्षियत में ऐसी कुपियां होती है कि जिन से उन्हें असानी से पहचाना जा सकता है वे विनर्व, धेर्जवान, आत्म विस्वासी और दूसरों का खयाल रखने वाले होते हैं ऐसे लोगों को खुझ से और दूसरों से बड़ी उमीदें रहती हैं ये हमेशा अच्छे नतीजे की ही उमीद करते हैं अच्छा नजरिया रखने वाला विक्ती हर मोसम में फलने वाले फल की तरह होता है जिसका हमेशा स्वागत किया जाता है सकारात्मक नजरिये के फायदे ये फायदे कई हैं जिने असानी से देखा जा सकता है लेकिन जो चीज असानी से देखी जा सकती है वह असानी से छूट भी जाती है अच्छे नजरिये के कुछ फाइदे ये है उत्पादक्ता बढ़ाता है मिल जूलकर काम करने की प्रेरना देता है मुश्किले सुल्जाता है क्वाइलिटी को बेहतर बनाता है भाइचारे का माहुल बनाता है वफादार बनाता है मुनाफाब बनाता है मौलिक, करमचारी और खरितारों के बीच अच्छे वह बेहतर रिष्टे बनाने की प्रेरना देता है तनाव कम करता है वेक्ति को समाज में योगदान देने वाला बनाता है और वह देश के लिए महत्पुन पुंजी बन जाता है एक अच्छी सक्सियक का निर्मान करता है घटिया नजरिये के नतीजे हमारी जिंदगी एक बड़ी बाधा दोर की तरह है और घटिया नजरिया होने से हम खुद ही अपने रास्ते की सबसे बड़ी बाधा बन जाते हैं घटिया नजरिये वाले लोगों के लिए नोकरी, साधी, दोस्ती या रिस्तों को बनाए रखना बहुत मुश्किल होता है उनका नजरिया, करुवाहट, नराजगी, बिना मकसद की जिन्दगी, खरावसेहट, खुद तथा, दूसरों के लिए तनाव के रास्ते पर ले जाता है ऐसे लोग घर और दब्तर में घटिया माहुल बनाते हैं और समाज के लिए एक वोज बन जाते हैं ये लोग अपने घटिया वेभार को ना सिर्फ अपने आसपास रहने वाले लोगों बलकि आने वाली बीड़ी तक फेलाते हैं अपने घटिया नजरिये का एहसास हो जाने पर भी हम उसे बदलते क्यों नहीं हैं इंसानी फित्रत आम तोर पर बदलाव का विरोध करती है बदलाव तकलीफ दे होता है चाहे इसका असर अच्छा हो या बुरा बदलाव तनावरा हो सकता है कभी-कभी अपने गलत या बुरे नजरिये को हम इतना अराम देह महसूस करते हैं कि हमारे अच्छे के लिए हो रहे बदलाव को भी हम कभूल नहीं करना चाहते हैं हम बुडे ही बने रहना चाहते हैं चार्ल्स डिक्यंस ने एक ऐसे कैदी के बारे में लिखा है जिसने कई साल अपनी सजा काल कोटरी में काटी रहा होने पर उसे खुले अस्मान के नीचे सूरज की रोशनी में लाया गया उस आदमी ने चारो तरफ देखा और वहां अपनी पाई हुई नई अजादी में उसने खुद को तकलीफ में महसूस किया और उसमें फिर से अपनी काल कोटरी में जाने की इच्छा जाहिर की उसके लिए अजादी और फुली दुनिया के बदलाव के बज़ाए काल कोटरी हजकरी और अंदेरा ही सुरक्षा और अराम देने वाला था अच्छा नजरिया बनाने के उपाए बच्छपन में जो भी नजरिया हम बनाते हैं वह पूरी जिंदगी साथ रहता है इसमें कोई सक नहीं है कि यह बहुत आसान और बढ़िया होगा कि कच्छी उम्र के दोरान ही हम सही नजरिया अपनाए तो क्या इसका यह मतलब है कि अगर कभी जान पुछकर या गल्ती से हम नकारात्मक और बुरा नजरिया अपना लेते हैं तो उससे बंधे ही रहेंगे जाहिर है बिलकुल नहीं तो क्या हम बदल सकते हैं हाँ क्या यह असान होगा बिलकुल नहीं आप कैसे एक अच्छा नजरिया बनाकर उसे कायम रख सकते हैं अच्छा नजरिया बनाने वाले वसूलों को जाने अच्छा बनने की इच्छा रखें उन वसूलों का पालन करने के लिए निष्ठा और अनुसासन को अबनाए वातावरम, सिख्छा और तजुर्वे के बावजूद एक समझदार इंसान होने के नाते हमारे नजरिये के लिए कौन जिमेदार है हम खुद जिमेदार हैं, जिंद्गी में कभी न कभी हमें जिमेदारी कबूर करनी पड़ेगी हम खुद को दोसी मानने के बज़ाए हर ब्यक्ती और हर चीज को दोसी ठाराते हैं ये हमारे उपर है कि हर सुबह हम अपना नजरियाग उद्धे करें समझदार इंसान होने के नाते हैं या जरूरी है कि हम अपने विभार और कामों की जिमेदारी कभूल करें गलत नजरियाग वाले लोग अपनी नाकाम्यावी के लिए पूरी दुनिया अपने माबाब, गुरू, जीवन साथी, अर्थविवस्ता और सरकार को दोसी ठाराते हैं आपको अपने अतीज से दूर हटना होगा अपने बिते हुए कल की धूल जार कर सही रूख अपनाए, अपने सबनों को बटोड़िये और आगे बढ़िये सच्चाई, इमंदारी और अच्छाई जैसी सही चीजों की सोच हमारे दिमाग को अच्छी सोच के दैरे में ले जाती है अगर हम सही नजरिया बना कर उसे कायम रखना चाहते हैं तो हमें नीचे लिखे कदमों को ध्यान से अमल में लाने की जरूरत है पहला कदम, अपनी सोच बदले और अच्छाई कोजे, हमें एक अच्छा कोजी बनने की जरूरत है जीवन में हमें सही या अच्छाई पर ध्यान देने की जरूरत है आईए हम किसी विक्ती या हालात में कम्यों को देखने की बजाए उनकी सही चीज़ें और अच्छाई़ें को देखना चुरू करें हम अपने सभाव के कारण दूसरों में कम्या वा गलतियां ढूनने के इतने आदि हो जाते हैं कि उसकी सही तस्वीर भूल जाते हैं गलतियां ढूनने वाले तो स्वर्ग में भी गलतियां ढूनने से नहीं चुकेंगे ज़्यादतर लोग जिस चीज की तलास कर रहे होते हैं वह पावी लेते हैं अगर वे दोस्ती पुसिया या अच्छाई की तलास कर रहे होते हैं तो वही उन्हें मिल भी जाती है अगर वे जगरा या महत्वहिंता ढूंडते हैं तो वही उन्हें मिलता है साबधान अच्छाईयों को तलास करने का मतलब यह नहीं है कि गलतियों को नजर अंदाज कर दिया जाए सोने की तलास में एसकार्टलेंड का एक युगग एंड्यू कार्णेगी अमरिका आया और गुजारे के लिए छोटे मोटे काम करने लगा एक दिन वह अमरिका की सबसे बड़ी स्टिल फेक्टरी का मालिक बन गया एक समय ऐसा था जब 43 करोड़ पती कार्णेगी के लिए काम करते थे 50-60 साल पहले एक मिलियन डालर बहुत सा पैसा होता था आज भी यह बहुत सा पैसा है किसी ने उनसे पूछा की आप लोगों से कैसे पैस आते हैं तब कार्णेगी ने जवाब दिया लोगों से पैस आना सोने की खुदाई करने जैसी ही है जब आप एक तोले सोने के लिए खुदाई करते हैं तो उसे पाने के लिए आपको टनों टन मिट्टी हटानी पड़ती है। लेकिन जब आप खुदाई के लिए जाते हैं तो आप मिट्टी की तलास में नहीं बलकि सोने की तलास में जाते हैं। आपकी नजर किस पर है? सोने की खुदाई करने वाले जैसा बने हैं। अगर आप लोगों और चीजों में गलतियां ढूनेंगे तो ये बहुत मिल जाएंगे आप क्या तलास कर रहे हैं एंड्यू कार्नेगी के जबाब में एक अहम संदेश छिपा है हर ब्यक्ति और हर आलात में कुछ न कुछ तो अच्छा जरूर होता ही है कभी-कभी अच्छा पाने के लिए काफी गहराई में जाना पड़ता है क्योंकि हो सकता है कि यह साफ दिखाई न पर रहा है लोगों और हालात में गलतियां तलासने की हमें इतनी आदत हो जाती है कि क्या ठीक है यह देखना ही भूल जाते हैं किसी ने ठीक कहा है कि बंद घड़ी भी दीन में दो बार सही समय देती है याद रखें जब आप सोने की खोज में जाते हैं तो आपको टनो टन मिट्टी हटानी पड़ती है एक तोला सोना पाने के लिए जब आप खोज में निकलते हैं तो मिट्टी की नहीं बलकि सोने की खोज में निकलते हैं गलत नजर ये वाले लोग हमेशा नुक्स निकालते हैं चाहे कुछ भी हो कुछ लोग हर बात में नुक्स निकालते ही हैं इस बात से उन्हें कोई मतलब नहीं की, आप किस तरब हैं, वे हमेशा दूसी तरब ही रहेंगे, नुक्स निकालने को ही उन्होंने अपना केरियर बना लिया है, वे बैफसाई कालोचक हैं, वे ऐसे नुक्स निकालते हैं, मानो कोई कमप्रिसन चल रहा हो, और उसमें उन्हे इनाम जीतना है, वे हर एक आदमी, हर एक हालात में, कोई न कोई नुक्स ढून ही निकालेंगे, घर, परिवार, या दब्तर में, आपको ऐसे लोग मिल जाएंगे, ऐसे लोग हर जगह दूसरों के नुक्स ही निकालते रहते हैं, और सबसे कहते हैं, कि हर चीज का कितना दूस लेने वाले कहलाते हैं, ऐसे लोग किसी कैफे टेडिया में जाएंगे और इस बहाने से बीस्यों कब चाय या काफी और सिगरेट पी कर दिल भालाएंगे कि वे राहत पाने की कोशिज कर रहे हैं, ऐसा करके वे खुद के लिए और आसपास के लोगों के लिए दिजे बुरे या गलत, रावर्ट फुल्टाउन ने भाब से चलने वाली नाव की खोज की, हटसन नदी के किनारे वह अपनी नई खोज का प्रदर्शन कर रहे थे, वहां कुछ निरासावादी और सक्की मिजाज लोग भी इस खोज को देखने के लिए इकठा हुए, और एसे ही वह नदी में आगे बढ़ना शुरूर हुई, तो जो लोग कहते थे कि नाव चलेगी ही नहीं, वही निरासावादी लोग चिलाने लगे कि अब यह नाव कभी रुकेगी ही नहीं, यह भी क्या नजरिया है, कुछ लोग हमेशा कम्यों की तलास में रहते हैं, एक सिक यह करिस्मा देख उसे अपनी आँखों पर यकीन नहीं आया, उसे इस बात की बड़ी खुशी थी कि वह अपने दोस्तों को यह काबिले गौर चीज दिखा पाएगा, सिकारी ने अपने एक दोस्त को बत्तक के सिकार पर बुलाया, कुछ देर बाद उन्होंने कुछ बत्त बत्तकों को मार गिराया, सिकारी के कहने पर कुटा सारे दिन पानी पर दोर दोर कर बत्तकों को लाता रहा, मालिक को अपने आस्तर जनक कुट्टे की तारीख की उम्मीद थी, लेकिन उस दोस्त ने कुछ भी नहीं कहा, जब वे घर वापस लोट रहे थे, तो उसने अपने दोस्त से पूछा, क्या तुमने मेरे कुट्टे में कुछ अनोखी बात देखी, दोस्त ने जवाब दिया, जरूर मैंने कुछ अनोखी बात महसूस की, तुम्हारा कुट्टा पानी में तैर नहीं सकता, कुछ लोग सिर्फ कलक पहलु को ही देखते हैं, निरासावादी लो बात में भी ये बुरा ही महसूस करते हैं, इसी डर से की ना जाने कल क्या हो, अपनी जिन्दगी का ज्यादातर समय वे कंप्लेन काउंटर पर ही गुजार देते हैं, हमेशा बत्ती बुझा कर देखना चाहते हैं कि अन्धेरा कितना है, जिन्दगी के आइने में दरारे लोग मरते हैं, ये बिश्तर पर सोना ही छोड़ देते हैं, अपनी सेहत का मजा नहीं ले सकते हैं क्योंकि ये सोचते हैं कि सायद कल बीमार हो जाएंगे, सिर्फ बदतर हालत की उमीद ही नहीं करते, बलकि जो कुछ भी होता है, उसे भी बदतर बना देते हैं, ये आम को न भूलकर सिर्फ मुसीवतों को ही गिनते हैं, ये विश्वास करते हैं कि कड़ी मेहनत किसी को तकलीफ नहीं पहुचाती, लेकिन फिर भी सोचते हैं कि चांस क्यों लिया जाएं, आसावादी कौन है, इसका वर्णन नीचे अच्छी तरह से क्या गया है, इतना मजबूत मने कि कोई भी चीज आपके मन की सांती को भंग ना कर सके, जिस किसी से भी मिलें, अच्छी सेहत, फुसी और तरक्की की बात करें, सभी दोस्तों को यह एहसास कराएं कि उनमें भी खुबिया हैं, हर चीज की अच्छी पहलू को नहीं देखें, सिर्फ बढ़िया नजरिया की बारे में सोचें, सबसे बढ़िया के लिए ही काम करें और सबसे बढ़िया की उम्मीद करें, जितने की आप अपनी काम्यावी के लिए होते हैं, दूसरों की काम्यावी के लिए उतने ही उतसाहित बनें, पुरानी गलतियों को भूल कर आने वाली उपलब्तियों की ओर इतने बड़े बने की जिन्ता न सताय और इतने उदार बने की गुस्ता न आये। दूसरा कदम हर काम तुरंत करने की आदत डाले हैं। हम सभी अपनी जिंदगी में कभी न कभी काम में टाल मटोल करते हैं। मैं जानता हूँ कि मैंने भी ऐसा किया है और बाद मैं मैं पस्ताया भी हूँ। टाल मटोली की आदत गटियार अब ये क्यों बढ़ावा देती है। इंसान को इतनी थकान काम करने की मेहनस से नहीं होती जितनी की टाल मटोली की आदत से होती है। कोई भी काम पूरा होने पर खुशाली और होसला देती है, जबकि आधा दूरा काम आपकी हिम्मत को वैसे ही खत्म कर देता है, जैसे पानी के टेंक में कोई छेद टेंक को खाली कर देता है, अगर आप सही नजरिया बनाना चाहते हैं, और उससे कायम रखना चाहते हैं, तो आज मैं जीना सीखिये और काम को तुरत करने की आद़ डालिये, वह चांदनी रातों में सोया, उसने सुनहरी धूप का मज़ा उठाया, कुछ करने की तैयारी में जिन्दगी गुजार कर, वह गुजर गया, कुछ कर न सका हार कर, जैम्स अलबड़ी, जब मैं बरा हो है कि छोटा बच्चा काता है कि जब मैं बरा हो जाओंगा, तो यह काऊंगा, वह करूंगा और बरा खुस हो जाओंगा, और जब वह बरा हो जाता है, तब काता है कि मैं कालेज की परहाई पूरी करके यह कर लूँगा, वह कर लूँगा, और फिर खुस हो जाओंगा, और परहाई पूरी कर लेता है तो कहता है कि जब मुझे पहली नोक्री मिलेगी तब मैं यह करूंगा वह करूंगा और खुस हो जाओंगा और जब उसे पहली नोक्री भी मिल जाती है तब वह कहता है कि साधी करने के बाद यह करूंगा वह करूंगा और खुस हो जाओंगा जब स स्कूल की परहाई के बाद वह कहता है कि रिटायर होने के बाद मैं यह करूंगा वह करूंगा और फुस हो जाऊंगा और जब वह रिटायर हो जाता है तब वह क्या देखता है वह देखता है कि जिन्दगी तो उसकी आखों के सामने से यूंही गुजर गई कुछ लोग अपनी टालमटोली की आदत को फूपसूरत लब्जों की आड में छिपाते हैं यह कहकर कि मैं तो अभी इस पर बारीकी से सोच रहा हूँ छा मईने सोचने के बाद वे भी कहते हैं तो अभी भी बारीकी से सोचने के काम में मैं लगा वे यह नहीं समझते की वे एक ऐसी बीमारी के सिकार हो जाते हैं जिसे बारीकी से सोचने का लखवा कहते हैं ऐसे लोग कभी काम्याव ना होंगे फिर टालमटोली की आदत वालों में दूसरे तरह के लोग भी हैं जो कहते हैं मैं तयारी कर रहा हूँ एक महिने बाद भी वे तयारी ही कर रहे होते हैं और च्छा महिने बाद भी वे तयारी ही कर रहे होते हैं और इस तरह वे नहीं समझ पाते हैं कि वे बहानाबादी की बीमारी के सिकार हैं और वे बहाने ही बनाते रह जाते हैं जिन्दगी कोई dress rehearsal नहीं है मैं इस बात की परवाह नहीं करता कि आप किस philosophy में यकीन करते हैं बस हमें एक ही मुका मिलता है इस खेल का जिसे जिन्दगी कहते है दाओं पर बहुत कुछ लगा होता है और दाओं पर लगी होती है आने वाली पीडिया हम कहा हैं और किस दोर में हैं इसका जवाब है कि हम इसी दोर में हैं और यहीं है आईए हम आज को बेहतर बनाएं और इसका भरपूर आनंद लें इसका मतलब नहीं है कि हमें आगे के लिए योजना बनाने की जरुरत नहीं है पैगाम यह है कि हमें आगे की योजना बनाने की जरूरत है और अगर हम अपने आज का भरपूर इस्तमाल को साली के लिए कर रहे हैं तो हम खुद बखुद आने वाले बेहतर कल के लिए बीच बो रहे हैं क्या आप मानते हैं अगर आप सही नजरिया अपनाना चाहते हैं तो इस कहावत को सीख ले तुरंत काम करो और टाल मटोली की आज़त छोड़ दे जिन्दगी में सबसे ज़्यादा उदासी से भरे सब यह हैं यह हो सकता था मुझे करना चाहिए था मैं कर सकता था कास मैं कर लेता कास मैंने थोड़ी और कोशिस की होती जो काम आप आज कर सकते हैं उसे कभी भी कल पर न टाले बेंजामीन फ्रेंकलीन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि सारे बीजेता टाल मटोल करना तो चाहते थे लेकिन ऐसा नहीं कर पाए जब लोग कहते हैं मैं यह काम किसी दिन कर लूँगा तो इसका यह साफ मतलब होता है कि यह काम कभी नहीं होगा कुछ लोग घर से निकलने से पहले इस इंतजार में रहते हैं कि कब सब बत्यां हडी होगी ऐसा कभी हो ही नहीं पाएगा और काम की सुरुवात करने से पहले ही वेहार चुके होंगे यह बहुत अफसोस की बात है टाल मटोली की आदत छोड़ें क्या यही वह समय नहीं है जब हम टालने की आदत को छोड़ दें तीसरा कदम एहसानमंद होने का नजरिया बनाए अपनी नियामतों को गिने मुश्किलों को नहीं गुलाव की खुसभू का लुफ्थ उठाने का वक्त निकालिये आम तोर पर हम सुनते हैं कि एक्सिडेंट या बिमारी की वज़ा से कोई अंधा या अपाहिच हो गया लेकिन मुआबजे की तोर पर उसे लाखों डालर मिल गए हमें से कितने लोग ऐसे आदमी की जगह लेना चाहेंगे ज़्यादा नहीं हमारे पास जो नहीं है उसका रोना रोने में हम इतने मस्गूल हो जाते हैं कि जो है उसे भी नजर अंदाज कर देते हैं हमारे पास बहुत कुछ है जिसके लिए हमें सुखगुजार होना चाहिए जब मैं आपकी मुश्किलों की नहीं बलकि नियामतों के लिए सुखगुजार होने की बात करता हूँ तो मेरा मतलब यह नहीं कि आप जिस हाल में हैं उसी हाल में संतुष्ट रहें अगर आपने मेरी बात का मतलब आत्मसंतुष्टी निकाला है तो मैं अपनी बात को ना समझा पाने के लिए दोसी हूँ और आप दोसी हैं अपना मनपसंद मतलब निकालने के लिए मनपसंद मतलब निकालने की आदत की मिसाल देने के लिए मैं आपको उस डॉक्टर की कहानी सुनाना चाहता हूँ जिसे सरावियों के बीच भासन देने के लिए बुलाया गया था वह वहाँ एक प्रदरसन करना चाहता था जिसे देखकर लोग समझ जाएं की सरावियों के लिए हानिकारक है इसके लिए उसने सीसे के दो जार लिए एक में साफ पानी भरा था दूसरे में सराव उसने एक केच्वा साफ पानी के जार में डाला वह अराम से उसमें तेरता हुआ ऊपर आ गया दूसरा केचवा उसने सराव के जाल में डारा और देखते ही देखते सबकी आँखों के सामने वह टुकरे टुकरे हो गए वह इस बात और इस उदारन से सावित करना चाहता था कि सराव हमारे सरीर के अंदर ऐसे ही नुपसान पहुचाती है उसने उन सरावियों से पूछा इससे हमें क्या सबक मिलता है तभी पीछे से एक आदमी बोला कि अगर आप सराव पिएंगे तो आपके पेट में गिरिय नहीं होंगे क्या यही संदेश वह डाक्टर देना चाहता था नहीं हर्गीज नहीं इसे ही मनपसंद का मतलब निकालना कहते हैं यानि हम वही सुनते हैं जो हम सुनना चाहते हैं और वह नहीं जो कहा जा रहा है हमारी बहुत सी नियामतिया चिपी वी खजानों की तरह होती है इसलिए अपनी नियामतों को गिने मुश्किलों को नहीं चौथा कदम लगातार ग्यान हासिल करने की आदत डालें आईए हम कुछ गलत फ़र्मियों को अपने राश्ते से हटाएं यह आम बिस्वास की बात है कि सिक्षा पाने की जगह इसकूल और कालेज ही समझे जाते हैं मैं कई देशों में अपने सेमिनार के दोरान लोगों से यह पूछता हूँ कि क्या हम सच-मुछ अपनी सिक्षा इसकूल और कालेजों में पाते हैं आम तोर पर सबकी राय एक सी थी, कुछ तो सिक्षा पाते हैं लेकिन जादा दर नहीं इस्कूल कालेजों में हमें धेरों जानकारिया मिलती है मुझे गलत न समझें, परहा लिखा होने के लिए हमें जानकारी तो चाहिए लेकिन हमें सिक्षा का सही मतलब समझने की जरूरत है बहुत धीक सिक्षा जहां आपके दिमाग पर असर करती है वहीं मुल्यों पर अधारिश सिक्षा आपके दिल पर असलियत में जो सिक्षा दिल पर असर न डाले वह नुकसान दे हो सकती है अगर हम परिवार, दब्तर और समाज को चरित्रवान बनाना चाहते हैं तो हमें अपने मुल्य और नेतिक सिक्षा का कम से कम एक अस्तर हासिल करना होगा जो सिक्षा、 इमंदारी, दया, साहस, इरादा और जिम्मेदारी जैसी बुनियादी और बेहर जरूरी कुभ्यों को बढ़ाती और बनाती है उसकी बहुत ज़्यादा ज़्रूरत है हमें ज़्यादा अक्षर सिक्षा की जरूरत नहीं बलकि चरित्र बनाने वाली सिक्षा की ज़्यादा जरूरत है मैं तो इस बात पर जोड़ दूँगा कि एक ज़्यादा पढ़े लिखे लेकिन नैतिक सिक्षा ही इन ब्यक्ति के मुकाबले नैतिक सिक्षा वाला ब्यक्ति जिंदगी में आगे बढ़ने और सफलता पाने में ज़्यादा काबिल होगा चरित निर्मान और नैतिक मुल्यों की सिक्षा कच्ची उम्र के साथ आती है क्योंकि बच्चा इन सिक्षाओं के साथ पैदा नहीं होता मुलिहीन सिक्षा मालगारी ही चुड़ा कर ले जाएगा विस विद्याले से युबक बहुत काविल मगर पढ़े लिखे जाहिल बनकर निकल रहे हैं क्योंकि हम युबाओं को नेतिक्ता का कोई अधार नहीं दे पा रहे हैं जिसकी उन्हें ज्यादा से ज्यादा तालास है हमारी कोशिस ग्यान और बुतिमत्ता के लिए होनी चाहिए ना कि सिर्फ ग्रेट पाने के लिए ज्यादा सीखे बिना भी अच्छे ग्रेट और डिग्री तो मिल जाती है लेकिन सबसे अहम बात कोई सीख सकता है तो वह यह है कि सीखने के सही तरीकों को सीखें लोग सुचनाओं को रटने की कावलियत को ही गलती से सिक्षा समझ लेते हैं बिना मुल्यों के दिमागी सिक्षा समाज के लिए आफ़त को पैदा करती है सिक्षित होने का मतलब यह नहीं की फैसले भी सही ही हो यह एक ऐसे आदमी की कहानी है जो सरक के किनारे समोसे बेचा करता था वह अनपड़ था इसलिए उसने कभी अख़वार नहीं पढ़ा था उचा सुनाए देने की वज़ा से उसने कभी रेडियो भी नहीं सुना था उसकी आँखे कमजोर थी इसलिए उसने कभी टेलिवीजन भी नहीं देखा था लेकिन वह धेरों समोसे बड़े उच्जा से बेचा करता था उसकी बिक्डी और ज़्यादा मुनाफा दिनो दिन इतना बढ़ता गया कि परिनाम स्वरूप उसे ज़्यादा समान और बड़ा चुला खिलितना पड़ा जब उसका बेपार दिन दोगुना बर रहा था तब उसका बेटा जिसने हाल ही में कॉलेज की अपनी परहाई पूरी की थी अपने बाप के साथ काम में जुट गया उन्ही दिनों एक अजीब गटना गटी बेटे ने एक दिन अपने पिता से पुशा पिता जी क्या बेपार में आने वाली मंदी के बारे में आपको जानकरी है पिता ने जवाब दिया नहीं लेकिन मुझे इस बारे में बताओ बेटे ने आगे कहा अंतराष्ट ये हालात बहत खराब है और राष्ट के हालात तो उससे भी बुड़े है हमें आने वाले बुड़े दिनों के लिए तयार रहना चाहिए पिता ने सोचा कि उसका बेटा कॉलेज बढ़ चुका है अगवार बढ़ता है और रेडियो भी सुनता है इसलिए उसे सब जानकारी है उसकी सलाह को हलके ढंक से नहीं लेना चाहिए इसलिए अगले ही दिन से पिता ने समोसों के कच्चे समान की खरीद कम कर दी दुकान का बोड भी हटा दिया काम में उसका उच्छाह भी कम होता चला गया जल्दी ही उसकी दुकान पर गरहकों का आना कम होता चला गया और उसकी बिगरी भी गिरने लगी तब बापने बेटे से कहा तुम ठीक थे हम लोग मंदी के दोर से गुजर रहे हैं मुझे खुशी है कि तुमने मुझे समय से पहले ही आगाह कर दिया था इस कहानी से क्या सबक मिलता है एक बहुत बार हम अकलमंदी और सही फैसले में फर्क नहीं कर पाते एक इनसान अकलमंद तो हो सकता है लेकिन उसके फैसले गलत हो सकते हैं तीन अपने सलाकारों को ध्यान से चुनिए और अपनी समझ का इस्तेमाल किजिए चार अप्चारिक सिक्षा होने या ना होने पर भी कोई व्यक्ति सपल हो सकता है और होगा भी अगर उनमें ये पांच खूबियां हो चरिद्र, कमिटमेंट, डिड़ विश्वास, विनर्मता, होजला या साहस पांच, बड़े अफसोस की बात तो यह है कि बहुत से ऐसे चलते फिरते इन साइकलोपीडिया है जो नाकाम्याबी की जिन्दा मिसाल है जिखाती है जब हमें सिक्षा को इस्तिमाल करने की कावलियत और इच्छा दोनों होती है तो उसे ही सामर्थ कहते हैं इच्छा ही वह नजरिया है जो हुनर्मंद को सामर्थवान बनाती है बहुत से लोग हुनर्मंद तो होते हैं लेकिन सामर्थवान नहीं होते क्योंकि सही नजरिये की बिना काविलियत प्यर्थ हो जाती है। युनिवर्सिटी की पहले जिम्मेदारी ग्यान देना और चडितिक निर्मान होता है ना कि बैपारिक और तक्निकी सिक्षा देना। विश्टर्ण चर्चिल सिक्षित हालाद का सामना सही ठंक से करते हैं और वे जो हालाद से सामना होने पर सही निर्ने लेने और सही कदम उठाने में सायद ही कभी चूखते हो। दूसरे वे जो दूसरों के साथ ब्यभार में बरप्पन दिखाते हैं, दूसरों के ओपिरिये ब्यभार और बातों का बुरा नहीं मानते और अपने सहयोगिकों के साथ उतने भले होते हैं जितना की एक इनसान हो सकता है और आगे वे जो अपनी खूसियों पर काबू रखते हैं और कठिनाईयों को अपने उपर हावी नहीं होने देते और कठिन प्रस्तितियों का मुकाबला एक बहादूर इनसान की तरह करते हैं जो इनसानी फित्रत हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि वे लोग जो सफलता मिलने पर बिगरते नहीं जो अपनी असलियत से मुह नहीं मूड़ते साथ ही वो दिमान और धीर गंभीर ब्यक्ति की तरह डिर्टा से जमीन पर पर जमाये रखते हैं तुक्ये से मिली अच्छी चीजों पर खुष होने के बज़ाए जन्म से मिली काबिलीत और बधी से प्राप काम्याग्यों पर खुष होते हैं खुष होने की ऐसी प्रवरति उनकी बच्पन से ही होती है जिन लोगों के चरिज में इनमें से एक दो नहीं बलकि सारे गुण हैं जिन्हों ने ये सभी बातं शिखी है वे ही सर्वगुन संपन सच्चे अर्थों में सिक्षीत हैं शुकराद थोड़े में कहें तो परहे लिखे वे लोग हैं जो किनी भी हालात में साहस और अकलमंदी से काम करना तै करते हैं अगर उनमें अकलमंदी और बेवकुफी अच्छे और बुरे सोमिता और असलीलता के बीच चुनाव करने की काविलियत है तो उनके पास अक्षर की टिग्रियों हो या नो हो वे ही सही माइने में सिक्षीत हैं विशे सग्य वही होता है जो सारे जवाब जानता है अगर आप सही सवाल पूछें बहु मिख्यूई सिक्षा क्या है कुछ जानवरों ने जंगल में इस्कूल सुरू करने का फैसला लिया एस्टूटेंट में सामिल थे एक कुत्ता एक मचली एक किरिया एक खरगोस एक गिलहरी और कम दिमाग वाली एक इल एक बोर्ड बनाया गया बहु मुखी सिक्षा देने के खयाल से बोर्ड ने फैसला किया कि इस्कूल में उरने पेर पर चढ़ने तरने और जम्मीन में बिल बनाने की सिक्षा सिलेवस में सामिल होगी ताकि सभी को बहु मुखी सिक्षा दी जा सके और सभी जानवरों को सभ भी बिसे कंपल सरी थे चिरिया उरान भरने में तो फस्ट आई पर जब बिल बनाने की बात आई तो वह अपनी चोंच और पंक तोड़ती रही और फैल रही जल्दी ही पंक तुटने की वज़ा से चिरिया उड़ने में भी नाकाम्याब रही वहीं पेर पर चड़ना और इसलिए बाकी हर चीज में फैल हो गई कुट्टे ने इस्कूल में दाखिला ही नहीं लिया और टैक्स देना बंद कर दिया और भौकने को सिलेवस में सामिल करवाने के लिए मेनेजमेंट से जगरने लगा बिल खोदने में खरगोस फष्ट रहा लेकिन पेर पर चड़ना उसके लिए बहुत मुस्किल था पेर पर चड़ने की कोशिस के दौराँ वह सीर की बल गिरता रहा और उसके सीर में जबरदस्त चोटे आई जिसकी वजह से जल्दी ही वह बिल खोदने में भी नाकाम्याब होने लगा दिमागी तोर पर कमजोर इल ने हर काम को आदे अधूरे ढंग से किया वह अपनी कलास में फस्ट आई स्कूल का बोर्ट बहुत खुश था क्योंकि सभी एस्टूडेंट बहुमुखी सिक्षा पा रहे थे एस्टूडेंट का अपनी खास फूभियों और काबिल को खुए बगर जिंद्गी के लिए तयार रहना ही सही माइनों में बहुमुखी सिक्षा है कि कुद्रत ने हर इंसान को कोई न कोई खुबी दी है हमिंग बड़ गुंजन करने वाली एक छोटी सी चिरिया होती है का वजन एक तोले के बराबर होता है अपने इसी कम वजन क की वज़ा से यह चिरिया अपने पंखों को एक सकेंड में 75 बार फड़ फड़ा सकती है जो सोचने में भी कितना कठिन लगता है यह उची उड़ान हवा में तेटना और छलांगे लगाने जैसे काम तो नहीं कर सकती लेकिन फूलों पर मन राते हुए ही उनका रस ले लेती है दूसरी और सुत्रमूर्व दुनिया का सबसे भारी पक्षी है लगवक 300 पाउंड के और अपने वजन के कारण वह उड़ नहीं सकता हलाकि इसकी टांगे इतनी मजबूत होती है कि प्रती घंटा 50 मील की रफ्तार से दोड़ सकता है और 12-15 फीट के लंबे-लंबे कदम भ अग्यानता है बेवकूफ लोगों के पास एक अजीब तरह का आत्म विश्वास होता है जो सिर्फ अग्यानता से ही आता है अग्यानी होना उतनी सर्म की बात नहीं है जितनी की किसी काम को सही ठंग से सीखने की इच्छा ना होना बेंजामिन प्रेंकलिन अग्यानता कोई बुरी बात नहीं है लेकिन अग्यानता के साथ भविस बनाने की बात सोचना बेवकूफी है कुछ लोग अग्यानता को ही इकठा करते रहते हैं और उसे सिक्षा समझने की बूल करते हैं अग्यानता कोई आनंदमे चीज नहीं है यह तो एक मुसीबत दुख गरीबी और ब जाना खतरनाक है तो बहुत सी अग्यानता छोटापन डर कटरपन अंकार और पक्षपात की तरफ ले जाता है बुद्धी मत्ता अग्यानता के अंदकार को बिटाने को कहते हैं हम सुचनाओं के यूग में रह रहे हैं अनुमान है कि जानकारियां हर साल दुगुनी होती च शोड़कर हमें सब कुछ सिखाया जा रहा है हमें पटना लिखना सिखाया जाता है मगर जो दिमागी सिख्चा किस काम की जिसमें इंसानियत की कीमत नहों इसकूल तो ग्यान के जढ़ने हैं जहां कुछ चात्र अपनी प्यास बुझाते हैं तो कुछ एक दो मूठी पीते ह हैं और कुछ तो सिर्फ पुल्ला ही करते हैं ब्यभारिक बुद्धी ब्यभारिक बुद्धी के बगर सिक्षा और ग्यान का महत्व कुछ भी नहीं है किसी भी चीज को उसके सही रूप में देखने और उसे जैसा किया जाना चाहिए उस रूप में करने की काविलियत को ही ब्यभारिक बुद्धी कहते हैं हम लोग पांच ग्यानेंद्रियों के साथ बेदा होते हैं छूना स्वाद लेना देखना सुमना और सुनना लेकिन काम्याव लोगों के पास एक छटी ग्यानेंद्रिये भी होती है जिसे ब्यभारिक ग्यानेंद्रिये कहते हैं सिक्षा के बिना भी ब्यभारिक बुद्धी हासिल की जा सकती है लेकिन ब्यभारिक बुद्धी के बिना अच्छी से अच्छी सिक्षा भी किसी काम की नहीं है भरपूर ब्यभारिक बुद्धी का होना ही बुद्धी मत्ता कहलाता है अपनी बुद्धी को और तेज करें जाउन नाम का एक लगरहारा पांस साल से एक कमपनी के लिए काम कर रहा था इन सालों में उसकी तनखा एक बार भी नहीं बढ़ी थी उधर एक नए लगरहारे बिल की एक साल के अंदर ही तरक्की हो गई यह बात सुनकर जाउन को बहुत बुरा लगा और बात करने के लिए वह अपने मालिक के पास जा पहुँचा मालिक ने जवाब दिया तुम आज भी उतने ही पेड काट रहे हो जितने आज से पांस साल पहले काटा करते थे हम अपनी कंपनी में अच्छे से अच्छा काम चाहते हैं अगर तुम्हारी उत्पादन चमता भी बढ़ जाए तो हमें तुम्हारी तनखा बढ़ाने में भी खुसी होगी जाउन वापस चला गया और पेरों की कटाई करने में पुब महनस से देर तक जुटा रहता उसके बापजूद भी वाज ज्यादा पेर नहीं काट पाया निरास होकर एक दिन उसने अपनी परेसानी मालिक को बताई मालिक ने जाउन को बिल के पास जाने की सला दी और कहा हो सकता है उसे कुछ मालूम हो जो हमें और तुम्हें मालूम ना हो जाउन ने बिल से पूछा की वह ज्यादा पेर कैसे काट पाता है बिल ने बताया कि हर पेर को काटने के बाद मैं दो-तीन मिनट के लिए रुकता हूँ और अपने कुलहारी की धार तेज करता तुम बताओ कि तुमने आखरी बार अपनी कुलहारी की धार कब तेज की थी बिल के इसी सवाल ने जाउन की आँखें कोल दी और उसको अपना जबाब मिल गया मेरा सवाल यह है कि आपने आखरी बार कब अपनी कुलहरी की धार तेज की थी बीते हुए कल का गौरब और सिक्षा से काम नहीं चलता हमें अपने ग्यान की धार को लगातार तेज करते रहना पड़ेगा अपने दिमाग को खुराक दे जिस तरह हमारे सरीर को रोजाना अच्छे खाने की जरूरत होती है उसी तरह हमारे दिमाग को भी रोजाना अच्छे बिचारों की जरूरत होती है इस वाक्य में मुखे लफ्स अच्छा खाना और अच्छे बिचार है अगर हम सरा गला खाना खाएं और अपने दिमाग को घट्या बिचारों से फढ़ लें तो सारीरिक और दिमागी दोनौ तोर पर हम बिमार हो जाएंगे अपने सही राश्ते पर चलते रहने के लिए जरूरी है कि हम अपने दिमाग को सही और अच्छी सोच की खुराग दें लगातार प्रैक्टिस और प्रदर्सन के जरिये हम उन वसूलों को समझ सकते हैं जो इनसान को काम्याब बनाते हैं ठीक वैसे ही जैसे कि हम बास्केट बॉल खेलना सीखते हैं ग्यान एक सकती है हम रोजाना सुनते हैं कि ग्यान एक सकती है जबकि असलियत में यह बात सही नहीं है ग्यान तो महजानकारी का नाम है ग्यान में सकती बनाने की छमता है और यह तभी सकती बनता है जब इसका इस्तेमाल किया जाता है उन दो लोगों में क्या फर्क है जिन में से एक को तो पढ़ना जानता ही नहीं और दूसरा पढ़ना तो जानता है लेकिन पढ़ता नहीं फर्क बहुत ज्यादा नहीं है सीखना तो खाना खाने की तरह है इस बास से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना खाते हैं फर्क तो इस बास से पड़ता है कि आप उसमें से कितना बचा सकते हैं जानकारी छिपी हुई सकती है तो बुद्धी मत्ता सच्ची सकती है सिख्षा के कई रूप होते हैं यह सिर्फ ग्रेड या डिग्री की बात नहीं है बलकि यह है सक्टी को बरहना आत्म अनुसासन सीखना सुनना समझना सीखने की इच्छा होना हमारा दिमाग हमारी मसल्स की तरह उतना ज्यादा या कम सिखुरता या फैलता है जितना हम उससे बयायाम करवाते हैं अगर आप सोचते हैं कि ग्यान पाना महगा है तो अग्यानी बन के देपो डेड़ेग बाउग लगातार अच्छी सिख्छा से अच्छी सोच को बढ़ावा मिलता है सिख्छा एक भंडार है अच्छी सोच वाले लोग उन एथलीट की तरह होते हैं जो लगातार प्रैक्टिस से अपने अंदर ताकत का एक भंडार सा बना लेते हैं जो कम्प्रिशन के समय उनके काम आती है बिना प्रैक्टिस के जब भंडार ही नहीं रहेगा तो वे भरोसा किस पर करेंगे इसी तरह से अच्छी सोच वाले लोग हर दिन दिमाग को लगातार सही और ताकतवर बातों की खुराग देते हैं और इससे अपने अंदर उमीदों से भरे नजरिये का एक भंडार सा बना लेते हैं वे समझते हैं कि हम सब का सामना बुराई से होगा और अगर हमारे पास अच्छे नजरिये का भंडार होगा तो हम उससे उबर पाएंगे, नहीं तो बुरी सोच हमारे उपर हावी हो जाएगी अच्छी सोच वाले बेवकूफ नहीं होते हैं, नहीं वे जिंदगी में आँखों पर पट्टी बांद कर चलते हैं ये ऐसे विजेता होते हैं जो अपनी कमजोडियों को तो जानते हैं लेकिन अपना धिहान अपनी ताकत पर रखते हैं जबकि दूसरी तरफ आरने वाले अपनी ताकत को जानते हुए भी अपनी कमजोडियों पर ही फोकस रखते हैं पाँच्वा कदम अच्छे स्वाभिमान का निर्मान स्वाभिमान क्या है स्वाभिमान वह नजरिया है जिसके द्वारा हम खुद को महसूस करते हैं जब हम अंदर से अच्छा महसूस करते हैं तब हम बेहतर काम करते हैं और घर और दब्धर में लोगों के साथ हमारे सम्मन् दुनिया खुबसूरत लगने लगती है इसकी वज़ा क्या है यहां पर महसूस करने और बेभार करने में सीधा संबन है क्योंकि हम किसी चीज या बात के बारह में जैसा महसूस करेंगे वैसा ही उसके परती बेभार करेंगे अच्छे स्वाविमान का निर्मान कैसे करें अगर आप जल्द से जल्द अच्छे स्वाविमान का निर्मान करना चाहते हैं तो इसका एक सबसे तेज तरीका या है कि उन लोगों के लिए कुछ करो जो बदले में आपको धन दौलत या कुछ नहीं दे सकते कुछ साल पहले मैंने जेल में कईदियों को नजड़िया और स्वाविमान सिखाने के लिए प्रोग्राम शुरू किए कुछ ही हक्तों मैंने वहां उतना कुछ सिखा जितना सालों में नहीं सिख सका था मेरा प्रोग्राम दो हपते एटेंड करने के बाद एक कैदी ने मुझे रोक कर पूछा सीव मैं आपसे बात करना चाहता हूँ उसने बताया कि मैं कुछ ही हपतों में जेल से छूटने वाला हूँ मैंने उससे पूछा कि मेरे इस प्रोग्राम से उसे क्या फैदा हुआ उस देर तक सोचने के बाद उसने बताया कि अब वह अपने बारे में अच्छा महसूस करते हैं मैंने कहा अच्छा मेरे लिए कोई माइने नहीं रखता मुझे ठीक से बताओ कि तुम्हारे बेभार में क्या बदलाव आया है मेरा मानना है कि एक इंसान तब तक कुछ नहीं सीखता जब तक उसके बेभार में बदलाव नहाए उसने बताया कि जब से मेरा प्रोग्राम सुरू हुआ है तब से वह रोजाना बाइबिल पढ़ता है तब मैंने पूछा कि बाइबिल पढ़ने का उस पर क्या आसर पढ़ा है उसने बताया कि वह अब अपने और दूसरों के बारे में अच्छा महसूस करता है जैसा उसने पहले कभी महसूस नहीं किया था मैंने कहा यह सब तो ठीक है लेकिन सबसे जरूरी बात यह है कि जेल से रिहा होने के बाद तुम क्या करोगे उसने बताया कि रिहा होने के बाद वह समाज का एक जिम्मेदार और उपयोगी सदस बनने की कोशिस करेगा मैंने उसे दूसरी बार वही सवाल पूछा और मुझे जबाब भी पहले जैसा ही मिला जब मैंने वही सवाल तीसरी बार पूछा कि तुम जेल से निकलने के बार क्या करोगे यकिन नन मैं कुछ गुछ अउड़ ही जवाब पोज रहा था इस बार उसने गुस्य से कहा कि मैं समाज का जिम्मेदार और उपयोगी सदस से बनूँगा तब मैंने उसे पहले और इस जवाब में आये फर्क को बताया पहले उसने कहा था कि मैं बनने की कोशिस करूँगा और इस बार उसने कहा कि मैं बनूँगा फर कोशिस लव्ज का है उसने कोशिस लव्ज से छुटकारा पा लिया यही अकल की बात थी किसी काम को या तो हम करते हैं या नहीं करते हैं कोशिस लव्ज उसके दोबारा जेल जाने के दरवाजे खुले ही रखता है दूसरा कैदी जो हमारी बाते सुन रहा था उसने पूछा सीव तुम्हें इस काम से क्या बैसे मिलते हैं मैंने उससे कहा कि जो हुसी और एहसास मुझे अभी मिले है वे पूरी दुनिया की दोलत से भी बढ़कर है तब उसने पूछा आप यहां क्यों आते हैं मैं ने कहा मैं तो यहां अपने स्वार्थ के लिए ही आया हूँ और मेरा स्वार्थ का कारण है इस दुनिया को रहने के लिए एक बेहतर जगह बनाना इस तरह का स्वार्थ अच्छा होता है थोड़े में कहें तो आप समाज को जैसा देते हैं वैसा ही उससे पाते हैं कई बार तो जितना आप देते हैं उससे कहीं ज़्यादा ही पाते हैं लेकिन आप समाज को कुछ देते समय उसके बदले में कुछ पाने की इच्छा न रखें एक और कैदी ने कहा कोई जो भी कहे वह उसकी मरजी जब लोग नसा करते हैं तो इससे आपको क्या मतलब आप उन्हें अकेला क्यों नहीं छोड़ देते मैंने जवाब दिया मेरे दोस्त हला कि मैं तुम्हारी बातों से सहमत नहीं हूँ तब भी तुम जो कह रहे हो उससे मैं समझोता करके मान लूँगा कि इन सब से मुझे कोई मतलब नहीं है अगर तुम मुझे इस बात की गारेंटी दो की नसा करने वाला जब भी गारी चलाएगा और दुरगटना होगी तो वह सिर्फ पेड़ के साथ ही एक्सिटेंट करेगा तब मैं समझोता कर लूँगा लेकिन अगर तुम गारेंटी नहीं दे सकते की जब वे नसा करेंगे और दुरगटना होगी तो तुम और तुमारे बच्चे या मैं और मेरे बच्चे पहिये के नीचे तब कर नहीं मरेंगे तो बेहतर होगा कि तुम विश्वास करो कि यह मेरी जिमेदारी बन जाती है कि मैं नसेवाज को सरक से दूर रखो इस एक कहावत ने यह मेरी जिन्दगी है मैं जो चाहूं वही करूँगा हमें हैदे की बजाए नुकसान ही ज्यादा पहुंचाया है लोग भाव को नजर अंदाज करते हुए उसका वह मतलब निकालते हैं जो उन्हें अच्छा लगे ऐसे लोगों ने इसका मतलब स्वार्थ निकाला है और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इस कहावत का यह भाव नहीं होगा ऐसे लोग भूल जाते हैं कि हम समाज से अलग नहीं रहते हैं जो आप कहते हैं उसका असर मुझे पर पड़ता है और जो मैं करता हूँ उसका असर आप पर भी पड़ता है हम लोग एक दूसरे से जुड़े हुए हैं हमें एहसास करना चाहिए कि हम सब इस धरती के भागीदार हैं और हमें जिम्मेदारी के साथ ब्यभार करना सीखना चाहिए दुनिया में दो तरह के लोग हैं लेने वाले और देने वाले लेने वाले कुप खाते हैं और देने वाले चैन की नींद सोते हैं देने वालों में उच्छे स्वाविमान का भाव होता है उनका नजरिया अच्छा होता है और वे समाज की सेवा करते हैं समाज की सेवा करने वालों से मेरा मतलब उन तूट पुझियों निताओं से नहीं है जो समाज सेवा की आड़ में अपना मतलब साथ दे हैं इनसान होने के नाते हमें पाने और लेने की जरूद होती है फिर भी उच्छे स्वाविमान से बरे एक अच्छे सक्स को सिर्फ लेने की ही नहीं बलकि देने की भी जरूद होती है एक आदमी अपनी नई कार की सफाई कर रहा था जब उसके परोसी ने पूछा कि यह कार तुम कब लाए उसने जवाब दिया यह कार मेरे भाई ने मुझे दी है इस पर परोसी ने कहा कास मेरे पास भी ऐसी कार होती फिर उसकार वाले ने कहा तुम्हें यह फाइस करनी चाहिए कि कास मेरे पास भी ऐसा भाई होता पडोसी की पत्नी उन दोनों की बात सुन रही थी बीच में ही उसने कहा कि कास मैं ऐसा भाई होती कितने कमाल की बात है छठा कतम बुड़े असर से दूर रहे आगे नवजवान बरों के बेभार और मीडिया से बहुत कुछ सीखते हैं उनपर अपनी साथियों का भी दवाब रहता है साथियों का दवाब आग सिर्फ नवजवानों पर ही नहीं बलकि बरों पर भी पड़ता है स्वाविमान की कमी की वज़ा से लोगों में ना कहकर बुरे असर से दूर रहने की हिम्मत होती है ये बुरे असर क्या है? एक घटिया सोच वाले लोग चील का एक अंडा एक मुर्गी के गोसले में रखा गया था समय आने पर अंडा फूटा और उसमें से चील निकला खुद को चूजा मानते हुए पलने लगा चील का बच्चा वही करता जो मुर्गी को करते देखता वा उड़े में से खाने के डाने ढूनता मुर्गी के तरह बांग देता और हर काम उसी की तरह करता वा कभी भी थोड़ी सी उचाई से ज़्यादा उड़ नहीं पता क्योंकि मुर्गी भी ऐसा ही करती थी उसने एक दिन आसमान में एक चील को बरिसान से उड़ते देखा उसने मुर्गी से पुछा कौन है वह सुंदर चिरिया मुर्गी ने जवाब दिया वह चील है वह एक तेज दर्रार चिरिया है लेकिन तुम उसकी तरह आसमान में कभी नहीं उड़ सकते क्योंकि तुम एक मुर्गी हो इस तरह वह चील का बच्चा उड़ने के बारे में कभी सोच भी नहीं सका और इस बात को सच मान कर उस चील के बच्चे ने जो मुर्गी की तरह पला दुबरा नहीं सोचा वह एक मुर्गे की तरह सारा जीवन जिया और मरा भी वैसे ही अपनी समझ और दूर की ना सोचने के अभाव से उसने खुद को अपनी पैदाईसी गुनों से महरूम रखा कितना बड़ा नुकसान हुआ वह जीतने के लिए पैदा हुआ था पर वह दिमागी रूप से हार के लिए तयार हुआ था यही बात ज्यादतर लोगों पर लागू होती है जिन्दगी की बदकिस्मती के बारे में बताते हुए ओलिवर वेंडाल हॉम्स कहते हैं ज्यादतर लोग अपने दिलों में कुछ करने की चाह लिए ही मर जाते हैं हम अपनी ही दूरदर्सिता की कमी की वज़ा से बहतरी हासिल नहीं कर पाते अगर आप चील की तरह आसमान से में उच्छे उड़ना चाहते हैं तो आपको चील के तोर तरीकों को सीखना पड़ेगा अगर आप काम्याब लोगों की संगत में रहते हैं तो आप उन जैसे ही बनेंगे अगर आप सोच विचार करने वाले के बीच रहेंगे तो आप उन में से एक बनेंगे अगर आप दानियों की संगत में रहेंगे तो आप भी उन जैसे बनेंगे अगर आप सिकायत करने वाले की संगत में रहेंगे तो आप भी वैसे ही बनेंगे जब भी कोई जिन्दगी में काम्यावी हासिल करता है तो घटिया लोग उन पर वार करते हैं और उनको नीचा खीचने की कोशिश करते हैं। जब आप इन घटिया लोगों से नहीं उलज दे तब जीत आपकी होती है। मार्सल आट में सिखाया जाता है कि जब कोई आप पर वार करे तब आप उसके वार को रोखने की बजाये वहां से हट जाए। क्यों वार को रोकने के लिए ताकत की जरूरत पड़ती है क्यों न उस ताकत को और अच्छे तरीके से इस्तमाल किया जाए। इसी तरह गाटिया लोगों से उलजने के लिए उनके अस्तर तक आना पड़ता है। यही वे चाहते हैं क्योंकि जब आप उनमें से एक हो गए है। गाटिया सोच वाले लोगों को अपने उपर हावी न होने दे। याद रखे कि एक इनसान का चरित्र सीफ इस बास से नहीं दाहिर होता कि वह कैसी संगत में रहता है। 2. सिग्रेट, चरस, गाजा और सराव मेरे सराव न पिने की एक वज़ा या है कि मैं जानना चाहती हूँ कि मैं कब अच्छा समय बिता रही हूँ। लेडी एस्टर सराव आदमी की हिच की चाहत को खत्म कर उसे कमासा बना देती है। अपने सफर के दोरान मैंने पाया कि कुछ देशों में सराव पिना वक्त गुजारने का तरीका बन गया है। अगर आप सराव नहीं पीते हैं तो आपको ऐसे देखते हैं मानो कहीं कुछ गलत है। उनका आदर्स है कि अगर आपको ऐसकाउच अच्छी है तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी इंगलिस कैसी है। अगर एक बैंकर उनसे पूछे कि आपकी लिक्वीड एसेट क्या है तो वे ऐसकाउच की दो बोतल ले आएंगे। आज सिगरेट और सराब पीना सानो सोकत की चीज बन गई है। इन सब की सुरवात पहली बार से होती है। अगर आप किसी से पूछे कि वे सराब या सिगरेट क्यों पीते हैं तो वे धेरो बजहें गिना देंगे। कुछी मनाने के लिए फर्पियोहार मनाने के लिए मनोरनजन के लिए मुसीवतों को भूलने के लिए तजुरूआ के लिए रोब डालने की लिए फैसन के तोर पर मेल मिलाब के लिए आदी-오ग अपने साथियों के तबाब का हिस्सा ता मुन कर रहना किसी अंजान कभी कि यह कविता एक सराव पिने वाले की दूबीदा को दरसाती है मैंने तुम्हारी सेहत के लिए सराव खानों में पी है मैंने तुम्हारी सेहत के लिए अपने घर में पी है मैंने तुम्हारी सेहत के लिए इतनी बार पी है कि पीते-पीते मैंने अपनी ही से खराब कर ली है सराब पीकर गारी चलाने की कीमत जिंदगी से देनी पड़ती है जेरी जांसन ने अपनी किताब में अमेरिकन होस्पिटल एसोसेशन की रिपोर्ट के हवाले से लिखा है कि सभी अस्पतालों में भरती होने वाले लगबग आधे लोग सराब या उसके कारणों के सिकार होते हैं नेशनल सेप्टी कॉंसिल की 1989 की एक रिपोर्ट एक्सिडेंट फैक्स एडिसन में बताया गया कि हर साथ सेकेंड में एक आदमी सराब के करण दुलगटना का सिकार होता है 3. अभध्र और अस्लील साहित बच्चों को सिकार बनाना घरेलो जिंद की में दरार पैदा करना सेक्ष समंदी अत्याचारों को बढ़ाना नेतिक और आदर्स मुल्यों का मजाग बनाना अब्यक्तियों, परिवारों और समाजों को बरबाद करना अमरीका में हर 46 सकेंड में एक महिला से बलतकार होता है नेशनल विक्टीम सेंटर क्राइम विक्टीम रिसर्ज एंड ट्रीटमेंट सेंटर उनिस्स बानबे डॉक्टर बिलियम मार्सल के अनुसार 46 परतिसत बलतकारियों ने माना है कि वे असलील साहित के आदी थे इसके साथ 57 परतिसत लोगों ने यह स्विकार किया कि उन्होंने सेक्स अपराद करने में असलील दिर्श्यों की नकल की थी National Coalition for the Protection of Children and Families Annual Report 1995 यह देखकर दुफ होता है कि लोग कितना नीचे गिर जाते हैं जो पैसे कमाने के लिए असलील साहित का बेपार करते हैं और उन घटिया लोगों के बारे में क्या कहा जाए जो इसे खरीटते हैं चार घटिया फिल्मे और टेलिविजन प्रोग्राम आज के बच्चे अपने नजरिये और संसकार कहीं और से ज्यादा फिल्मों और टेलिविजन से सीखते हैं जेरी जॉंसन की किताब इट्स किलिंग आवर किड्स के अनुसार ऐसा अनुमान है कि यूनाइटेड एस्टेट में जब एक बच्चा हाई स्कूल पास करता है तब तक वह टेलिविजन पर 20,000 घंटे के प्रोग्राम देख चुका होता है जिसमें 15,000 हत्याई की घटनाएं और सराब से सम्मंदित लगवग एक लाख पिग्यापन सामिल होते हैं। वह इस बात का परचार करते हैं कि सराब पिना एक मस्ती है, सिगरेट पिना सान की बात है और चरस गांजे का तो जमाना है। इसमें कोई हैरत की बात नहीं है कि क् परती दीन आने वाले सिरियल साधी से पहले और साधी सुधा जीवन में नजाएज सम्मंदों को बहुत सान से दिखाते हैं या कोई हैरत की बात नहीं है कि रिष्टों में कमिटमेंट कम होता जा रहा है और तलाग दर्थ बर रही है। आसानी से प्रभावित होने वाले द पांच अपसब्द का इस्तमाल करना यह दिखाता है कि हम खुद पर अनुसासन और काबू नहीं रख सकते। छा राक म्यूजिक कुछ हीट गाने की लाइने बहुत असलील हैं ऐसे गीतों को सुनने और देखने से हमारे अबचितन पर असर पड़ता है। साथवा कदम जो काम जरूरी है उन्हें पसंद करना सीखें। हमें पसंद आए या ना आए कुछ काम हमें करने पड़ते हैं। जैसे मां अपने बच्चों की देखवाल करती हैं हो सकता है कि कुछ काम मजा किया खेलना होकर तकलीफ दे हो। लेकिन अगर हम अपने काम को चाहना सीख लें तो ना मुमकिन मुमकिन बन सकता है। जो जरूरी है उससे सुरू करें फिर जो मुमकिन है हुआ करें। और आप अचानक बाएंगे कि आप ना मुमकिन काम भी करने लगे हैं। सेंट फ्रांसिस अफ एसीसी आठवा कदम अच्छे ढंग से दीन की सुरूआत करें। दीन की सुरूआत कोई अच्छा विचार पढ़ने या सुनने से करें। रात में अच्छी नींद आने पर हम तरोताजा महसूस करते हैं। और इससे हमारा अवचेतन मन स्विकार करने के लिए तैयार हो जाता है। या हमें दीन भर के लिए सही लए देता है और हर एक दीन को अच्छा दिन बनाने के लिए हमारी सोच को सही ढांचे में ढाल देता है। बदलाव लाने के लिए हमें अचेत होकर अच्छी सोच और सद्वेभार को अपनी जिन्दगी का एक हिस्सा बनाने की लगातार कोशिज करना और कमेटिड रहना होगा यह कोशिज तब तक जाड़ी रखनी चाहिए जब तक अच्छी सोच और बैवार हमारी आदत नब बन जाए Harvard University के William James का कहना है अगर आप अपनी जिन्दगी में बदलाव लाने की सोच रहे हैं तो यह काम तुरंत और उच्छा से शुरू कर देना चाहिए विजेता और पराजित में अंतर विजेता हमेशा एक समधान का हिस्सा होता है पराजित हमेशा समस्या का हिस्सा होता है विजेता के पास हमेशा कुछ करने का एक प्रोग्राम रहता है पराजित के पास कुछ ना करने का बहाना बिजेता कहता है मैं आपके लिए कर देता पराजित का कहना है कि यह मेरा काम नहीं है बिजेता के पास समाधान है हर समस्या के लिए पराजित के पास समस्या है हर समाधान के लिए बिजेता कहता है यह काम मुश्किल जरूर है लेकिन मुम्किन है पराजित कहता है यह काम मुम्किन हो सकता है लेकिन बेहद मुश्किल है गलती करने पर बिजेता कहता है मैं गलत था पराजित गलती करने पर कहता है इसमें मेरी गलती नहीं थी बिजेता कमिटमेंट करता है पराजित केवल वाइदा करता है बिजेता के पास काम्यावी के सपने होते है पराजित के पास सिर्फ एस्कीम्स होते है बिजेता कहता है मुझे कुछ करना चाहिए पराजित कहता है कुछ होना चाहिए बिजेता टीम का हिस्सा होता है, पराजित टीम के हिस्से करता है बिजेता उपलवदियों को देखता है, पराजित तकलिपों को देखता है बिजेता देखता है कि क्या संभव है, पराजित देखता है कि क्या असंभव है विजेता हर किसी की जीत में विश्वास रखता है पराजित विश्वास रखता है कि उसे जीतने के लिए किसी को हारना होगा विजेता आने वाले कल को देखता है पराजित वीते हुए कल को देखता है विजेता थर्मो एस्टेट जैसा होता है पराजित धर्मा मीटर जैसा होता है विजेता सोचकर बोलता है पराजित बोलकर सोचता है विजेता नमरता के साथ अपनी ठोस दलिलें प्यस करता है पराजित कड़े सब्दों में कमजोड दलिलें प्यस करता है विजेता अपने वसूलों पर टिका रहता है और छोटी मोटी बातों पर समझोता कर लेता है पराजित छोटी मोटी बातों पर अरा रहता है और अपने वसूलों पर समझोता कर लेता है विजेता सहानुभूती के इस विचार में विश्वास करता है कि दूसरों के साथ वैसा बैभार मत करो जो तुम चाहते हो कि दूसरे तुमसे न करे पराजित इस विचार में विश्वास करता है कि दूसरों के कुछ करने से पहले आप ही उसे कुछ कर दो विजेता करके दिखाता है पराजित कुछ होने का इंज़ार करता है विजेता प्लान बनाकर जीत की तैयारी करता है इसमें सबसे अहम लफज है तैयारी विजेता बने आवस्यक कदम पहले बताए गए आठ कदमों के साथ मैं इस चेप्टर को समाप्त करना चाहूँगा एक एक अच्छा होजी बने दो हर काम को तुरंट करने की आदत डाले तीन हहसान मंद होने का नजरिया बनाए चार लगातार शीखते रहने की आदत डाले 5. अच्छे स्वाहिमान का निर्मान करें 6. उड़े असर से दूर रहें 7. जो काम जरूरी है उन्हें पसंद करना सिखें 8. अच्छे ठंग से दिन की सुरुआत करें अध्याय दो सफलता काम्यावी के उपए सफलता सिर्फ एक संयोग नहीं है यह हमारे नजरिये का नतीजा है और अपना नजरिया हम खुद चुन सकते हैं इसलिए सफलता चुनाओ की बात है न की तुक्के की ज़्यादातर वेवकुफ इंसान किसी लौट्री के लगने का इंज़ार करते रहते हैं पर क्या उससे काम्यावी मिल सकती है एक पादरी कार से जा रहे थी रास्ते में उन्हें एक बहुत खुबसूरत खेट दिखा फसल की भरपूरता देखकर मुबारक बात दिने के लिए उन्होंने अपनी कार रोकी और किसान की ओर बढ़े पादरी को खेट की तरफ आते देख किसान ट्रेक्टर चलाता हुआ उनके पास आया पादरी ने कहा इसवर ने आपको बहुत बढ़िया खेट दिया है आपको उनका सुक्र गुजार होना चाहिए किसान ने जवाब दिया इसमें कोई सक नहीं है कि इसवर ने मुझे बढ़िया खेट दिया है और मैं इसके लिए एहसान मंद भी हूँ लेकिन आपको इस खेट को उस समय देखना चाहिए था जब यह पूरा खेट भगवान ने सिर्फ अपने हाथ में रखा था अईसा क्यों होता है कि एक वेक्ती एक के बाद एक सफलता हासिल करता चला जाता है जबकि दूसरे लोग सिर्फ तैयारियों में ही लगे रहते हैं किस तरह एक वेक्ती जिन्दगी में एक के बाद दूसरी मुसीवत का सामना करते हुए अपने लक्ष को पा लेता है जबकि दूसरा सिर्फ संगर्स ही करता रह जाता है और कहीं नहीं पहुँच पाता है अगर इन सवालों के जवाब सिलेवस में सामिल किये जाएं तो ये सिक्षा परनालिम में करांती ला देंगे असाधारन बेक्ती अवसर तूनता है जबकि साधारन आदमी सुरक्षा खोजता है जरुरत के हिसाब से हम अपना ध्यान क्या करना चाहिए उस पर लगाएं ना कि इस बात पर की हमें क्या नहीं करना चाहिए सफलता क्या है सफलता और असफलता के विशे पर बहुत खोज हुई है जरुरत है तो हमें इतिहास से कुछ सिखने की जब हम सफल बेक्तियों की जीवनियों पर नजर टालते हैं तो पता चलता है कि सभी में निसंदे मिलते जुलते कुछ खास गुन है चाहे हुए किसी भी युक के रहे हो सफलता हमेशा अपने निसान छोड़ जाती है और अगर हम इन निसानों को पहचान ले और सफल ब्यक्तियों की कुणों को अपने जीवन में अपना ले तो हम भी सफल हो जाएंगे इसी तरह से सभी असफल आदमियों के दुरगुन और लक्षन भी मिलते जुलते होते हैं अगर हम ऐसे लोगों के दुरगुनों से दूर रहे तो हम असफल नहीं होंगे सफलता कोई अजुबा नहीं है या तो सिर्फ कुछ बुनियादी वसुलों का लगातार पालंग करने का नतीजा है इसका उल्टा भी उतना ही सही है और सफलता सही माइनों में कुछ गल्तियों को लगातार दोहराने का नतीजा है यह सब सुनने में बहुत असान सा लग रहा होगा लेकिन हकिकत यही है कि सच्चाई हमेशा सरल होती है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि यह आसान है लेकिन यकिन यह सरल है सदा मुस्कराना और सब को प्यार करना गुनी जनों का सम्मान पाना बच्चों के दिल में रहना सच्चे आलवचक से सुकिर्ति पाना जूटे दोस्तों की दगवाजी को साना खूबसूरती को सराहना दूसरों में खूवियां तलासना किसी उम्मीद के बिना दूसरों के लिए खुद को अर्बित करना उच्साह के साथ हसना और खेलना और मस्ती भरे तराने गाना इस बात का एहसास कि आपकी जिन्दगी ने किसी एक वेक्ति का जीवन आसान बनाया यही सची सफलता है अग्याद सफलता की पडिवासा क्या है कौन सी चीज वेक्ति को सफल बनाती है हम सफलता की पहचान कैसे कर सकते हैं कुछ लोगों के लिए सफलता का मतलब सिर्फ पैसा या दौलत है तो उसके लिए नाम कमाना अच्छी सेहत अच्छा पडिवार खुसी संतोस और दिलो दिमाग का चैन तो क्या हम सफलता को पहचान सकते हैं सफलता अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग मायने रखती है मेरे तजरुबे में हम सफलता को इस तरह पडिवासित कर सकते हैं मुल्यवान लक्ष की लगातार प्राप्ति का नाम ही सफलता है अर्ल नाइटेंगिल आईए इन प पहुंच कर हम रुख जाएं एक लक्ष पाने के बाद हमारे सामने दूसरा लक्ष होता है और फिर दूसरा फिर दूसरा फिर दूसरा प्राप्ति का मतलब है तजुर्बा लक्ष प्राप्त करने का तजुर्बा बाहरी बातें सफलता का एहसास नहीं दे सकती सफलता तो अप लोग किधर जा रहे हैं सही दिसा में या गलत दिसा में सफलता का सफर कितना अच्छा होगा यह हमारे लक्ष की मुलिता के महत्व पर निर्भर है यही हमारी सफलता को सही अर्थ और पूर्णता देता है पूर्णता और संतोष के बिना सफलता अधूरी है लक्ष क्यों लक् का एहसास कराते हैं सफलता का मतलब यह नहीं कि आपको हर कोई स्विकार कर लेगा कुछ ऐसे संगठन है जहां मैं अपनी मर्जी से खुद ही सामिल नहीं होना चाहूंगा मैं घटिया चरित वाले लोगों द्वारा की गई तारीफ की पजाए ना समझ लोगों की आलोचना पसंद करूँगा मैं तो सफलता को एक तरह की खुश किस्मती मानता हूं जो प्रेरना आकंच्छा निराशा और मेहनत का परिनाम है सफलता और खुशी हाथ में हाथ डाले चलती है जो आप चाहते हैं उसे पाना सफलता है और जो आप पाते हैं उसे चाहना खुशी है सिर्फ जीए जाने का नाम सफलता नहीं है यह इससे कहीं जादा है सिर्फ जीन्दगी न गुजारो जीओ सिर्फ चुओ नहीं महसूस करो सिर्फ देखो नहीं गोर करो सिर्फ पड़ो नहीं जीवन में उतारो सिर्फ सुनो नहीं ध्यान से सुनो सिर्फ ध्यान से ही ना सुनो समझो जान एच रोड्स सफलता की राह में कुछ रुकावट हैं असली या ख्वाबी अहंकार सफलता और सफलता का डर स्वाविमान की कमी योजना का ना होना लक्षों का ना होना जिंदगी के बदलाओ टाल मटोल परिवारिक जिम्मेदारियां आर्थिक और सुरक्षा दिसाहींता पैसे के लालज की वज़ा से दूर की ना सोचना सारा पोज खुद उठाना छमता से ज़्यादा अपने आपको बांधना कमिंटमेंट का ना होना ट्रेनिंग की कमी डिर्टा की कमी प्रार्थमिकताओं की कमी जितने वाली बात पैदा करने के लिए हमें स्रेश्टा हासिल करने की जरुवत होनी चाहिए और कोसिस भी करनी चाहिए ना कि पड़ी पूर्णता हासिल करने की, पूर्णता प्राप्त करने की कोशिस करना पागलपन है, स्टेश्ट होने की कोशिस करना तरक्य है, क्योंकि कुछ भी ऐसा नहीं है जिसे सुधारा और बहतर ना बनाया जा सके, हम में बस जरासी जितने वाली बात होनी चाहिए, आप सोचते हैं कि यह गोड़ा दूसरे गोड़ों से पांच या तस गुना ज्यादा तेज दोड़ता है बिल्कुल नहीं यह गोड़ा बहुत मामूली से फर्क से जीतता है लेकिन इनाम उसे पांच या तस गुना ज्यादा मिलता है क्या ऐसा होना चाहिए क्या यह सही है क्य फर्क पड़ता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता ये तो खेल के नियम है खेल तो इसी तरह खेला जाता है यही वसूल हमारे जीवन पर भी लागू होता है सफल व्यक्ति और सफल लोगों से 10 गुना ज्यादा काबिल नहीं होते बस इनकी बात ही कुछ और है जो उन्हें 10 ग के परितिसस सुधार की दिरूरत है जोकि बहुत आसान है यह जीतने वाली बात है संघर्स जिंदगी के संघर्स दुखत या सुकत हो सकते हैं यह इस बात पर निर्वर करता है कि हम इन संघर्सों का सामना कैसे करते हैं बगर पोसिस के कामयावी नहीं मिलती एक किस तरह तितली में बदल जाती है। उसने एस्टुडेंट्स को बताया कि अगले कुछ घंटों में तितली को कुण से बाहर निकालने के लिए छट पटाएगी, लेकिन उन्होंने कहा कि तितली को बाहर निकलने में कोई मदद न करें। इतना कहकर वे बाहर चले गए। एस् उसने टीचर की बात की परवा किये बगएर कोकून को तोर कर तितली को बाहर निकालने में मदद की, जिससे तितली को संगर्स नहीं करना पड़ा और वह असानी से बाहर निकल आई, लेकिन थोड़ी ही देर में तितली मर गई, जब टीचर लोटे तो उन्हें पूरी घटना बताई गई, टीचर ने उस बच्चे को समझाया कि उसने तितली की मदद करने के बजाए उसे मार दिया, क्योंकि कुद्रत का या वसूल है कि कौकून से बाहर आने में जो संगर्स तितली करती है, वही उसके पंखों को मजबूत बनाता है, बच्चे ने उसका संगर्स छीन लिया, इसलिए तितली मर गई, इसी सिधान्त को अपने जीवन पर भी लागू करें, बिना संगर्स की जीवन में कुछ भी मातुकूर्ण हासिल नहीं होता, हम ना चाहते हुए भी अपने प्रिया जनों को नुक्सान पहुचाते हैं, क्योंकि हम संगर्स से जो सक्ती मिलती है, उससे उन्हें महरूम कर देते हैं, रुकावटों से उबरना, जिन लोगों ने मुसीवतों को जहला है, वे उन लोगों की तुल्ला में कहीं ज़्यादा आत्मिश्वास से भरे हैं, जिन्होंने मुसीवतों का सामना ही नहीं किया, हम सब की अपनी अपनी पड़े सानिया हैं और इसलिए कभी कभी हमारा होसला भी तूटने लगता है, जाधतर लोग निरास हो जाते हैं, लेकिन वीजेता मायूस नहीं होते, रुकावटों से उबरने का हल एक ही है, हिम्मत नहार्वना, एक अंग्रेजी कहावत है, एक सां समुद्र में नाविक कभी कुसल नहीं बन पाता, हर चीज असान होने से पहले मुश्किल होती है, हम अपनी मुश्किलों से भाग नहीं सकते, केवल हारने वाले ही होसला छोड़कर भाग जाते हैं, आत्महत्या और अस्थाई समस्या का अस्थाई समाधान है, अभी गेल ब इस एहसास से मापी जाती है कि आप जानते हैं कि आपने सही काम, सही ढंक सिर्पूरा किया और अपने लक्ष को प्राप्त किया है, सफलता इस बात से नहीं मापी जाती कि जिंदगी में हमारा वहता किया है, बलकि इस बात से मापी जाती है कि हमने किन मुसीवतों का सामना क करके उसे पाया है Ludwigी में सफलता इस बात से नहीं मापी जाती की दूसरों के मुकाबले में हम कैसा कर रहे हैं बल्कि हमारी सफलता तो इस बात पर निरृत करती है कि हम अपनी हमताओं दुल्ना में क्या कर रहे हैं सफल व्यक्ति खुझ से ही मुकाबला करते हैं, वे अपने ही काम में सुधार लाकर अपने ही रिकार्ड तोड़ते हैं और लगातार तरक्की करते रहते हैं। सफलता इस बास से नहीं मापी जाती कि जिन्दकी में हम कितनी उचाई तक जाते हैं, बलकि इस बास ये तेह भी है कि हम गिरकर कितनी बार उठते हैं। गिरकर बार बार उठने की सकती ही सफलता का रास्ता बनाती है। हर सफलता की कहानी एक बड़ी और सफलता की कहानी भी है और सफलता ही सफलता का रास्ता दिखाती है टाउम वेट्सन सिनियर ने कहा है अगर आप सफल वोना चाहते हैं तो और सफलता की दर दुगुनी कर दिजिए अगर आप इत्यास पढ़े तो पाएंगे कि सभी सफलता की कहानिया बड़ी और सफलता की कहानिया भी होती है लेकिन लोग और सफलताओं को नहीं देखते वे सिक्य का सिर्फ एक ही पहलू देखते हैं और कहते हैं कि वह तो बहुत किस्मत वाला है वह सही जगह पर सही वक्त पर रहा होगा मैं आपको एक आदमी की जिन्दगी की कहानी सुनाना चाहूंगा यह आदमी 21 साल की उम्र में बेपार में और सफल हुआ 22 साल की उम्र में एक चुनाव में हारा 24 साल की उम्र में फिर से बेपार में और सफल हुआ 26 साल की उम्र में उसकी पत्नी का देहांत हो गया 27 साल की उम्र में मांसिक संतूलन हो बैठा 34 साल की उम्र में कंगुरेस का चुनाओ हार गया 35 साल की उम्र में सिनेट का चुनाओ हारा 47 की उम्र में उपराष्टपती बनने की पर्यास में नाकामियाब रहा फिर 49 साल की उम्र में सीनेट का चुनाओ हार गया और 52 साल की उम्र में अमरीका का राष्टपती चुना गया यह व्यक्ति अबराहम लिंकन था क्या आप उन्हें और सफल कहेंगे वे हार कर बढ़ सकते थे लेकिन लिंकन के लिए हार एक पल की बाधा थी कोई अंद नहीं 1913 में ली टी फारेस्ट जो ट्रायोड ट्यूब के अविस्कारक थे पर डिस्टिक्ट एटर्णी ने यह आरोप लगाया कि उसने एट्लांटिंग के एक कोने से दूसरे कोने तक आवाज महुचाने का दावा करके जन्ता को गुमराह किया और धोके में लोगों को अपनी कमप दिसंबर 1903 को नियुवार्क टाइम्स के एटिटोरियल ने राइट प्रदर्स की समझ पर सवालिया निसान लगा दिया जो एक ऐसी मशीन बनाने की कोशिश कर रहे थे जो हवा से भारी होने पर भी उड़ सकते इसके एक हपते बाद ही किट्टी होग में राइट प्रदर्स ने अपनी मसूर उरान भरी 62 साल की उन्व में करणल सेंडर्स के पास एक पुरानी कार और सोशल सेक्रूटी से प्राप सिर्फ एक सट डॉलर थे उन्होंने इतने से ही कुछ करने की सोची उन्हें मा की सिखाए गई रेसिपी याद थी और उसे वे बेचने निकले क्या आप जानते हैं उन्हें कितने दर्वाजे खट-खटाने परे उन्होंने लगवग एक हजार दर्वाजे खट-खटाए तब कहीं उन्हें पहला खरीदार मिला हमें से अधिकतर लोग तीन कोशिस, दस कोशिस या सो कोशिस करके हार मान लेते हैं और कहते हैं कि हमसे जितना हो सकता था हमने किया आज वे दुनिया भर में केंटुकी फ्राइट चिकन यानि के अफ्सिक के नाम से मस्भूर है युवा कार्टूनिस्ट वाल्ड डिस्नी के कार्टूनों को बहुत उसे एडिटर्स ने घटिया बताते हुए उन्हें वापस लो कारी ने उन्हें कार्टून बनाने का काम दिया डिस्नी चर्च के पास चूहों से भरते एक छोटे से कमरे में बैठा था अपना काम कर रहा था उन्हें नन्हें चूहों को देखकर उससे कुछ नया करने की सूजी और यहीं से मिक्की हाउस की शुरुआत हुई सफल बेक्ति कोई महान काम नहीं करते वे जोटे कामों को ही महान ढंग से करते हैं एक दिन थोड़ा उचा सुनने वाला चार साल का एक बच्चा अपनी जेब में टीचर के लिखे एक नोट के साथ भर पहुँचा उस नोट पर लिखा था आपका टॉमी इतना बेवकूफ है कि कुछ नहीं सीख सकता उसे इसकूल से निकाल लिजिए उसकी मा ने नोट पढ़कर जवाब दिया मेरा टॉमी बेवकूफ नहीं है मैं उसे खुद बढ़ाऊंगी और वही टॉमी बढ़ा होकर महान थामस एडिसन बना थामस एडिसन ने सिर्फ तीन महिने की इसकूली पढ़ाई की थी और वे उचा सुनते थे हेंडरी फोर्ड ने जो पहली कार बनाई थी उसमें वे रिवर्स गियर डालना ही बोल गई थे क्या आप ऐसे व्यक्तियों को और सफल मानेंगे उन्होंने मुसीवतों के वावदूद सफलता पाई ना कि इसलिए कि मुसीवतें नहीं थी जबकि बाहरी दुनिया को ऐसा लगता है कि उन्हें काम्यावी किसमत से मिली हर सफलता की कहानी के पीछे और सफलता की कहानी पीछी भी होती है फर्क सिर्फ इतना है कि हर बार गिरकर वे उठ रहे होते हैं ऐसी और सफलता आगे बढ़ाती है ना कि पीछे धकेलती है आप सीखते हैं और आगे बढ़ते हैं अपनी सफलताओं से सीख लें और आगे बढ़ते रहें 1914 में जब थामस एडिसन सरसर साल के थे उनकी करोरों रुपे की फेक्टरी आग में जलकर नश्ट हो गई उस कमपनी का भीमा बहुत कम था एडिसन जो अब जबान नहीं हुए थे अपनी जिंदगी भर की मेहनत की कमाई को आग में जलते देखकर बोले जो होता है अच्छे के लिए होता है हमारी सारी कम्यां इसमें जलकर राग हो गई इस्वर की किरपा से हम नए सिरे से सुरूप कर सकते हैं इतने बड़े हाथ्चे से सिर्फ तीन हबते बाद ही उन्होंने फोनोग्राफ का अविस्कार किया क्या खूब है यह नजरिया भी सफल लोगों की और सफल कोशिसों के कुछ उधारन इस प्रकार है थामस एडिसन ने विजली के बल्ब के अविस्कार के दोरान तक्रिवन दस हजघ्यार बार वसफलता का सामना किया 40 साल की उन्ड में हैंडी फोट दिवालिया हो गए थे ली इयाकोका जो 54 साल की उन्ड में हैंडी फोट दुद्याएं ने नोक्री से निकाल दिया था युवा बीथोवन से कहा गया था कि उसमें संगीत की परतिवा नहीं है मगर उन्होंने दुनिया को बेहतरीन संगीत की रचनाई दी जिंदगी में औसफलताएं तो मिलेंगे ही एक औसफलता के लिए ड्रैविंग कोर्स भी बन सकती है और हमें नम्रता भी सिखाती है दुख में मिला साहस और विस्वास आपको औसफलता से उगरने में मदद कर सकता है हमें हालात का सिकार होने के बजाए उससे उपर उठकर जीतना सीखना चाहिए डर और सक से हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है हर और सफलता के बाद उससे पुछे इस घटना से मैंने क्या सीखा और तभी आप रास्ते की रुकावटों को सफलता की सीजियों में पदल पाएंगे अगर आप सोचते हैं कि आप हार गए है तो आप हार गए है अगर आप सोचते हैं कि आप में होसला नहीं है तो सच मुछ नहीं है अगर आप जीतना चाहते हैं मगर सोचते हैं कि जीत नहीं सकते तो निशित है कि आप नहीं जीतेंगे अगर आप सोचते हैं कि हार जाएंगे तो आप हार चुके हैं क्योंकि हम दुनिया में देखते हैं कि सफलता की सुरुवात इंसान की इच्छा से होती है ये सब कुछ हमारी सोच पर निर्फ़र करता है अगर आप सोचते हैं कि पिछर गए है तो आप पिछर गए है तरक्की करने के लिए आपको अपनी सोच उची करनी होगी कोई भी सफलता प्राप्त करने से पहले आपको अपने परती विश्वास लाना होगा जीवन की लराईयां हमेशा सिर्क तेज और मजबूत लोग ही नहीं जितते बलकी आज नहीं तो कल जितता वही आदमी है जिसे यकीन है कि वह जीतेगा सबसे बड़ा तोफा सभी जीवों में आदमी सारी लिक रूप से सबसे जादा अक्षम है वह चिरिया की तरह उड़ नहीं सकता छोटे से कीड़े के काटने से ही मर सकता है चीते की तरह तोड नहीं सकता गड़याल की तरह तैड नहीं सकता बंदर की तरह पेड़ पर चड़ नहीं सकता उसकी बाज की तरह पेनी नजर नहीं होती नहीं बाग और सेर की तरह उसके मजबूत पंजे और दान्थ होते है अगर इस ढंग से सोचा जाए तो सारीरिक रूप से आदमी और सहाय और लचार होते है मगर पुद्रत बरी समझदार और महरवान है उसने आदमी को सोचने की छमता का सबसे पड़ा तोहफा दिया आदमी अपने हिसाब से माहल को ढाल लेता है जबकि जानवर को माहल के अनुसार ढलना पड़ता है अफसोस की बात है कि बहुत कम ही लोग इस महान तोफे सोचने की छमता का पुरा इस्तमाल कर पाते हैं असफल दो तरह के होते हैं वे जो करते हैं लेकिन सोचते नहीं दूसरे वे जो सोचते हैं लेकिन कुछ करते नहीं सोचने की छमता का पर्योग किये बिना जिन्दगी गुजारना ठीक उसी तरह है जैसे बिना निसाने के तीर चलाना जिन्दगी एक केफेटेरिया की तरह है अपनी प्लेट लो पसंद का खाना डालो और फिल चुकाओ अगर आप पैसे देने को तैयार है तो वहाँ आपकी पसंद की कोई भी चीज मिल सकती है किसी केफेटेरिया में अगर आप इस बात का इंजार करें कि वेटर आकर आप से कुछ खाने के लिए पूछेगा तो आप इंजार ही करते रह जाएंगे जिन्दगी भी कुछ ऐसी ही है आप चुनाव करते जाईए और कीमत चुकाते जाईए जिन्दगी चुनाव और समझोतों से भरी है ये दोनों बातें एक दुसरे का विरोत करती है यदि जिन्दगी चुनाव से भरी है तो समझोते का सवाल ही कहां उड़ता है याद रखिए समझोता भी एक चुनाओ है आईए इस बर चर्चा करें जिंदगी किस तरह चुनाओं से भड़ी है अगर हम घटिया नेता चुनते हैं तो हम अपनी बरबादी खुद चुनते हैं जब हम जरुरत से ज़्यादा खाते हैं तो हम मोटे होना भी खुद भी चुनते हैं जब हम जरुरत से ज़्यादा सराब पीते हैं तो अगली सुबह सीरदर्द की परिसानी भी खुद भी चुनते हैं अगर हम सरा पिकर गारी चलाते हैं तो दुरगटना में खुद को मारने या दूसरों को मारने का चुनाओ भी खुद करते हैं जब हम दूसरों के साथ पुरा बरताओ करते हैं तो बदले में अपने लिए वैसा ही बरताओ खुद चुनते हैं जब हम दूसरों की प्रवाह नहीं करते तो यह हमारा ही चुनाव होता है कि दूसरे हमारी प्रवाह ना करे हर चुनाव का कोई ने कोई नतीजा होता है हम चुनाव के लिए आजाद हैं लेकिन एक बार चुन लेने पर वही चुनाव हमें कंट्रोल करने लगता है और समान बनने के लिए हम सब के पास समान अवसर होते हैं चुना हमारा अपना है हम जिन्दगी की तुलना उस कुमहार से कर सकते हैं जो मिट्टी से मन चाहे अकार के वर्तन बना लेता है ठीक उसी तरह हम भी अपनी जिन्दगी को जिस धांचे में चाहें ढाल सकते हैं जिन्दगी किस तरह समझोतों से भड़ी है जिन्दगी सिर्फ मोज मस्ती और खुसी नहीं है इसमें दुख और मायूसी भी है इसमें ऐसी घटनाएं भी होती है जो कभी सोची न गई हो कई बार सब कुछ उलट उलट हो जाता है अच्छे लोगों के जीवन में भी बुरी बातें हो जाती है कुछ चीजें हमारे बस के बाहर होती है जैसे अब अपाहिजता या दूसरा कोई पैदाशी दोस इसलिए अगर इस तरह की कमी रहती है तो यह दुख की बात है अगर ऐसा हो जाए तो क्या करें बैटकर रोए या जो कुछ सम्भव है वह करें यही वह चुनाव है जो हमें करना है साफ मोसम में बहुत सी नावें हर दिशा में चलती दिखती है ऐसा क्यों है? हलांकि हवा एक ही दिसा में चल रही है फिर भी नावे अलग-अलग दिसाओं में जा रही है तो अंतर क्या है? यह इस बात पर निर्बर करता है कि पाल किस तरह से लगाये गए हैं और यह फैसला नाविक द्वारा लिया जाता है यही बात हमारी जिन्दगी पर भी लागू होती है हम हवा का रूप तो नहीं चुन सकते मगर नाव में बाल अपनी मर्जी से जरूर लगा सकते हैं जिन्दगी में हम हालाद तो नहीं चुन सकते मगर अपना नजरिया तो जरूर चुन सकते हैं चुनाव हमारा है चाहे हम आलाद पर विजय पाएं या आलाद का सिकार बने हमारी अस्तिती नहीं बलकि किसी अस्तिती में हम अपने आपको कैसे समखालते और ढालते हैं उसी से हमारी सफलता ते होती है बारीस और धूप दोनों के मिलने से इंद्धनुस बनता है हमारा जीवन भी इससे अलग नहीं है इसमें फुसियाओं और गम दोनों है अच्छाई और गुराई है अंधेरा और उजाला है अगर हम मुश्किलों का सामना कर सकते हैं तो इससे हम मजबूत बनते हैं हम अपनी जिन्दगी में खटने वाली सभी खटनाओं को कंट्रोल तो नहीं कर सकते लेकिन उनसे निपटने का तरीका जरूर हमारे साथ में होता है रिचर्ड ब्लेस नीडेन 1904 के सेंट लुईस वर्ल्ड फेयर में आरतिया चाय का परचार करना चाहते थे बहुत गर्मी होने की खुब विग रहे थे चाय को चीनी के साथ मिला कर एक ठंडी ड्रिंक के रूप में बेचने की बात उन्होंने सोची और जब उन्होंने ऐसा किया तो लोगों ने उस चाय को पसंद भी किया और इस तरह दुनिया में ठंडी चाय की सुरुआत हुई जब काम बिगड जाता है और कई बार ऐसा होता भी है तब हमारा बेभार जिम्मेदारी भरा भी हो सकता है और अफसोस भरा भी अब इंसान कोई बोर तो नहीं है जिसकी अपनी कोई मर्जी ना होती हो एक बोर खुद फैसला नहीं कर सकता कि वह एक बरा भारी पेड़ बने या गिलहरियों का खाना इंसान की अपनी मर्जी होती है अगर पुद्रस से हमें निम्बू मिला है तो यह हमारी मर्जी है कि या तो आख में टालकर आसुब भाय या निम्बू पानी यानि सिकणजी बना करवे है फूबियों जो बेक्ती को सफल बनाती है सफलता प्राप्त करने की प्रेतना लक्ष को हासिल करने की गःड़ी इच्छा सक्ति से आती है नेपोलियन हिल ने लिखा था इनसान जो सोच सकता है और जिसमें यकीन करता है वह उसे हासिल भी कर सकता है एक नौजवान ने एक बार सुकराथ से सफलता का रहा से पुछा सुकराथ ने उस नौजवान को अगली सुबह नदी के किनारे मिलने को कहा अगले दिन वे दोनों मिले सुकराथ ने उस नौजवान से कहा कि वह उसके साथ नदी की तरब चले आगे बढ़ते बढ़ते जब पानी उनकी गर्दन तक आ पहुँचा तो सुकराथ ने अचानक नौजवान का सीर पकड़ कर पानी में डूगो दिया लड़का बाहर निकलने के लिए बहुत छट पटाया पर सुकराथ ने उसे तब तक नहीं छोड़ा जब तक कि वह लड़का नीला नहीं पढ़ने लगा सुकराथ ने जैसे ही उसका सीर पानी के उपर निकला तो सबसे पहले उसने एक गहरी सांस ली सुकरात ने सवाल किया जब तुम्हारा सीर पानी के अंदर था तो तुम्हें सबसे ज़्यादा किस चीज की इच्छा थी लड़के ने जवाब दिया हवा की सुकरात बोले यही सफलता का राज है सफलता की इच्छा अगर उतनी ही गहरी हो जितनी की डूबने वाले को हवा की होती है तो वह आपको जरूर मिलेगी सफलता पाने का दूसरा कोई रहा से नहीं है सभी काम्याबों की सुरुआत उने पूरा करने की गहरी इच्छा से ही होती है जिस तरह थोड़ी सी आग ज्यादा गर्मी नहीं दे सकती उसी तरह कमजोर इच्छा से बड़ी काम्यावियां नहीं मिल सकती दो कमिंट्मेंट निष्ठा और बुद्धी मत्ता कमिंट्मेंट बनाने के दो मजबूत आधार है एक मेंझजर दोवारा अपने एच्ठाप से कहीं गई बात से यह साथ जाहिर होता है निष्ठा का मतलब है कि नुकसान होने पर भी अपने कमिंट्मेंट पूड़े करना और बुद्धी मत्ता का मतलब है कि ऐसे मुर्द्धा कुर्भ कमिंट्मेंट ना करना खुसहाली और काम्यावी हमारे पिचारों और फैसलों का नतीजा होते हैं या हमारा अपना फैसला होता है कि कि इन बिचारों को हम अपने उपर हावी होने दें सफलता सिर्फ एक संयोग नहीं है या हमारे नजर ये का नतीजा है खेल में जीतने के लिए कमिंटमेंट जरूरी है जीतने के लिए खेलना और ना हारने के लिए खेलना इन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है जब हम जीतने के लिए खेलते हैं तो कमिंटमेंट और उत्साह के साथ खेलते हैं जबकि जब हम सिर्फ हार से बचने के लिए खेलत यहां। आभीटियत के लिए फुकाने को तैयार कोते हैं। विजयताु जीत के लिए खुद को तैयार औरprésना का नतीजा 72 और ostrz करें भी पहुंचने के लिए किसी धारा के साथ ना तो हम बह सकते हैं और ना ही किनारे पर खरे रह सकते हैं हमें कभी तो हवा के रूख के साथ और कभी उसके खिलाब ना चलानी पड़ती है लेकिन हमें चलते रहना तो पड़ेगा ही किसी भी कोच या खिलारी से पूछ कर देखे कि सबसी अच्छी और खराब टीम में क्या फर्क है तो उनकी सारे डिक छमता परतिफा और योगता में बहुत मामूली फर्क पाएंगे सबसे बड़ा फर्क जो पाएंगे वो है भावनात्मक जीतने वाली टीम में गहरी लगन होती है और उनकी कड़ी मेहनत थोड़ी जादा होती है एक विजेता के लिए चुनोती जितनी ही मुश्किल होती है उसे उतना ही प्रोसाहन मिलता है उसे उतनी ही जादा प्रेटना मिलती है काम करने की ताकत और अच्छी होती है जीत उतनी ही फुसी देती है जितनी बड़ी चुनोती उतना ही बड़ा होसला नई चुनोतियां हमारी नई छमता बढ़ाती है जादतर खिलारियों ने सबसे अच्छा परदर्शन तब किया जब मुकबला करा था और प्रस्तितियां खराब थी यही वह समय है जब वे अपनी छिपी विशक्ति को खीच कर बाहर लाते हैं जब मैं ठक जाता और ठक कर रुख जाना चाहता तो मुझे कुछ सुकता होती थी कि मेरा प्रतित्यवंदी इस समय क्या कर रहा होगा जब मैं सोच में देखता कि वह अभी भी प्रैक्टिस कर रहा है और मैं और मेहनत करता और जब मैं देखता कि वह ठककर अराम कर रहा है तो मैं और भी कड़ी मेहनत करने लगता सफलता हासिल करने में नहीं बलकि उसके एहसास में है हार के डर से कुछ लोग तो कोशिस ही नहीं करते और साथ ही पीछे ना छुट जाएं इस डर से वे पीछे रहना भी नहीं चाहते दोनों तरफ ही खत्रा है जहां जब गहरे पाने में होते हैं तो उन्हें तुफान का खत्रा होता है लेकिन जब वे सिर्फ किनारे पर ही खड़े रहें तो उन्हें जंग ही लगेगा और वे जंग लगने के लिए नहीं बनाये गए थे यही फर्क जीत के लिए खेलने और नहारने के लिए खेलने में भी है ऐसा नहीं हो सकता कि कोई commitment भी करे और खत्रा भी ना ले जो जीत के लिए खेलते हैं वे जितना ज़्यादा दबाब होगा उतना उबरते हैं मगर जो ना हारने के लिए खेलते हैं वे नहीं जानते कि काम्याभी कैसे हासिल की जाए जीत के लिए खेलने वाले लोग जितना बड़ा मुगबला होगा उतनी ज्यादा तैयारी करते हैं और जो ना हारने के लिए खेलते हैं वे करे मुकाबले में अपनी स्वावाविक छमता भी को बैठते हैं ऐसे लोग जीतना तो चाहते हैं लेकिन हारने के डर से अपनी पूरी छमताओं का इस्तमाल नहीं कर पाते वे अपनी छमता इस चिंता में गवाते हैं कि कहीं हार ना जाए बजाए इसके की जीतने की कोशिस में उसे लगाया है हार की सोच वाले सुरक्षा चाहते हैं जबकि जीत की सोच वाले नए अवसरों को तलास करते हैं हार मान लेने वाले मरने से ज़्यादा जीने से डरते हैं और सफल होना कोई गुनाह नहीं है लेकिन सफलता के लिए कोशिस ना करना जरूर है किसी व्यक्ति के जीवन की quality उसके भेथर काम करने की commitment पर निर्फर करती है फिर चाहे उसका तार्जचत पोई भी हो विंस लांबर्डी commitment में डिट विश्वास बढ़ता है चाहत और डिट विश्वास में बहुत फरक है हमारी चाहतें तो बदली जा सकती है लेकिन डिटता और विश्वास subtle है दवाब में चाहत कमजोर पर जाती है जबकि विश्वास और मजबूत हो जाता है इसलिए यह जरूरी है कि हमारे नेतिक मुले अच्छे हो ताकि हमारे डिट विश्वास मुलेवान हो क्योंकि इसी डिड विश्वास से हमारी commitment बनती है तीन, जिम्मेदारी जिम्मेदारी जब हमारी दिली इच्छा भी बन जाती है तो उससे संतोस और खुसी मिलती है जार्ज ग्रीटर अच्छे चरित्र वाले बेक्ती जिम्मेदारियों को स्विकार करते हैं वे अपने फैसले खुद करते हैं जिम्मेदारियां कबूल करने में खत्रा भी होता है और जबाब देही भी जो कई बार तकलीफ देवी हो सकता है ज्यादातर लोग अपने आराम के दैरे में ही रहाना चाहते है और बगार जिम्मेदारियों को स्विकार किये निकम्मी जिंदिगियां ही बिताना पसंद करते हैं जिंदिगी के बहाव में खुद कुछ करने के बज़ाए वे कुछ होने का हिंजार करते रह जाते हैं जिम्मेदारियों को कबूल करने का मतलब है सोच विचार कर नपय तुले फैसले लेना ना कि बेवकुफी भरे खत्रे इसका मतलब है कि सबसे सही फैसला करने या कदम उठाने से पहले उसके नफे नुपसान पर पुरी तरह सोच बिचार कर लिया जाए जिम्मेदार लोग ऐसा कभी नहीं सोचते कि उनको आजविका देना दुनिया का फर्ज है आप बचत को नजर अंदाज करके फुसहाल नहीं हो सकते आप मजबूत और कमजोर करके कमजोर को मजबूत नहीं बना सकते आप अमीरों को गरीब बना कर गरीबों को अमीर नहीं बना सकते आप रोजगार देने वाले को नुपसान पहुंचा कर रोजगार लेने वालों की मदद नहीं कर सकते आप इनसान की अजादी छीन कर चरित और हिम्मत नहीं बढ़ा सकते आप आपसी द्वेश को बढ़ावा देकर भायचारा नहीं बढ़ा सकते आप अपनी चादर से बाहर पर बसाड़ने के बाद अपनी मुश्किलों से नहीं बस सकते उन कामों को करके जो लोग खुद कर सकते हैं और जो उन्हें करने ही चाहिए आप उनकी पर्मानेंट मदद नहीं कर सकते अबराहम लिंकन एक कमपनी के प्रेसिडेंट ने रिटायर होने के मुखे पर नए प्रेसिडेंट को दो लिफाफे दिये जिन पर नमबर एक और नमबर दो लिखा हुआ था और कहा कि जब भी मेनेजमेंट की कोई खास दिक्कत आए और आप उसे खुद ना सुलजा सकते हों तो लिफाफा नमबर एक खोलें दोबारा ऐसी कोई दिक्कत आने पर लिफाफा नमबर दो खोलें कुछी साल बाद उस प्रेसिडेंट को एक बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा उसने अपनी अलमारी से पहला लिफाफा निकाल कर खोला उसमें लिखा था अपने पिछले प्रेसिडेंट पर दोस डाल दो कुछ ही साल बाद एक दूसरी बड़ी दिक्कत आई प्रेसिडेंट ने दूसरा लिफापा कोला उसमें लिखा था अपने बाद आने वाले प्रेसिडेंट के लिए दो लिफापा तैयार करो जिम्मेदार लोग अपनी गलतियों को कबूल करते हैं और उनसे सीख लेते हैं कुछ लोग कभी सीखते ही नहीं गलतियों के बारे में हम तीन काम कर सकते हैं अंदेखा कर सकते हैं, इनकार कर सकते हैं, उन्हें कबूल करके उनसे सीख ले सकते हैं तीसरा कदम उठाना हिम्मत का काम है इसमें खत्रा तो है लेकिन लाफ जादा है मगर ऐसा करने की बजाए अगर हम अपनी कमजोडियों पर परदा डालते हैं तो हम इन कमियों के जाल में फस्ते जाते हैं बजाए इसके की हम इन से उबढ़ने की कोशिश करें ये गलतियां जो आपको राश चलते संयोग से मिल जाए इसके लिए बहुत सी तैयारियां और चरित्र की जरूरत होती है जीतना तो सभी चाहते हैं लेकिन जीत को हासिल करने के लिए कितने लोग मेहनत करना चाहते हैं और तैयारी के लिए समय देते हैं इसके लिए अनुसासन और गुर साथ देगी दुनिया काम की इच्छा करने वाले लोगों से भड़ी पड़ी है कुछ खुद काम करने की इच्छा रखते हैं और कुछ उन्हें काम करने देने की इच्छा रखते हैं मैं आधे दिन काम करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं की, या पहले बारा घंटे है या बाद के बारा घंटे कैमन्स विल्सन, CEO Holiday Inn जिस तरह कोई ब्यक्ति डिक्स्मेरी के उपर बटने से एस्पेलिंग्स करना नहीं सीख सकता उसी तरह कोई भी ब्यक्ति कड़ी मेहनत के बिना अपनी काम करने की सकती को नहीं बढ़ा सकता प्रोफेशनल ब्यक्ति तवरा किया गया काम दूसरों को इसलिए इतना असान लगता है क्योंकि वे जो भी काम करते हैं उनकी बुनियाती चीजें में कुसलता हासिल कर लेते हैं अगर लोगों को यह पता चल जाता कि इस कुसलता को प्राप्त करने में मुझे कितनी मेहनत करनी पड़ी है तो उन्हें मेरा काम बिल्कुल भी आश्चरजनक न लगता माइकल एंजेलो अपने यहां नोकरी के लिए आए कंडिडेट के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए एक अधिकारी ने उसके पुराने सुपरवाजर से पूछा इस आदमी ने आपके यहां कितने दिन काम किया सुपरवाजर ने कहा तीन दिन अधिकारी बोला उसने मुझे बताया कि वह आपके साथ तीन साल था सुपरवैजर ने जवाब दिया या सही है वह हमारे साथ तीन साल था पर काम उसने तीन दिन ही किया एक आदमी अपने काम में अपनी सक्ती और योगता का केवल 25% ही इस्तेमाल करता है दुनिया उन लोगों का सम्मान करती है जो अपनी 50% योगता तक का इस्तेमाल करते हैं और उन गिने चुने लोगों को सीर आँखों पर बिढाती है जो अपनी छंपता का स्वाफिजदी इस्तबाल करते हैं एंड्रियू कार्णेगी काम्यावी इस विश्वास का नतिजा है कि हम पूछे कि कितना ज्यादा काम हुआ है ना कि कितना कम कितने ज्यादा घंटे लगाये हैं ना कि कितने कम अच्छे संगितकार योजना रोजना प्रैक्टिस करते हैं विजेता को जीत पर सरविंदा होने की जरुवत नहीं क्योंकि उन्होंने उसे लंबी समय तक कड़ी मेहनत करके पाया होता है यह असानी से नहीं मिलती होती है हर वह चीज जिसका हम आनंद ले रहे हैं किसी न किसी की कड़ी मेहनत का नतीजा है कुछ काम तो हम लोगों को दिखता है और कुछ अंदेखा रह जाता है लेकिन दोनों ही कामों का महतु बराबर है कुछ लोग नोकडी मिलते ही काम करना बंद कर देते है इतनी बेरोजगारी होने के बावजूद अच्छे काम करने वालों का मिलना आज भी मुश्किल है जादातर लोग खाली बटने और फुरसत में बटने का फरक नहीं समझ बाते खाली बटना समय की चोड़ी और परबाती है जबकि फुरसत वस समय है जो मेहनत से कमाया गया है टाल मटोल का मतलब है काम ना करना सिरेश्टा सिर्फ किस्मत की बात नहीं यह कड़ी मेहनत और बहुत सी प्रैक्टिस का नतीजा होती है कड़ी मेहनत और प्राइक्टिस व्यक्ति के काम बहतर बनाते हैं फिर चाहे वह कोई भी काम कर रहा हो इंदजार करने वालों वो चीजे मिलती तो हैं लेकिन सिर्फ वही मिलती हैं जो संगर्स करने वाले छोड़ देते हैं अबराहम लिंकन मेहनत खुद में ही शुरुवात भी है और अंध भी रेकिती जितनी कड़ी मेहनत करता है उतना ही अच्छा महसूस करता है और वह जितना ही अच्छा महसूस करता है उतनी कड़ी मेहनत करता है सबसे अच्छा विचार भी किसी काम का नहीं जब तक कि इसका इस्तमाल नर किया जाए मेहनत और मजबूत इरादे के बगर स्रेश्ट परतिवा या टेलेंट भी बेकार है हमें खुद्रस से सीखने की ज़रुत है बत्तक पानी में जितनी तेजी से चलाती रहती है उपर से उतनी सांत और अस्तीर दिखती है महान वैलन पातक फ्रीज क्रिसलर के एक प्रोग्राम के बाद एक व्यक्ति उनके पास स्टेज पर आया और बोला आपके जैसा वैलन बजाने के लिए मैं अपना पूरा जीवन दे सकता क्रिसलर ने जवाब दिया मैंने तो दे दिया है सफलता के लिए कोई जादोई छड़ी नहीं होती वास्तविक्ता मैं सफलता सिर्फ काम करने वालों को मिलती है तमासा वीनों को नहीं बोज ढोने वाला गोरा दुलत्ती नहीं मार सकता और दुलत्ती मारने वाला गोरा बोज नहीं ढो सकता आईए हम दुलत्ती मारना छोड़कर जिम्मेदारी उठाना सुरू करें बिना करी मेहनत के सफलता नहीं मिल सकती पुद्रत चीरियों को खाना तो जरूर देती है लेकिन उनके घोसलों में नहीं डालती उन्हें अपना खाना पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है आसानी से कुछ नहीं मिलता पेराडाइज लोस्ट लिखने के लिए मिल्टन हर रोज सुबा चार बजे उठ जाते थे नोहा वेवस्टर को वेवस्टर टिक्स्टनरी का संकलन करने में 36 साल लगे एक छोटी काम्यावी के लिए भी मेहनत करनी पड़ती है और वह बड़ी बड़ी बाते करने से कहीं बहतर है पांच चरित्र चरित्र व्यक्ति के नेतिक मुल्यों विश्वासों और सक्ष्टियस से मिलकर बना है यह हमारे बैभार और कार्जियों में जलगता है इसे दुनिया की वेसुमार दौलत से भी जादा संभाल कर रखने की जरुरत होती है जीतने के लिए चरित्र का होना जरूरी होता है जार्ज वासिंग्टन ने कहा मैं उमीद करता हूं कि मुझे हमेशा इतनी जेटता और गुन हो कि मैं एक इमंदार आदमी के रूप में जाना जा सकूं जो मेरे लिए दुनिया के किसी भी महत्तुकुन ओहदे से बढ़कर है वोटों से और जनता की राय से नहीं बलकि एक लीडर के चरित्र से ही इतिहास की दिशा तै होती है एमंदारी और असलियत दोरंगी नहीं होती सफलता के रास्ते में बहुत सी रुकावटते होती है और इन रुकावटों को पार करने के लिए चरित्र और बहुत सी मेहनत की जरूरत होती है। लोगों की आलोजनाओं से दिल छोटा नत करने के लिए भी चरित की उतनी ही जरूरत होती है। ऐसा क्यों है कि जाएतर लोग सफलता को तो पसंद करते हैं बगर सफल लोगों से नफरत करते हैं। जब भी कोई व्यक्ति आम अस्तर से उपर उड़ता है तो कोई न कोई उसकी टान खीचने की कोशिस करता है। जब आप किसी व्यक्ति को पहार की चूटी पर पाते हैं तो स्वभावित है कि वह तुक्य से तो नहीं पहुचा होगा। उसे एक मुश्किल चढ़ाई जरूर चढ़नी पड़ी होगी। ठीक ऐसा ही जिन्दगी में भी होता है। किसी भी व्यक्ति में सफल बेक्ति से बाकी लोग इर्ष्या करते हैं जो सफल ना हो सके हैं। कभी भी आलोचनाओं का सिकार बनकर अपने लक्ष से न भढ़के। आम आदमी आलोचना से बचने के लिए असान रास्ता खोजता है। इसलिए नहीं तो वो कुछ कहता है, करता है और न बनता है। जितना ही आप काम्याब होंगे उतना ही आलोचनाओं का सिकार बनने का खत्रा बढ़ता है। ऐसा लगता है कि सफलता और आलोचना के बीच में एक कहरा संबंद है। जितनी ज़्यादा सफलता उतनी ही ज़्यादा आलोचनाओं आलोचक खुद तो ज़्यादा हासिल करते नहीं लेकिन बाहर बैटकर काम करने वालों पर चिलाते हैं कि कैसे काम ठीक से किया जाए। मगर याद रखिए आलोचक ना तो लीडर होते हैं और ना ही काम करने वाले और इसलिए बहतर होगा कि उनसे कहा जाए कि जहां काम हो रहा है वे लोग वहां आकर काम करके दिखाएं आलोचक वह होता है जो दाम तो हर चीज का जानता है लेकिन उन चीजों का महत्व नहीं आसकर वाइल्ड इर्जिया कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो दूसरों की सहता तब तक करने को तयार रहते हैं जब तक वे खुद कुछ करने के काविल ना हो जाएं लेकिन जैसे ही वे अपने पेरों पर खड़े होने लगते हैं तो वही सहता करने वाले लोग उनके जीवन को नरग से भी बत्तर बना देते हैं इस तरह का वेवहार इर्जिया का नतीजा होता है यह भी जिन्दगी का एक हिस्सा है और अगर हमें सफलता हासिल करनी है तो इसके बाब दूद करनी पड़ती है चरित्र बहुत से गुनों का मेल है चरित्र इमानदारी, निश्वार्थ, खौक, कापसी, समझ, धर्णा, साहस, वफादारी और आदर जैसे गुनों का मिला जुला रूप है एक अच्छे चरित्र वाली सक्सियत क्या है यह अपने आप में ही एक कहदा है यह सयमित है यह अस्थीर है यह ट्रीड और आत्मिस्वासी है बगेर जिती हुए यह लिहाज रखना है यह बहाने बनाना नहीं है यह जानती है कि विनर्मता और तहजीव छोटी कुर्बानिया लेती है यह पिछली गलतियों से सीख लेना है इसका दोलत और जन्म से कोई वास्ता नहीं है यह दूसरों को बरबाद करके भी कभी अपना निर्मान नहीं करती यह असलियत है कि दिखावाने यह उच्छे रुच्बे के साथ चलकर भी अपनी असलियत बनाए रखती है यह मिठी जुबान अच्छी नजर और एक नेक मुस्कान है यह छिपा हुआ गर्व है जो अत्याचार के खिलाब ख़ड़ा रहता है यह खुद में और दूसरों के साथ सहज है यह एक निरालापन है जो जीत की बात देता है यह कमाल करती है यह चमतकार करती है इसे पहचानना असान है लेकिन समझना मुस्किल यह जिम्मेदारियों को स्विकार करना है यह विनर्मता है यह एक उतारता जीत में भी और हार में भी यह नाम और यस नहीं है यह कोई मैडल नहीं है यह अस्थाई है यह निराकार है यह बिनर्मता है बगेर दीनता के, यह बरप्पन है बगेर छीछोरवपन के यह एक आत्मनुसासन और ग्यान है, यह आत्म संतुष्ट है यह उदार वीजेता और समझदार राज़त काम्याव हासिल करने से ज़्यादा मुश्किल उसे समभावना होता है बहुत से लोग यह तो जानते हैं कि काम्यावी कैसे हासिल करें पर काम्यावी हासिल करने पर यह नहीं जानते कि उसे कैसे संभालें यही वज़ा है कि योगिता और चरित्र साथ साथ चलते हैं योगिता आपको सफलता जरूर दिलाती है और चरित्र आपको सफल बनाए रखता है हम अपनी खोज खुद नहीं करते बलकि खुद का निर्मान वैसा करते हैं जैसा हम बनना चाहते हैं चरित्र का बनना जन्म से शुरू होता है और मरने तक चलता रहता है चरित और सफलता की जरूरत नहीं है वह खुद ही सफलता है जिस तरह एक मालिक को लगातार जंगली घास उस निकालकर बगीजे के पोधोत का जीवन बचाना पड़ता है उसी तरह हमें भी अपना चरित बनाने और बढ़ाने के लिए अपनी कम्यों को दूर करते रहना पड़ता है कठिनाईयां चरित को बनाती या दिखाती है मुश्किल हालात में कुछ लोग रिकार्ड तोड़ते हैं और दूसरे खुद तूट जाते हैं जिस तरह बिना कटाई गिसाई के हीरे में चमक नहीं आती और आग में थपाए बिना लोहा एस्टील नहीं बनता उसी तरह मुश्किलें व्यक्ति के चरित को दिखाती है और उसका उससे परिचे कराती है रूस में एक कहावत है हथोड़े की चोड़ सीसे को तोड़ देती है लेकिन लोहे को अवलाद बनाती है इस बात में बहुत सच्चाई है क्या हम सीसे के बने हैं या लोहे के हथोड़ा तो वही है जिस तरह एस्टील की क्वालिटी कारवन से पहचानी जाती है उसी तरह आदमी की quality उसकी चरिद से पहचानी जाती है 6. सही या सकारात्मक विश्वास सही सोच और सही विश्वास में क्या फर्क है अगर आप कभी असलियत में अपने विचारों को सुन सकते तो क्या वे क्या कहते क्या वे सही या गलत होते आप अपने दिमाग को किस तरह प्रोग्राम कर रहे है सफलता या असफलता के लिए आपकी सोच काम करने की सकती पर गहरा असर डालती है हर सुबह सही नजरिया बनाने और रेडित रहने का चुनाव हमारा अपना होता है सही जीवन जीना असान नहीं है मगर गलत जिन्द की जीना भी कौन सा असान है बलकि जादा ही मुस्किल है अगर मुझे चुनाव करना हो तो मैं सही जीवन जीना ही चुनूंगा सही सोच गलत सोच से बहतर है और यह हमें अपनी छमताओं का भरपूर इस्तमाल करने में मदद करेगी सही विश्वास सही सोच से कई गुना बढ़कर है इस विश्वास की वज़ा है कि सही सोच जरूर काम करेगी सही विश्वास अत्मिश्वास होने का नजरिया है जो तैयारी से आता है बिना मेहनत किये सिर्फ आसावादी सोच का होना हवाई के लिए बनाना जैसा है नीचे लिखा उदारन सही विश्वास को दिखाता है क्या Lockheed Company की विश्वास के पीछे कोई ठोस वज़ा है जी हाँ बहुत साल पहले Lockheed Company ने L-1011 टाइस्टार नामक जहाज बनाया इस जेट लाइनर की सकती और सेप्टी सिस्टम को जाचने के लिए Lockheed Company ने 18 महिनों तक इस पर कड़ी से खड़ी परिक्षा ली और इस पर लगवग 1.5 मिलियन डॉलर खर्च किये हाइड्रोलिक जैक्स, एलेक्रोनिक सेंसर और कंप्टर की मदद से इस जहाज ने 36,000 उराने बिना एक भी गरवरी के लिए जितना कोई भी जहाज एक सो साल की सेवा में पूरी करता आखिरकार सेप्टरो जाच के बाद इस जहाज को इस्तवाल की अनुमती दे दी गई अब हर तरह से यह विश्वास किया जा सकता है कि यह जहाज भूरने के लिए पूरी तरह सुरचित होगा क्योंकि इसकी तयारी में करी मेहनत की गई थी साथ जितना पाएं उससे ज़्यादा दे आज काम्याब होना असान है हमारा कोई कंप्रिशन ही नहीं है अगर आप जिन्दगी में आगे बढ़ना चाहते हैं तो जितना चाहिए उससे ज़्यादा चले और इसी थोड़ा ज़्यादा चलने में ही आपका कोई कंप्रिशन नहीं रह जाता आपको जो बदले में मिलता है क्या आप उससे थोड़ा ज़्यादा काम करने को तैयार है आप कितने ऐसे लोगों को जानते हैं जो बदले में मिलता है उससे थोड़ा अधिक काम करने को तैयार है सायद ही कोई ऐसा हो ज़्यादतर लोग उतना भी काम नहीं करना चाहते जितना बदले में पाते हैं और दूसरे वे लोग हैं जो उतना ही काम करते हैं जितने से काम चल जाए और उनकी जान छूट जाए वे अपने हिस्से का उतवना ही काम करते हैं, जिससे नोकरी बनी रहे. मुठी भार लोग ही ऐसे हैं, जो अपने वेतन से थोड़ा अधिक काम करना चाहते हैं. वे ऐसा क्यों करते हैं? अगर आप इस आखरी वार्ग में आते हैं तो आपका कम्टिशन कहां है? बेतन से अधिक काम करने के फैदे इस प्रकार है आप फुद को और ज्यादा महत्पुर्ण बना लेते हैं चाहे आप जो भी करते हो और जहां भी करते हो यह आपके आत्म विश्वास को बढ़ाता है लोग आपको लीडर की तरह देखने लगते हैं दूसरे आपको विश्वा सम्मान देने लगते हैं सिनियर और जुनियर दोनों में आपकी वफदारी बढ़ती है यह आपसी सहयोग की भावना बढ़ता है अगर आप किसी के लिए काम करते हैं तो उपर वाले की खातिर उसके लिए इमंदारी से काम कीजिए कीम हबड चाहे इनकी उम्र तजर्बा औ बिना निगरानी के काम करते हैं जो लोग समय की पावंद और दूसरों का खयाल रखने वाले हैं लोग जो धिहान पुर्वक सुनते हैं और निर्जेसों का सही सही पालंग करते हैं लोग जो सच बोलते हैं लोग जो एमर्जंसी में बुनाई जाने पर मुह नहीं बनाते औ और आना कानी नहीं करते, लोग जो महज खाना पूरी के बजाए नतीजा पाने के लिए काम करते हैं, और लोग जो फुस मिजाज और विनर्म हैं, हर काम को जादा मुलेवान बना कर देने की सोचे हैं, चाहे वह कराहक के लिए, दोस्तों के लिए, जीवन साथी के लिए, आप या बच्चों के लिए हो, जब भी आप कुछ भी करें, तो खुद से सवाल करें, मैं अपने काम को और बहतर कैसे कर सकता हूं, क्या मैं दूसरों के लिए और जादा मुलेवान कैसे हो सकता हूं, सफलता का निचोर इन चार सब्दों में हैं, और फिर थोड़ा जादा विजेता जो करना चाहिए, वो तो करते ही हैं, और फिर थोड़ा जादा अगर भरोसा और जिम्मेदारी के एक वोज होती है, ऐसा क्यों है कि कुछ बहुत बुद्धिमान लोगों की जिंदगी उची टिग्रियां होने के बावजूद सिर्फ नाकाम्याब है, और अगर नाकाम्याब नहीं है, तो सिर्फ काम चलाओ है, क्योंकि ये लोग काम पू वेतन मिलता है, या फिर ये उतना ही काम करना चाहते हैं, जितने से काम चल जाए, ताजूब की कोई बात नहीं कि ऐसे लोग और सफलता की जीती जागती मिसाल है, जब हम जिन्दगी में जितना पाते हैं, बदले में उससे जादा देते हैं, या जब हम जितना वेतन पाते हैं, उससे ज़ियादा काम करते हैं, तब हमारा कोई compression नहीं रहता, वास्तब में हम ही compression बन जाते हैं, ऐसा नजर या कुद्धिमानी और डिगरियों से कहीं ज़िया daha беспplus है आठ लगातार कोशिश करने या हिम्मद ना हारने की सकती, लगातार कोशिश करते रहने के आगे कुछ नहीं टिक सकता परतिभा भी नहीं इससे ज्यादा कोई आम बात है ही नहीं कि बहुत सारे परतिभासाली और सफल लोग देखने को मिलते हैं जीनियस भी नहीं हारे हुए जीनियस तो एक कहावत है सिक्षा भी नहीं दुनिया परहे लिखे ना समझों से है लगातार कोशिस और डीड़ इच्छा ही सर्व समर्थ है केलविन उलीज खुद को बहतर बनाए रखने का सफर इतना असान नहीं है यह रुकावटों से भरा परा है बिजेता के पास गिरकर उपने की और डीड़ इच्छा के साथ नई शुरुवात करने की योगता होती है हिम्मत न हारो, don't quit जब काम बिगर जाये जैसा की कभी कभी होगा जब रास्ता सिर्फ चठाई का ही दिखता हो जब पैसे कम और ज़्यादा हो जब मुस्कराहट की इच्छा आह बने जब चिंताएं दबा रही हो तो सुस्ता लो लेकिन हिम्मत न हारो भूल भूलिया है ये जीवन पकडंडियां जिसकी हमें पार करनी है कई और सफल तब लोट गए पार होते गए जो आगे बढ़ते गए धीमी है रप्तार तो क्या मंजिल को एक दिन पाओगे सफलता छिपी और सफलता में ही जैसे संका के बादल में आसा की चमक नाप सकोगे क्या इतनी दूरी दूर दिखती है लेकिन मुम्किन है यह नजदीक हो डटे रहो चाहो कितनी भी मुश्किल हो चाहे हालात जितने भी बुरे हो लेकिन हिम्मत न हारो डटे रहो महान वाइलिन वादक फिरीज क्रिसलर से पूछा गया आप वाइलिन इतना सुंदर कैसे पजा लेते हैं क्या आप फुस किस्मत है उन्होंने जवाब दिया या प्रैक्टिस की वज़ा से है अगर मैं एक महेने तक प्रैक्टिस ना करूँ तो मेरे स्रोता फर्क समझ जाते हैं अगर मैं एक सब्ता तक प्रैक्टिस ना करूँ तो मेरी फर्क पत्नी बता देती है अगर मैं एक दिन भी प्रैक्टिस ना करूँ तो मैं खुद की फर्क बता सकता है लगातार कोशिस करने का मतलब कमिटमेंट और दीट संकलब बढ़ते रहने में एक तरह का आनंद मिलता है कमिटमेंट और दीट संकलब एक फैसला है कुछ सेकेंड और मिंटों के परदर्शन के लिए खिलारी सालों साल प्रैक्टिस करते है लगातार कोशिस एक फैसला है यह ऐसा कमिटमेंट है कि जो काम आप शुरू करेंगे उसे खत्म भी करेंगे ठकान होने पर हिम्मत हार कर छोड़ देना अच्छा और असान तो जरूर लगता है लेकिन वीजेता आगे बढ़ते रहते हैं एक वीजेता खिलारी से पूछिये तो पता चलेगा कि वह तकलीफ के बावजूद भी जो शुरू करता है उसे पूरा करता है बहुत से पराजीत लोग ऐसे हुए जिन्होंने काम की शुरुआत तो अच्छी की लेकिन समापती नहीं लगातार कोशिस की छमता किसी उद्यस से पैदा होती है बिना मकसद के जिन्दगी में सिर्फ भक्टाव मटकाव है कोई इंसान जिसका कोई उद्यस नहों वह जल्दी ही हिम्मत हार जाएगा और कभी संतुष्ट महसूस नहीं कड़ेगा न. अपने काम पर गर्व आज दुनिया में गर्व से काम करना बिल्कुल गिर चुका है क्योंकि इसके लिए कोशिस और मेहनत की जरौत होती है फिर भी तब तक कुछ नहीं होता जब तक होने के लिए कुछ किया न जाए जब कोई निरास हो जाता तब वह असान रास्ते ठुनने की कोशिस करता है चाहे प्रलवन जैसा भी हो मगर ऐसा करने से हर हाल में बचना चाहिए गर्व करने की भावना अपने अंदर से आती है जिस से जीतने की बात आती है काम पर गर्व अहनकार को नहीं दिखता बलकि फुसी और विनामृता को दिखाता है काम की क्वालिटी और काम करने वाले की क्वालिटी एक दूसरे से अलग नहीं हो सकती आधे मन से किये गए काम आधे नतीजे नहीं लाते बलकि कोई नतीजा ही नहीं लाते तीन आदमी इटों की चुनाई कर रहे थे तो एक रागीर ने पुछा कि वे क्या कर रहे हैं पहले आदमी ने कहा क्या तुम देखते नहीं कि मैं रोजी कमा रहा हूं दूसरे ने कहा क्या तुम देखते नहीं कि मैं इटों की चुनाई कर रहा हूं तीसरी ने कहा मैं एक खूबसूरत इमारत बना रहा हूं तीनो आदमी एक ही काम कर रहे थे, मगर उनके जवाब अलग-अलग थे अब सवाल यह उठता है कि किया उनके नजरिये अलग-अलग थे और क्या उनके नजरिये काम पर असर डालेंगे जबाब बिल्कुल साफ है हाँ काम में बेहतरी दब आती है जब काम करने वाले बेहतर काम करके गर्व महसूस करता है हर काम काम करने वाले का चित्र खुद खीच देता है फिर चाहे काम जो भी हो जैसे गारी धोना घर साप करना या घर की पेंट पॉलिश करना पहली बार और हर बार सही काम करें, आज का ठीक ठंक से किया गया काम, आने वाले कल के लिए सबसे अच्छे बीमे की तरह है माइकल एंजिलो बहुत समय से एक मुर्ती पर काम कर रहे थे, उसमें बहुत समय लग रहा था क्योंकि वे बारिकी पर बहुत समय और ध्यान लगा रहे थे, जो पास खड़े ब्यक्ति को बिना बजह लग रहा था, जब उसने माइकल एंजिलो से पूछा कि वे ऐसा क्यों कर रहे हैं, तब उन्होंने जवाब दिया, छोटी छोटी बातें परिपुर्ण बनाती हैं, और परिपुर्ण का कोई छोटी बात नहीं है, बहुत से लोग यह तो भूल जाते हैं कि कोई काम आपने कितनी तेजी से किया, मगर उन्हें यह याद रहता है कि काम कितने पढ़िया तरीके से किया गया, अगर किसी आदमी को सडक साफ करने का काम दिया जाए, तो उसे सफाई वैसे ही करनी चाहिए, जैसे माइकल एंजिलो प्रेंटिंग करता हो, या वीथो बन संगीत की रचना करता हो, या सेक कर बोले कि यहाँ सरच सफाई करने वाला रहता था, जिसने अपना कार्द गर्ब से और बहुत अच्छी तरह किया, मार्टिन लूथर किंग जुनियर, काम और क्वाइल्टी के अस्तर पर कोई सम्झोता नहीं किया जा सकता, ऐसा कहा जाता है कि मैट टोनाल के ससना पर, रे दो हफते के बाद उस फ्रेंचाईजी ने अपनी सदसता खो दी, रेक कराउक ने कहा, तुम्हें गर्ब और संतुष्टी के लिए काम करना चाहिए, हमें यह सिखाया गया था कि, ऐसे उनों का पुरसकार बाद में मिलता है, बढ़िया काम करने का एहसासी खुद में एक प दर्स खोजें, गुरू गोविंद दोनों खड़े काके लागू पाय, बलिहारी गुरू आपने जिन गोविंद दियो मिला है, अगर इस्वर और गुरू दोनों साथ खड़े हों, तो विद्यार्थी किसे पहले परणाम करेगा, भारतिय संस्कृती के अनुसार जबाव है गुरू को, क्योंकि बिना उसके मार्ग दर्सन और मदद के विद्यार्थी इसवर तक नहीं पहुंच सकता, एक गुरू वही होता है, जिसके बीते हुए कल आपके आने वाले कल के मार्ग दर्सक बन सकते हैं, किसी ऐसे आदर्स को खोजे जो आपको अपना सिस्षि बना सक गुरू का सम्मान करें और ग्यान की इच्छा रखें, गुरू ग्यान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले स्टूडेंट को पसंद करते हैं, अच्छे गुरू आपकी प्यास नहीं बुझाते, बलकि आपको प्यासा बनाएंगे, वे आपको जिग्यासू बनाते हैं, अक्टर और व्यवसाई भी थे आए और सबने उस सम्मान को पाने के लिए अपना अपना दावा पेस किया, बगर राजा उनसे प्रभावित नहीं हुए, अंत में एक बुझूर्ग इंसान आया, जिसके चेहरे पर चमक थी और उसने खुद को एक सिक्छक बताया, राजा अपने सिंगासन से उतर कर और जुक कर उस सिक्छक को सम्मानित किया, समाज की भविस को बनाने और संबाढने में सबसे बरा योगदान सिक्छक का ही होता है। क्या हम में वह खुवी है जो सफलता दिलाती है क्या हम सबसे सफलता पाने की खुवियां है कुछ लोग ऐसा महसूस करते हैं कि उनमें ऐसी खुवियां नहीं है वे काम चलाओ और सफल ही बने रहते हैं लेकिन ऐसा होना जरूरी नहीं है क्योंकि हम सब में सफल होने की खुवियां है हो सकता है कि ये खुवियां उस अस्तर तक बिक्सित ना हुई हो जितनी होनी चाहिए मगर ये हम सब में है जरूर हम इन से बेखवर होते हैं मगर जब हमें इनका एहसास होता है तब हमारी काम करने की सक्ति बढ़ जाती है यह आपके बगीचे में गढ़े खजाने की तरह है जिसकी आपको जानकारी नहीं है आप इसे इस्तमाल नहीं कर पाएंगे लेकिन जैसे ही आपको इसका पता चलता है आपकी सोच और बेभार में फरक आ जा सकता है यही बात हम लोगों पर भी लागू होती है हम सम्मेक फुबियां से बड़ा खजाना चिपा है जरूरत इस बात की है कि हम उन्हें उभारे और ब्यभार में लाए हमें क्या रोक रहा है क्या होगा अगर हम अपनी गारी चला रहे हो और बेरेक लगी हो क्या यह अकल की बात होगी और गारी को क्या होगा वह कभी भी पूरी रफ्तार से नहीं चल पाएगी क्योंकि ब्रेक रुकावट बनेगी कार बहुत ज़्यादा गरम होकर खराब हो जाएगी और अगर वह खराब नहीं होगी तो इंजन को नुकसान पहुचेगा आपके सामने दो रास्ते हैं या तो आप एकसिलेरेटर को दबा कर नुकसान का जोखिम उठाए या ब्रेक से पएर हटा कर कार को तेज रफ्तार से चलने दे यही बात जिन्दगी पर भी खरी उतरती है क्योंकि हम जीवन की गारी भावनाओं के ब्रेक के साथ चलाते हैं यह ब्रेक या रुकाउटे कौन से हैं यह वही कारण है जो हमें सफलता प्राप करने से रोकते हैं सही नजर यह उचे स्वाभिमान और जिम्मेतार बनकर हम अपनी भावनाओं के इन ब्रेकों से छुटकारा पासकते हैं और सफलता के कारव हम बेहतरी क्यों नहीं हासिल कर पाते हैं जिंद्गी एक दस गियर वाली सैकिल की तरह है हम में से जातर लोगों के पास ऐसे गियर है जिनका हम कभी इस्तिमाल नहीं करते चाल्स सूज एक खत्रे उठाने में जिजद कामयावी में सोच समझ कर उठाए गए और नपे तुले खत्रे को भी सामिल है खत्रे उठाने का मतलब यह नहीं कि मुर्खता कुन जुआ खेले और गएर जिम्मेदारी से प्यशा है कई लोग गएर जिम्मेदारी पुर्ण और उठ पठान कामों को करना भी खत्रे उठाना मान बढ़ते हैं उनके ये काम बुरे नतीजे लाते हैं और फिर वे किस्मत को दोस्त देते हैं खत्रे का मतलब अलग-अलग इंसान के लिए अलग-अलग हो सकता है और ट्रेनिंग का नतीजा भी हो सकता है एक तजरुबेकार और एक नए सीखने वाले दोनों ही पहार पर चटने वालों के लिए पहार पर चटना खत्रों से भरा है लेकिन तजरुबेकार पहार पर चटने वाले के लिए यह गएर जिम्मेदारी से भरा खत्रा नहीं है जिम्मेदारी भरा खत्रा उठाना यान, ट्रेनिंग, ध्यान पुर्वक, अध्यान, आत्मिश्वास और काविलियत पर निर्भर करता है जो इनसान को डर का सामना करने की हिम्मत देते हैं जो ब्यक्ति कभी कोई काम नहीं करता, वह कोई गलती भी नहीं करता अलाकि वह यह नहीं समझ पाता कि कुछ न करना ही उसकी सबसे बड़ी गलती है फैसला न करने के कारण कई मोगे खुल जाते हैं इसकी आदत पर जाती है और यह आदत एक से दूसरे में फैलती है खत्रे तो उठाएं मगर जुआ न खेलें खत्रा उठाने वाले अपने आग कान खुले रखते हैं जबकि जुआरी अंधिरे में तीर चलाते हैं एक बार एक किसान से किसी ने पूछा कि क्या उसने इस बार गेहूं बोया है किसान ने जवाब दिया नहीं मुझे डर था कि सायद बारिस नहीं होगी फिर उस आदमी ने पूछा क्या तुमने मक्का बोई है किसान बोला नहीं मुझे डर था कि कीडे मक्का न खा जाएं फिर उस आदमी ने पूछा तो तुमने बोया किया है किसान ने कहा कुछ भी नहीं मैंने कोई खत्रा या रिस्क उठाया ही नहीं खत्रे हसने में बेवकूफ समझे जाने का डर है रोने में जजवाती समझे जाने का डर है लोगों से मिलने में नाते जुर जाने का डर है अपनी भावनाएं परगट करने में मन की सच्ची बात खुल जाने का डर है अपने विचार अपने सपने लोगों से कहने में उनके चुरा लिये जाने का डर है किसी को प्रेम करने पर बदले में प्रेम न पाने का डर है जीने में मरने का डर है आसा में निरासा का डर है कोशिस करने में और सफलता का डर है लेकिन खत्रे जरूर उठाएं जाने चाहिए क्योंकि जिन्दगी में खत्रे न उठाना ही सबसे बरा खत्रा है जो सक्स खत्रे नहीं उठाता वह ना तो कुछ करता है ना कुछ पाता है और ना ही कुछ बनता है वे जिन्दगी में दूख तर्द से तो बच सकते हैं लेकिन वे सीखने महसूस करने बदलाव लाने आगे बढ़ने या प्रेम करने और जीवन जीने को सीख नहीं पाते हैं अपने नजरिये की जंजीरों में बंद कर गुलाम बन जाते हैं और अपनी आजादी हो देते हैं सिर्फ खत्रे उठाने वाला इंसान सही माइनों में आजाद है दो लगातार कोशिस की कमी जब मुश्किलों पर काबू पाना ना मुवकिन लगने लगता है तो भागना सबसे असान तरीका नजर आता है यह बात हर परिवार मुपली और रिस्तों पर लागू होती है विजेता चोट भले ही खा जाएं लेकिन मैदान नहीं छोड़ते हम सभी को हार का सामना करना पड़ता है हार जाने का मतलब यह नहीं है कि हम असफल है जादतर लोग ग्यान और पर्तिवा की कमी से नहीं हारते बलकि वे इसलिए हार जाते हैं क्योंकि मैदान ही छोड़ देते हैं सफलता का रहत से दो बातों में छिपा है लगातार कोशिश और विरोध जो करना चाहिए उसकी लगातार कोशिश करो और टेटेर हो और जो न करने की चीज़ है उसका विरोध करो कोई आदमी इसलिए हीरो नहीं होता कि वह किसी और से ज़्यादा बहादूर है बलकि इसलिए होता है क्योंकि वह अपनी बहादूरी दूसरों की तुल्ला में दस मिनट ज़्यादा दिखाता है राल्फ वाल्डो इमर्सन हम अभी की सोचते हैं दूर की नहीं या एक सिमीत नजरिया है हम तुरंत इच्छा पूर्ती के दोर में जी रहे हैं आजकल हल्फ मर्च की दवा है जगाने से लेकर सुलाने तक की लोग अपनी समस्या का जटपट उपाय ढूनने की कोशिस में चाहते हैं कि एक गोली खाये और समस्या दूर हो जाए जब लोग रातो रात अमीर बनना चाहते हैं तब वे गलत रास्ते अपनाते हैं और अपने जमीर को बेश देते हैं रातो रात अमीर बनने की चाहत ने हीं लोट्री के वेबसाइक को इतना बढ़ावा दिया है याद रहे कि तुरंत इच्छा पुर्ति कुछ पल के आनंद के बारे में सोचती है नतीजों के बारे में नहीं वर्तमान पीड़ी एक अच्छा वजन उसे मानती है जिसको खाने से वजन पांच पाउंड घड़ जाए य इन्हें जन्मदीन तो जादा नहीं चाहिए मगर दोफे जादा चाहिए होते हैं प्रार्थ मिकताओं की लोग ऐसी बाते में भी तबदीली कर देते हैं जहां उन्हें नहीं करनी चाहिए उदारन के तोर पर वे रिष्टों में सने और समय के बजाए रुप्या पैसा और तोफे देने की कोशिज करते हैं कुछ लोग अपनी गैर मोजुद्गी की केमत अपने जीवन साथी और बच्चों के लिए तोफे खरीद कर चुकाते हैं जब हमारी प्रार्थमिक्ताएं सही नहीं होती तो हम समय की बरबादी करते हैं और या महसूस भी नहीं करते कि समय की बरबादी जीवन की बरबादी है प्रार्थमिक्ताओं को तैग करने में हमें अनुसासन की जरूरत पड़ती है जिससे हम वह करें जो जरूरी है बजाए इसके की जो हम करना चाहते हैं या जो हमें अच्छा लगता है हम किसी काम को दिल से करने के बजाए उसकी हार जीत को ज़्यादा वजन देते हैं की एक चाबी है सूज बूज कुछ लोगों का ध्यान पैसा सत्ता धन दौलत और नाम तक ही सिमित है हमें अपनी प्रार्थ मिक्ताएं समधनी होगी सफलता के नियम पढ़ने या रटने से सफलता नहीं मिलती बलकि यह उन्हें समधने और अमल में लाने से मिलती है मुफ्थ कुछ नहीं मिलता यह एक ऐसे राजा की कहानी है जिसने अपने सलाकारों को बुलाया और कहा कि वे सदियों के ग्यान की बातें इकठा करके लिखें ताकि वे उसे आने वाली पिरियों को दे सकें काफी मेहनत करने के बाद उन सलाकारों ने उतिमत्ता पर कई गरंथ लिख डाले और राजा के सामने पेस किये राजा ने अपने सलाकारों से कहा कि ये इतने लंबे हैं कि लोग पर्ट नहीं पाएंगे इसलिए इने छोटा करना पड़ेगा सलाकारों ने फिर मेहनत की और सिर्फ एक गरंथ बना कर ले आए राजा ने फिर वही बात दोहराई की वे फिर वापस गए और उसे एक पाठ में ले आए राजा इससे भी संतुष्ट नहुआ और उसे और छोटा बनाने को कहा अब सलाकारों ने फिर मेहनत की और एक पन्ने में लिख कर लाए लेकिन राजा अब भी संतुष्ट नहुआ राजा तब संतुष्ट हुआ जब तक वे सिर्फ एक ही वाक्य नहीं बना कर लाए और वह वाक्य था दुनिया में कोई भी चीज मुफ्ट में नहीं मिलती हर संस्ता और समाज किसी न किसी रूप में मुफ्ट कोडी के गुनागार होते हैं अक्सर ऐसा कमपनियों और संस्थाओं में देखा जाता है कि जायतर सज़से खुद को कुछ काम नहीं करते लेकिन काम करने वाले लोगों की कोशिस और मेहनत का फूरा फाइदा उठाना चाहते है आसान लगने वाला रास्ता वास्तव में मुश्किल भी हो सकता है एक बार जंगल में एक लार्क चिरिया गा रही थी तभी एक आदमी वहाँ कीरों से भरा बक्सा लेकर आया लार्क ने उसे रोका और पूछा तुम्हारे बक्से में क्या है और तुम कहा जा रहे हो आदमी ने जवाब दिया कि इसमें कीडे है और वह बजार में इनके बदले में पंक खरिदने जा रहा है लार्क ने कहा मेरे बहुत से पंक है मैं तुम्हें एक पंक दूँगी इससे मुझे कीरों की तलास में बठकना नहीं परेगा किसान ने लार्ख को कीरे दे दिये और बदले में लार्ख ने एक पंक तोरकर उसे दे दिया अगले दिन भी वैसा ही हुआ और यह सिल्चला चलता रहा फिर एक दिन ऐसा आया कि चिरिया के सरीर पर एक भी पंक नहीं बचा अब न तो वह उर सकती थी और न कीरे पकर सकती थी वह बदसुरत दिखने लगी और उसने गाना छोड़ दिया और जल्दी ही मर गई इस कहानी से क्या सबक मिलता है सबक बहुत साथ है जो चिरिया को सबसे असान लगा था वही उसके लिए सबसे मुश्किल रास्ता बन गया क्या यही हमारे जीवन पर लागू नहीं होता कई बार हम लोग असान रास्ता दूनते हैं लेकिन अंत में पाते हैं कि वही रास्ता सबसे मुश्किल है हारने वाले तुरंत उपायों की तलास में रहते हैं अपने बगीचे में जंगली घास पूस निकालने के दो तरीके हैं आसान रास्ता और थोड़ा मुश्किल रास्ता आसान रास्ता तो यह है कि घास काटने वाली मसीन चला दीजिए जिससे बगिचात कुछ देर के लिए अच्छा दिखने लगता है मगर यह वह अस्थाई उपाय है कुछ ही समय बाद जंगली घास पूस फिर बढ़ जाती है मगर थोड़ा मुस्किल रास्ता यह होगा कि गुटनों के बल बैट कर अपने हातों से जंगली घास पूस को जड़ से उखार दिया जाए यह तकलीफ दे और समय लेने वाला हो सकता है मगर ऐसा करने पर इससे लंबे समय के लिए छुट करा मिल जाएगा पहला रास्ता असान था लेकिन समस्या बनी रही दूसरा रास्ता असान तो नहीं था लेकिन उसने समस्या को जड़ से मिटा दिया समस्या की तह में जाना और उसे जड़ से निकालना ही सही रास्ता है यही बात जीवन में हमारे नजरिये पर लागू होती है कुछ लोग करवाहट और उदासी को फेलाते हैं और उनका यह नजरिया जिंदगी के हर पहलू में उभरता रहता है आज लोगों के साथ मुश्किल यह है कि वे हर समस्या का हल तुरन चाहते हैं वे हर काम मिन्टों में निवटना चाहते हैं वे इंस्टेंट काफी की तरह इंस्टेंट खुशी भी पाना चाहते हैं मगर हर चीज का जबाब इंस्टेंट नहीं है और यही नजरिया बायूसी की होड ले जाता है च्छा स्वार्थ और लालच वे वेक्ति और संगठंग जो एक दूसरे के साथ और अपने ग्राहकों के साथ स्वार्थी रवया अपनाते हैं उन्हें अपनी तरक्की की पास सुचने का आंकार नहीं है ऐसे लोगों का रवया दूसरों का भला सोचे बगएर अपनी जिम्मेदारी दूसरों पर डालने वाला ही होता है लालच का अंद नहीं है जरूरते पूरी की जा सकती है कि तू लालच नहीं या हमारी आत्मा को कैंसर की तरह जकर लेता है या हमारे रिस्तों को तोड़ देता है हम अपने लालच को ऐसे पहचान सकते हैं खुझ से इन तीन सवालों को पूछ कर क्या इसे पाने की मेरी उकात है क्या मुझे सचमुच इसकी जरूरत है अगर यह मुझे मिल भी जाए तो क्या मुझे दिल और दिमाग की सांती मिल पाएगी स्वाभिमान की कमी से लालच पैदा होता है जो जूठा धमंट दिखावा और बनावट और रिस्या बरावरी करने की आदत के रूप में दिखाई देता है लालच से बचने का एक सीधा उपाय है कि हम अपनी चादर से बाहर बहर न फेलाए और संतुष्ट रहें संतुष्ट रहने का यह मतलब बिल्कुल नहीं है कि महत्वा कांच्छा ही न हो इसका अंध कहां है यह एक दौलत मंद किसांद की कहानी है जिसे यह कहा गया कि वह एक दिन में जितनी जमीन पर चलेगा वह सब उसकी हो जाएगी बसरते की वह सुर्यास से पहले सुरुवात की जगह पर आ जाए ज्यादा से ज्यादा जमीन पाने के लिए यह किसांद सुबह तरके ही निकल परा और फूप तेजी से चलने लगा ठकान के बावजूद भी वह चलता रहा क्योंकि जीवन में ज्यादा धन प्राप्ति के एक बार मिले सुनहरे मोके को वह भोना नहीं चाहता था जब दिन ढलने लगा तो अचानक उसे सर्थ याद आई कि सुरज ढूबने से पहले उसे सुरुवात की जगह पर पहुँचना है लालच में वह बहुत दूर तक चला गया था ढूबते सुरज पर नजर रखते हुए उसने तेजी से वापस आना शुरू किया साम जेसे जेसे करीब आती जा रही थी वह और तेजी से दोर रहा था वह ठक कर चूर हो चुका था और सांस उखर रही थी लेकिन वह जबरदस्ती आगे बढ़ता रहा सुरुवात की जगह पर पहुँचते ही वह पच्छार खाकर गिर परा और मर गया सुरद डूबने से पहले वह वापस तो जरूर आ गया था और पूरी जमी भी उसकी हो गई थी लेकिन उसे दपनाया गया और इसके लिए जितनी जमीन की जरुवत बड़ी थी वह एक छोटा सा टुकड़ा था इस कहानी में एक बहुत अच्छी गहराई और सबक छिपा हुआ है किसान चाहे अमीर था या गरीब इसका इतना महत्व नहीं है क्योंकि कोई भी लालची इनसान उस किसान की जगह होता तो उसका भी यही हस्र होना था साथ डीड विस्वास की कमी डीड विस्वास की कमी वाले लोग बीच का रास्ता अपनाते हैं और बताईए कि सरक के बीच का रास्ता अपनाने वालों का क्या हाल होता है वे कुछले जाते हैं डीड विश्वास की कमी वाले लोग किसी वसूल पर नहीं टिकते, साहस और आत्म विश्वास की कमी की वज़ा से दूसरों के साथ चलते हैं उनकी स्विकिर्टी पाने के लिए, वे दूसरों की नजर में अच्छा बने रहने के लिए जानते हुए भी कि यह गलत काम है, वे फिर भी करते हैं और वे जूंड में एक भेड की तरह होते हैं, कुछ लोग अपने को दूसरों से अच्छा समझते हैं क्योंकि वे गलत काम का समर्थन नहीं करते, मगर उनमें उनका विरोध करने का साहस और आत्मिस्वास भी नहीं होता वे यह नहीं समझ पाते की विरोध नहीं करके वे बास्तब में उनका समर्थन करते हैं और बढ़ावा देते हैं सफलता पाने के रहास्यों में से यह भी एक है कि किसी चीज का विरोधी होने के बजाए किसी चीज का समर्थक बनिए इस तरह समस्या का हिस्सा बनने के बजाए आप उसके समाधान का हिस्सा बन जाते हैं और अटल होने के लिए डीड विश्वास की जरुवत हैं डीड विश्वास आस्था से उपजता है आस्था के बिना किया गया काम एक भरम या सपने की तरह है आस्था चमतकार का इंजार नहीं करती बलकि उसे साकार बनाती है अगर आप सोचते हैं कि आप कर सकते हैं या आप यह सोचते हैं कि आप नहीं कर सकते तो आप दोनों ही तर ठीक है हैं हेन्री फोर्ड हम सब की जिंदगी में दुख के पल होते हैं हम सभी गिरते हैं और चोट लगती है हम सभी की जिंदगी में ऐसे च्छन आते हैं जब हमारा आत्मिस्वास डग मगाने लगता है और हमें अपने पर रहम आता है लेकिन फिर भी या जरूरी है कि आप अपनी भावणाओं पर काबू पाएं और अपनी आस्ता को बनाए रखें. दुनिया में तीन तरह के लोग होते हैं. 1. वे जो कुछ करते हैं. 2. वे जो लोग कुछ होते हुए देखते हैं. तीन, लोग जो यह सोचकर हैरान होते हैं कि हुआ क्या, आप इनमें से किस वर्ग में आते हैं आठ, कुद्रत के वसूलों को न समझने की कमी सफलता वसूलों का नाम है और ये वसूल कुद्रत के हैं बदलाव कुद्रत का वसूल है हम या तो आगे बर रहे हैं या पीछे हट रहे हैं, हम या तो काम बना रहे हैं या काम बिगार रहे हैं, कुछ भी अस्थाई नहीं रहता, एक बीज को अगर जमीन में उगने के लिए न बोया जाए तो वह सर जाएगा, बदलाव होना ही है और होता ही रहेगा, चाहे आप प स्विकार करना चाहिए, जब वह हमारे लिए उपयोगी हो, बिना जाचे पर्खे कुछ भी स्विकार कर लेना, हिला बेवार आत्मिस्वास की कमी और आत्म सम्मान की कमी को दिखाता है, परंपरा के बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है, सिर्फ बढ़ने के लिए ही स्विकार को फिलोसिफी है, यह गलत रूप से चारों और फैलता है, इस बढ़ने को बरबादी कहते हैं, सही अर्थों में तरक्की वही है, जो सही दिसा में होती है, वरना यह तरक्की नहीं बलकि सर्वनास है, सफलता किसमत का नहीं बलकि वसूलों का नाम है, वजह और न के रिष्टे को समझना जरूरी है, हर नतीजे की कोई न कोई वजह होती है, वजह और नतीजे के वसूल बीज बोने और फसल काटने के वसूलों जैसी ही है, बीज बोने और फसल काटने के वसूल पांच बातें बताते हैं, एक, हमें बीज बोने की इच्छा होनी चाहिए, इच्छा ही शुरुवात है दो हम जो बोते हैं वही कारते हैं अगर हम आलू बोएंगे तो आलू ही काटेंगे टमाटर नहीं तीन फसल काटने से पहले हमें बीज बोना पड़ेगा काटने से पहले बोने की परक्रिया आती है कुछ पाने से पहले कुछ देना जरूरी है हमें चुल्हे से आच तब तक नहीं मिल सकती जब तक उसमें कोईला ना डाला जाए कुछ लोग हमेशा देने से पहले पाने की ताक में रहते हैं मगर इस तरह काम नहीं चलता यह पुद्रत का वसूल नहीं है चार जब हम एक वीज बोते हैं तो एक ही फल नहीं फलता बलकि हमारी पैदावार कई गुना हो जाती है अगर हम सही विचारों के वीज बोएंगे तो हमारी पैदावार भी कई गुना सही होगी और अगर हम गलत विचारों के वीज बोएंगे तो पैदावार भी कई गुना गलत होगी फिर भी ऐसा देखा गया है कि कुछ लोग पुद्रत के वसुलों के खिलाब जाते हैं किसान अच्छी तरह जानता है कि हम बीज बोने और फसल काटने का काम एक ही दिन में नहीं कर सकते बोने और काटने के बीच एक निश्चित समय चाहिए ही होता है यह बहुतिक विज्ञान के नियमों की तरह है हर क्रिया के लिए समान और विप्रीत परतिक्रिया होती है जादातर समय लोग नतीजे को बदलने की कोशिस में ही लगे रहते हैं जबकि उस नतीजे की वजह कीतियों ही बनी रहती है या तो हम सही विचार अपने दिमाग को लगा कर देते रहें नहीं तो गलत विचार अपने आप खाली दिमाग को भड़ लेंगे बहुत से पुराने संतों ने वही कहा है जो जेम्स हेलेन ने अपनी किताब एज ए मैं ठिंकेट में कहा है इंसान का दिमाग एक वगीचे की तरह है अगर हम अच्छे बीच बोएंगे तो वगीचा सुन्दर होगा लेकिन अगर हम कुछ भी न बोएं तो भी कुछ ने कुछ पैता होगा और वे जंगली घास पूस होगी यही कुदरत का वसूल है यही बात हमारी जिंद्गी में भी खरी उतरती है मैं इसे अस्पष्ट करने के लिए एक बात और जोड़ना चाहता अगर अच्छे पोधे के बीच भी बोएं तो भी जंगली घास पूस उगी जाएंगे जम जाएगा इसमें कोई आस्चर्ज की बात नहीं है यह तो खुदरत का वसूल है वास्तम में उसका सिर्फ वही नतीजा होगा हमारे विचार वजह हैं आप जैसे विचार का बीच भोते हैं वैसा ही कर्म फलता है इस सब की सुरुवात एक विचार से होती है आकरसन के नियम हम वैसी ही चीजों को अपनी और आकरसित करते हैं जैसे हम है ना कि जिने हम चाहते हैं एक पुरानी कहागत है चोर-चोर मौसेरे भाई एकदम सच लगती है गलत सोच वाले लोग ठतरनाक होते हैं ये गलत सोच वाले लोगों को अपनी और आकरसित करते हैं गलत बेवार करते हैं और हमेशा बुरे की कामना करते हैं और इसके लिए ये कभी मायूस भी नहीं होते क्या आपने कभी इस बात पर धियान दिया है कि मेल जोल के किसी अबसर का सफल लोग दूसरे सफल लोगों को किस तरह आकरसित करते हैं और सफल लोग दूसरे और सफल लोगों को आकरसित करते हैं जो साथ मिलकर रोना रोते हैं और सिकायते करते हैं हमारे दोस्त भी हमारे जैसे होते हैं ना कि वैसे जैसे हम चाहते हैं नौ योजना बनाने और तैयारी करने की अनिच्छा जीतने की इच्छा सभी में होती है मगर जीतने के लिए तैयारी करने की इच्छा बहुत कम लोगों में होती है विंस लांबार्णी दुक की बात है लेकिन यह सच है की जाथ़तर लोग पार्टी और छुट्टियां की प्लानिंग में ज्यादा समय लगाते हैं बजाए अपनी जिंदगी की प्लानिंग के तैयारी करना तैयारी करने से आत्म विश्वास पैदा होता है जो प्लानिंग और प्रैक्टिस के अलावाद कुछ भी नहीं है विजेता फुद पर दवाब बनाए रखते हैं और यह दवाब कड़ी मेहनत और तैयारी का होता है ना कि उनकी जीतने के लिए चिंता करने का अगर हमारी प्रैक्टिस में कमी है तो हमारी खेल में भी कमी है क्योंकि जैसी हमारी प्रैक्टिस होती है वैसा ही हम खेलते हैं सफलता और असफलता के बीच वही अंतर है जो बिल्कुल सही हो और लगबग सही में है सारिरिक और मांसिक रूप से एक पूरी तयारी त्याग और आत्मानुसासन का नतिजा है आम बनना तो आसान है वगर सबसे अच्छा बनना बहुत मुश्किल इसमें कोई ताजुब नहीं की आम लोग आसान रास्ता चुनते हैं किसी भी छेदर में सफलता प्राप करने के लिए पूरी तयारी करना सबसे जरूरी बात है उदेश पलस सिधान पलस योजना पलस अभ्यास पलस लगातार प्रियास पलस धैर्ज पलस घर्ब इस इक्वल टू पूरी तयारी तैयारी से अत्म विश्वास बढ़ता है तैयारी का मतलब है हार को सह लेना लेकिन हार न मनना इसका मतलब है बगेर हार माने हार का सामना करने का होसला करना अर्थार मन के हारे हार है मन के जीते जीत मायूस तो हो जाना लेकिन होसला नहीं करना तैयारी का मतलब है कि अपनी गल्तियों से सीख लेना भूल करना गल्ती नहीं है भूल हम सभी करते हैं वेवकूफ तो वे है जो एक ही गल्ती को दोबारा करता है एक वेक्ती जो गल्ती तो करता है लेकिन उसमें सुधार ना करके वह उससे भी बड़ी भूल करता है किसी भूल से निवटने का सबसे अच्छा तरीका है जल्दी ही गलती मान लो उस पर अरे ना रहो उससे सीख लो उसे दोहराओ मत ना तो भाने बनाओ और ना दूसरों पर दोस लगाओ तैयारी ना होने परतनाव और दबाव दोनों बढ़ते हैं तैयारी प्रैक्टिस और कड़ी मेहनत की जगह दूसरा कुछ और नहीं ले सकता सिर्फ इच्छा और खयाली पुलाव से काम नहीं चलता तैयारी ही आपको जीतने की बात देगी तैयारी ना होने पर काम का दबाव किसी ब्यक्ति को अपाहिच कर सकता है जिस तरह पानी अपनी सकतर ढूंड लेता है वेसे ही सफलता उन लोगों की पास पहुचाती है जिन लोगों ने तैयारी कर रखी है कमजोर कोशिस कमजोर नतीजे दिलाती है लगातार कोशिस इन सब का नाम है उदेश, एक योजना, तैयारी, कीमत, धैज, प्राइक्टिस, सिधान, गर्व, सही नजरिया खुज से पूछें क्या आपके पास एक साथ उदेश है? क्या आपके पास मकसद को पाने का कोई पलान है? आप तैयारी के लिए क्या प्रियास कर रहे हैं? आप क्या कीमत चुकाने को तैयार है? इसके लिए आप किस हद तक जाने को तैयार है? क्या आपके पास प्रियाब समय गुजर जाने तक का धर्ज है? क्या आप सबसे अच्छे परदर्शन के लिए प्रैक्टिस करने को तयार है क्या आपके कुछ निश्चित सितांत हैं दिन पर आप अटल रह सके क्या आप अपने काम पर गर्ब महसूस करते हैं क्या आपके पास मैं कर सकता हूं का नजरिया है दस बहाने बाजी बिजेता बारिकी से जांच परक्तों करते हैं लेकिन बहाने बाजी नहीं करते ऐसा हारने वाले करते हैं हारने वालों के पास काम ना कर पाने पर बहाना की लंबी चोरी लिष्ट होती है हम ऐसे बहाने अकसर सुनते हैं मेरी किस्मत ही कराव है मेरे पास ज्यादा संपर्क नहीं है कास मुझे कोई मोका मिलता कास मेरा परिवार नहीं होता कास मैंने ठीक जगा साधी की होती इस तरह इन बहानों का कोई अंद नहीं है हिंदुस्तान में बंदरों को कैसे पकड़ा जाता है बंदर पकड़ने वाले एक बक्से का इस्तमाल करते हैं जो उपर से बस इतना खुला होता है कि बंदर का उसमें हाथ भर जा सके बक्से में मुंफलियां भरी होती है बंदर मुंफलियां हाथ में भर लेता है और इस परकार उसका हाथ मुठी बन जाता है बंदर अपने हाथ को निकालने की कोशिस करता है लेकिन खुला भाग खाली हाथ डालने के लायक तो होता है मगर बंद मुठी बाहर निकलने लाइक नहीं होती अब यह बंदर का फैसला है कि या तो वह मुंफली का लालच छोड़ दे और आजाद हो जाए या मुंफली के लालच में मुठी बांधे रखे और पकड़ा जाए सोचिए वह हर बार क्या चुनता है आपने ठीक अंदाजा लगाया वह मुंफली के लालच में मुठी नहीं खुलता और पकड़ा जाता है हम लोग इन बंदरों से अलग नहीं है हम सभी किसी न किसी लालच में अटक जाते है जो हमें जिंदगी में आगे बढ़ने से रोक लेता है हम हमेशा बहानवाजी करते रहते है मैं यह नहीं कर सकता क्योंकि और जो इस क्योंकी के बाद आता है वह उन मुंफलियों की तरह ही है जो हमें कुछ करने से रोकती है सफल लोग बहानवाजी नहीं करते दो बातें जो यह बताती है कि कोई काम्याब होगा की नहीं वे ये हैं कारण और परिनाम कारणों की गिंती नहीं होती सिर्फ परिनामों की होती है जिंदगी में ना काम्याबी के लिए एक अच्छी सला है ना सोचो ना पूछो और ना सुनो सिर्फ बहानवाजी करो पिछली गलतियों से न सीखना जो लोग इध्यास से सबक नहीं सीखते उनकी बरवादी निस्जित है हम सफलता हमें बहुत कुछ सिखा सकती है अगर हमाना नजर्या ठीक हो हम सफलता रास्ते की रुगावट है लेकिन आंद नहीं या देर हो सकती है मगर हार नहीं हम अपनी गलतियों को अनुभव का नाम देते हैं कुछ लोग जीतते हैं और सीखते हैं और कुछ सिर्फ जीतते हैं और कभी नहीं सीखते समझदार लोग अपनी गलतियों से सीखते हैं लेकिन गुधिमान लोग दूसरों की गलतियों से भी सीखते हैं हमारी जिंदगी इतनी लंबी नहीं है कि हम सिर्फ अपनी ही गल्दियों से सिखें बारह अवसरों को पहचानने में औयोगता अवसर बाधाओं के रूप में आते हैं यही वज़ा है कि बहुत से लोग उन्हें पहचान नहीं पाते हैं बाधा जितनी बड़ी होगी अवसर उतना ही बड़ा होगा तेरह डर काल्टनिक भी हो सकता है और बास्त्विक भी इसकी वज़ा से लोग अजीवों गरीब अरकते करते हैं और यह खासकर समझदारी की कमी के कारण होता है डर में जीना जज़वाती जेल में रहने की तरह है डर से और सुरक्षा आत्म विश्वास की कमी और टाल मटोल की सोच पैदा होती है डर हमारी छमता और योगता दोनों को परबाद करता है हम सीधा सोच भी नहीं सकते या हमारे रिष्टो और सेहत को भी बरबाद कर देता है कुछ जाने पहचाने डर इस परकार है और सफलता का डर, अंजानी चीज का डर, तयारी नहोने का डर, गलत पैसला लेने का डर, और स्विकार किये जाने का डर कुछ डर बतलाये जा सकते हैं, और कुछ सिर्फ महसूस किये जा सकते हैं, डर बेचनी को जर्म देता है, फिर इससे उल्टी सीधी सोच भीदा होती है, और यह वास्तव में हमारी समस्या के हल को तहस नहस कर देता है आम तोड़ पर डर के जवाब में लोग भार जाना पसंद करते हैं, सामना न करना हमें सुविधा जनक तो लगता है, और थोड़ी देर के लिए डर के असर को भी कम करता है, लेकिन डर का कारणजियों का तियों बना रहता है, कालपनिक डर समस्याओं का आकार कई गुना ब बुरा हो सकता है, और सफलता किसी के साथ होने वाली सबसे बुरी घटना नहीं हो सकती है, जो लोग कोशिस नहीं करते, वे कुछ करने से पहले ही और सफल हो जाते हैं, जब छोटे बच्चे चलना सीखते हैं, तो उनके बार बार गिरने की और सफलता नहीं कहा जा सकता, क् कि वे फिर उठ जाते हैं अगर वे बार-बार गिरने से हार मानने तो कभी भी नहीं चल सकेंगे अपने पाउं पर खड़े होकर मरना अपने गुटनों पर डर कर जीने से बहतर है अलवर्ड आइंस्टीन ने एक बार कहा था मैं सुचता हूं कि मैंने अपनी पूरी जिन्दगी में अपनी गोधिक छमता का सिर्फ 25 परतिसत तक ही इस्तमाल किया विलियम जिम्स के अनुसार इंसान अपनी छमता का सिर्फ 10-12 परतिसत ही इस्तमाल कर पाता है ज्यादतर लोगों की जिन्दगी में सबसे दुखत बात जिया है कि वे कुछ करने की इच्छा दिल में लिये हुए ही मर जाते हैं वे जिन्दा रहकर भी जिन्दगी नहीं जी पाए वे इस्तमाल की वज़ा से नहीं बलकि जंग लगने की वज़ा से खत्म हो जाते हैं जंग लगकर खत्म होने की बज़ा इस्तमाल होकर खत्म होना कहीं अच्छा है जिन्दगी में सबसे ज़्यादा दुख और मायूसी भरे सब यही है कास मैंने किया होता खाली बठने को इंतजार करने में बहुत फर्क है खाली बठने का मतलब है बेकारी और निकम्मा पन जबकि धर्ज और इंतजार करना एक सोचा समझा फैसला है यह एक करम है और इसमें लगातार कोशिस और डेठता सामिल है किसी ने एक बजुर्ब से पुछा जिन्दगी का सबसे बड़ा बोज क्या है बजुर्ब ने उदासी से कहा किसी बोज का ना होना ही सबसे बड़ा बोज है पंद्रह अनुसासन की कमी क्या आपको यह सोच कर कभी हैरानी हुई है कि क्यों कुछ लोग अपने लक्ष पर नहीं पहुँच पाते वे हमेशा विप्रीत और नाजुक परस्तितियों में प्राजित क्यों महसुस करते है ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग लगातार सफल होती रहते है जबकि कुछ लोग लगातार और सफल जीवन में जिसने कोई भी खास मुकाम हासिल किया है वह अनुसासन के बिना नहीं किया चाहे वह खेलकुद हो पढ़ाय लिखाई हो या फिर बयापार बिना अनुसासन के लोग बहुत कुछ करने की कोशिस तो करते हैं मगर खुद को किसी बात के लिए कमिट नहीं करते कुछ उदारवादिक है जाने वाले विचारकों ने अनुसासन हिंता को भजादी का नाम दिया है जब भी मैं हवाई जहाज में सफर करता हूं तो चाहता हूं कि पाइलट अनुसासित हो और वह वही करें जो उसे करना चाहिए ना कि वह जो उसका दिल करें मैं नहीं चाहता कि उसकी फिलासफी यह हो मैं आजाद हूं और मैं यह नहीं चाहता कि मुझे कोई कंट्रोल टावर से यह बताए कि मुझे क्या करना है लगातार कोशिस की कमी अनुसासन हिंता अनुसासन में रहने के लिए आत्नियंतरन की और कुर्बानी की जरुवत तो है ही साथ ही मन को भटकने से रोकने और लालस से बचने की भी जरुवत है इसका मतलब होता है कि अपना फोकस बनाए रखे भाब को जब तक बांधा न जाए तब तक इंजन नहीं चल सकता नियागरा फाल्स से तब तक बिजली नहीं बनेगी जब तक उसके भाब को बांधा न जाए खरगोस और कच्वे की कहानी हम सभी जानते हैं खरगोस अपनी तेज चाल की डिंगे आका करता था और एक दिर उसने कच्वे की को दोड के लिए चैलेंज किया कच्वे ने उस चैलेंज को कबूल कर लिया उन्होंने एक लॉमड़ी को अपना जज़ बनाया जिसने यह तैक्या की दोड कहां से सुरू होगी और कहां खत्म होगी दोड सुरू हुई और कच्वा धिरे धिरे आगे बढ़ता रहा खरगोस ने तेज दोड लगाई और कच्वे को बहुत पीछे छोड़ दिया और फिर सोचा की एक जबकी ले लों क्योंकि उसे पूरा भरोसा था की दोड वही जीतेगा जब वह सोकर उठा तो उसे दोड की याद आई और वह तेजी से भागा मगर उसने देखा की कच्वे दोड खत्म करके पहले ही जीत चुका है और नियमित कड़ी मेहनस से भी कहीं बेहतर है नियमित रूप से की गई थोड़ी सी भी कोजिस जो अनुसासन से आती है अनुसासन और पच्टावा दोनों ही दुखदायक है ज्यादातर लोगों को इन दोनों में से किसी एक को चुनना होता है जरा सोचिए इन दोनों में से कौन ज्यादा तकलीफ दे है आम तोर पर वे बच्चे जो ज्यादा आजादी और अनुसासन के पिना पलते हैं वे ना तो अपना आदर कर पाते हैं और नहीं माता-पिता और समाज का और अपनी जिम्मेदारिया निभाना बहुत मुश्किल लगता है। 16. कमजोर स्वाभिमान का मतलब है आत्मसम्मान और आत्माहत की कमी। 16. स्वाभिमान की कमी होने पर लोग खुझ से और दूसरों से दुराचार करते हैं। 17. कमजोर स्वाभिमान का नतीजा होते हैं और बहानवाजी भी इसी का नतीजा होता है। 17. ग्यान की कमी अग्यानता के छित्र की जानकारी ग्यान की तरफ बढ़ाया गया पहला कदम है। एक ब्यक्ति अपना ग्यान जितना बढ़ाता है उतना ही उसे पता चलता है कि वह किन-किन छित्रों में अग्यानी है। वह ब्यक्ति जो यह सोचता है कि वह सब कुछ जानता है उसे ही सबसे ज़्यादा सीखने की जड़वत है। अग्यानी लोग नहीं जानते कि वह अग्यानी हैं वह नहीं जानते कि वह नहीं जानते हैं। अगर देखा जाए तो अग्यानता से ज़्यादा बड़ी समस्या है ज्यान होने का फ्रम होना जो ब्यक्ति को गुमराह कर सकता है। वे फुद को किस्मत की भरोसे छोड़ देते हैं, वे कुंडली और ग्रहों में लिखी नियती में यकीन करते हैं और ऐसा मानते हैं कि चाहे वे कुछ न करें जो होना है वह तो होकर ही रहेगा इसलिए वे कभी कोशिस नहीं करते और आत्मसंतुष्टी उनकी जिन्दगी का तरीका बन जाती है वे काम करने के बजाए कुछ होने का इंजार करते हैं किसी भी हारने वाले से पूछे तो वह यही कहेगा कि सफलता तो किस्मत से मिलती है कमजोर इरादे वाले लोग जोतीसियों, बहुरूप्यों, नचछतर ग्रहों और पंडितों के सिकार बनकर हसानी से उनके चंगुल में फस जाते हैं ऐसे घटिया लोग ही जो इनसान के रूप में सैतान हैं इन लोगों का नाजाईज फैदा उठाते हैं ना समझी की वज़ा से ये अंदविश्वास, ढोंगी, हाटमबरों और ठकोंसलों में फस जाते हैं गटिया लोग भाग में विश्वास करते हैं, हिमती और पक्के इरादे वाले लोग वज़ा और उसके नतीजों में भरोसा करते हैं कुछ लोगों का मानना है कि खरगोस का पहर भागसाली है, लेकिन क्या वह खरगोस के लिए भी भागसाली होता है? कुछ लोग सोचते हैं कि वे सिर्फ बदकिस्मत है, यह भागवादी नजरिया को जन्म देता है, जो लोग आधे अधूरे मन से काम करते हैं, वे अकसर ऐसा कहते हैं मैं कोशिस करूँगा, मैं देखूँगा कि यह होता है या नहीं, मैं एक बार करके देखूँगा, मेरा क्या जाता है, वैसे मैंने भी ज़्यादा कोशिस नहीं की ऐसे लोग निश्चित रूफ से औसफल होते हैं, क्योंकि यह अपने काम को समर्पन और डिन इच्छा की बिना करते हैं, इनमें हिम्मत, कमिटमेंट और विश्वास की कमी होती है काम चलाओ भास से काम करने से यह संतुष्ट हो जाते हैं और खुद को बदकिस्मत कहते हैं एक आदमी ने रेस का एक गोड़ा खरीदा और उसे अस्तवल में बान दिया और वहाँ एक साइन गोड लगा दिया जिस पर लिखा था दुनिया का सबसे तेज दोड़ने वाला गोड़ा गोड़े के मालिक ने तो उस गोड़े को दोराया और नहीं उसे फुर्तिला बनाया उसको रखने की ट्रेनिंग दी उसने एक गोड़े को एक रोस रेस में दोराया और आखरी नमबर बराया मालिक ने फौरन साइन गोड़ बदल दिया जिस पर लिखा था गोड़े के जाते हैं फिर वे किस्मत को दोस्त देते हैं मेहनत से ही काम बनता है दूर दर्सिता साहस और गहराई के पिना जिन्द की एक अंधा तजुर्बा है छोटे कमजोर इरादे वाले और आलसी लोग हमेशा आसान रास्ता ढूंते हैं ऐसा रास्ता जिसमें सबसे कम रुका उठते हों एथलीट 15 से के परदर्सन के लिए 15 साल तक मेहनत और प्रैक्टिस करते हैं उनसे पूछ कर देखिए कि क्या वे भाग से जीतते हैं एक एथलीट से पूछ कर देखिए कि एक अच्छी प्रैक्टिस के बाद वह कैसा महसुस करता है वह आपको बताएगा कि वह ऐसा से खत्म हो गई अगर वह ऐसा महसुस नहीं करता तो इसका मतलब है कि उसने अपनी पूरी योगता से प्रैक्टिस नहीं की है हारने वाले सुचते हैं कि जिंदगी ने उनके साथ नाइंसाफ किया है वे सिर्फ अपनी अर्चनों के बारे में सुचते हैं वे यह नहीं समझ पाते की वह व्यक्ति जिसने पूरी तैयारी की और अच्छा खेला उसे भी इतनी ही अर्चने मिली हैं लेकिन वह इन से उबर गया यही एक फर्ग है उसकी पीरा सहने की सक्ति बढ़ जाती है क्योंकि उसकी मेहनत सिर्फ खेल में अच्छा प्रदर्शन करने तक सीमीत न रहाकर उसके चरित्च को भी उचा उठाती है भागे उनी का साथ देता है जो अपनी मदद खुद करते हैं एक बार एक गाउं में बार आने के खत्रे से सभी गाउं वाले छोड़ कर भाग रहे थे सिवा एक आदमी के जिसने कहा इस्वर मुझे बचाएगा मुझे पुरा भरोसा है पानी जब बढ़ा तो उसने बचाने के लिए एक जीप आई मगर उस आदमी ने मना कर दिया और क कहा इस्वर मुझे बचाएगा मुझे पूरा भरोसा है जब पानी का अस्तर और बढ़ा तो वह दूसरी मंजील पर चला गया और एक नाव उसके बचाओं के लिए आई उसने फिर इंकार कर दिया और कहा इस्वर मुझे बचाएगा मुझे परोसा है इस तरह पानी का अस् मरकर जब वह इस्वर के पास पहुचा तो उसने गुस्य से पूछा मुझे तुम पर पूरा भरोसा था तुमने मेरी प्रात्ना को अनसुना क्यों किया और मुझे बचाया क्यों नहीं तब इस्वर ने कहा तुम क्या समझते हो कि वह जीप ना और हेलिकॉप्टर किसने भेज फरोसा करें ना की भागे पर जिद्गी में कुछ भी हासिल करने के लिए प्रतिक्षा अजुबे का इंजार या इच्छा करने की बजाए सही कदम तैयारी और योजना बनाने की जरूरत है भाग योग व्यक्तियों का ही साथ देता है एलेकजंडर ग्राहम अपनी पत्नी जो पूचा सुनती थी के लिए एक हीरिंग मसीन बनाने की जी तोड़ कोशिच कर रहे थे वे इस हीरिंग मसीन बनाने में तो नाकाम्याब रहे लेकिन इस तोरान उन्होंने टेलिफॉन के स सालिक कहेंगे किस्मत तभी साथ देती है जब पूरी तैयारी और फबसेद amazing मिलते हैं और पूरी तैयारी के बिना भाग का संयोग नहीं बनता है उस अ.. दिन काम किया और सारी रात काम किया उसने खेलना छोड़ा और मोजमस्ति छोड़ी उसने ग्यान के ग्रंद पढ़े और नई बातें सिखी वह अगे बढ़ता गया पाने के लिए सफलता जरासी दिल में विश्वास और हिम्मत लिए वह आगे बढ़ा और जब वह सफल हुआ लोगों ने उसे भागिसाली कहा अग्याद उन्नीस उद्यस की कमी अगर हम उन लोगों की कहानिया पढ़े जो अपनी गंभीर अपाहिजिता से उबरे तो यह इस बात का सबूत है कि सफल कोने की गहरी इच्छा ही इनके आगे बढ़ने के लिए ग्रैविंग फोर्स रही इनके जीवन का उद्यस था यह सावित करना चाहते थे कि किसी भी तरह की मुश्किलों के बाब जूत कुछ करकर दिखाएंगे काम करते रहेंगे और उन्होंने ऐसा कर दिखाया इच्छा सकती नहीं पोलियोग्रस्त विल्मा रुडॉल्ग को 1960 के ओलंपिक में सबसे तेज दोड़ने वाली अथलीट बनाया जिसने तीन गोल्ड मेडल जीते थे गलेन कनिंगम के मुताविक इच्छा सकती की बतुलत ही एक मील की दोड़ में एक लर्का जिसके पैर जले हुए थे 20 रिकार्ड बना सका पांच साल की एक पोलियोग्रस्त बच्ची ने अपने पैरों की ताकत दोबारा पाने के लिए तेराकी सुरू की उसने सफल होने की गहरी इच्छा की वज़ा से ही उसने 1956 के मेलबॉर्ड ऑलम्पिक परत्योगता की तीन अलग-अलग बाजियों में गोल्ड मेडल जीते और रिकार्ड भी बनाया उसका नाम है सैली मान जब लोग बिना उद्यश के और दिसाहीन होते हैं तब वे अवसरों को देख नहीं पाते हैं अगर किसी बेक्ति में कुछ पाने की इच्छा हो अपने लक्ष तक पहुंचने की दिसा हो फोकस पर टिकने की लगन हो और करी मेहनत के लिए जरूरी अनुसासन हो तो बाकी चीजे आसान हो जा पूरी इमारत खड़ी होती है यह अस्थाई है 20 साहस की कमी सफल लोग चमतकारों या आसान रास्तों की फिराग में नहीं रहते यह मुसीवतों से उबढ़ने के लिए साहस और हिम्मत जुटाते हैं वे यह देखते हैं कि बाकी क्या बचा है बजाए इसके की क्या को गया ह है आसाय सच नहीं होती मगर डिट्टा और संकल्प और उमीद के अधार पर विश्वास जरूर बुरे होते हैं वही प्रार्तना सफल होती है जिसका अधार होसले से किया गया काम हो सफलता पाने के लिए होसला और चरित्र पेजोड मेल है यही सधारन और असधारन में फर् हो तो हम अपने डर्ग और रास्ते की मुश्किलों से उबर जाते हैं हिम्मत का मतलब डर का ना होना नहीं है हिम्मत का मतलब तो डर पर काबू पाना है साहस के बिना चरित्र बेसर होता है जबकि चरित्र इंसाप और इमंदारी के बिना साहस अत्याचार सफलता की रेसिप नहीं है तो केक सही नहीं बनेगा सभी समगरी अच्छी क्वाइल्टी और सही मात्रा में होना जरूरी है इसे न तो आप जरुष से ज़्यादा पका सकते हैं और नहीं कच्छाक रख सकते हैं एक बार आप सही रेसिपी सीख लें तो प्रैक्टिस और कभी कभार गलतियों के कि बापूतय काम बहुत असान हो जाएगा लगातार कोसिज करने और जीत में क्या फर्क है पर इतना ही है कि लगातार कोसिज करना दिर्शंकल्प को दिखाता है जबकि जीत मनमानी करने और अरीयलपन को दिखाता है अब रेसिपी आपके हाथ में है और इसे इस्तमाल करना आपकी मर्जी सफलता के कुछ मुख उपाए जीत के लिए खेले हार के लिए नहीं दूसरों की गलतियों से सीखें पूछे नेतिक चरित्र वाले लोगों के साथ नाता जोड़ें जितना पाएं उससे ज़्यादा दें बिना कुछ दिये कुछ पाने की कोशिस्ट ना करें हमेशा दूर की सोचें अपनी थाकत को परखें और अपना निर्दमान करें हमेशा दूर तक के असर को नजर में रखकर फैसला लें अपनी इमंदारी के साथ समझोता ना करें अध्याय तीन प्रेड़ना खुद को और दूसरों को भी रोजाना प्रेड़ित करना मैं दो बातों में यकीन रखता हूँ एक जादतर लोग अच्छे और भले हैं लेकिन बेहतर काम कर सकते हैं और दो जादतर लोग जानते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए लेकिन वे क्यों नहीं कर रहे हैं कमी है तो सिर्फ एक चिंगारी की प्रेरना फुद की मदद कैसे करें बताने वाली बहुत सी किताबें सिखाती है कि क्या करना चाहिए लेकिन इस बारे में हम कुछ अलग ही सोचते हैं हम पुछते हैं कि आप यह काम क्यों नहीं करते अगर राह चलते लोगों से आम चीजों के बारे में सवाल पूछे जाए तो उनके जादतर जवाब सही होंगे आप उन से पूछे कि जो आपने सही जवाब दिया है किसी वेक्ति के विश्वास से आती है। इसका मतलब है कि उसे किसी भी काम में पुरा विश्वास करके जिम्मेदारी उठानी चाहिए। यही प्रेड़ना महतपूर्ण बन जाती है। जब लोग अपने बेभार और कामों की जिम्मेदारी लेते हैं तब जिन्दगी के परती उनका नजर्या सही हो जाता है। घर और दफ्तर में काम करने की उनकी काविलियत बढ़ जाती है। उनके रिष्टे घर और दफ्तर में बेहतर बन जाते हैं। जिन्दगी और भी सार् पूरी होने के बाद भवनात्मत जरूरतें ज्यादा प्रेड़नादाई बोजाती है हमारा हर बेभार फाइदे या नुकसान के वसूल से बनता है अगर फाइदे नुकसान से ज्यादा है तो यही प्रेरख है और फाइदे के मकाबले नुकसान ज्यादा है तो यही रुकाव बन जाती है। कुछ फैदे सकार हैं और देखे जा सकते हैं जैसे की रुपिय पईसे, छुटियां और त्वफे। कुछ फैदे निराकार हैं जैसे की मानेता, तारेव, कुछ पाने का एहसास, तरक्की, जिम्मेदारी, खुसाली का एहसास, आम महात्म, पूर्णता और विश अंतर प्रेड़ना और प्रेड़ना में क्या फर्क है देश बिदेश में मेरे सेमिनारों के दोरान अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या मैं दूसरों को प्रेड़ित कर सकता हूं मेरा जवाब है नहीं मैं नहीं कर सकता लोग अपने आपको फुद ही प्रेड़ित कर सकत हैं फिर भी मैं उन्हें खुद से प्रेप। लेने के लिए प्रेicz कर सक्ता हूं, हम एक ऐसा अशरदार माहुल बनÁ सकते हैं, जिससे हम प्रेरना पास लोगों को खुद से प्रे लिए, हमें उनकी जरुतों और इच्छाओं को समझना पड़ता है प्रेड़ना और कार्ज्छमता में सीथा संबंध है जो लोग उतना ही काम करते हैं कि उनकी नोकरी न जाए तो ऐसे लोग किसी भी कंपनी के लिए महत्पूर्ण नहीं हो सकते अंतर प्रेड़ना से सोच में बदलाव आता है जबकि प्रेड़ना से काम में बदलाव आता है प्रेड़ना एक आग के समान है अगर आप इसमें कोईलाना डालते रहेंगे तो यह बूच जाएगी जिस तरह खाना और बियायाम ज़्यादा देर नहीं चलते वैसे ही प्रेड़ना भी नहीं चलती लेकिन यदि प्रेड़ना का जड़िया अंदरूनी सिधानतों में विश्वास होना हो तो वह ज़्यादा देर तक चलती रहें सबसे बड़ी प्रेड़ना क्या है? क्या यह पैसा है? मानेता है? बेहतर क्वाल्टी का जीवन है? अपनों द्वारा स्विकार किया जाना है? ये सबी चीजें प्रेड़क हो सकती है तजर्वे बताते हैं कि लोग पैसे के लिए बहुत कुछ करेंगे अच्छे नेता के लिए उसे भी ज्यादा और आस्था के लिए सबसे ज्यादा ऐसा बेवार दुनिया के हर कोने में हर यूग में देखा गया है लोग आस्था के लिए मरने को तयार होते हैं मैं आपके साथ इस सच को बाटना चाहता हूँ कि जब हम अपनी जिंदगी और बेवार के लिए खुद को जिम्मेदार मानते हैं तब जिंदगी के परती हमारे नजरिये में बेहतरी के लिए फर्क आ जाता है आईए प्रेड़ना की एक और परिवासा देखें अगली सोचने वाली बात या है कि प्रेड़ना है क्या प्रेड़ना क्या है? प्रेड़ना कुछ ऐसी चीज है जो हमारे काम और भावनाओं को प्रोश्चाहित करती है प्रेड़ित करने का मतलब है प्रोश्चाहित और अंतर प्रेड़ित करना प्रेडना का यह भी मतलब हो सकता है कि कामों या भावनाओं में जान डाल देना प्रेडना बहुत सक्तिसाली है या आप में डीट विश्वास जगाती है और आपके विचार की गारी को काम करने के लिए आगे बढ़ाती है दूसरे लबजों में प्रेडना को काम के लिए उदेश पलस भी कह सकते हैं या ऐसी ताकत है जो बास्तब में आपकी जिन्दगी बदल सकती है हमें प्रेरित होने की जरुरत क्यों है, प्रेर्णा हमारी जिन्दगी की गारी को आगे बढाती है, यह सफल होने की इच्छा से आती है, सफलता के बिना जीवन में कोई गर्व नहीं है, आनन्द नहीं, उटसाह नहीं, वह चाहे घर हो या दप्तर, जिन्दगी की गारी एक पंचर पहिय की तरह हो जाती है जो जटके खाती रहती है प्रेड़ना की सबसे बड़ी दुस्मन आत्मसंतुष्टी है आत्मसंतुष्टी मायूसी को बढ़ाती है और जब लोग मायूस हो जाते हैं तो होसला छोड़ देते हैं क्योंकि वे यह नहीं पहचान पाते की जरूर प्रेड़ना यह कैसे काम करती है एक बार जब इंसान यह वसूल समझ लेता है कि प्रेड़ना देने वाला खुद प्रेड़ना कहां से पाता है तभी वह अपने लक्ष को प्राप्ट कर दूसरों को प्रेड़ित कर सकता है अंदरूनी प्रेड़ना की आपकी चालक और नजर् यह फैलती चली जाती है दूसरे लख्जों में कहा जा सकता है कि प्रेरना भावना को कार्ज रूप देती है नजरिया वह जरिया है जो दूसरों का सहयोग पाने में मदद करता है इंसान अपने आपको प्रेरित और लक्ष बद कर सकता है आत्म सुझाओ वह जरूरी जरिया है जिनसे खिलारी लंबे समय तक खुद को प्रेरित रख सकते हैं आत्म सुझाओ में वे आसावादी वाक्य हैं जो वर्तमान काल में बनाये जाते हैं और दोहराये जाते हैं दूसरे लब्जों में यह खुझ से आसा भरी बाचित करना है, प्रेर्णा दो तरह की होती है, बाहरी और अंदरुनी, बाहरी प्रेर्णा, बाहरी प्रेर्णा चीजों से प्रभावित होती है, जैसे पैसा, समाजिक मानेता, यस, डर, बाहरी प्रेर्णा के कुछ उधारन है माबाप से डांट पढ़ने का डर, नोकरी से निकाले जाने का डर एक कमपनी अपने लोगों को पेंसन देने की एक योजना शुरू करना चाहती थी इसको लागू करने के लिए सबकी भागिदारी जरूरी थी सारे लोग तयार थे सिर्फ एक जाउन को छोड़ कर हलाकि इस योजना से सभी लोगों को फाइदा पहुचाने वाला था लेकिन जाउन का दस्तकत न करना ही एक रुकावर थी जाउन के सिनियर अपसरों और साथियों ने उसे समझाने की हर कोशिस की लेकिन सभी बेकार हुई आखिर में कमपनी के मालिक ने जाउन को अपने कमरे में बुलाया और कहा यह कागज और कलम है तुम दस्कत करके इस योजना के लिए तयार हो जाओ नहीं तो इसी वक्त तुम्हें नोकड़ी से निकाला जाता है जाउन ने चुपचाप योजना पर दस्कत कर दिये इसके बाद मालिक ने जाउन से जानना चाहा कि उसने इस योजना पर पहले दस्कत क्यों नहीं किये थे जो उनने जवाब दिया था कि उसे इस योजना को इतने अच्छे ढंग से पहले किसी ने समझाया ही नहीं था डर से पैदा हुई प्रेड़ना के ये फायदे है इससे काम जल्दी पूरे होते है इसका असर तुरंथ होता है वक्त पर काम पूरा होने से नुकसान नहीं होता कुछ समय के लिए आदमी की कार्जशमता बढ़ जाती है अक्सर ऐसा होता है कि भाग जब हीरन के पीछे भागता है तो ज़्यादतर हीरन चक्मा देकर अपनी जान बचा कर भाग निकलते हैं ऐसा क्यों क्योंकि इन में से एक तो अपनी जान के लिए भाग रहा है दूसरा अपने खाने के लिए इतिहास हमें बताता है कि पिरामीड गुलामों से बनवाए गए थे वे लगातार काम इसलिए करते रहे क्योंकि उन पर डंडा और कड़ी निग्रानी रखी जाती थी और काम न करने पर साजा कर डर था डर से पैदा हुई प्रेर्णा के नुकसान भी कई है यह बाहरी है जिसका मतलब है कि प्रेर्णा तब तक है जब तक की प्रेरग है जब प्रेरग चला जाए तो प्रेर्णा भी चली जाती है इससे तनाव बढ़ता है सिमीट काम करते हैं जिससे जान बची रहे आखिरकार कारचमता गिर जाती है रचनातमता को खत्म कर देती है वे डंडे के आदी हो जाते हैं और डंडे के बगएर काम नहीं करते एक खरीदार ने करमचारी से पूछा कि तुम यहां कब से काम कर रहे हो करमचारी का जवाब था जबसे मुझे काम से निकालने की धमकी दी गई परोच्चाहन से आने वाली प्रेड़ना बाहरी प्रेड़ना परोच्चाहन का रूप ले सकती है और परोच्चाहन के कई रूप हैं जैसे बोनस, कमीस्न, मानिता, इत्यादी इसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि जब तक प्रुचसाहन असरदार होता है तब तक प्रेड़ना कायम रहती है एक ऐसे गधे के बारे में सूचिए जो बोध लदेट ठेले में दूता हो और उसके सामने गाजर लटक रही हो उससाह देने वाली प्रेड़ना यहां तभी अपना असर दिखा सकती है जब गधा भूखा भी हो गाजर मीठी भी हो और वजन कम हो बीच बीच में आपको गधे को थोड़ी थोड़ी गाजर खाना देने भी पड़ेगी नहीं तो उसका उससाह ठंड़ा पढ़ने लगेगा गधे का पेट भटने के बाद उसके फिर भूखे होने का इंजजार करना पढ़ेगा ताकि वा ठेला खीच सके ठीक यही बात हमारे बिजनेस के माहूल पर भी लागू होती है जैसे ही सेल्समेन अपना विक्री का कोटा पूरा कर लेते हैं काम करना बंद कर देते हैं इसकी वज़ा यह है कि उनकी प्रेड़ना कोटा पूरा करने तरहीं सिमीत होती है ऐसी बाहरी प्रेड़ना है अंदर नी सुनी थी इन में से एक भाई नसे और सराव का आदी था जो अक्सर अपने परिवार वालों को मारता पीटता था जबकि दूसरा भाई एक काम्याब बिजनसमें था समाज में उसकी इचत थी उसका परिवार भी बहुत सुखी और पुश था लोग जानना चाहते थे कि एक बात पूछी तुम ऐसे काम क्यों करते हो नसे के आदी हो और सराव पीते हो परिवार वालों को पीटते हो यह प्रिवार ना तुम्हें कहां से मिलती है उसने जवाब दिया मेरे बाप से जब उन्होंने पूछा कि तुम्हारे बाप से कैसे तो उसने जवाब दिया मेरा ब लोग फिर दूसरे भाई के पास गए उससे भी वही सवाल पूछा और कहा कि आप हर काम सही कैसे कर रहे हैं, आपको यह प्रेड़ना कहां से मिलती हैं, सोचिए उसने क्या जवाब दिया मेरे बाप से, जब मैं छोटा था और अपने बाप को सराप पीकर हर गलत काम करते, मार रहे थे लेकिन एक ने गलत रूप से अपनाया, तो दूसरे ने सही रूप से, नकारात्मक प्रेड़ना हमें आसान रास्ता अपनाने के लिए प्रेड़ित करती है, जो की आखिर में मुस्किल रास्ता बन जाता है, अलग-अलग चीजों लोगों को अलग-अलग ढग से प लरका रोजाना फुटवाल की प्रैक्टिस के लिए आया करता था, लेकिन वह हमेशा रिजर्ब में रहता था, कभी भी 11 खिल्यारियों में सामील नहीं हो पाता, वह जब भी प्रैक्टिस करने आता, उसके पिता भी उसके साथ आते और दूर बैठ कर उसका इंचिजार करत मेश शुरू हुए, चार दिन हो गए, इस दोरा वह लरका ना तो प्रैक्टिस के लिए आया, ना ही क्वाटर और सेमी फैनल के लिए, अचानक फैनल मेश के दिन वह कोच के पास आया और बोला, आपने मुझे हमेशा रिजर्ब में रखा है, कभी भी फैनल में खेलने नही दे सकता, क्योंकि टीम में तुमसे अच्छे खिला रही है, आज फैनल है और स्कूल की इज़्जत का सवाल है, मैं इस समय खत्रा नहीं ले सकता, लड़के ने गुजारिस करते हुए कहा, सर मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं आपकी विश्वास को नहीं थोड़ूंगा, मैं आपसे प्रारतना करता हूँ कि मुझे खिलने दीजिए, कोच ने लड़के को ऐसे बिंती करते पहले कभी नहीं देखा था, उसने कहा, ठीक है बेटा, जाओ खिलो, मगर याद रखना, मैं तुम्हें अपने ही बहतर फैजले के खिलाब इजाज़त दे रहा हूँ, इस उसे बॉल मिलती, वह गोल मार देता, कहने की जरुवत नहीं कि वह सबसे अच्छा खिलाडी रहा, वह मेच का हीरो बन गया, और उसकी टीम को जबर्दस जीत आसील हुई, मेच खत्म होने पर कोच लड़के के पास गया और बोला, बेटा, मैं अपनी जिंदगी में इतना गलत कैसे हो सकता था, मैंने आज तक तुम्हें इतना अच्छा खेलते हुए नहीं देखा था, और नहीं तुम पहले कभी ऐसा खेले, ऐसा कैसे हुआ, तुम इतना अच्छा कैसे खेल गए, लड़के ने जवाब दिया, सर आज मेरे पिता जी मुझे देख रहे हैं, तो को प्रेक्टिस के लिए आते थे, मगर आज तो वहाँ कोई नहीं है, लड़के ने जवाब दिया, सर एक बात मैंने आपको कभी नहीं बताई की, मेरे पिता अंधे थे, और चार दिन पहले ही उनका दिहान दो गया, आज पहली बार वे मुझे उपर से खेलते देख रहे हैं, अंदरूनी प्रेर्णा, अंदरूनी प्रेर्णा हमारे अंदर की संतुष्टी ही है, यह प्रेर्णा काम्यावी या जीत के लिए नहीं बलकी अंदरूनी भरपूरता के लिए होती है, जो कुछ कर लेने के एहसास से आती है, प्रेर्णा का तालुक मकसद को पाने से ज़्य पुरता के एहसास से है किसी घट्या लक्ष की प्राफती से भरपूता का एहसास कभी नहीं होता अंत्रूनी प्रेड़ना हमेशा बनी रहती है क्योंकि यह आत्मा से आती है और आत्म प्रेड़ना में बदल जाती है जहां प्रेड़ना carry पहचानना जरूरी है वह सफलता के लिए उसे मजबूत रखना भी जरूरी है अपने लक्ष को अपने सामने रखें और रोजाना सुबा साम पढ़ें याद करें प्रेरना के लिए दो सबसे जरूरी बाते हैं मान्यता और जिम्मेदारी मान्यता का मतलब है किसी की थारिफ प किसी बड़े काम का जरूरी हिस्सा समझने लगता है जिम्मेदारी की कमी इनसान की प्रेरना छीन लेती है रूपिय पैसों का इनाम टेंपरोरी होता है और बहुत कम दिन चलता है पैसे से मिली खुसी भी देर तक नहीं रहती इसके विप्रीत अगर कोई आपकी बात मान कर उस पर अमल करे तो भावनात्मत रूप से खुसी मिलती है तब लोगों को यह एहसास होता है कि उन्हें चीजों की तरह इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है वे खुद को एक महत्पुन टीम का हिस्सा मानते हैं सही काम करने का एहसास ही खुद में प्रेर्णा बन जाता है प्रेर्णा से प्रेर्णा हिंता की ओर ले जाने वाले चार कदम एक प्रेरित लेकिन प्रभाव ही अपने काम के दोरान करमचारी सबसे ज़्यादा प्रेरित कब होता है जब वह किसी कमपनी में जुआइन करता है क्यों? क्योंकि इस वक्त वह साबित करना चाहता है कि उसे नोकली देकर मालिक ने सही कदम उठाया है लेकिन वह प्रेलित होने के बावजूद पूरी छमता से काम नहीं कर पाता क्योंकि वह उस माहूल के लिए नया होता है और यह भी नहीं जानता कि उसे क्या करना है इसलिए वह बेशर हो जाता है यही वह वक्त होता है जब कोई करमचारी फुले दिमाग से सीखने को तयार होता है और उस कमपनी के माहूल में असानी से ढलने को तयार रहता है ऐसे में training और orientation ढालना बहुत जरूरी हो जाते हैं घाटिया संस्थानों में या तो कोई orientation प्रोग्राम होते ही नहीं और अगर होते भी हैं तो बहुत धटिया होते हैं पहले दिन नए करमचारी को उसका supervisor काम करने की जगह और क्या काम करना है बता कर चला जाता है इस तरह सुपरवाइजर नए करमचारी को डूटी के साथ अपनी कम्यावी सिखा देता है नए करमचारी जल्दी ही अपने अपसरों की सारी गलतियां या कम्यों को अपना लेता है क्योंकि यही उसे सिखाया गया है इस तरह से कोई भी संस्था करमचारी को अपने तोड तरीकों में ढालने का मोका ही हो देती है दूसरी तरह अच्छी संस्थाएं नए करमचारीों को साबधानी से सामिल करती है और ठालती है वे उन्हें दूसरी अन्य जरूरी बातों के साथ नीचे लिखी बाते भी बताती है उपर से नीचे तक करमचारियों का पड़ीचे एक दूसरे से क्या-क्या उम्मीदे हैं क्या करें और क्या ना करें सिमाएं और काइदे कानों क्या स्विकार करने लायक है और क्या नहीं साधन क्या क्या है जब तक एक दूसरे से अपेच्छाय सुरू से ही साफ नहीं हो जाती तब तक बहतर कार्ज्छमता की उमीद कैसे कर सकते हैं क्रमचारियों की बहाली और ओरियंटेशन ठीक से की जाए तो बहुत सी आने वाली परिशानियों से बचा जा सकता है दो प्रेदित और प्रभावसाली इस अस्तर पर क्रमचारी सीख जाता है कि उसे क्या करना है और वह उच्साह वसामर से उसे करता है वह काम के गुन सीख गया होता है और उसके काम में यह दिखता भी है तब वह तिसरे अस्तर पर पहुंचता है तीन असरदार मगर प्रेदना ही उस समय बाद क्रमचारी की प्रेदना कम होने लगती है और क्रमचारी काम की तिक्रम बाजी सीखने लगता है इस अस्तर पर क्रमचारी जादा प्रेदित नहीं होता है वह पस उतना ही काम करता है जिससे कि उसके मालिक को उसे नोक्री से निकालने का कारण ना मिले मगर असल में देखा जाए तो वह प्रेरित नहीं है यह अस्तर तरक्की के लिए नुकसान देह बन जाता है किसी संस्ता के जायतर लोग इसी अस्तर में आते हैं एक प्रेडित क्रमचारी अपने काम सही तरीके से करना सीख लेता है और तिक्रम और चालवाजियों को फरेवियों के लिए छोड़ देता है जबकि प्रेडित क्रमचारी अपनी कमपनी को नुपसान पहुचाना शुरू कर देता है उसकी कार्ज छमता काम चलाओ होती है वह तो ठीक ढंग से काम करता नहीं और अच्छा काम करने वालों का मजाग उड़ाता है। वह हर नए विचार का विरोध करता है और चारों तरफ निरासा पहलाता है। हमारा मकसद ऐसे लोगों को ट्रेनिंग के जरिये दूसरे अस्तर यानी प्रेरित और प्रवासाली बनाने का है। तीसरे अस्तर यानी असरदार मगर प्रेर्णाहीन में करमचारी को ज़्यादा वक्त नहीं बनाना चाहिए। क्योंकि या तो वे दूसरे अस्तर प्रेरित और प्रभासाली पर चले जाते हैं या फिर चोथे अस्तर पर चार प्रेरनाहीन और पेशर इस अस्तर पर जब करमचारी पहुंच जाता है तो मालिक के पास उसे नोकडी से निकालने के अलाबा और कोई चारा नहीं रहता इस हालात में सबसे सही कगम भी यही होता है याद रखें कि मालिक वही चीज चाहता है जो करमचारी चाहता है दोनों ही चाहते हैं कि वे काम्याब हों और उनका पेपार बढ़े इस काम में अगर करमचारी का सहयोग मिल जाता है तब वे ना केवल कमपनी के लिए अपने को मुलेवान बना लेते हैं बलकि अपनी काम्यावी भी पा लेते हैं प्रेजना हिंता के कारण प्रेर्णा हिंता के कुछ कारण इस परकार है नाजायज आलोचना, गलत आलोचना, सरेयाम बेजती, निकम्मे या खट्या करमचारी को इनाम देने से अच्छे काम करने वालों का होसला गिर जाता है असफलता या असफलता का डर काम्यावी से मिली आत्म संतुष्टी की वज़ा से लापरवाही सही दिसा ना होना, निश्यत लक्षों की कमी, कमजोर स्वाभी मान, प्रार्थमिक्ताओं की कमी गलत आत्म सुषा, दप्तर की राजनिती, बे इन्साफी का बरताव, पाखंड या दो गुलापन, घटिया अस्टेंडर, बार-बार बदला, अधिकार की बिनाजी में दारी यह जरूरी नहीं कि जो आदमी संतुष्ठ है वह प्रेरित भी है, कुछ लोग बहुत थुड़े में ही संतुष्ठ हो जाते हैं ऐसे हाल में संतुष्ठी जूटी त्रिप्ति का एहसास कराती है, या लापरवाही की तरफ ले जाती है प्रेर्ना उच्छा से पैदा होती है और उच्छा तब तक नहीं आता जब तक काम की परती पूरी कमिंटमेंट नहीं हो प्रेर्ना के नए तरीके तब तक काम नहीं करेंगे जब तक प्रेर्ना हिंता के कारणों को हटाया ना जाए कई बार प्रेर्णा हिंता के कारणों को हटाते ही प्रेर्णा की चिंगारी पूट पड़ती है प्रेर्णा देने वाले हमारा असली मकसद अपने आपको खुद बखुद प्रेरित करना है क्योंकि जब लोग कोई काम अपनी वजह और विश्वास से करते हैं ना कि दूसरों की वजह से तो वही सच्ची प्रेर्णा है याद रखें कि विश्वास ही सबसे बड़ी प्रेर्णा होता है हमें खुद में या विश्वास जगाना है कि अपने काम और बैभार के लिए हम खुद जिम्मेदार हैं जब लोग अपनी जिम्मेदारी कभूल करते हैं तो आपसी संबंद टीम वर्क, उत्पादक्ता और क्वाल्टी सभी में सुधार आ जाता है दूसरों को प्रेर्ण करने के कुछ कदम मान्यता देना, सम्मान देना, काम को रुचिकर बनाना दूसरों की बातों को ध्यान से सुनें दूसरों को अच्छे काम के लिए चुनोती भी दें दूसरों की मदद जरूर करें लेकिन जो काम दूसरों को खुद करना है वह उनके लिए करें लोग किसी काम को अपनी वजहों वह बिस्वास से करते हैं न की दूसरों के लिए राल्फ वाल्डो इमर्सन के बारे में कही गई एक कहानी में इसी बात को बताया गया है राल्फ और उसका बेटा एक बार एक बच्चरे को उसकी कोट्फरी में ले जाने की कोशिस कर रहे थे वे दोनों धकेल ने खीचने से ठक कर चूर हो गए लेकिन बच्चरा टस से मस न हुआ तभी उदर से गुजर रही एक छोटी सी बच्ची ने बच्चरे के मुह में बड़े प्यार से अपनी छोटी होली डाल दी उसके बाद तो बच्चरा लड़की के पीछे बड़े अराम से कोट्फरी में चला गया अध्याए चार स्वाभी मान सकारात्मक स्वाभी मान और छवी बनाना एक विखारी रेलवे एस्टेशन पर पेंसिलों से भरा कटोड़ा लेकर बइठा हुआ था उधर से गुजरते एक नौजवान अफसर ने बिखारी के कटोड़े में एक डॉलर डाला और ट्रेन में चड़ गया ट्रेन के चलने से पहले उसके दिमाग में पता नहीं क्या आया कि वह वापस विखारी के पास जब पहुँचा और उसके कटोड़े से कुछ पेंसिले उठा ली और कहा इनकी कीमत है ठीक है न आखिरकार तुम भी एक बिजनसमेन हो और मैं भी और वह चला गया च्छा महीने बाद वही नोजवान अफसर एक पार्टी में गया वह विखारी भी वहाँ सूट टाई बहने हुए आया था नोजवान अफसर पहचान कर विखारी उसके पास गया और बोला आप सायद मुझे नहीं पहचानते लेकिन मैं आपको बहुत अच्छी तरह पहचानता हूँ उसने चा महीने पहले घटी घटना को दोहरा दिया तब अफसर ने कहा अब जब तुमने याद दिलाया तो मुझे याद आया कि तुम तो एक भी भी खारी थे तुम यहाँ सूट टाई में क्या कर रहे हूँ बिखारी ने जवाब दिया आप सायद नहीं जानते कि आपने मेरे लिए उस दिन क्या किया मेरी जिन्दगी में आप पहले आदमी थे जिसने मुझे मेरा स्वाहिमान वापस लोटाया आपने मेरे कटोडे से कुछ प्यंसिलें उठा कर कहा था कि इनकी कीमत है ठीक है न तुम भी बिजनसमेन हो और मैं भी आपके जाने के बाद मैं अपने बारे में सोचता रहा मैं क्या यहां कर रहा हूँ भी क्यों मांग रहा हूँ तभी मैंने फैसला कर लिया कि अब मैं भीक नहीं मांगूंगा और जिन्दगी में कुछ बन के दिखाऊंगा मैंने अपना जोला बन किया और काम करना शुरू किया और आज आपके सामने हूँ मैं सिर्फ आपका सुक्रिया आदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे मेरा भोया हुआ स्वाविमान वापस लोटा दिया उस घटना ने तो मेरी जिन्दगी ही बदल दी बिखारी की जिन्दगी में क्या बदला जो बदला वह यह था बिखारी का स्वाविमान बढ़ा था तथा उसकी कर्चमता बढ़ी यही है जादू स्वाभिमान का हमारी जिन्दगी में स्वाभिमान का आसान सा मतलब है कि खुद के बारे में हम क्या सूचते हैं कैसा महसूस करते हैं खुद के बारे में हमारा नजरिया दफ्तर में हमारे काम करने से लेकर हमारे समंधों माता पिता के रूप में हमारी मिका जिन्दगी में सब कुछ पाने की चा आदी पर असर डालता है हमारी काम्यावी या नाकाम्यावी का फैसला करने में स्वाभिमान की एक अहम भुमिका है उच्छा स्वभिमान हमें सहाल संतुष्ट और मकसदों से भड़ी जिन्दगी देता है जब तक आप खुद को बहुत उप्योगी नहीं समझेंगे तब तक आप में एक उच्छा स्वभिमान नहीं आ सकता इतिहास पर नजर डालें तो पाते हैं कि दुनिया के बरे नेताओं और सिक्षकों ने यही नतिजा निकाला है कि काम्यावी के लिए अंधरूनी प्रेड़ना का होना बहुत जरूरी है जब अंजाने में ही हमारी अपनी जिन अंदर की परख और सक्सियत बैभार के रूप में उभर कर दूसरे के सामने आती है तो दूसरे भी उसी के अनुसार बैभार करते हैं अर्थार अंजाने में ही हमारा असली व्यक्तित्व बाहर आ जाता है और जबाब में दूसरे भी उसी के अनुसार बेभार करते हैं अपने बारे में जो हम महसूस करते हैं वही दूसरों के बेभार में हमारे परती जहलगता है उचे स्वाभिमान वाले लोगों में आत्मिश्वास और डेटा, काविलियत और अपनी जिम्यदारियों को कबूल करने की इच्छा परबल होती है वे जिन्दगी का सामना एक आसावादी की तरह करते हैं उनके समंद बहतर होते हैं और जिन्दगी खुसाल होती है ऐसे लोग प्रेरित और महत्वा कांची होते हैं वे लोग ज्यादा संवेदन सील होते हैं उनकी काम करने और रिस्क लेने की छमता बढ़ जाती है वे नए अवसरों और चुनूतियों के लिए सदा तयार रहते हैं ऐसे लोग बड़ी असानी और समझदारी से आलोचना और तारीब दोनों कर भी सकते हैं और ले भी सकते हैं स्वाविमान एक ऐसा एहसास है जो काम को समझने और करने की जानकारी से आता है आत्म छवी स्वाविमान है एक किसान की कहानी है जिसने अपने खेतों में सीता फल वोई थे किसान ने बिना किसी कारण एक छोटे सिताफल की बेल एक सीसे के जार में डाल दी सिताफल पूरी तरह से पकने पर उसने देखा कि वह सिताफल सिर्फ जार के अकार के बराबर ही बढ़ा था जिस तरह वह सिताफल उसे रोकने वाली सिमाओं से ज्यादा नहीं बढ़ सका उसी तरह इंसान भी अपने बारे में खुद की सोच की हद से आगे नहीं बढ़ सकता चाहे फिर वह जैसी हो उच्छे स्वाभिमान के कुछ फाइदे हैं लोगों की भावनाओं और उनकी कार्चमता में सीधा संबंध होता है उच्छे स्वाभिमान का सबूत इस बास से मिलता है कि कोई खुद का, दूसरों का, संपत्ती का, कानून का, माता-पिता का और अपने देश का संबंध कैसे करता है इसका उल्टा भी उतना ही सही है बेहतरी और प्रसाली की ओर ले जाता है दूसरों की जर्रतों के परती ब्यक्ति को संबेदसील बनाता है और देखवाल का नजरिया बनाता है ब्यक्ति को महत्वा कांग्छी और आत्मप्रेरित बनाता है नए अवसरों और चुनोतियों का स्वागत करने के लिए ब्यक्ति को तयार करता है काम और रिस्क लेने की छमता को बहतर बनाता है असानी और समझदारी से ब्यक्ति को आलोचना और तारीफ करने और पाने दोनों में सहता करता है कमजोर स्वाभिमान को हम कैसे पहचाने कमजोर स्वाभिमान वाले लोगों के बरताओ का क्या ठंग होता है ऐसे लोगों के बारे में नीचे एक लिष्ट दी गई है लेकिन यह जलगफर है इन लोगों को पीठ पीछे बद खोई करने की आदत होती है इनका स्वभाव ही मीन मेक निकालने वाला होता है ये मीन मेक तो इस ढंग से निकालते हैं जैसे कि कोई content हो रहा हो और इन्हें इनाम जितना हो इन में बहुत अहंकार और अर्यलपन होता है ये सुचते हैं कि ये सब कुछ जानते हैं कमजोर स्वाविमान वाले लोगों के साथ या उनके लिए काम करना बेहत मुस्किल होता है ये खुद को उचा दिखाने के लिए दूसरों को नीचा दिखाता है ये लोग मतलबी और तंग दिमाग होते हैं ये अपनी नकाम्यों को छिपाने के लिए लगातार बहाने बनाते रहते हैं ये जिम्मेदारियों को कभी स्विकार नहीं करते हमेशा अंदूसरों को ही दोसी ठाराते हैं इनका नजर्या भाग्यवादी होता है, ये बहल नहीं करते और हर चीज के होने का इंज़ार करते हैं स्वाविमान से ही ये इर्षालू होते हैं, सही आलोचना सुनना भी ये पसंद नहीं करते और हर चीज के लिए सफाई पेस करते रहते हैं अकेले रहना इन्हें बोर और तकलीफ देह लगता है कमजोर स्वाविमान वाले लोग सराफ़त और मरजादा की हद का उलंगन करते है इन लोगों का आत्मिस्वास कमजोर होता है यह यह नहीं जानते की कहा सराफ़त खत्म होती है और असलीलता या घटियापन शुरू होता है पाटियों में चुटकुले सुनाना कोई नई या खास बात नहीं है लेकिन हर बेग की बात इनके चुटकुले घटिया से घटिया होते चले जाते है इनका कोई सच्चा दोस्त नहीं होता क्योंकि ये खुद भी सच्चे नहीं होते ये ऐसे वाइदे करते हैं जो ये जानते हैं कि कभी न निभाएंगे एक कमजोर स्वाभिमान वाला आदमी तो अपनी फाइदे के लिए चांद भी ला देने का वादा कर देगा जोटे वाइदों से विश्वस्नियता गिरती है उचे स्वाभिमान वाला कोई भी बेक्ती विश्वस्नियता में कमी लाने की बजाए बिजनेस में नुखसान उठाना पसंद करेगा क्योंकि यह जानता है कि विश्वस्नियता अनमोल होती है इनका बेवहार बेतुका और और संतुलित होता है ये घड़ी के पेंडुलम की तरह इधर से उधर जूदते रहते हैं ऐसे आदमी आज तो मिठी मिठी बाते करेंगे और कल आपका गला काटने के लिए तयार हो जाएंगे इन में संतुलन की कमी होती है इनके बरताओं से लोग दूर हड़ जाते हैं और ये अकेले रह जाते हैं ये टची नेचर के होते हैं हर बात को दिल से लगा लेते हैं इनके लिए हर चीज इज्जत बेज़ती का सवाल हो जाता है इनका स्वाहिमान छोटी छोटी बात पर तूट जाता है ये हर चीज दिल से लगा बेटते हैं और बुरा मान जाते हैं और एक छन में मायोस हो जाते हैं भावुक और समवेदन सील में क्या फर्क है भावुकता का मतलब है कैक्टस की तरह होना मुझे छूओ और मैं तुम्हें तकलिव दूँगा समवेदन सीलता तो एक आसावादी नजरिया है जिसका मतलब है मैं आपकी परवाह करता हूँ कई बार लोग दोनों को एक दूसरे की जगा इस्तमाल करते हैं कई बार लोग कहते हैं कि फला आदमी या फला औरत से बात करते समय याद रखियेगा कि वह बहत सम्वेदन सील है बास्तब में वे यह कह रहे हैं कि वह बेक्ति भावुक है इसलिए ध्यान रखियेगा उनको अपने आप से और दूसरों से छोटी उम्मीदे होती है और उन्हें मायूस भी नहीं होना पड़ता उनमें बिस्वास की कमी होती है एक वे हमेशा दूसरों से मंजूरी और इकरार खोजते रहते हैं मंजूरी लेने और सुझाओ लेने में फर्क है सुझाव का मतलग है सलाह लेना हमेशा मंजूरी मांगते रहना आत्मिस्वास की कमी को जाहिर करता है दो अपनी बढ़ाई करना भी आत्मिस्वास की कमी को ही दिखाता है तीन दब्बू या संकोची बरताओ ये वे लोग हैं जो अपने वजूद को बनाए रखने के लिए लगातार माफी मांगते रहते हैं ऐसे लोग खुद को इतना नीचे जोका और गिरा देते हैं जिसे विनमृता नहीं खा जा सकता विनमृता आत्मिस्वास से आती है जबकि खुद को जुकाना आत्मिस्वास की कमी से आता है वह ब्यक्ति जिसमें आत्मिस्वास की कमी हो वह असरदार लीटर नहीं बन सकता दूसरे लोग उसकी इस कमी को भाप लेते हैं लिहाजा उनका सम्मान गिर जाता है 4. डिठता की कमी कमजोर स्वाविमान वाले लोग अपने फैसलों और विस्वास पर ठीके नहीं रहते 5. बिस्वास की कमी के करण लोग दूसरों की हां में हां मिलाती रहते हैं अगर यह सब्स यही कह रहे हैं तो मुझे भी यही करना चाहिए रोज हम देखते हैं कि साथियों के दवाब में आकर लोग वही काम करते हैं जिनके बारे में उन्हें अच्छी तरह मालूम है कि वे गलत काम है और उन्हें नुकसान पहुचा सकते हैं इसके बावजूद भी सुकृति पाने के लिए हां में हां मिलाते हैं इन्हें खुद पर विश्वास की कमी के कारण ये दूसरों के इकरार की उम्मीद में बैठी राते हैं चाह दिखावे के साथ रहना और रीस करना दिखावा करने की कोशिस में लोग आवकास से जादा खर्च करते हैं ये लोग दिखावे के लिए वे चीजें भी खरिदते हैं जिनकी इन्हें जरुरत नहीं बिना वजह लोगों को इंप्रेस करना चाहते हैं जिने पसंद भी नहीं करते साथ वसूल से हटकर या ध्यान खिचने वाला बेभार कमजोर स्वाविमान वाले लोग दूसरों की नजर में आने के लिए बेतुके काम करते हैं ताकि वे अलग से दिखाई दे सके वेतुकी हरकते करके खुद को महत्वकून समझते हैं और इसमें उन्हें आनंद भी मिलता है उनको दूसरों को दुख में देखकर एक अजीब किस्म की खुशी और आनंद मिलता है कुछ लोग सिर्फ दूसरों का ध्यान खीचने के लिए दूसरों से अलग दिखने के लिए उल्टे काम करते हैं या बने रहते हैं मिसाल के तोर पर बहुत डिंगे मारने वाले कलास के जोकर आदी ये फैसला नहीं कर पाते और जिम्मेतारिया भी स्विकार नहीं करते हिम्मत की कमी और आलचना के डर से फैसला नह कर पाने का बेवार बना रहता है वे बिद्रोही स्वावाव के होते हैं और अथर्टी से बिद्रोह करते हैं मैं विश्वास पर अधारिश साहस से किये गए विरोध में और कमजोर स्वाविमान से उपजे विरोध में भर्क मानता हूँ। विश्व के बरे नेता जैसे महत्मा गांधी, मार्टिन लोथर किंग और अबराहम लिंकन सभी विद्रोही थे। इन सभी ने अपने डिड़ विश्वास की बल पर इंसाथ की खातिर अधोरिटी का विरोध किया। इनका स्वाविमान और आत्म विश्वास बहुत उचे थे। इनों ने किसी वज़ा की खातिर विरोध किया, जबकि कमजोर सा विवान वाले आदमी सिर्फ ध्यान खीचने के लिए वे वज़ा अथोरिटी का विरोध करते हैं। चाहे अथोरिटी सही क्यों ना हो। ये समाज विरोधी और गएर मिलनसार होते हैं। इनमें सही दिसा की कमी होती है और आम तोर पर किसी की प्रवाह न करने का नजरिया होता है। जो कि इनके बेवार में भी जलगता है। ये बड़ी मुश्किल से दूसरों की तारीफ करते हैं और अपनी तारीफ भी मुश्किल से सुनते हैं। तारीफ करते वक्त इन्हें लगता है कि लोग इन्हें गलत समझेंगे और अपनी तारीफ सुनकर इन्हें लगता है कि ये उसके काविल नहीं है, अयोगिता का एहसास विनामृता की पहचान नहीं है, भोतिक, पनावटी और संसारिक जीजों को बहुत महतु देना, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग दूसरों को रुपिय पैसे के अधार पर आते हैं ना कि उनके गुनों के अधार पर, इनकी निगाह हमेशा इस बात पर लगी रहती है कि आपके पास कौन सी गारी है, किस तरह के घर में आप रहते हैं, आप कैसे गाने और कपरे बहनते हैं, ये भूल जाते हैं कि लोग ही इन चीज़ों को बनाते हैं, ना कि ये चीज़ें लोगों को बनाती हैं, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग धन दौलत को जादा महतु देते हैं, ना कि नीजी योगताओं को, इनकी जिंदगी बिग्यापनों और दिखावे के इर्द- भूमती है, महगी और लोग पिरिये वस्त्वों का प्रयोग ही इनकी पर्तिष्टा का चिन्ह बन जाता है, इनसे ये चीज़ें ले लो तो ये सर्म से मर जाएंगे, इस तरह ये एक चूहा दोड में सामिल हो जाते हैं, लिली टौमलीन की अनुसार चूहा दोड की एक समस् कि अगर आप जीद भी जाते हैं, तो भी चूहे ही रहते हैं, गर्व की कमी के करण ये फटी चर्प, भद्दे और गंदे बने रहते हैं, ये सिर्फ लेना जानते हैं, देना नहीं, कमजोर स्वाभिमान उच्छे और उग्र विभार को बढ़ावा देता है, उच्छे स्वाभिमान वाला बेक्ती भी कई बार ऐसा बेभार करता है, जैसे कमजोर स्वाभिमान वाला, लेकिन उनका ऐसा करने का कारण कुछ और है, उच्छे स्वाभिमान वाला बेक्ती अकेला इसलिए रह सकता है, क्योंकि उसे एकांत पसंद है, जबकि कमजोर स्वा स्वाविमान वाला बेक्ति अकेला इसलिए राना चाहता है क्योंकि उसे समूह में बेचेनी और परिसानी होती है और वह लोगों के बीच रहकर अकेला अपन महसूस करता है। कमजोर स्वाविमान वाले लोग आलोचना करेंगे उचे स्वाविमान वाले लोग विनर्म होंगे कमजोर स्वाविमान वाले लोग घमन्डी होंगे उचे स्वाविमान वाले लोग आथर्टी का आदर करेंगे कमजोर स्वाविमान वाले लोग आथर्टी का विरोध करेंगे उचे स्वाविमान वाले लोग जिट विश्वास का साहस होगा कमजोर स्वाविमान वाले लोग जी हजोडी करेंगे उचे स्वाविमान वाले लोग विश्वास करेंगे कमजोर स्वाविमान वाले लोग भरमित होंगे उचे स्वाविमान वाले लोग चडितर का ख्याल रखेंगे, कमजोर स्वाविमान वाले लोग जोटी इज़त का ख्याल रखेंगे उचे स्वाविमान वाले लोग अस्थिर रहेंगे, कमजोर स्वाविमान वाले लोग उत्तेजित होंगे उच्छे स्वाभिमान वाले लोग जिम्मेदारियां स्विकार करेंगे कमजोर स्वाभिमान वाले लोग दुनिया को दोस्त देंगे उच्छे स्वाभिमान वाले लोग हित की बात करेंगे कमजोर स्वाभिमान वाले लोग स्वार्थी होंगे उच्छे स्वाभीमान वाले लोग असावादी होंगे, कमजोर स्वाभीमान वाले लोग भागिवादी होंगे उच्छे स्वाभीमान वाले लोग दूसरों को समझेंगे, कमजोर स्वाभीमान वाले लोग लालची होंगे उचे स्वाविमान वाले लोग सिखना चाहेंगे, कमजोर स्वाविमान वाले लोग समझेंगे कि इन्हें सब मालूम है उचे स्वाविमान वाले लोग संवेदन सील होंगे, कमजोर स्वाविमान वाले लोग भावुप होंगे उचे स्वाविमान वाले लोग एकांत प्रिया होंगे कमजोर स्वाविमान वाले लोग अकेला पर महसूस करेंगे उचे स्वाविमान वाले लोग बाचित करेंगे कमजोर स्वाविमान वाले लोग बहस करेंगे उचे स्वाभिमान वाले लोग आत्म गुन में विश्वास करेंगे, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग धन दोलत में विश्वास करेंगे उचे स्वाभिमान वाले लोग सही राह को जानेंगे, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग भटके होंगे उच्छे स्वाभिमान वाले लोग अनुसासित होंगे, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग अनुसासन हीन होंगे उच्छे स्वाभिमान वाले लोग आत्म सक्ती से प्रेरित होंगे, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग बाहरी कारणों से प्रेरित होंगे उच्छे स्वाभिमान वाले लोग सम्मान करेंगे, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग दूसरों को नीचा दिखाएंगे उच्छे स्वाभिमान वाले लोग सलिकेदार होंगे, कमजोर स्वाभिमान वाले लोग नीच और घट्या होंगे उच्छे स्वाविमान वाले लोग सराफत का पालन करेंगे कमजोर स्वाविमान वाले लोग मतलब के लिए कुछ भी करेंगे उच्छे स्वाविमान वाले लोग देना जानते हैं कमजोर स्वाविमान वाले लोग सिर्फ लेना जानते हैं इस लिष्ट का मकस्द एक ऐसा अधार देना है कि खुद को पड़क सकें ना कि खुद को कसरवार ठाराने लगें यह जरूरी नहीं है कि आप में सब बिश्यश्था हो, हो सकता है कि आप में कुछ बिश्यश्थाएं ज्यादा या कम तादाद में हो जब तक हम अपनी इन विश्यस्ताओं को पहचान लेने में सफल होंगे तभी खुज में सुधार लाने की कोशिस कर सकेंगे ये चेहरे पर नकाब लगाते हैं कमजोर स्वाविमान वाले एक युवा अधिकारी को तरकी दी गई ओहदा तो मिल गया लेकिन दिमागी तोर पर वह अपनी नई पोजिशन से समझोता नहीं कर पाया एक बार जब उसके दरवाजे पर खटखटाहट हुई तो अपनी अहमियत और अपने आपको बीजी दिखाने के लिए उसने फोन उठा लिया और आगंतु को अंदर आने को कहा जब वह आदमी अंदर आकर खरा हुआ तब अधिकारी फोन पर कहने लगा घवराने की बात नहीं है मैं समझाल सकता हूँ और थोड़ी देर तक इसी तरह फोन पर बात करता रहा रिसीवर रखने के बाद अधिकारी ने उस आदमी से आने की वज़ा पूछी उस आदमी ने जवाब दिया मैं आपके इस फोन का कनेक्शन लगाने आया इस से क्या सबक मिलता है जूटा दिखावा या बनावट क्यों हम क्या सावित करने की कोशिस करते हैं हम हासिल क्या करना चाहते हैं हमें जूट बोलने की जरुवत क्यों है जूटे महत को क्यों महसूस करना चाहते हैं ये सारी बाते और स्रक्षा की भावना और कमजोर स्वाभिमान से आती हैं जूठा दिखावा क्यों? हमारा चरित्र हर उस बात से पाचाना जा सकता है जो हम करते हैं या नहीं करते हैं पसंद करते हैं जैसे किस तरह की फिल्में हम मनुरण्जन के लिए देखते हैं? किस तरह का संगीत हम सुनते हैं? किस तरह का साथ हम रखते हैं या नहीं रखते हैं किस तरह की चुटकुले हम सुनना या सुनाना पसंद करते हैं किस तरह की कितावे हम पढ़ना पसंद करते हैं हर काम से हमारा चरितर जाहिर हो ही जाता है तो दिखावा क्यों मैं इस बात पर यकीन करता हूँ कि अगर कोई आदमी मजबूत इरादे सम्वेदना और मिल जुल कर काम करने की भावना रखे तो वह दूसरों को अपने काम से प्रभावित कर सकता है ऐसा व्यक्ति खुद बखुद सम्मान पाने योग बन जाता है बढ़िया स्वाहिमान आत्म सम्मान आत्म विश्वास आत्म महाद आत्म स्विकिर्थी आत्म प्रेम आत्म ग्यान आत्म अनुसासन स्वाभिमान का मतलब उचा आंकार होना नहीं है जब कोई फुद ही असांत हो तो वह दूसरों के साथ सांती से कैसे रहेगा उदारन के तोर पर जिस तरह जो चीज हमारे पास नहीं है उसे हम दूसरों को कैसे दे सकते है ठीक उसी तरह जब हम में साहिमान के कुन ही नहीं होंगे तब तक हम उसे दूसरों में नहीं बाट सकते दूसरों को सांती बाटने के लिए हमारे खुद के मन में भी सांती होनी चाहिए जरूरत है कि पहले हम खुद को जाने और अपनी पहचान करें और खुद को रास्ते पर लाएं जहाज में भी बचाओ के तरीकों में बताया जाता है कि आक्सीजन मास्क पहले अपने उपर लगाए फिर अपने बच्चों पर यहाँ पर हम खुद गर्जी और स्वाविमान की बात नहीं कर रहे है स्वाविमान की परिभासा है अपने आपको महसूस करने का ढ़ांग अपनी नजरों में खुद को देखना आत्म छवी कहलाता है जब हम अच्छा महसूस करते हैं तब हमारी उत्पदक्ता भी बढ़ जाती है कमजोर स्वाविमान की वज़ हैं जन्म से ही हम अपना स्वाविमान सही या गलत बनाने लगते हैं बच्च्पन से ही दोसरों के बढ़ावे की वज़ा से हम अपने बारे में कुछ ऐसी धार्नाएं बनाएं चलते हैं कि जो हमारी सक्तियत का हिस्सा बन जाती है गलत आत्म बरता या गलत आत्म सुझाओ ऐसा तब होता है जब हम अपने बारे में जाने अंजाने में ऐसी बातें करते हैं मेरी यादास्त कमजोर है, मैं हिसाम में कमजोर हूँ, मैं अच्छा खिलारी नहीं हूँ, मैं ठका हुआ। इस तरह की बातें सिर्फ निरासा को ही बढ़ावा देती हैं, हम अपनी नजरों में खुद को ही छोटा बना देते हैं और नीचे गिरा देते हैं। जल्दी ही हमारा दिमाग इन बातों पर यकीन करना शुरू कर देता है, और हमारा बैभार भी उसी के अनुसार बदलने लगता है। फिर हम इन खायालातों से भुद को भड़ने लगते हैं और यही असलियत बन जाती है। माबाप की तरफ से अपने बच्चों को जो सबसे खास चीज मिल सकती है, वह है मजबूत बुनियार। परिवार रुपी पेर में जड़े सबसे मातपुर्ण हिसा होती है। किसी छोटी बच्ची के अच्छे और तहजीब भरे बेवार को देखकर उसकी टीचर ने पुछा। तुम्हें मीठा बोलना और तहजीब किसने सिखाई। बच्ची ने जवाब दिया। किसी ने नहीं। मेरे परिवार में सभी ऐसा करते है। परवडिस। प्रियाय नागरी को तुम अपने बच्चों की देखवाल में इतना कम ध्यान क्यों देते हो। और दोलत पाने के लिए पत्थरों को तरासने में इतना जादा समय क्यों देते हो। जबकि एक दिन यह सब बच्चों के लिए ही छोड़ जाना है। सुक्रात। बच्चों के अच्छे विखास के लिए जरूरी है कि हम इन पर दुगुना समय और आधा पैसा लगा है। बच्चपन में हासिल की गई सिक्षा बड़े होकर अज्यानी पन्ने से कम तकलिफ दे है। उचे स्वाभिमान वाले माबाप अपने बच्चों को सही बिचार अच्छे संस्कार वह नेतिक मुल्य और विश्वास दे कर उचे स्वाभिमान वाला और डिट विश्वास वाले बनाते हैं। इसका उल्टा भी इतना ही सच है। इमंदार माबाप का होना एक महान विरासत है जो माबाप गलत व्यवसाय करते हैं वे बदकिस्मती से आने वाली पीठी के लिए एक गलत उदार्ण पेस करते हैं समाज में इज़त की नजर से देखे जाने वाले माबाप रिष्टेदार या सिक्षक एक अच्छा आदर्स और गुरू बन सकते हैं कच्ची उन में बच्चे ऐसे बरों को आदर्स मान लेते हैं जो महत्पुर्ण ओहदे पर हों हम बड़े भी अपने सुपरवाइजर और मने आखें देखे तुमको तेरे हर एक सब्द पर उसके कान लगे हैं उसके छोटे हाथ चाहे तुझसा ही करना ख्वावों में भी देखे वो तुझसा ही बनना सबसे बुद्धिमान तुम उसके आदर्स बने हो रती भर संदेह नहीं है उसको तुझ पर भक्ती भाव से करता वो विश्वास है तुझी पर तेरी कतनी करनी ही सवार है उस पर तुझसा अगर वो कहे करेगा तभी तो बन पाएगा तुझसा आस्चर में लिए करे अटूट विश्वास है तुझ पर उसकी अँखें तुझे दिन रात तके हैं बनाये राह अपने नित्यकर्म से उसके लिए जो इंतजार में हैं बरा होकर दुस्षा बनने की विश्वास बनाना काम पर जाने से पहले एक पती पत्नी अपनी बेटी को डे केयर सेंटर में छोड़ जाया करते थे जब वे अलग होने लगते तो एक दूसरे के हाथ को छुमते और चुम्बन को अपनी जेब में डा सुस करती तो वह एक चुम्मन जेब से निकाल कर अपने गालों से लगा लेती या छोटी सी दिन चड़्या सारीर की रूप से दूर होने पर भी उन्हें एक दूसरे के नज़दीक रखती कितना आश्यर्चकित करने वाला और खुबसूरत भाव हैं बच्चे उडंड क्यो बनते हैं उन्हें यह सिखलाओ की हर चीज विकाओ है तो वे अपने जमीर को भी बेच देंगे उसे वसूलों का पक्का न बनाओ तो वह हर बात पर फिसलेगा उसे यह सिखलाओ की जीतना ही सब कुछ नहीं है बलकि सिर्फ जीतना ही एक मात चीज है तो वह हर उल्टे सिध यह तरीके से जीत हासिल करने की कोशिस करेगा बच्पन से ही बच्चों की सभी सही या गलत कफाय से पूरी करो तो वे इस विश्वास के साथ बड़े होंगे की उन्हें रोजी रोटी देना दुनिया का काम है और हर चीज प्लेट में रखकर उन्हें दे दी जाएगी बच बच्चों को नेतिक मुल्य न देकर उनके 21 साल का हुने का इंदजार करो और उन्हें अपने नेतिक मुल्य और आदर्स खुद चुनने के लिए छोड़ दो बगएर जिसा दिखाए उन्हें चुनाव करने तो उन्हें यह कभी न सिखाओ की हर चुनाव का एक नतीजा है इस डर से कि उसमें कंप्लेक्स पैदा हो जाएगा उसे यह कभी न कहो कि वह गलत है और जब वह किसी गलत काम के लिए गिरवतार होता है तो यह अस्तिती उसे इस बात पर विश्वास दिलाएगी कि यह समाज ही उसे खिलाव है अगर आप उसके द्वारा बिखिरे हुई कितावे जूते कपड़े वगेरा को संभालते रहो और उसका हर काम करो तो वह यही सिखेगा कि कैसे अपनी जिम्मेदारियां दूसरों पर ला दें उसे पढ़ने देखने सुनने और कुछ भी करने में मनमानी करने दो वह क्या खा पी रहा है इसका खयाल दो रखो लेकिन उसके दिमाग में क्या कच्रा जा रहा है उस पर कोई ध्यान न दो साथियों के बीच लोग पिरियता पाने के लिए उसे वह सब करने दो जो सब करें चाहे गलत ही क्यों न हो उसकी मौजुदगी में बार बार जगरो तो घर में किसी भी तरह के कलेस या बिखराओ को देखकर उसे हैरानी नहीं होगी बच्चे को मुहमांगी रकम देते रहो और उसे पैसे की कीमत न सिखाओ उसको उन मुश्किलों का एहसास न होने दो जिन्हें आपने जहला है उसे ऐसो अराम की हर चीज दो जैसा उसका मनचाहत थाना बीना और रहना यह सोचकर की इन चीजों के न मिलने पर वह निरास हो जाएगा परोर्सियों अध्यापकों द्वारा सिकायत किये जाने पर हमेशा अपने बच्चे की ही तरफदारी करो और यह समझो की हुए उसके हिद के खिलाब है जब वह किसी भारी मुश्किल में फस जाए तब यह कहते हुए पाला जहार लो की मैंने तो अपनी तरफ से पूरी कोशिस की लेकिं उसके लिए कुछ नहीं कर सका आप किसी वसूल पर खड़े न रहे यह सोचकर की अनुसासन से अजादी चिन जाती है अगर आप यह सूचे की दूर रखने से बच्चा आत्म निर्वरता सीखता है बच्चे जो पाते हैं वही समाज को लोटाते हैं बच्चे वही सीखते हैं जो जीते हैं अगर बच्चा आलोचना के माहुल में रहता है तो वह निंदा करना सीखता है अगर बच्चा परसंसा की माहूल में रहता है तो तारीफ करना सीखता है अगर बच्चा लड़ने की माहूल में रहता है तो जगरना सीखता है अगर बच्चा सहंसिलता की माहूल में रहता है तो धैर्ज सीखता है अगर बच्चा प्रोसान वाले माहूल में रहता है तो आदमिस्वास सीखता है अगर बच्चा सरमिंदगी के माहूल में रहता है तो वह खुद को दोसी मानना सीखता है अगर बच्चा समर्थन करने वाले माहूल में रहता है तो वह खुद को पसंद करना सीखता है अगर बच्चा नियाए संगत माहूल में रहता है तो इंसाफ करना सीखता है अगर बच्चा सुरक्षा के माहूल में रहता है तो वह भरोसा करना सीखता है अगर बच्चा सहमती और दोस्ती के माहूल में रहता है तो वह दुनिया में प्यार लेना सीखता है शिक्षा अंजान होना सर्म की बात नहीं लेकिन सीखने की इच्छा नहोना सर्म की बात जरूर है आदर्स ब्यक्ति अपने अच्छे उदाहरनों से सीखा सकते हैं जिन बच्चों को उनकी कच्ची उन में सच्चाई और इमंदारी का महत्व समधाया जाता है आम तोर पर वे उसे कभी नहीं खोते ये जिन्दगी का एक हिस्सा ही बन जाते हैं और इसी की आज हमें हर छित्र में तलास है चाहे वर ठेकेदार, वकील, एकाउंटेंट, राजनेता, पुली सदिकारी या जज़ हो वास्तब में जमीर की इमंदारी की बुनियाद है युवाओं पर असर डालना असान होता है क्योंकि ये असानी से प्रभावित हो जाते हैं जब युवाओं अपने गुरुओं, मा, बाप, टीचर या राजनेताओं को घर्व के साथ दोखा करते हैं छोटी छोटी बातों पर बेमानी करते जैसे होटल में तोलिया या काउंटे चमच्चुराते देखते हैं तो ये बाते होती हैं, उन्हें निरासा होती हैं जिन्हें वे अपना आदर्स मानते थे, वे उनकी नजरों में गिर जाते हैं ऐसी बातों को लगातार देखते रहने पर वे भी उन्हें अपना लेते हैं गलत आदर्स एक छोटे बच्चे से उसकी टीचर ने पूछा कि उसके पिता जी क्या खाम करते हैं बच्चे ने जवाब दिया मैं पक्का तो नहीं जानता लेकिन मुझे लगता है कि वे पेन, पें बच्च में टाल कर रोज घर लाते हैं अनुचित तुलना करना उचित तुलना करने की बात तो ठीक लगती है लेकिन अनुचित तुलना से इंसान अपने आपको छोटा महसूस करने लगता है तुलना वास्तब में अपने परतियोगों से आगे बढ़ने की इच्छा होती ह उच्छे स्वाभिमान वाले लोग दूसरों से मुकाबला नहीं करते, बलकि अपनी कार छम्ता बढ़ाते हैं। वे खुझ से ही मुकाबला करते हैं, वे अपने काम की तुलना अपनी छम्ताओं से करते हैं। और सफल और सफल एक के बाद दूसरा असर। काम्यावी से काम्यावी और नकाम्यावी से नकाम्यावी का ही जन्म होता है इस कहावत में बहुत बड़ी सचाई है अक्सर हम खेलों में देखते हैं कि जब एक चेंपियन का उच्साह कम हो जाता है और कई बार कम होता भी है तब कोच उसे कभी भी किसी अच्छे खिलारी के खिलाब में खिलाता क्योंकि फिर से हार जाने पर उसका स्वाविमान और गिर जाएगा उसका आत्मिस्वास वापस लाने के लिए पोच उसे एक तंजोर पर्तिद्वंदी के साथ खिलाता है और वह जीत उसके स्वाविमान को बढ़ाती है फिर थोड़े बेहतर पर्तिद्वंदी से जीतने से उसके आत्मिस्वास को और बल मिलता है यह सिलसला तब तक चलता रहता है जब तक वह तीन ना आए की चेंपियन फैनल चैनेज के लिए तयार हो जाए हर एक सफलता के बाद आत्मिस्वास बढ़ता जाता है जिस से अगली बार सफल को ना असान हो जाता है इसी वज़ा से कोई अच्छा लीडर माता पिता टीचर या अफसर लोगों या बच्चों के काम को सुरुआत असानी कामों से करवाते हैं हर एक सफल अच्छा प्रोसाहन भी जोड दिया जाए तो यह अच्छे स्वाविमान का रूप लेना सुरू कर देता है बच्चों और खुद को असफलताओं की जंजीर से निकाल कर सफलता के क्रम में सामिल करना हमारी जिम्मेदारी है नाकाम्याबी का मतलब नाकाम्याब होना नहीं ह किसी एक काम में नाकाम्याबी मिलने पर बहुत से लोग दिल इतना छोटा कर लेते हैं कि खुद को ही नाकाम्याब समझने लगते हैं वे यह नहीं समझते की नाकाम्याबी का मतलब काम्याब होना बिलकुल नहीं है मुझे सायद नाम काम्याबी का मुझ देखना पड़े ल कारियों की पूर्णता के लिए बे बुनियादी या जरुष से ज़्यादा अबेक्छा हैं मान लें कि किसी बच्चे को इम्तिहान के बाद पांच विसें में एक विसें में भी मिलता है रिपोर्ट कार्ड देखकर बच्चे के माता-पिता आम तोर पर यही बात पूछेंगे की बीव क्यों आया इस बात से बच्चे के दिमाग पर क्या असर पड़ेगा क्या उसने बीव के लिए ही कोशिस की या मता-पिता को भी पाने के लिए उसे बढ़ाई देनी चाहिए या उसे स्विकार कर लेना चाहिए नहीं बिलकुल नहीं बच्चा वास्तव में मेहनत से आये पांच एपर 87 और बढ़ावा चाहता है माबाप पांच के लिए 87 और बढ़ावा देकर सभी छब इसियों में एक की अपनी उमीद भी बता सकते हैं और उसे पाने के लिए मदद करने की भी बात कर सकते हैं अगर हम अपना अस्तर गिराद हैं तो इस बात की काफी कुझायस है कि अगली बार हमारा काड़ परदर्सन हमारी अपने च्छाओं की तुल्ना में खराब होगा उसी तरह एक करमचारी दबतर में एक सो काम सही और एक काम गलत धंग से करता है तो अनुमाल लगाए कि उसका बाउस क्या चुनेगा अपना अस्तर गिराए बगर सही की तारिफ करने में ही समझदारी है अनुसासन की कमी अनुसासन क्या है क्या यह फुली आजादी है क्या आजादी का मतलब है कि हम उसके नतीजों की परवाह न करें क्या इसका मतलब होगा कोई परिशानी आने या गल्ती हो जाने पर सही कदम उठाना है क्या यह थोपा हुआ है क्या यह नाजायज है क्या यह आजादी को छिन लेता है जवाब है इन में से कोई भी नहीं अनुसासन का मतलब यह नहीं होता कि कोई छड़ी उठाए और बच्चों को बीटना शुरू कर दे यह तो पागलपन है अनुसासन तो है प्यार भरी डिर्टा यह सही दिसा है यह परिशानियों को आने से पहले ही रोकने का नाम है यह अच्छा कार्ज छमता के लिए हमारी सक्ति को एकत्रीत और क्रमवत करने का एक तरीका है अनुसासन अपने प्रियाजनों के लिए कुछ काम करने का नाम है ना कि उनके साथ किया जाने वाला किसी भी तरह का ब्यभार अनुसासन प्यार का एक इजहार है, कई बार हमें भलाई करने के लिए भी पूरा बनना पड़ता है सारी दबाईयां मीठी नहीं होती, सारे आपरेशन बिना तकलीब के नहीं होते फिर भी हमें इनका सहारा लेना ही पड़ता है हमें पुद्रस से सीखना चाहिए, एक बिसाल जानवर जिराफ को हम अच्छी तरह से जानते है माता जिराफ खरे हुए ही अपने बच्चे को जन्म देती है मा के अरामदे गर्व से निकल कर बच्चा एक आएक सक्त जमीन पर आगिरता है और वहीं जमीन पर बैठ जाता है इसके बाद माता जिराफ का सबसे पहला काम होता है बच्चे के पीछे जाकर उसे एक जोड़दार ठोकर मारना इस जोड़ से बच्चा उठतो जाता है लेकिन कमजोर और लर्खराते पहरों की बज़ा से फिर गिर जाता है मा फिर से बच्चे को पीछे जाकर एक ठोकर और मारती है बच्चा ख़ड़ा होकर फिर से गिर जाता है मा बच्चे को तब तक ठोकर मारती रहती है जब तक बच्चा अपने पहरों पर ख़ड़ा होकर चलने न लगे अपने ही बच्चे के साथ मा ऐसा क्यों किया मा जिराफ जानती है कि जिन्दा रहने का यही एक जड़िया है कि वह अपने फईरों पर खरा हो जाए नहीं तो उसे जंगली जानवरों का सिकार बनने में देर नहीं लगेगी मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता है क्या यह प्यार का इजहार करना है बेसक अक्सर देखा गया है कि प्यार और अनुसासन की माहूल में पलने वाले बच्चे माबाप का ज्यादा आदर करने वाले और कानून का पालन करने वाले नागरिक बनते हैं इसकी उल्टी बात भी उतनी ही सच है हर घर में अगर अनुसासन का पालन किया जाए तो युबाओं द्वारा किये जाने वाले अब रादों में 95% तक की कमी आ जाएगी जे एडगर ओवर अच्छे मावाब किसी बात को लागू करने के लिए बच्चों की थोड़ी देड़ रहने वाली नापसंदगी और नाराजगी की परवाह नहीं करते अनुसासन आजादी देता है बच्चे को एक बारी में एक पूरा डिपा चोकलेट खाने की छूट देने से वह बिमार बढ़ सकता है लेकिन रोज चोकलेट के एक या दो टुपड़े खाने देने से अनुसासन से बच्चा उसका आनंद ले सकता है और अपनी सेहत भी बनाए रख सकता है हमारी मूल प्रवर्ती नतीजे की परवाह किये बगएर ही हमें मनवानी करने की उकसाती है आजादी मन चाही चीज का भरपूर आनंद उठाने में नहीं बलकि मन को वस में रखने से मिलती है लोगों में एक गलत फामी फैली हुई है कि आजादी का मतलब जो चाहे वह करना है कोई भी अपनी सारी ख्वाह से हमेशा पूरी नहीं कर सकता अक्सर अच्छे मुल्यों और अनुसासन के फैदे को समझना असान नहीं है कई बार ऐसा लगता है कि अनुसासन के बिना कोई काम करना कुछ ज़्यादा फैदे मन आनंद दायक और असान हो सकता है हमें जरुरत है तो सिर्फ ऐसे अंगिनत उदारन देखने की जिन से यह पता चलता है कि अनुसासन की कमी से कितने ही लोग नाकाम्याब हो जाते हैं जिस चीज के बारे में हम सोचते हैं कि वह हमें नीचे ले जा रही है लेकिन वह बास्तब में हमें उपर उठा रही है यही अनुसासन है एक लर्खे ने पतंग उड़ाते हुए अपने पिता से पुछा कि पतंग हवा में उपर कैसे टिकी रहती है पिता ने जवाब दिया कि डोड़ी से बच्चे ने कहा पिता जी डोड़ ही तो है जो पतंग को उपर जाने से रोक रही है पिता ने बच्चे से कहा देखो अब मैं इस डोर को तोड़ता सोचिए कि उस पतंग के साथ क्या हुआ होगा वह नीचे आ गई क्या हमारी जिन्दगी में भी ऐसा नहीं होता कुछ चीजें के बारे में हम सोचते हैं कि वे हमें रोक रही है लेकिन असलियत में वे हमें उपर उठा रही है अनुसासन इसी का नाम है मैं अजादी चाहता हूँ हम अक्सर यह बात सुनते हैं मैं अजादी चाहता हूँ अगर आप रेलगारी को उसकी पश्डियों से अलग हटा दे तो रेल आजाद तो हो जाएगी लेकिन जाएगी कहां अगर सारे लोग ट्रेफिक के अपने अपने नियम बना लें और सरक पर किसी भी तरफ चलने लगे तो आप इसे क्या कहेंगे आजादी कहेंगे या और वेवस्था यहाँ पर कमी है अनुसासन की नियमों को मान कर वास्तव में हमें आजादी ही मिल रही है क्या यह सच नहीं है यह प्यार भरी डेटता है मैंने अपने सेमिनारों के दोरान भाग लेने वाले बहुत लोगों से यह सवाल पूछा है अगर आपके बच्चे को 105 डिगरी बुखार हो और वा डॉक्टर के पास ना जाना चाहे तो ऐसे हालात में आप क्या करेंगे सभी का जवाब एक जैसा ही था बच्चे के ना चाहने पर भी वे उसे डॉक्टर के पास जरूर ले जाएंगे क्यों? क्योंकि इसी में बच्चे की भलाई है बच्चे की परवर्ष लोग प्रतियोगता नहीं है एक चोर को सजा सुनाते हुए जज ने उसे पूछा कि उसे कुछ और कहना है उस चोर ने जवाब दिया हाँ मैं चाहता हूँ कि मेरे माता पिता को भी मेरे साथ जेल भेजा जाए जज के वजह पूछने पर उस आदमी ने जवाब में कहा भुजूर जब मैं छोटा बच्चा था तो स्कूल से एक पेंसिल चुरा लाया लेकिन मेरे माबाप को मालुम होते हुए भी उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा उसके बाद मैंने एक पेंसिल की चोड़ी की तो माबाप ने मेरी इस चोड़ी को भी नजर अंदाज कर दिया उसके बाद मैंने स्कूल और फरोस में कई चोड़ियां की और इस तरह चोड़ी करना मेरी आदत बन गई थी मेरे माबाप ने इस बात को जानते हुए भी मुझे कभी नहीं रोका अगर किसी की मेरे साथ जेल में जगा है तो उनकी है उसका कहना सही है क्योंकि माबाप तुवारा अपनी जिम्मेदारियां पूरी न किये जाने उन्हें भी दोसी बनाता है जिम्मेदारी चाहे किसी की भी हो लेकिन चोर अपनी जिम्मेदारी से बच नहीं सकता बच्चों की पसंद नापसंद जानना जरूरी होता है और उन्हें सही रास्ता चुनने का मोका देना चाहिए लेकिन बगेर मार्ग दर्सन के रास्ते चुनने देना बरवादी लगता है तन और मन की मजबूती का नतिजा त्याग और हात्मनुसासन है मा बाप एक हफते में बच्चों के साथ काम की बाचीत पर तकरीबन 15 मिनट तक का ही वक्त देते हैं बाकी समय उन्हें अपने साथियों और टीवी से जो नेतिक मुल मिलते हैं उन्हें मन्चाही धंग से इकठे करने के लिए छोड़ दिया जाता है जर्नल अफ दा अमिर की फैमिली एसोसियसर खुश से पूछें अनुसासन के बिना क्या एक कप्तान जहाद को सही धंग से चला सकता है क्या एक एथलीट दोर में जीच सकता है क्या एक वाइलिन वादक संगित समारों में अच्छी तरह से वाइलिन वजा सकता है जवाब है बिलकुल नहीं तब आज क्यों हम अपने आपसी बैवार में या जिन्द्गी में एक खास मकाम हासिल करने के लिए अनुसासन के जरूरी होने पर सवाल या निसान लगाते हैं। अनुसासन बेहत जरूरी है। आज की फिलासुपी है अगर यह काम अच्छा लगता है तो करो। मैंने कई बार माबाप को बरे ही भोलेपन के साथ कहते हुए सुना है कि चाहे वे कुछ भी कर रहे हों लेकिन उन्हें इससे खुशी मिल रही है तो यह मेरे लिए महतुपूर नहीं है कि वे क्या कर रहे हैं। मैं उनसे पूशता हूँ क्या आप जानना नहीं चाहते हैं कि आपके बच्चों को क्या करने से खुशी मिलती है। और कैसे हासिल करते हैं। यह हमारे नेतिक मुल्यों अनुसासन और जिम्मेदारी का मिला जुला नतीजा होती है। हम अक्सर सुनते हैं जो तुम्हें अच्छा लगे वो करो। इस बात का उल्टा भी उतना ही सही है कि जो करना जरूरी है उसे पसंद करो। कई बार हमें ऐसे कामों को भी करना पड़ता है जिन्हें करने की जरूरत हो वे चाहे हमें पसंद हो या ना हो। एक मां दिन भर काम करने के बाद घर आती है फिर घर के काम काज निप्टाती है बच्चों की देखवाल करती है और आखिर में ठकी हारी सो जाती है। आदी रात को बच्चा रोने लगता है ऐसे में ठक कर सोई मां क्या उठना चाहेगी नहीं मगर फिर भी वह उठती है क्यों। इसकी तीन वज़े हैं प्यार, फर्ज, जिम्मेदारी। हम सिर्फ भाबनाओं के सहारे जिन्दगी नहीं गुजार सकते। हमें अनुसासन की भी जरूरत होती है। चाहे हमारी उम्र कितनी ही हो। जिन्दगी में काम्यावी तभी मिलती है जब हम अपनी इच्छाओं के सिकार होने की बजाए। वह करें जो किया जाना चाहिए या जिसको करने की जरूरत है। इसके लिए जरूरत है अनुसासन की। माबाप गुरू या अधिकारियों द्वारा लगाए गए लेवल। क्या आपने कुछ माबाप को अपने बच्चों को मजाग में या प्यार से कधा, बेवकूफ, उल्लू या भौदू कहतर पुकारते सुना है। लेवल जिन्दगी भर के लिए लग जाते हैं। बड़े होने पर यही बच्चे माबाप को सही सावित करते हैं। यह लेवल जिन्दगी भर के लिए ही नहीं बलकि पीड़ियों के साथ लग जाते हैं। भारत में जाती पर था इस बात का जीता जाता उदारन है। कि किस परकार लेवल लग जाना कितना तकलिफ दे हो सकता है। जो सारे समाज को बरबाद करता है। उची जाती या नीची जाती यह बातें सिर्फ लेवल नहीं तो और क्या है। आम तोर पर माता पिता अपने बच्चों पर इस तरह के लेवल लगाते हैं। तुम बहुंदू हो। कोई भी काम तुम सही ठंक से नहीं करते। तुम जिंदगी में कुछ नहीं कर पाओगे। सही मुल्यों की सिक्षा। बहुत बार जाने अंजाने हम पर अपने परिवार या दब्तर में गलत मुल्यों की सिक्षा देते हैं। जैसे हम अपने बच्चों या करमचाडियों को अपने लिए जूट बोलने को काते हैं उधारन के तोर पर उन्हें कहो कि मैं यहां पर नहीं हूँ, उन्हें कहो कि चेक टाक से भेज दिया गया है। हम अपने मावा गुरू या सुपरवाइजर से या उमीद करते हैं कि वे हमें इमंदारी और सक्चाई सिखाएंगे लेकिन कई बार हमें निरासा ही मिलती है। लोग ऐसे चोटे मोटे जूट बोलते बोलते पेसेवर जूट बोलने वाले बन जाते हैं और जूट बोलने में एक्सपर्ट हो जाते हैं। जब हम अपने लिए दूसरों को जूट बोलना सिखाते हैं तो एक दिन ऐसा आएगा जब वे हमसे भी जूट बोलने लगेंगे, जैसे सेक्रेटरी फोन पर अपनी बिमारी का बहाना करती है जबकि वह सावपिंग करने जाना चाहती है, हो सकता है कि उसके बास ने अपने लिए उससे जूट बोलने की इतनी प्रैक्टिस करवाई हो कि इसमें एक्सपर्ट होकर उसी से जूट बोलती है, पहले वह उसके लिए जूट बोलती थी अब उसी को जूट बोलती है, उच्छा स्वाभिमान बनाने के कदम, अपनी कम्यों को फुवियों में बदलें ऐसे लोग की जीवनी पर हैं, जिने हार को जीत में नुपसान को फैदे में रास्ति के पत्थरों को सफलता की सीधी में बदल दिया हूँ ऐसे लोग दुखी और उदास होने से ही इंकार कर देते हैं, मायोसियों और नकाम्याओं को अपने उवर हावी नहीं होने देते दुनिया को सर्वस्रेश्ट संगीत देने वालों में से एक बीथो वन भी थे, उनकी और छमता क्या थी? वे बहरे थे, प्रकिर्टी के उपर सर्वस्रेश्ट कविताएं लिखने वालों में से एक थे मिलतन, उनकी और छमता क्या थी? वे अंधे थे फ्रेंकलीन डी रूजवेल्ट, अमरिका के सर्वस्रेश्ट राजपती और दुनिया के महांतम नेताओं में से थे उनकी और छमता क्या थी? वे चल फिर नहीं पाते थे, जिससे उन्हें वील्चेयर पर ही बैटकर काम करना पड़ता था विल्मा रुडोल्फ की कहानी विल्मा रुडोल्फ का जन टेनेसिस के एक गरीब पड़िबार में हुआ था चार साल की उन्हें में उसे डबल निमोनिया और काला बुखार ने गंभीर रूप से बिमार कर दिया इनकी वज़ा से उसे पोलियो हो गया वह पेरो को सहारा देने के लिए ब्रेस पाहना करती थी डाक्टरों ने तो यहां तक कह डाला था कि वह जिन्दगी भर चल फिर नहीं सकेगी लेकिन विल्मा की मा ने उसकी हिम्मत बढ़ाई और कहा कि इस्वर में विश्वास मेहनत और लगन से वह जो चाहे कर सकती है यह सुनकर विल्मा ने कहा कि वह दुनिया की सबसे तेज धाविका बनना चाहती है नौ साल की उम्र में डाक्टरों ने मना करने के बावजूद विल्मा ने ब्रेस को उतार कर पहला कदम लिया जबकि डाक्टरों ने कहा था वह कभी भी चल नहीं पाएगी तेरा साल की उम्र होने पर उसने अपनी पहली दौर परतियोगता में हिस्सा लिया और सबसे पीछे रही इसके बाद वह दूसरी तिसरी चौथी दौर परतियोगताओं में हिस्सा लेती रही और हमेशा आखरी अस्तान पर आती रही और वह तब तक कोशिस करती रही जब तक वह दिन नहीं आ गया जब वह फस्ट आई 15 साल की उम्र में विल्मा टेनेसी एस्टेट युनिवर्सिटी गई जहां वह एक टेंपल नाम के एक कोच से मिली विल्मा ने उन्हें अपनी यह क्वाइस बताई कि मैं दुनिया की सबसे तेज धाविका बनना चाहती हूँ तब टेंपल ने कहा तुम्हारी इसी इच्छ सक्ति की वज़ा से कोई भी तुम्हें रोक नहीं सकता और साथ में मैं भी तुम्हारी मदद करूंगा आखिर वह दिन आया जब विल्मा ओलम्पिक में हिस्सा ले रही थी ओलम्पिक में दुनिया के सबसे तेज दोड़ने वालों से मुकाबला करना पड़ता है विल्मा का मुकाबला जुत्ता हैन से था जिसे कोई भी हरा नहीं पाया था पहली दोर 100 मिटर की थी इसमें विल्मा ने जुत्ता को हरा कर अपना पहला गोल्ड मेडल जीता दूसरी दोर 200 मिटर की थी इसमें भी विल्मा ने जुत्ता को दूसरी बार हराया और उसे दूसरा गोल्ड मिला तीसरी दोड 400 मिटर की Relay Race थी और Vilma का मुकबला एक बार फिर से जुधता से ही था Relay में Race का आखरी हिस्सा टीम का सबसे तेज अटलीथ ही दोड़ता है विल्मा की टीम के तीन लोग Relay Race के शुर्वाती तीन हिस्से में दवरे और आसानी से बेटन बदली जब विलमा के दोड़ने की बारी आई उसने बेटन ही छूट गई लेकिन विलमा ने देख लिया कि दूसरे चोर पर जुत्ता हैं तेजी से दोड़ चली है विलमा ने गिरी हुई बेटन उठाई और मसीन की तरह ऐसी तेज दोड़ी की दुत्ता को तीसरी बार भी हराया और अपना तीसरा गूल मेडल जीता यह बात इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गई की लकवागरस्त एक महिला 1960 के ओलम्पिक में दुनिया की सबसे तेज धाविका बन गई विलमा से हमें क्या सिखना चाहिए इस से हमें सिख्षा मिलती है कि काम्याब लोग कठिनाईयों के बागूर सफलता हासिल करते हैं ना कि तब जब कठिनाईयां नहीं होती जब हम ऐसे किसी बेक्ति की कहानी सुनते या पढ़ते हैं जिसने की अपनी कम्यों को खुबियों में बदल दिया हूँ क्या यह हमें उस साहित नहीं करता यदि हम ऐसे ही काम्याब लोगों की जीवनी पर हैं तो क्या हमारा भी होसला नहीं बढ़ेगा समझ भरी ना समझी सीखे सिक्षा हमें सिखाती है की हम क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं मैं बहुत से ऐसे असीम छमता वाले लोगों की तलास में हूँ जो यह नहीं जानते की क्या नहीं किया जा सकता है हैंरी फोर्ड हेंडरी फोर्ट ने दुनिया को V8 इंजन दिया है उन्होंने स्कूली सिक्षा ज़्यादा नहीं पाई थी वास्तव में 14 साल की उम्र के बाद वे स्कूल ही नहीं गई थे वे इतने समझदार थे की जानते थे की V8 इंजन बनाया जा सकता है प्रन्तु तक्निकी अग्यानता की वज़ा से नहीं जानते थे की कैसे तो उन्होंने अपने सारे उची तालिम वाले लोगों को V8 इंजन बनाने को कहा उन लोगोंने हेंडरी फोर्ट को बताया की क्या हो सकता है और क्या नहीं और यह कि V8 इंजन बनाना नामुम्किन है लेकिन हैंडी फोर्ट V8 इंजन बनाने की अपनी मांग पर अरा रहा वे लोग वही बात दोराते रहे कि हमें मालूम है कि क्या हो सकता है क्या नहीं V8 इंजन बनना असंभब है कुछ महिनों के बाद उसने अपने लोगों से फिर से कहा कि मुझे मेरा V8 इंजन चाहिए कुछ ही दिनों बाद वही लोग हैंडी फोर्ट का V8 इंजन बना कर ले आए यह कैसे हुआ उन्होंने अपनी सिक्षा की हदों से आगे बढ़ कर सोचा सिक्षा हमें जहां एक और यह बताती है कि क्या क्या जा सकता है वहीं दूसरी और कई बार हमारी जुटी सिमाएं भी बांधती है भवरा हमें कुद्रस से कुछ सीखने की जरुवत है बेग्यानिकों के मुताविक भवरे का सरीर काफी भारी होता है और पंखव का फिलाओ का भी कम वायू गतिका के अनुसार भवरा उड़ नहीं सकता लेकिन भवरे को इस बात की ख़वर नहीं है और वह उड़ता रहता है जब आप अपनी हदों और सिमाओं को नहीं जानते तो आप बरे और उच्छे काम करके खुद को ही आसर चकित कर देते है पीछे मुड़कर देखने पर हैरानी होती है कि क्या मेरी कोई सीमा भी थी हम सिर्फ उन्हीं सीमाओं से बंदे हैं जो हमें खुद अपने लिए बनाई है सिक्षा को आज अपने उपर बंधन मत लगाने दें उन लोगों के लिए कुछ करें जो बदले में आपको कुछ भी नहीं दे सकते हैं विस परसिद मनोचिकसक डॉक्टर कार्ल मेनिंजर से एक बार पूछा गया कि आप उस आदमी को क्या सलाह देंगे अगर आप जानते हैं कि किसी बेक्ती का नर्वस ब्रेकडाउन होने वाला है दरसक उमीद कर रहे थे कि डॉक्टर मेनिंजर ऐसे आदमी को डॉक्टर से सलाह लेने को कहेंगे लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया डॉक्टर मेनिंजर ने कहा मैं ऐसे आदमी को यह सला दूंगा कि वह अपने घर में तला लगा कर सहर की दूसरे हिस्से में चला जाए और वहां किसी जरूरत मंद की मदद करें ऐसा करने से हम अपने रास्ते की बाधा खुद नहीं बनते हैं कई बार हम अपने ही रास्ते में खुद ही रुकावट बन जाते हैं क्या यह सही बात नहीं है सोसल वरकर बनिये इससे आद महत्व बढ़ता है जैसी मदद आप दूसरों से खुद के लिए चाहते हैं दूसरों की वैसी ही मदद करें यह आपको संतोस की अनुभूती देगा यह एक अच्छी भावना है जिससे उचे स्वाविमान का निर्मान होता है बदले में बिना कुछ पाने की भावना के दूसरों की मदद करना किसी भी वैक्ती में स्वाविमान को बढ़ाता है एक अच्छी सक्सियत वाले वैक्ती को सिर्फ लेने की नहीं देने की भी जरुवत होती है प्रसंसा लेना और देना सीखें दूसरों की सची प्रसंसा करने का कोई मोका हाथ से ना जाने दे याद रखें कि इसमें सबसे महत्कुन सब्द है सदभाव, सच्चाई और इमंदारी जब दूसरे आपकी तारीफ करते हो तो उसे सिष्टा और नर्मता से दो सब्द आपका धन्यवाद कहते हुरे स्विकार करें यह विनर्मता की निसानी है जिम्मेदारी को स्विकार करें बेभार और काम के लिए हमें जिम्मेदारी को कबूल करना और बहाने वाजियों से बचना चाहिए उस एस्टुडेंट की तरह बने जो सिर्फ इसलिए फेल हो गया था क्योंकि उसे टीचर या इसे पसंद नहीं आया ऐसा कभी न करें सबसे ज़्यादा नुकसान वा किसे पहुचाता है हमें अपनी जिम्मेदारी को स्विकार करके दूसरों को दोस देना बंद करना चाहिए तभी यह संबव है कि हमारी उत्पादक्ता और जीवन की क्वैल्टी में सुधार होगा अधिकार हमारी जिम्मेदारियों से बरे नहीं हो सकते हमारे अधिकारों की स्वरक्षा हमारी जिम्मेदारियों की पालन से ज्यादा नहीं बढ़ सकती जाउन एफ कैनेडी बहाना बाजिया समस्याओं को और भी मुस्किल कर देती है और फुद भी समस्या बन जाती है हमारी जिम्मेदारियां है फुद के लिए, परिवाल के लिए, दप्तर के लिए, समाज के लिए, वातावरन के लिए पेर पोधे को लगा कर मिट्टी के कटाव को रोकने और प्राकृतिक फूपसूर्ती की हिपाज़ करके हम हर याली बढ़ा सकते हैं हमें इसी पिर्थवी पर रहना है, हमारे पास दूसरी पिर्थवी नहीं है जहां हम जा सकते हैं हर दिन हमें कुछ ऐसे काम करने की जरूरत है जिन से यह दुनिया रहने की एक बेहतर जगह बन सके आने वाली पीडियां के लिए हम सिर्फ इस जमीन के हिफाज़त करने वाले हैं अगर हम जिम्मेदारी भरा बेभार नहीं करेंगे तो आने वाली पीडियां हमें कैसे माप कर सकती हैं अगर आदमी की ओसत्यायू 75 साल हो और आप अभी 40 साल के हैं तो अभी भी आपको 365 गुना 35 दिन जीना है खुद से यह सवाल पूछें कि आप इस समय के साथ क्या करना चाहते हैं जब हम अपनी जिम्मेदारियां स्विकार करते हैं या बढ़ाते हैं तो फुद को और भी महत्रपूर्ण बना लेते हैं क्या यह सच नहीं हैं अनुसासन का पालन करें आत्म अनुसासन हमारे आनन्द को खत्म नहीं करता बलकि और भी बढ़ाता है आपने देखा होगा कि पर्धिवा और समताओं के बावजुद भी बहुत लोग नाकाम्याब है वे निरास होते हैं और यही ब्यभार उनके ब्यभार सेहत और डिस्तों पर असर डालता है वे संतुष्ट नहीं होते हैं और अपनी समस्याओं के लिए भागे को दोस्त देते रहते हैं यह महसूस किये बिना कि उनकी कई समस्याएं तो अनुसासन की कमी से पैदा हुई है अपने लक्ष तई करें सही और साफ प्रकार के बनाए गए लक्ष ब्यक्ति को एक दिसा दिखाते हैं लक्ष में काम्याब होने से संतोस मिलता है लक्ष से भी ज़्यादा महत्कुन है दूर दर्शिता और जिंदगी का मकसद इससे जिंदगी को एक अर्थ और फुर्णता मिलती है अपने लक्ष में काम्याब होने से हम जो पाते हैं उससे भी ज्यादा महत्पुन है कि उसको पाने से हम जो बन जाते हैं हम जो बनते हैं वही हमें सच्ची खुसी देता है और यही सच्चे अर्थों में स्वाविमान है हमारे लक्ष वास्त्विक्ता से दूर नहीं होने चाहिए क्योंकि जो लक्ष वास्त्विक्ता से परे या वे बुनियाद होते हैं वे काम्यावी में नहीं बदले जा सकते जिससे हमारे स्वाभिमान में कमी आती है जबकि वास्त्विक और बुनियादी लक्ष हमें उठसाहित करने के साथ-साथ हमारे स्वाभिमान को भी बढ़ाते हैं उच्छे चरित्रवारे लोगों से नाता जोड़ें अगर आप खुद के मान सम्मान को महतुद देते हैं तो गुनवान लोगों की संगती में रहें खराब संगत में रहने से तो अच्छा है कि आप अकेले ही रहें जोर्ज वासिंग्टन दोस्तों की परख बुरा प्रभाव सातियों की दवाब के रूप में आता है लोग कहते हैं क्या तुम मेरे दोस्त नहीं हो याद रखें कि अच्छे दोस्त कभी भी अपने दोस्तों को दुप और तकलीप में नहीं देखना चाहते अगर मैं किसी अपने दोस्त को कभी बेहत सराब पिये हुए देखूं तो मैं उसे कारी चलाने से रोकूंगा किसी भी हालक में मैं दोस्त खोने के बज़ाए दोस्ती खोना पसंद करूंगा अक्सर ऐसा देखा गया है कि लोग दूसरों की नजर में अच्छा बनने के लिए गलत काम भी वरी सहजता से कर जाते हैं और कहते हैं बड़ा मजा आया मगर वे यह नहीं समझ पाते कि उनका यही मजा उन्हें मजाक बना देता है साथियों के दवा में जो सुरू होते हैं वास्ता में वही छन दोस्ती की परख की घड़ी के होते हैं जब आप मुश्किल में होंगे तब वे कहां होंगे वे कहां तक आपकी मदद करेंगे और सबसी बड़ा सवाल तो यह है कि आज जब उनके पास चरित्र नहीं है तो कल वे आपकी मदद के लिए चरित्र कहां से लाएंगे उचे नेजिक चरित्र के लोगों के साथ जूरने से स्वाभिमान बढ़ता है साथियों का दवाव जब जुन्ड में सामिल होने की इच्छा सही काम पर टटे रहने की इच्छा से ज़्यादा परवल होती है तो साफ है कि जिसकी कमी है वह है साहस और चरित्र आप बहस या हसी मजाग के पाथ्र नहीं बनते जुन्ड के साथ चलने में सुविधा महसूस होती है आपके आसपास के लोग खुस रहते हैं और आपका मजाग बनाए जाने का डर नहीं रहता मगर यहीं पर पूछे स्वाभिमान वाले लोग एक सीमा खीच लेते हैं यहीं पर बरे और छोटे का फर्क पता चल जाता है उदाहरन के तोड़ पर इसकुली बच्चे अपने ग्रूप का हिस्सा इसलिए बने रहना पसंद करते हैं ताकि उन पर कोई हसे नहीं वे जवाब देने की पहल नहीं करते क्योंकि उन्हें डर होता है कि दूसरे उनका मजाग उराएंगे कार खाने के करमचारी अपने साथियों को खुश रखने के लिए जान बूझ कर अपना उतपादन कम रखते हैं और ज्यादा मेहनद नहीं करते है थोरा बहुत चलता है या हर चीज हद के अंदर ठीक है बहुत से लोग कहते हैं कि हर चीज चलती है या हद के अंदर हर चीज ठीक है मैं थोड़ा बहुत ट्राय करके छोड़ दूगा सवाल यह है कि क्या थोड़ा बहुत धोखा देना ठीक है क्या थोड़ा बहुत चरस गाजा लेना ठीक है क्या थोड़ा बहुत जूट वोलना ठीक है क्या थोड़ा बहुत नजाय सम्मंद रखना ठीक है क्या थोड़ी बहुत चोड़ी करना ठीक है कुछ लोग बार-बार इस बात को सही ठाराते हैं कि मैं जब चाहूं तब इन बुराईयों को छोड़ सकता हूं वे यह महसूस नहीं करते कि इच्छा सक्ति के मुकाबले बुरे असर ज्यादा ताकतवर होते हैं बाहरी दबाबों की अपेक्छा अंदरूनी सक्ति से चलें किसी दिन अगर कोई बहुत खुस मिजाजी की साथ सोकर उठें और मुझे भौन करके कहें कि दुनिया में तुम सबसे महान आदमी हो तुम अच्छा काम कर रहे हो मैं तुम्हें यह बताना चाहता हूँ कि तुम्हें अपना दोस्त कहने में मुझे गर्ब महसूस होता है मैं जानता हूँ कि वह इमांदारी से कह रहा है यह सुनकर मुझे कैसा लगेगा जाहिर है बहुत अच्छा मगर अगले दिन जब वह जोनिलाहट के साथ सोकर उठता है और मुझे फौन करके कहता है कि तुम दूष्ट जाल साज और मकार हो तुम सहर में सबसे बड़े आज हो यह सुनकर मुझे कैसा महसूस होगा जाहिर है बहुत ही बुरा इस तरह जब उसने पहले दिन कहा तुम सबसे अच्छे आदमी हो मैंने अच्छा महसूस किया अगले दिन जब उसने मुझे दुष्ट कहा तो मैंने बहुत बुरा महसूस किया मेरी जिंद्गी की कौ चलने की बात मैं अंदरूनी सकती से चलने वाला बनना चाहता हूं जब उसने मुझे फ़ौन किया और मुझे सबसे अच्छा बेक्टी कहा तो सुनने में तो यह बात बड़ी अच्छी लगी लेकिन अगर वह मेरी तारीप में यह बातें ना कहता तो भी मैं अपनी नजरों म अभी भी एक अच्छा इंसान हूँ जब लोग ऐसी बातें कहते हैं तुम मुझे नराज करते हो तो यहां पर कंट्रोल बाहरी है लेकिन जब मैं कहता हूं कि मैं तुम से नराज हूँ तो यहां पर कंट्रोल अंदरूनी है कोई भी आपकी इजाजत के बगेर आपको हीन य और रूजवेल्ट एक कहानी है कि प्राचीन भारत के किसी साधू महत्मा को राह चलते एक आदमी ने धालिया दी उस महत्मा ने बिना परिसान हुए उन बातों को तब तक सुना जब तक वह आदमी बोलते बोलते ठक न गया तब उन्होंने उस आदमी से पुछा अगर किसी क दी हुए चीज न लिजाये तो वह चीज किसके पास रहेगी आदमी ने जवाब दिया कि चीज देने वाले के पास ही रह जाएगी महत्मा ने कहा मैं तुम्हारी इस देन को लेने से इंकार करता और उस आदमी को हका-बका और हैरान छोर कर चल गए उस महत्मा का कंट्रोल अंदरौनी था। जब तक हम बाहरी बातों को दोस्त देते रहेंगे तब तक हमारे दुख चलते रहेंगे और हम दुख को अउसहाय महसुस करते रहेंगे। जब तक हम अपने औसहाय और बेभार की जिम्मिदारी कुद नहीं लेंगे, तब तक हम में कोई बदलाओ नहीं आएगा, इस दिसा में हमारा पहला कदम या पूछना होगा, मैं परिसान क्यों हुआ, मैं गुसा क्यों हुआ, मैं निरास क्यों हुआ, तब हमें इन पर काबू पाने के उपए भी मिलने लगते हैं, खुसी अच्छे स्वाविमान का नतीजा है, अगर आप लोगों से पूछे कि किन बातों से उन्हें खुसी मिलती है, तो आप बहुत किस्म के जवाब मिलेंगे, इन में से ज़्यादतर लोग धन दौलत, भोतिक ऐसो अराम की चीज़ भी नहीं की, वह खुस हो, उसकी उल्टी बात भी इतनी ही सच है, खुसी अंदरूनी होती है, खुसी तो एक तितली की तरह है, जिसके पीछे आप यतना दोड़ती रहेंगे, यह आगे उड़ती ही जाती है, और हाथ नहीं आती, अगर आप चुप्चा खरे हो जाएं, तो यह खुद बखुद आपके कंधे पर बैठ जाएगी, खुसी लाने वाली मानसिक प्रविर्ती बनाए, करवाहट भावनात्मक नाकाम्यावी की पहचान है, अच्छे काम करने की हमारी छमता को यह अपाहिच कर देती है, अपने मापडन खुद बनाए, खुद की परती इम अंदार रहें, अपनी छमता से ही मुकाबला करें, नीचे लिखी बातों को अपनाए, हर ब्यक्ति और हर हालत में इच्छाई ढूंडें, खुस रहने का फैसला करें, अपने मापडन समयदारी से तै करें, गलत आलोजना से परिसान ना होने की सक्ति बढ़ाए, हर छोटी स चीज में भी खुसी तलासना सीखें, याद रखें कि समय कभी एक ऐसा नहीं रहता, उतार चड़ा तो जीवन का हिस्सा है, हर प्रस्तिती का भरपूर आनंद लें, रचनात्मकार्यों में खुद को लगाएं, रखें, खुद से कम भागसाली लोगों की मदद करें, चीजो आना, मगन ना रहें, खुद को और दूसरों को माफ करना सीखें, अपने और दूसरों के पर्तित, द्वेस भाव ना रखें, खुद को सही आतमसुझा ओते हैं, खुद से सही बाते करने की आदत बनाएं, आतमसुझाओ हमारे अभजिक्तन मन को प्रभावित करके, हमारे विश्वास को डीट करता है हमारे बेभार में हमारा डीट विश्वास लगता है आत्म सुछाओ हमारे डीट विश्वास को प्रभावित करके हमारे बेभार पर असर डालता है या हमें आने वाले कल के लिए तैयार करता है और असलियत का रूप लेकर जीवन में उतर आता है उदाहरन के तोर पर मैं इसे संभाल सकता हूँ मैं इसे कर सकता हूँ मैं हिसाब में अच्छा हूँ मेरी यदास्त अच्छी है हमारी सबसे बड़ी ताकत हमारी सबसे बड़ी कमजोरी भी बन सकती है आपका कोई गुन अपने दैरे से बाहर निकल जाता है तो कमजूरी में बदल जाता है उदारन के तोर पर सेल्स के पेसे में अच्छी तरह से बात करना एक हुनर है अक्सर ऐसा देखा गया है कि बोलचाल में कुसल सेल्समें ज्यादा सफल होने लगते हैं और फिर इसी हुनर को हज से ज्यादा इस्तमाल करने पर असफल भी होने लगते हैं उनकी हालत उन्हें काम्याबी के पास तो ले जाती है लेकिन जरुष से ज्यादा होने पर कमजूरी बन जाती है और वे नकाम्याब होने लगते हैं सुनना भी एक ताकत है जरूरस से जादा बढ़ने पर यह नतिजा निकलता है कि जादा सुनना और ना बोलना उसकी कमजोरी बन जाती है हमारी सबसे बरी कमजोरी हमारी सबसे बरी ताकत बन सकती है गुस्सा एक कमजोरी है इसे एक ताकत के रूप में कैसे बदला जा सकता है इसका प्रदर्सन एक महिला ने मेट बना कर किया मेट का मतलब है Mothers Against Drunk Driving नामक संस्ता एक सरावी ट्रैवर की लापरवाही से उस महिला का बच्चा मारा गया था वह इतनी गुस्सा हुई कि उसने यह मैसला किया कि समाज में वह ऐसी बातें बरदास्त नहीं करेगी उसने समुचे अमेरिका में सराव पीकर ड्रैविक करने के खिलाब लोगों को एक जुट किया आज वह महिला और उसका संगठन लाखों सदस्यों के साथ एक बड़ी सक्ती बन चुका है और जरूरी कानूनी बदलाव लाने में भी सफल हो रहा है यह गुस्से जैसे नकारात्मक भाव को एक सही मजबूत इरादे में बदलना है उसकी कमजूरी ही उसकी ताकत बन गई धैर्ज रखें अक्सर हम लोगों को कहते हुए सुनते हैं कि अच्छी या बुरी चीज को एक बार देखने सुनने या करने से कोई असर नहीं होता लेकिन मैं इसे सच नहीं मानता असर भले नजर ना आए लेकिन कुछ न कुछ असर जरूर होता है चीन में बांस का एक ऐसा पेर्ट होता है जिसे चार सल तक रोपने पानी देने या खाद देने की बावजूद उसके अंकूर फुटने का भी कोई निसान नहीं दिखता लेकिन पांचमे साल के दोरान पांस का एक पोधा सिर्फ चा सब्ता में 90 फीत तक बढ़ जाता है सवाल यह उठता है कि क्या पांस का यह पोधा सिर्फ चा हफ्तों में बढ़ा या इस काम में पांस साल लगे जबकि इसकी जर में होने वाला परिवर्तन उपर से दिखाई नहीं दे रहा था जब नजर आने वाले कोई लच्छन नहीं थे और कोई इस पोधे को पानी देना और खाद देना बंद कर देता तो क्या वह बढ़ पाता बिल्कुल नहीं बांस का यह पोधा मर जाता हमें कुद्रस से सीखने की जरूरत है और यह सीख बिल्कुल साथ है धैर्ज और विश्वास के साथ सही कार्ज करते रहे अगर नतीजा न नजर आये तब भी उसका असर जरूर होता है लिस्ट बनाए अपनी सारी सक्तियों और कमजोडियों की लिस्ट बनाए काम्याब लोग अपनी कम्यों को पहचानते हैं मगर अपनी सक्तियों को बढ़ाते हैं जब तक हम अपनी सक्तियां भाचानेंगे ही नहीं, तो इन्हें बढ़ाएंगे कैसे, इस बार पर ज़्यादा ध्यान दे कि आप क्या करना और बनना चाहते हैं, ना कि क्या नहीं। स्वाभिमान के भाव का असली निचोर नीचे लिखे अपराहम लिंकन के लवजों से ज़्यादा बेहतर तरीके से नहीं समझाया जा सकता है। ये दुनिया आज मेरे बेटे का स्कूल में पहला दिन है। चहार दिवारी के बाहर कभी झाका नहीं था। इसमें सायद संगर्स भी होगा, दुख भी होगा और निरासा भी होगी। इस संसार में जीने के लिए इसे विश्वास, प्यार और साहस की जरुवत होगी। इसलिए ये दुनिया मैं उमीद करता हूँ कि आप इसके नन्हे हाथों को पकर कर वे सब सिखाएंगे जो इसे जानना चाहिए। सिखाएं जरूर मगर हो सके तो प्यार से। मैं जानता हूँ कि इसे एक दिन यह समझना पड़ेगा कि सभी लोग अच्छे नहीं होते, सभी इस्तरी पूर्ष सच्छे नहीं होते। इसे यह भी सिखाएं कि संसार में हर्थ उर्थ के लिए एक अच्छा इंसान भी है। जहां एक दुस्मन है तो वहां एक दोस्त भी है। इसे शुरू में ही या सीखने में मदद करें कि बुरे और धोस जमाने वाले लोगों को ठिकाने लगाना सबसे असान है। इसे किताबों की खुवियों के बारे में बताएं और पढ़ने के लिए प्रेडित करें। इसे यहवी सिखाएं कि बैमानी की जीत से हार जाना कहीं अच्छा है। इसे तब भी अपने विचारों पर विश्वास रखना सिखाएं जब सब कह रहे हों कि वह गलत है। मेरे बच्चे को वह सकती दे जिससे वह भीर का हिसा न बनकर भेर चाल न चले जबकि सारा संसार चल रहा हो। इसे यह तो सिखाएं कि जब दूसरों की बात सुनें लेकिन हर बात सच्चाई की तराजों पर पर्खें और उनमें से सिर्फ अच्छाई को ही अपनाएं। जिन्दगी में खुद को सही पाता है तो अपने सही इरादों पर टटा रहें और संघर्स करें। इसे नर्मी से सिखाएं लेकिन यह दुनिया इसे बिगारे मत और कमजोर न बनाएं क्योंकि लोहा आग में तब कर ही उलाद बनता है। वैसे तो ऐसा कर पाना एक बहुत बड़ी बात है मगर ए दुनिया फिर भी आप ऐसा करने की कोशिस जरूर करें। आखिरकार वह एक बहुत प्यारा बेटा है। अब्राहम लिंकन अध्या है पांच आपसी मेल जोल अच्छी सक्सियत का निर्मान। इस दुनिया में मैं लोगों के साथ पेश आने वाली काबलियत को किसी भी दूसरी काबलियत की तुलना में ज्यादा मुले दूंगा। जान राग फेलर हमारी समस्याएं वैवसाए सम्मंधित नहीं ब्यक्ति सम्वद्दित है। जब हम लोगों से जूरी समस्याएं सुलजा लेते हैं तब हमारे वैवसाए से सम्मंधित समस्याएं खुद वखुद सुलज जाती है। वस्तु ग्यान से ज़्यादा जिरूरी है वैक्ति ग्यान। सफल लोग अपनी सक्सियत, खुस्नुमा और आकर्सक बना लेते हैं और यही बात उन्हें करिस्माई बनाती है। दूसरे से दोस्ताना सहयोग पाने में मदद मिलती है। एक अच्छी या खुस्नुमा सक्सियत को भाचानना तो असान है लेकिन उसकी व्याख्या करना मुश्किल है। यह एक इंसान के चलने और बात करने के धंग, उसकी आवाज के उतार चरह, उसकी कर्म जोसी और उसके ठोस आत्म विस्वास में जलगता है। कुछ लोग अपना आकरसन उम्र के किसी भी दोर में नहीं खोते क्योंकि या खुबी चेहरे और दिल दोनों से जलगती है। एक अच्छी सक्सियत किसी इंसान की नजरिये, तरीके और बेभार के मेल से बनती है। खुश मिजाद दिखना आपकी सक्सियत की सबसे बड़ी खुबी है, जो आपके चेहरे से जलगता है। वह आपके सरीर के कपरों से ज़्यादा महत्तपुन है। क्योंकि यही आपकी अविव्यक्दी है। किसी का आकर्सक होना सिर्फ जोतों की चमक या उपरी टीप टॉप से नहीं दिख सकता। खराब चरित्र को छिपाने के लिए आकर्सक हावभाव का इस्तवाल थोड़ी देर तो किया जा सकता है। लेकिन असलियत खुलते देर नहीं लगती। चरित्र के बगएर सिर्फ परतिभा और सक्षक्त के अधार पर जो रिष्टे बनाये जाते हैं। वे जिंद्गी में परिशानियां और दुख के सिवाए कुछ नहीं लाते। अच्छे चरित्र के बगएर करिस्मा उसी तरह है जैसे अच्छाई के बिना अच्छी सक्ल। इसका सार या है कि जिंद्गी में सफलता हासिल करने के लिए चरित्र और करिस्मा दोनों का मेल होना बेहत जरूरी है। नर्मता सब के साथ रखें मगर नजदिकी बहुत कम के साथ और उन्हें भी भरोसा करने से पहले अच्छी तरह परक लें। सच्ची दोस्ती धीरे बढ़ने वाली पौधे की तरह है और उसे यह दोस्ती का दर्जा पाने से पहले मुश्किलों सहके भी मजबूती से खराराना पड़ेगा। जार्ज वासिंग्टन जीवन एक गूंज है। गाटी में पहली बार था जब उसने कोई गूंज सुनी थी। वह डर कर अपनी मा के पास भागा और बोला घाटी में एक बुरा बच्चा है जो चिलाता है मैं तुमसे नफरत करता हूँ। उसकी मा सारी बात समझ गई और उसने अपने बेटे से कहा कि वह पहाड़ी पर जाकर फिट से चिला कर कहे। चोटा बच्चा वहाँ गया और चिलाया मैं तुम्हे प्यार करता हूँ। और वही अवाज गूंजी। इस घटना से बच्चे को एक सीख मिली हमारा जीवन एक गूंज की तरह है। हमें वही वापस मिलता है जो हम देते हैं। बेंजामीन फ्रेंकलीन ने कहा है जब आप दूसरों के लिए अच्छे बन जाते हैं तो खुद के लिए और भी बेहतर बन जाते हैं। जीवन एक बूमरेंग है। बूमरेंग आस्टलिया में इस्तिमाल किया जाना वाला एक तरह का अउजार है जो फेके जाने पर फेकने वाले के पास वापस चला आता है। वे चाहे हमारे विचार हों, काम हों या व्यभार हों आज नहीं तो कल वे उसी रूप में तेजी से वापस लोड़ते हैं। जीवन में उपर उठते समय लोगों से अदब से प्येस आएं क्योंकि नीचे गिरते समय आप इन लोगों से दोबारा मिलेंगे। नीचे लिखी कहानी दब्येस्ट आफ बिर्स एंड पिसेज से ली गई है। बहुत साल पहले दो लरके एस्टेनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे। एक बार उन्हें पैसे की कमी पड़ी तो उनके मन में विचार आया कि इगनेसी पेडेरेस्की को पियोंने बजाने के लिए बुलाया जाए। इससे जो पैसे एकठे होंगे उन्हें वे अपनी पढ़ाई और रहने के खर्चे में लगाएंगे। उस महान पियोंनों वादक की मेनेजर ने दो हजार डॉलर की गैरेंटी मांगी उन दिनों यह एक बहुत बड़ी रकब मानी जाती थी। मगर इन लर्कों ने इसे स्विकार कर लिया और संगी समारों का परचार करना शुरू कर दिया। उन्होंने मेना तो बहुत की लेकिन सोले सो डॉलर ही जमा कर पैए। समारों के बाद इन दो लर्कों ने उस कलाकार को यह मुश्किल बताई। उन्होंने उसे सोले सो डॉलर की सारी रकंब दे दी और 400 डलर का एक करार नमा भी दिया और यह कहा कि वे यह बाकी रकम कमा कर जितनी जल्दी हो सके उनके पास भेज देंगे आप तो उन्हें अपने कॉलेज की परहाई का भी अंत दिखने लगा लेकिन पेडेडेस्की ने कहा नहीं बच्चो ऐसा नहीं हो सकता उन्होंने तब वह करार नमा भार दिया और सारा पैसा भी लोटा दिया और कहा इस 16-60 डलर में से अपने सारे खर्चे के पैसे निकाल लो और बच्ची रकम में से 10% अपने मेहनत दाने के रूप में ले लो बाकी बच्ची रकम मैं ले लेऊंगा साल गुजरते गए पहला विसूद हुआ और समाप्त हो गया पैडेरेस्की अब पोलेंड के पर्धानमंत्री थे और अपने देश के हजारों भोखे लोगों के लिए खाना जुटाने के लिए संघर्स कर रहे थे एक आदमी जो उनकी मदद कर सकते थे वह थे यूएस फूड एंड रिलीफ वियोरो के अधिकारी हावर्ड हुवर्ड ने बिनादेर की एक अदम उठाया और हजारों टन अनाज पोलेंड भी जवा दिया पैडेरेस्की भोखे लोगों की समस्या समाप्त होने पर हावर्ड हुवर्ड को इस सहता के लिए धन्यवाद देने के लिए पेरिस पहुशे धन्यवाद की कोई जरुवत नहीं मिस्टर पैडेरेस की हुवर्ड का जवाब था और फिर आपको सायद याद नहीं एक बार आपने मेरी सहता की थी जब मैं कालेज में विद्यार्थी था और मुस्किल में था जिंदगी की सबसे खुबसूरत नेमत यह है कि जब भी किसी का भला किया जाए तो अपना भला कुद्रती रूप से अपने आप हो जाता है राल्फ वाल्डो इमर्सन अच्छाई वाफसी का रास्ता भूंड लेती है यही प्रकरती का नियम है सिर्फ फल खाने की इच्छा से किसी को अच्छे काम करने की जरुवत नहीं है या तो खुद्रती तोर पर अपने आप होता है दुनिया हमें वैसी नहीं दिखती जैसी हुआ है बलकि वैसी दिखती है जैसे हम है यह एक ऐसे बुद्धिमान ब्यक्ती की कहानी है जो अपने गाउं के बाहर बैठा हुआ था एक यातरी उधर से गुजरा और उसने उस ब्यक्ती से पूछा इस गाउं में किस तरह के लोग राते हैं क्योंकि मैं अपना गाउं छोड़ कर किसी और गाउं में बसने की सोच रहा तब उस बुद्धिमान ब्यक्ती ने पूछा तुम जिस गाउं को छोड़ना चाहते हो उस गाउं में कैसे लोग राते हैं उस आदमी ने कहा वे स्वार्थी निर्दई और रूखे है बुद्धिमान ब्यक्ती ने जवाब दिया इस गाउं में भी ऐसे ही लोग राते हैं कुछ समय बाद एक दूसरा यात्री वहां आया और उस बुद्धिमान ब्यक्ती से वही सवाल पूछा बुद्धिमान ब्यक्ती ने उससे भी पूछा तुम जिस गाउं को छोड़ना चाहते हो उसमें कैसे लोग राते हैं उस यात्री ने जवाब दिया वहां लोग विनर्म, दयालू और एक दूसरे की मदद करने वाले हैं तब बुद्धिमान ब्यक्ती ने कहा इस गाउं में भी तुम्हें ऐसे ही लोग मिलेंगे इस कहाने से क्या सबक मिलता है आम तोर पर हम दुनिया को उस तरह नहीं देखते जैसी हुआ है बलकि जैसे हम खुद हैं वह ऐसी देखते हैं जाद तर दूसरे लोगों का बेभार हमारे बेभार का ही आएना होता है भरोसा मेरा विश्वास है कि जाद तर रिष्टे भरोसे पर अधारित होते हैं इसे कि मालिक नोकर माबाब बच्चा पती-पत्नी गुरु बिजार्थी खरिदने वाला बेचने वाला और ग्राहक सेल्समें बिना निश्ठा और इमंदारी के भरोसा कैसे हो सकता है? भरोसे का संकत में पढ़ने का मतलब है सच्चाई का संकत में पढ़ना भरोसा भरोसिमंद बनने का नतीजा है किन-किन बातों से भरोसा पैदा होता है विश्वस्नियता कमिंटमेंट से आती है और पहले से अंदाजा लगाने की छमता देती है अस्थिर्ता विश्वास बढ़ाती है सम्मान खुद के और दोसरों की परतिस्ष्टा और प्रवाह करने का भाव पैदा करता है निस्पक्ष्टा नियाय और निष्ठा के भाव को जगाता है खुला पन बिना संकोज के हर चीज के लिए खुला रास्ता है समता कथनी और करनी में समानता होती है अगर कोई कहता कुछ है और करता कुछ है तो आप उसका कैसे यकीन करेंगे निपुन्ता काविलियत और सिवा की भावना से यह गुन आता है इमंदारी इमंदारी विश्वास का महत्वण अंग है स्विकिर्ति सुधार के प्रयास की बावजूत हमें एक दूसरे की कमियों और खुबियों को एक हद तक कबूल करने की जरूत है चरित्र किसी इंसान म में कितनी ही योगता क्यों नहों लेकिन अगर वह चरित्रवान नहीं है तो उस पर विश्वास नहीं किया जा सकता भरोसे का महत्व प्यार से भी ज्यादा हो सकता है हम कुछ लोगों को प्यार तो कर सकते हैं लेकिन उन पर भरोसा नहीं कर सकते रिष्टे बेंक अकाउंट की तरह है हम उनमें जितना जमा करते हैं उतने ही वे बढ़ते हैं इसलिए हम उतना ही निकाल भी सकते हैं लेकिन अगर आप बिना जमा किये निकालने की कोशिश करेंगे तो निरासा ही हाथ लगेगी कई बार हम महसूस करते हैं कि हमने ज्यादा निकाल लिया है मगर कम ही जमा किया है खराब रिष्टियों और हरोसों की कमी के कुछ नतीजे नीचे बताए गए हैं तनाव खराब सेहत आपसी समझ की कमी और विश्वाव स्चिर्चिरापन प्रोध बंद दिमाग या संकुचित सोच प्रवाग्रह टीम एस्पिरीट का भाव आत्मबल का लापन वे कौन कारक हैं जो सही रिष्टे को बनाने और कायम रखने में बादक बनते हैं इन में से जादतर के मायने साफ है या उनका वीवरन इस चप्टर के आखरी में दिया गया है खुदगर्जी तहजीब की कमी लापरवाह बैवहार वादों को पूरा ना करना रूख प्रचाई और इमंदारी का अभाव स्वार थी एक इंसान जो सिर्फ अपने बारे में ही सोचता है वह खुद को बहुत छोटा बना लेता है अरियल पन एक अरियल बैक्ति अपने विचारों और ग्यान से संतुष रहता है उसके हमेशा अग्यानी बने रहने की पूरी गार ने जवाब दिया जरूर ऐसा ही हुआ होगा क्योंकि मेरी बुद्धिम्यत्ता तो मेरे पास ही है घटिया नजरिया बंद दिवाग दिहान से सुनने की कमी सक्की मिजाज नेतिक मुल्यों के समान की कमी अनुसासन की कमी दया का अभाव कुरूरता कमजोरी की निसानी है उतावलापन कुरोध गुस्सा इंसान को मुश्किल में डालता है और अहंकार उसे वहीं बनाए रखता है हेराफरी करने की आदत, सामना करने की सक्ति का अभाव, भावुप स्वभाव, अस्थिर्ता, सच्चाई का सामना या स्विकार न करने की इच्छा, पिछले बुड़े अनुवव, लापरवाही का नजरिया, उपेक्षा अच्छा एहसास नहीं है यह बेरुखी दिखाता ह है, लालज समुद्र के पानी की तरह है, जितना पीते हैं उतनी ही प्यास बढ़ती है, इस सुची में सायद सारी बाते नहीं है, हमें से ज्यादातर में उपर लिखी हुई बाते हो सकती है, किसी में एक बात ज्यादा हो सकती है, किसी में एक कम, उदेश इन छेत्रों को पर प्रकना और सही राप पर लगाना है शंकार और गर्भ में अंतर मैं शही रिष्ते में सबसे वरी रुकावट हो हिवाता है शंकार अपने आप में नसा है शंकार कर एक खोटा गर्व differentद example product गर्व, आनन्द और संतुष्टी का वह भव है, जो सही रूप में किसी काम को विनर्मता से किये जाने को कहते हैं, आहंकार से दिमाग चड़ जाता है, जबकि गर्व के भव से सीर उचा होता है, जितना दिमाग चड़ा होगा, उतनी बड़ी सीरदर्दी होगी, और जितना उतीन कितनी की बड़ी क्यों न हो बद्दिमागी का किसी को हग नहीं है गर्म जरूर होना चाहिए लेकिन बद्दिमागी नहीं अहंकार मैं सब कुस्छ जानतहूं का नग्रिया एक अहंकारी ब्यक्ति की दुनिया उसी से शुरू होती है और उसी पर खत्म होती है और वह समझता है कि उसके लिए उसी की चारों और बुंती है एक बावस ने अपने एक अधिकारी से पूछा उसे बेतन में बिर्धी की कैसी जरूरत है उस अधिकारी ने कहा बहुत ज़्यादा मैं भगवान से इसकी प्रारत्ना करता हूँ बास ने जवाब दिया अब तुम्हें यह नहीं मिल सकती क्योंकि तुमने मुझसे उचे अधिकारी से बात की है एक अहंकारी दूसरों को सदा निचा दिखाता है अहंकार का भाव ऐसा बाम है जो मुर्खता के दर्द को कम कर देता है नियूट रोपने अपनी भलाई देखने और स्वार्ती होने में क्या अंतर है इन दोनों सब्दों की बीच का फर्क समझना जरूरी है स्वार्ती होना घटिया और बरबादी लाने वाला होता है यह रिष्टे को तोड़ता है क्योंकि यह गलत मुल्यों पर अधारित होता है यह हार यह जीत के सिधान पर विश्वास करता है अपनी भलाई देखना सही है पर धन दोलत मांसिक सांती अच्छी सिहत और पुशियों को बढ़ाता है और यह इनका स्वागत करता है अपनी भलाई देखने की भवना सबकी जीत में विश्वास करती है केकड़ा प्रवर्ती क्या है क्या आप जानते हैं कि केकरों को किस परकार पकरा जाता है इसका तला तो होता है ढग कर नहीं होता जब बक्सा भर जाता है तो इसको बंद कर दिया जाता है केकड़े रेखते हुए असानी से बाहर निकल कर आजात हो सकते थे मगर ऐसा हो नहीं पाता क्योंकि केकड़ों की परवर्ती ऐसा होने से रोकती है जैसे ही कोई केकरा रेंग कर बाहर निकलने की कोशिस करता है दूसरे उसे नीचे खीच लेते हैं इस तरह से कोई भी केकरा बाहर नहीं निकल पाता सोचिए उनका क्या हस्ट होता है इर्षिया करने वाले लोगों पर भी यही बात लागू होती है वे जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ते और दूसरों को भी नहीं बढ़ने देते इर्षिया कमजोर स्वाविमान का लक्षन है यह सर्व्यापी दुर्गुन है सबसे बड़ी चुनोती उस समय आती है जब किसी देश का अराष्टिय चरित इर्षिया करना बन जाता है देश पिछे पन में डूबने लगता है आने वाली पिडियों को इसके भेंकर नतीजे भुगतने पड़ते हैं इर्षिया लोगों को भरष्ट बना देती है हमें खुले दिमाग का होना चाहिए ना कि खाली दिमाग का खुले दिमाग और खाली दिमाग में क्या अंतर है खुला दिमाग लचिला होता है यह उनों के अधार पर किसी बिचार को स्विकार या और स्विकार कर सकता है खाली दिमाग में अच्छी या बुरी कोई भी बात भड़ी जा सकती है यह बिना जाचे परखे कुछ भी स्विकार कर लेता है अच्छी सक्सियत बनाने के कदम पहला कदम जिम्मेदारी स्विकार करें जिम्मेदारियां उस बेक्तिक तरह खिची चले आती है जो उन्हें और यह उसकी समझदारी और परिपकुता को दिखाता है जिम्मेदारी कबूल करना हमारे नजरिये और उस माहुर की छवी है जिसमें हम रहते हैं जादतर लोग कुछ अच्छा होने पर तुरंत स्रेल ले लेते हैं मगर बहुत कम लोग ऐसे हैं जो गलती होने पर अपनी जिम जिम्मेदारियों को स्विकार नहीं करने का यह मतलब नहीं है कि उनसे छुटकारा मिल गया है हमारा उद्यस जिम्मेदार विभार को बढ़ावा देना है जिम्मेदारी की भावना का विकास बच्पन से ही किया जाना चाहिए आग्या पालन के बगएर इसे सिखाया नहीं जा सकता इलजाम लगाने का खेल बंद करें यह कहना छोड़ दो कि हर कोई ऐसा करता है ऐसा तो कोई नहीं करता सारा दोस्त तुम्हारा है जो लोग खुद जिम्मेदारी नहीं उठाती वे लोग माबाप गुरु वंस उपर वाले भाग्या गरह नचत्रों को दोस्त देते हैं जाउनी बोला ममी जिम्मी ने खिरकी का सिसा तोड़ दिया मा ने पूछा उसने ऐसा कैसे किया जाउनी ने उतर दिया जब मैंने उस पर पत्थर भीका तो वह जुग गया जो लोग बिना जिम्मेदारी स्विकार किये अपने अधिकारों का परयोग करते हैं वे अकसर अधिकारों को भी खो देते हैं जिम्मेदारी में सोच बिचार कर काम करना सामिल है जिम्मेदारियों से मुह मोड़ना छोटेपन का नतीजा है जरा सोचकर देखिए छोटे या तंक दिमाग वाले वे काम भी दोसरों पर डालने में ब्यास रहते हैं जो उन्हें खुद करने की जरूरत है समाजिक जिम्मेदारी पुरानी भारतिय मानता हमें यह सिखाती है कि हमारी पहली जिम्मेदारी समाज के परती है दूसरी परिवार की परती और तीसरी खुद के परती इस समाज का पतन होने लगता है जिसमें इसका करम उल्टा होता है समाजिक जिम्मेदारी हर नागरिक की नेतिक जिम्मेदारी भी होनी चाहिए जिम्मेदारी और आजादी हाथ में हाथ डाले चलती है एक अच्छे नागरिक की यह पहचान है कि वह अपना बोज खुद उठाने को तयार रहे महांता की कीमत जिम्मेदारी है समाजों की बरवादी चोर उचकों की कर्टूतों से नहीं होती बलकि अच्छे लोगों के निकम्मे बन से होती है कैसा बिरोधा भास है अगर वे निकम्मे बन कर बरवादी साहते हैं तो वे अच्छे कैसे हो सकते हैं सवाल या है कि क्या वे अपनी समाजिक जिम्मेदारियों का पालन कर रहे हैं। बुराई के जर जमाने के लिए इतना काफी है कि अच्छे लोग कुछ न करें और बुराई जर पकड़ लेगी। एडमंड बर्ग दूसरा कतम दूसरे के लिए सोच। एक दिन दस साल का बच्चा एक आइस क्रीम की दुकान पर गया और टेवल पर बैट कर एक बेटर से पूछा एक कैन आइस क्रीम कितने की है। बेटर ने कहा 75 सेंड्स बच्चा हाथ में पकड़े सिक्कों को गिनने लगा। फिर उसने पूछा कि छोटी कप वाली आइस क्रीम कितने की है। बेटर ने बे सर्वी से कहा 65 सेंड्स लरका बोला मुझे छोटा कभी दे दो। उसने आइस क्रीम ली पैसे दिये और चला गया। जब बेटर खाली प्लेट उठाने के लिए आया तो उसने जो कुछ देखा वह बात उसके मन को जुग गई। वहां दस सेंड्स टिप के रखे हुए थे। उस चोटे बच्चे ने उस बेटर का खयाल किया। उसने संविदन सिंता दिखाई थी। उसने खुझ से पहले दूसरे के बारे में सोचा। अगर हम सब एक दूसरे के लिए उस चोटे बच्चे की तरह सोचे तो यह दुनिया कितनी हसीन हो जाएगी। दूसरों का ख्याल करें और नर्मता वसिष्टा दिखाएं। दूसरों का ख्याल रखना या दिखाता है कि हम उनकी परवाह करते हैं। तीसरा कदम सब की जीत की सोचें। मरने के बाद एक आदमी सेंट पीटर के पास पहुचा। तो उन्होंने उस आदमी से पूछा कि तुम स्वर्ग में जाना चाहोगे या नरक में। उस आदमी ने कहा फैसला करने से पहले क्या मैं दोनों जगह देख सकता हूँ। सेंट पिटर पहले उसे नरक में ले गए। वहां उसने एक बहुत बरा हाल देखा जिसमें एक बड़ी मेज पर धेर सारा खाना रखा था और मधुर संगीत बज रहा था। उसने पीले और उदास चेहरे वाले लोगों की कतारे भी देखी। वे बहुत भुखे जान पर रहे थे और वहां कोई हसी खुशी न थी। उसने एक और बात पर गौड किया कि उनके हाथों में चार कुट लंबे कांटे और छुडियां बंधी थी। जिनसे वे खाने की कोशिस कर रहे थे मगर वे खा नहीं पा रहे थे। फिर वहां आदमी स्वर्ग देखने गया। वहां भी एक बड़े हाल में एक बड़ी मेज पर धेर सारा खाना लगा था और मधूर संगीत बज रहा था। उसने मेज के दोनों तरफ लोगों की लंबी कतारे देखी जिनके हातों में चार पूट लंबी छुड़ी और कांटे बंधे हुए थे। मगर यहां उसने एक अलग बात देखी। यहां लोग हस खेल रहे थे संतुष्ट और स्वस्त दिख रहे थे। उसने देखा कि लोग एक दूसरे को खाना खिला रहे थे। छिसका नतीज़ा था खुसाली और संतुष्टी कियोगि वे लोग सिर्फ अपने बादे में नहीं सोच रहे थे बलकि सब की जीत के बारे में सोच रहे थे। यही बात हमारे जीवन पर भी लागू होती है, जब हम अपने ग्राहकों, अपने परिवार, अपने मालिक, अपने करमचारियों की सेवा करते हैं, तो हमें जीत खुद बखुद मिल जाती है, चौथा कदम, अपने सब्दों को साफधानी से चुने, जो मन में आये वही बोलने से आदमी को बात में वह सुनना पड़ता है, जो उसे पसंद नहीं होता, बेभारिक रूप से समझदार बने, बेभारिक रूप से समझदार होने का मतलब है कि आप अपने सब्दों का चुन सलता के बीना, परतिवाह हमेशा काम नहीं आ सकती, सब्दों से हमारा नजरिया जलगता है, सब्द हमारी भादनाओं को चोड पहूंचा सकते हैं, और हमारे रिष्टों को तोड़ सकते हैं, लोगों को इतनी चोड तो फुद्रती बिना से भी नहीं पहुंचती, जितनी की अब सब्द या कठोड़ सब्द से पहुंचती है सोच के बोले न की बोल के सोचे बुद्धि मता और बेवकुफी में यही फर्क है जरुरस से ज़्यादा बोलने का मतलव या नहीं होता कि आप बाचीत में कुसल है बोलिये कम कहिए ज़्यादा एक बेवकुफ बिना सोचे समझे बोलता है एक बुद्धिमान सोच समझ कर कहता है करवाहट भड़े सब ला इलाज नुकसान पहुँचा सकते हैं मा बाप जिस प्रकार अपने बच्चों से बाचित करते हैं उसी से उनके भविष को अकार मिलता है मुझ से निकले सब्द लोटाए नहीं जा सकते एक किसान ने अपने परोसी की निंदा की अपनी गलती का एशास होने पर वह पाधरी के पास पच्चा ताब करने गया पाधरी ने उससे कहा कि वह पंकों से भ़रा एक थैला सहर के बीचो बीच विखेर दे किसान ने वही कहा फिर पादरी ने कहा कि जाओ और सभी पंक थैले में फड़ लाओ, किसान ने ऐसा करने की बहुत कोशिस की, मगर सारे पंक हवा से इधर उधर उड़ गए थे, जब वह खाली थैला लेकर लोटा तो पादरी ने कहा, यही बात हमारे जीवन पर भी लागू होती है, तुमने ब आलोचना की बात करता हम, तो मेरा मतलब नकारात्मक आलोचना से है, हम आलोचना क्यों न करें, जब किसी की बुराई की जाती है, तो उसका रबयात खुद को बचाने का हो जाता है, क्या इसका मतलब है कि हमें कभी आलोचना नहीं करना चाहिए, क्या हम सही आलोचना कर सकत हैं एक आलोचक एक ड्राइवर को पागल बना देने वाले बैक सीट ड्राइवर की तरह होता है सही आलोचना राचनात्मक आलोचना क्या है इसका मतलब है मदद करने के उद्यस से की गई आलोचना बजाय नीचा दिखाने के आलोचना करते समय सुझाओ देना भी जरूरी है बैभार की आलोचना करें न की व्यक्ति की क्योंकि जब हम व्यक्ति की आलोचना करते हैं तो उसके स्वाभिमान को ठेस पहुंचाते हैं सहता करने की इच्छा होने पर ही आलोचना करने का हक मिलता है जब तक आलोचना देने वाले को दुख दायक है तब तक उसे सही तरीक किसे आलोचना करने का हक है और जब तक आलोचना देने वाले को यह आनन्द देने लगे तो उसे आलोचना करने का कोई हक नहीं है दूसरों को प्रेरित करने के लिए कि गई आलोचना के कुछ सुझाओ कोच बने सहता करने की भावना से आलोचना करें वोच अपने खिलारियों की आलोचना उनके खेल को सुधारने के लिए करता है। दूसरों को समझना और उनकी परवाह करना एक प्र gravel का काम करता है। नज़रिये का लग्ज सुधारने वाला होना चाहिए नकी सजा देने वाला। यह कहने के बजाए कि तुम हमेशा या तुम कभी नहीं अपनी आलोचना सीजे सब्दों में करें, घुमापिरा कर बात करना तकलीफ देती है, असलियत या हकिकत को जाने बिना सोचे समझे किसी बात का मतलब ना निकालें, हमें अपनी राय रखने का तो हक है, लेकिन गलत त आलोचना सही तरीके से की जाए तो इसकी जरुवत बार बार नहीं पढ़नी चाहिए, आलोचना हमेशा आकेले में करें सब की सामने नहीं, ऐसा क्यों क्योंकि ऐसा करने से स्वाविमान बना रहता है, जबकि दूसरों के सामने आलोचना करना अपमान जाना को सकता है, दू अपसी नराजगी आलोचना में ना लाएं सुधार के लिए सलाह मसवड़ा लें काम पर उंगली उठाएं इरादों पर नहीं अगर इरादों पर भी संदे हो तो संबन्द तोड़ देना ही बहतर हो सकता है आलोचना दैरे में ही सिमिद रखें इसे जर्रों से ज्यादा ना कर यह सही ढंग से किये जाने पर या बहुत पैदेमंद हो सकती है आलोचना करने पर अगर लोग अपनी गलतियां सुधार लेते हैं और सही कदम उठाते हैं तो उन्हें सावासी दें अपनी बात सकारात्मक रूख और प्रसंसा के साथ खत्म करें आलोचना लेना या स्विका करना ऐसा कभी-कभी हो सकता है कि हमारी आलोचना गलत या सही ढंग से की जाती हो दुनिया में महान लोगों की भी आलोचना हुई है सही आलोचना फाइदामंद हो सकती है और इसे एक अच्छी सलाह के रूप में स्विकार करना चाहिए नाजायज आलोचना एक छीपीवी इसे तारीफ का रूप है आम लोग जीतने वालोगों पसंद नहीं करते जब लोग सफल नहीं होते अलोचकों के पास काने के लिए कुछ नहीं होता आलोचना से हमेशा बच्शे रहने के लिए केवल Сейчас महती तरीका है कि आप नहीं कुछ रख तो आप एक बहुत बरे नकारा इन्सान बंजाते हैं गलत अलोचना इन दो बज़ों से आती है औग्यांता जब औग्यांता की वज़ plac से में सुधारा of तो जा सकता है किहीर्षिया की वज़ा से अलोचना होती है तो ॲृप्से च्पी रूप忘기에 स्विकार करें आपकी गलत अलट सब्सक्राइब के पत्थर मारे जाते हैं रचन अत्मक अलोचना को स्विकार करने की कावलियत ना होना कमजोर स्वाभिमान को दिखाता है आलोचना को स्विकार करने से कुछ सुझाओ इसको सही धंग से लें इसे बरपन के साथ स्विकार करें ना कि मनमुटाओ के साथ इससे सीख लें खुले मन से इससे स्विकार करें परके और अगर ठीक लगे तो इस पर अमल करें उस इंसान के सुखर गुजार हो जो आपकी रचनात्मक आलचना करता है क्योंकि वह आपका सुपचिंतक है और आप ही सहता करना चाहता है उचे स्वाहिमान वाला वेटी सकारात्मक आलचना को स्विकार करके बेहतर बनाता है ना की खराब जादतर लोगों के साथ समस्या या है कि वे जोटी तारीफ सुनकर बरबाद होना तो पसंद करेंगे बज़ा इसके की सही आलोचना सुईकार करके जीतना और आगे बढ़ना सिकायते, कुछ लोगों को सिकायते करने की बिमारी होती है अगर गर्मी है तो बहुत गर्मी है, अगर ठंड है तो बहुत ठंड है उनके लिए हर दिन खराब है, जब सब कुछ ठीक ठाक हो तो भी वे सिकायत करते है शिकायते करना अच्छा क्यों नहीं है अगर क्योंकि आपकी समस्या है तो 50% लोग इस बात की परवाह ही नहीं करते और दूसरे 50% लोग इसलिए फुस होते हैं कि आपको कोई समस्या है फिर सिकायत करने से फैदा क्या है इससे कोई नतीजा नहीं निकलता यह सक्सियत का हिस्सा बन जाती है क्या इसका यह मतलब हुआ कि हमें कभी सिकायत नहीं करनी चाहिए यह सिकायत करने का मुका नहीं देना चाहिए ऐसा बिलकुल नहीं है ठीक आलोचना की तरह अगर इसे सह नहीं धंक से किया भो सकता है र्यक्तात्म धंक से की गई शिकायद यह दिखाती है कि सिकायद करने वाला प्रवाह करता है जिसकी सिकायद होती है उसे सुधार का दूसरा मुंका मिलता है छटा कदम मुश्कुराय और दयालू बने मुस्कान कि कोई कीमत नहीं होती मगर यह बहुत कुछ रचती है यह पाने वाले को खुशाल करती है देने वाले का कुछ घरता नहीं बलकि छनिक होती है लेकिन यह यादों में सदा के लिए रह सकती है कोई इतना अमीर नहीं कि इसके बगएर काम चला ले कोई इतना गरीब नहीं कि इसके भाइद को ना पा सके यह घर में खुसाली लाती है बेपार में ख्याती बढ़ाती है और यह दोस्तों की पहचान है यह ठके हुओं के लिए अराम है निरास लोगों के लिए रोशनी उदास के लिए सुनहरी धूप और हर मुश्किल के लिए खुद्रत की सबसे अच्छी दवा तब ना तो यह भीख में ना खरीदने से ना उधार मांगने से और ना चुडाने से मिलती है क्योंकि यह एक ऐसी चीज है जो तब तक किसी काम की नहीं जब तक कि आप इसे किसी को दे ना दे हैं दिन भर की भाग दोर में कुछ परिचीत हो सकते हैं कि इतने ठके हुँं की मुस कि मुसकान की उतनी जरुषत नहीं होती इतनी की उसे जो खुद किसी को अपनी मुसकान ना दर सकते हैं खुस मिजा जी अच्छाई से आती हैक मुसकान बनावटी हो सकती है और सत्ची भी मुद्द की बादिया है कि मुसकान असली हो मुस्कुराने से ज़्यादा मसल्स त्योडिया चठाने में लगती है यह सूरत को निखाने का सबसे संथा तरीका है हस्ते हुए नुरानी चेहरे को हमेशा पसंद किया जाता है एक चिर्चिरे इंसान के साथ कौन डहना चाहेगा कोई नहीं सिवाए इससे भी बड़े चिर्चिरे के एक सच्ची मुस्कान वैसे ही पता चल जाती है जैसे एक दोटी मुस्कान साथवा कतम दूसरों के वेभार का सही अर्थ लगा है पूरी जानकारी नहीं होने की वज़ा से लोग आदतन दूसरों दुआरा किये गए या नहीं किये गए काम का गलत अर्थ लगाते हैं कुछ लोग एक भरम से पिरित रहते हैं वे समझते हैं कि दुनिया उनके खिलाब है और पीछे पड़ी हुई है मगर ऐसा नहीं है एक सकारात्मक सुरुआत करने से हमें एक आकरसक वेक्तितु बनाने का अच्छा मोका मिलता है जिस से हमारे रिष्टे बेहतर बनते हैं मिसाल के तोर पर ऐसा कितनी बार हुआ है कि हम फौन करते हैं लेकिन दूसरी तरब से दो दिन तक कोई जवाब नहीं आता जब पहली बात जो हमारे मन में आती है वह यह है कि उन्होंने जवाब देने का भी कष्ट नहीं उठाया या उन्होंने मेरी उप्यक्षा की या नकाराकमक सोच है हो सकता है उन्होंने कोशिस की हो मगर आपका नमबर ना मिला हो उन्होंने कोई संदेश छोड़ा हो जो आपको ना मिला हो उन्हें कोई मुश्किल आ गई हो उन्हें हमारा संदेश मिला ही ना हो और भी बहुत से कारण हो सकते हैं पहतर है कि हम उसे संदेह का लाव दे सकते हैं और यही सोचें कि उसकी गलती नहीं थी और सकारतमक डंग से अपना काम जारी रखें आठवा कतम अच्छा स्रोता बने खुश से ये सवाल करें आपको कैसा लगता है जब आप चाहते हैं कि कोई बेक्ती आपकी बात सुने हैं लेकिन वे सुनने से ज़्यादा बोलें आपकी पहले बात पर वे असाहमती पड़गट करें वे हर कदम पर आपको डोकें वे बेसर्वी दिखाएं और आपके हर वाक्य को खुद पुरा करें वे सरीर से मोजूद हो लेकिन दिमाग से नहीं वे सुने लेकिन समझे नहीं आपको हर बात तीन बार दोहरानी परें क्योंकि वे आपकी बात ध्यान से नहीं सुन रहें वे मुद्य से हटकर नतीजों पर पहुँचें जिनका तथ्यों से कोई मतलब ही नहीं है वे ऐसे सवाल पूछें जिनका मुद्दों से कोई मतलब नहीं है उनका ध्यान इधर उधर भटक रहा हो वे न तो ध्यान दे रहे हों और न सुन रहे हों ये सभी बातें इस बात को दिखाती है कि उस इंसान को आपकी बातों या मु सुनी के जाने पर आपके मन के भाव दिखाती है उपेक्षित नीचा दिखाना और स्विक्रित नाराज निरास बेवकूफ मायूस महतुहीन मामूलीपन सरमिल्दा छोटा प्रेटनाहीन अंदेखी हतास अब इसका दूसरा पहलू देखें आपको कैसा महसूस होता है जब आपकी बात सुने और आपको संतुष्ट बनाए सारा ध्यान आपकी तरफ लगाए ज़रूरी और विशय से जुड़े सवाल पूछे आपकी बातों में दिलचल सबीले ध्यान पूरबर आपकी बात सुनने जाने से क्या आप वैसा ही महसूस करते हैं जैसा नीचे लिखा है महत्वपूर्ण अच्छा खोस प्रसन संतुष्ट तारीप हुई उपयोगी प्रेरित हौसला अपजाही खयाल रखा गया ध्यान पूरबक सुनने में कौन सी रुकावटे हैं बाहरी रुकावटे भोतिक बधाये अंदरूनी रुकावटे चीर का अस्तिर ना होना या मन ब अंदरूनी रुकावटे पुर्वागरः पहले से ही किसी के लिए मन में धारना बना लेना बोलने वाले और उसकी बातों में दिल्चस्पी ना होना कुछ बोधिक रुकावटें भी हो सकती है जैसे की भासा की समझने की आदी दूसरों को बोलने के लिए प्रेडित कर पाने के लिए खुद एक अच्छा स्रोता बने आपके सुनने के ढंक से पता चलता है कि आप कितनी परवाह करते हैं दूसरे ब्यक्ति की परती जब ऐसा ख्याल रखने वाला नजरिया आप दिखलाते हैं तो वा ब्यक्ति खुद को महत्पूर्ण महसूस करता है जब वह महसुस करता है तो क्या होता है उसका होसला बढ़ जाता है और वह आपकी बातें सुनने के लिए और भी अच्छी तरह तयार होता है खुले दिल वाला होने की एक मात्र विश्वस्निय पहचान है खुले कान वाला भी होना एक अच्छा सुरोता बनने के लिए दूसरे को बोलने के लिए उच्छाहित करें सवाल पूछें या आपकी दिल्चस्पी को दिखाता है बीच में बोलकर रुकावट न डालें बिशेर न बदलें सम्मान और समझ का भाव दिखाएं धियान से सुनें इधर उधर धियान बटकाने वाली चीज़ों से बचें अपने आपको दूसरे के अस्तान पर रख कर देखें फुले बिचारों वाला बनें अपनी अवधारनाओं और प्रुवागरह को अपने सुनने में बाधाना बनने दें संदेश पर धियान दें ना कि कहने के सलिके पर सारी रिक अविव्यक्तियों को पहचाने जैसे की चेहरे का एक्सप्रेसा नजरों की भासा वो सकता है कि ये अविव्यक्तिया कोई अलग ही संदेश दे रही हो भावों को समझे ना कि सिर्फ सब्दों को सुने नवा कतम उस उच्साह के कोई बड़ा काम नहीं हुआ राल्फ वाल्डो इमर्सन उच्साह और सफलता साथ साथ चलती है मगर उच्साह का नंबर पहला है उच्साह आत्मविश्वास को बढ़ाता है आत्मबल को बढ़ाता है वफदारी को बढ़ाता है और यह अमुल्य है उच्साह एक से दूसरे में फैलता है किसी व्यक्ति के बात करने चलने और हाथ मिलाने के ढंग से उसके उच्छाह को महसूस कर सकते हैं। उच्छाह एक तरह की आदत है जो अभ्याद से सीखी या अपनाई जा सकती है। कई दसक पहले चाल्स स्वाब जिसकी सलाना तनखाव 10 लाग डालर थी से एक बार पूछा गया कि क्या वह इस्टिल बनाने की अपनी विशेश योगता की वजह से इतनी तनखाव पाता है। चाल्स स्वाब ने जवाब दिया मैं लोगों का उच्छा पढ़ाने को अपनी योगता मानता और वही मेरी सबसे बड़ी पुंजी है। और यही एक महत्पुन रास्ता है जिससे किसी इंसान की अच्छाई उबारी जा सकती है। जब तक जिंदगी है जिंदा दिली के साथ जीओ बिना उच्छा के जिंदगी मौज से पहले मर जाने के समान है। उच्छा और इच्छा विक्ति को सधारन से और सधारन की तरफ ले जाती है। जिस तरह सिर्फ एक डिग्री के फर्क से पानी भाब बन जाता है और भाब बरे से बरे इंजल को खीश सकती है उसी तरह उच्छा हमारी जिन्द्गी के लिए काम करता है दस्वा कदम इमंदारी और सच्चाई से परसंसा करें मनो बेग्यानिक विलियम जेम्स का कहना है इंसान की सबसे गहरी इच्छाओं में से एक है परसंसा पाने की इच्छा गैड जरूरी या अंचाहा महसूस होने का भाव तकलिफ दे हो सकता है जरूरी नहीं कि किम्ती जेवरा सच्चे उपहार हो सकता है कई बार ये सिर्फ कमियों को डखने के लिए माफी मांगने का एक नजरिया हो कई बार लोगों के लिए पूरा समय न दबाने की वज़ा से उपहारों से हम उस कमी को पूरा करने की कोशिस करते हैं असली उपहार तो वही है जब इंसान अपने आपको बांट सके सच्ची तारीब करना उन सबसे बड़े उपहारों में से है जो हम किसी को दे सकते है इससे दूसरा व्यक्ति खुद को महत्पुन समझता है खुद को महत्पुन समझने की इच्छा जादतार लोगों में गहरी होती है यह इंसान के लिए एक बड़ी प्रेरख हो सकती है आज के दौर की सबसे बड़ी बिमारी ओड या तप्यतिक नहीं है बलकि अपने को गहर जरूरी महसूस करने का भाव है तारीव को असरदार और प्रवासाली बनाने के लिए उसमें इस तरह की कुछ बातों का होना जरूरी है एक यह साफ और असपस्ट होना चाहिए अगर मैं किसी को यह कर चल देता हूं कि उसने अच्छा काम किया है तो वह मन में क्या सोचेगा वह सोचेगा मैंने क्या अच्छा किया है वह कुछ समझ नहीं पाएगा मगर जब मैं यह काता हूं तुमने जिस तरह उस अडियल और नाकुस ग्राह को समझाया वह बहुत अच्छा काम था तब वह समझ जाता है कि उसके किस काम की तारीफ हो रही है तो यह तुरंथ होनी चाहिए किसी के अच्छा काम करने पर यदि हम उसकी तारीफ छा महीने बाद करें तो उस तारीफ का असर प्यकार हो जाता है दीन यह सच्ची और हार्दिक होनी चाहिए यह दिल से निकलनी चाहिए आपके हर सवत में इमंदारी जलकनी चाहिए प्रसंसा और चापलुसी करने में क्या फर्क है फर्क सच्चाई का है एक वेक्ती एक दिल से होती है दूसरी जुवान से एक में स्वार्थ शिपा होता है दूसरे में असलियत, घटिया लोगों के लिए चाप लुसी करना इमंदारी सितारीब करने से ज़्यादा असान है, ना तो चाप लुसी करें और ना चाप लुस्यों की बातों में आये, इस कुलों में एक पुरानी कहावत है कि चाप लुसी मुर्खों की खुराक होती है, फ से हलकाना करें परंतु लगाने से उस परसंसा का अर्थ कम हो जाता है इस से हम परसंसा को मिटा देते हैं और इसके अत्रीक या दूसरे सब्दों का इस्तमाल करना बेहतर है कुछ इस तरह कहिए मुझे आपका काम पसंद आया और इसके अत्रीक क्या आप किर्प्या वजाए इसके की कहिए मुझे आपका पसंद आया काम लेकिन 5. परसंसा करने के बाद आपको उसकी रशीद या स्विकिर्थी प्राप्ट करने की जिरूवत नहीं है फुस लोग बदले में परसंसा पाने की उम्मीद रखते हुएं वहीं खरे रहते हैं परसंसा करने का उदेश यह नहीं होना चाहिए किसी एक की परसंसा करने का यह मतलब नहीं कि दूसरे की निंदा की जा रही है लेकिन यह आम बात है कि कमजोर स्वाविमान वाले लोग दूसरे की परसंसा को अपनी निंदा समझ लेते हैं और खुद को त्रस्क्रीत और छोटा मान लेते हैं। अगर आपकी कोई तारीप करें तो धन्यवाद कहते हुए बिनाबता प्रोगक स्विकार कीजिए। जोटी परसंसा को स्विकार करने से सची आलोचना स्विकार करना जादा असान है। कम से कम व्यक्ति अपनी सही अस्थिती तो जान जाता है। जोटी परसंसा मिर्ट दिश्मा की तरह है। आप जितना ही उसके नजदिक जाते हैं आपके हाथ उतना ही निरासा लगती है। क्योंकि यह सिर्फ छल या ब्रह्म हैं लोग अपने घटियापन को छिपाने के लिए चेहरे पर इमंदारी का नकाब लगा लेते हैं। 11 कदम जब हम कोई गलती करते हैं तो हमें उसे तुरंत और खुसी से स्विकार करना चाहिए। कोई भी गलती करने पर हमें उसे तुरंत और खुसी से स्विकार करना चाहिए। गलतियां हमें सीखने का एक मौका देती है उनसे सीखना बहुत जरूरी है उनसे ना सीखना ही सबसे बड़ी गलती है गलती को दोहराना सबसे बड़ी गलती है अपनी गलती के लिए ना तो किसी पर दोस लगाए और ना ही बहाने बनाए इस पर अरे न रहे जब आप अपनी गलती महसूस करें तो बहुत अच्छा होगा कि उसे स्विकार करके माफि मांगे अपनी सफाई पेस ना करें क्यों गलती स्विकार करने से दूसरा बैक्ती विनव पढ़ जाता है बारवा कतम जब दूसरे लोग अपनी गलती का अहसास करके इसे स्विकार करें तो उन्हें मुबारक बात दें और इज्जत से बाहर निकलने का रास्ता भी थें अगर हम उसे इज्जत से बाहर निकलने का रास्ता ना दें तो हम उसके स्वाभिमान को ठेस पहुचाते हैं तेरवा कतम, तर्क करें, तक्रार न करें। कुछ ऐसे सक्सियत हैं जिन पर यह लेवल लगाया जा सकता है कि वे सिर्फ तक्रार ही करते हैं और यह उनके रिष्टों और वेभार में दिखाई देता है। तक्रार और बहसे बचा जा सकता है और थोड़ी साबधानी बरत कर बहुत सी रंजिसें से आदमी पढ़े रह सकता है। किसी बहस को जीतने का सबसे अच्छा तरीका है कि उसमें पढ़ा ही न जाए। अर्था तो बहस में न पढ़ना ही जीतने का सबसे अच्छा तरीका है। बहस एक ऐसी चीज है जिसे जीता नहीं जा सकता क्योंकि अगर आप जीते हैं तो भी हारेंगे और अगर हारते हैं तो भी हारेंगे इसकी तो जीत में भी हार है और हार में भी हार है अगर आप एक बहस में जीते हैं मगर एक अच्छी नोकरी ग्राहत दोस्त या जिवन साती हो देते हैं तो यह कैसी जीत है बिलकुल खोखली बहस बाजी जूटे अंकार से पैदा होती है बहस करना हारती हुई लराई में लडने के समान है अगर कोई जीता भी है तो जो हासिल होता है उसके महत्व से कहीं जादा उसकी कीमत चुकानी पड़ती है जजबाती लराईयां आपके जीत जाने के बाद भी दिलों में दर्द शोड़ जाती है बहस में दोनों ब्यक्ति अपनी अपनी बाद मनवाने पर तुले होते हैं बहस बाजी अहंकार की लराई से जादा कुछ भी नहीं है जिसमें एक दूसरे पर चिलाने की होरसी होती है जो यह समझता है कि वह सब कुछ जानता है वह तो बेवकूफ ही है लेकिन उससे बड़ा बेवकूफ हुआ है जो उसे बहस करता है क्या यह किसी काविल है आप जितनी बहसें जीतते हैं उतने दोस्त कम होते चले जाते हैं सवाल यह है कि चाहे आप ठीक भी है तो क्या बहस जीतना उचित है जवाब साब है बिलकुल नहीं क्या इसका मतलब या हुआ कि हमें कभी कोई बात या मुद्दा उठाना ही नहीं चाहिए जरूर उठाना चाहिए लेकिन नर्मी और समझदारी से कुछ इस तरह निस्पक्ष बात कहते हुए कि जहां तक मुझे ख़वर है अगर दूसरा ब्यक्ति बहस कर रहा हो और आप उसे गलत सावित कर भी सकते हों तब भी क्या यह उचित होगा मैं ऐसा नहीं सोचता एक बार और स्विकार किये जाने के बाब जूद क्या आप दुबारा अपना विचार प्रकट करेंगे मैं तो नहीं करूंगा क्यों क्योंकि बहस का उस तंग दिमाग से आ रही है जो क्या ठीक के बज़ाए कौन ठीक है सावित करने की कोशिस कर रही है मिसाल के तोर पर किसी पार्टी में खासकर कुछ बैग लेने के बाद कोई बड़े अधिकार के साथ कहता है इस साल का निडियाद 50 अरब डॉलर है आप जानते है कि उसकी जानकारी गलत है और सही निडियाद 45 अरब डॉलर का हुआ है आप कैसे जानते हैं आपने या उसी दिन के अकवार में पढ़ा था या आपने रास्ते में रेडियो पर सुना था जब आप पार्टी में आ रहे थे और आपकी कार में एक बुलेटिन पढ़ा है जो आपकी बात को सिद्ध करेगा क्या आप अपनी बात साबित करेंगे हां ऐसा कहकर मेरी जानकारी की अनुसार निडियाद की रकम 45 अरब डॉलर है दूसरा आदमी परतिकिरिया करता है तुमको नहीं पता कि तुम क्या कह रहे हो मुझे एकदम सही पता है कि कितना है यह 50 अर बास्ते हैं एक अपनी बात दोराएं और बहस शुरू कर दें दो भाग कर अपनी गारी से बुलेटिन ले आएं और उस आदमी को गलत साबित कर दें तीन नजर अंदाज कर दें चार तरक करें लेकिन बहस नहीं तीसरा रास्ता सही है अगर कोई जिंदगी में बड़ी ची तरक करने और बहस करने में क्या अंतर है बहस से आग निकलती है और तरक से रोस्नी बहस रंदकार और बंद दिमागी से उपचती है जबकि तरक खुले दिमाग या सीखने की भावना से आती है बहस में अग्यानता की नुमाइस होती है तरक में ग्यान की बहस बंद दिमागी का प्रदर्सन है जबकि तर्क समझदारी का बहस में यह सावित करने की कोशिस की जाती है कि कौन सही है जबकि तर्क में यह सावित किया जाता है कि क्या सही है मन में पहले से राय बनाए बैठे ब्यक्ति के साथ बहस करना समझदारी नहीं है क्योंकि बंद दिमागी दिमागी की वज़ा से यह उसमें घर कर गई होती है और बंद दिमागी की वज़ा से ही बाहर नहीं निकलती एक छोटा दिमाग और बरामु कभी-कभी बेबुनियाद लेकिन दिल्चस्प बहस को पैदा कर सकता है तर्क करने के लिए बिना किसी रुकावट के दूसरे इंसा का गुपार निकालने दें उसे हर कदम पर गलत साबित करने की कोशिस ना करें कभी भी उसे यह मोकान ना दे कि वह आपको अपने अस्तर तक गिरा दें उसे इज्जत दे और तहजीब से पेशाएं जो उसे दुविधा में डाल देगा कारण चाहे कोई भी हो अस्तिति को स कि उसे जगरे की उमीद रहती है तीन माफी मांगे जाने की उमीद ना करें कुछ लोगों को माफी मांगना बहुत मुश्किल लगता है चाहे उन्होंने गल्ती भी की हो चार छोटी-छोटी बातों में राई का पाहार ना बनाए तर्क का मतलब सिर्फ सही पर सही बात कहना ही नहीं है बलकि यह भी है कि जो नहीं कहना चाहिए उसे ना कहा जाए यह जरूरी है कि बच्चों को अपनी बात कहने की कला तो सिखाई चाहे लेकिन पलट कर जवाब देने की नहीं बरे होने के नाते बिना जगरालू हुए और सहमती की कला हमें सीखनी चाहिए बहास के दोरान एक व्यक्ति कैसे बेभार करता है और अपने आपको संभालता है उससे उसकी परवरिस्त का पता चलता है बहुत पहले मैंने सीख लिया था कि सुवर से कुष्टी कभी नहीं लड़ें आप तो मैले हो जाएंगे साथ ही यह सुवर को अच्छा लगता है साइरस जिंग विचार विमर्स या तर्क को सुरू करने के तरीके एक खुले विचारों वाला बने दो बहस में घसीटे ना जाएं तीन बीच में नटों के चार अपने विचार कहने से पहले दूसरे के विचार सुनें पांच बात असपश्ट करने के लिए सवाल पूछें इससे दूसरे ब्यक्ति को बोलने से पहले सोचना परेगा, छे, बढ़ा चरा कर ना कहें, साथ, बात मनमाने के लिए उटसा दिखाए, जबरस्ति नहीं, आठ, बात स्विखार करने के लिए तयार रहें, छुटी-छुटी बातों के लिए समझोता करें, लेकिन अपने सित्वांतों के यह नहीं, दस, हर चीज को इज़त, पेज़ती का मुद्धा बना कर परतिष्ठा का प्रस्वना बनाए, यह ग्यारा, अपने परतिदंद्वी के गर्व को ठेश पहुचाना, उसे अराम से पीछे हटने का मुका दे, दुद्कारना ठेश पहुचा सकता है, बारा, नरम उसके बेबुनियाद और कमजोर दर्ग की तरफ हिसारा करते हैं, बिचार विमर्ज के दोरान ऐसे सब्दों का इस्तमाल अच्छा साबित हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है, हो सकता है, मैं गलत हूँ, बहस को खत्म करने का एक तरीका यह भी हो सकता है, कि हम अपनी अग्या दिखाते हुए इस तरह के सवाल पूछे, आप ऐसा क्यों महसुस करते हैं, आप क्या थोरा और विस्तार से बता सकते हैं, क्या आप अपनी बात थोड़ी और असपश्ट कर सकते हैं, अगर इन में से किसी से भी बात ना बने, तो ज्यादा बहतर होगा कि विनर्मता, और ताजीब से और सहमती के लिए सहमत हो जाएं, चौधवा कतम, इधर उधर की या पीट पीछे बात ना करें, याद रखें जो लोग आपके सामने दूसरों की बात करते हैं, वे आपकी पीछे आपके बारे में भी बाते करते हैं, गप्पे हांकने और जूट बोलने का क जल्दवाजी में है, मगर उन्हें मजे लेकर सुनाता है, एक गप्पी अपने काम पर कभी ध्यान नहीं देता, क्योंकि ना तो उसके पास काम होता है और नहीं दिमाग, एक गप्पी की दिल्चसपी उर्थी खवरों को सुनने या छिप छिप कर बातें सुनने में तो होत है, लेकिन काम की बातें सुनने में नहीं, गप्पे मारना एक ऐसी कला है, जिसमें कुछ खास कहा भी नहीं जाता, और ना कुछ अनकहा छूटता है, किसी ने ठीक ही कहा है, छोटे लोग दूसरों के बारे में बाते करते हैं, बीच के लोग चीचों के बारे में बाते करते हैं और महान लोग सुझाओ के बारे में गप्पे करने से किसी के चरित की निंदा और बदनामी भी हो सकती है गप्पे सुनने वाले उतने ही दोसी हैं जितने की गप्पे करने वाले गप्पे हाकने वाला अकसर अपनी ही बातों के जाल में फस जाता है गप इनसान का आदर न पाना वाला और नीचे वाला होता है। अगली बार जब आप इधर उधर की बातें करें या पीठ पीछे बातें करें तो खुझ से पूछें क्या यह सच है। रख सकता हूँ। गप्पे करने से बचें याद रखें बड़े मुह वाले छोटी बातें करते हैं। पांच्वा कदम अपने वायदों को कमिंटमेंट में बदलिए। वायदा और कमिंटमेंट में क्या अत्तर है। वायदा अपनी मन की इच्छा को जाहिर करता है। कमिंटमेंट एक ऐसा वायदा है जो हर हाल में पूरा होगा चाहे कुछ भी हो। मैं गएर जरूरी गएर कानुनी और अनितिक बातों को सामिल नहीं करता। कमिंटमेंट चरित्र से आता है और विश्वास को बढ़ाता है। क्या आप कलपना कर सकते हैं कि यदि किसी एक का किसी दूसरे से कमिंटमेंट ना होगा तो या संसार खैसा होगा। फिर इनके बीच का रिष्टा क्या होगा। कमिंटमेंट के बिना कोई चीज आज तक अस्थाई नहीं बनी। कमिंटमेंट काता है इस अनिस्चित दुनिया में मैं भरोसे मंद हूँ, अनजाने भविश में मैं अस्थीर हूँ। बहुत से लोग कमिंटमेंट को बंद जाना समझने की फूल करते हैं। वास्तव में यह सच नहीं है। कमिंटमेंट आपकी आजादी नहीं छीनता वास्तव में यह आपको और आजादी देता है। क्योंकि इस से आप सुरचित महसूस करते हैं। सबसे महत्पून कमिंटमेंट जो हम कभी कर सकते हैं, वा अपने आदर्सों के परती होता है। इसलिए यह जरूरी है कि हमारे आदर्स सही हो। मिसाल की तोर पर अगर मैं एक ऐसे नेता का समर्थन करने के लिए फुद को कमिंट करता हूं, जो बाद मैं एक चरम चरस गाजे का बेपारी बन जाता है, तो क्या मुझे उसके लिए कमिंटमेंट बनाए रखना चाहिए। नहीं, बिल्कुल नहीं। सुख और दुख में कमिंटमेंट रिस्तों की मजबूती बनाए रखता है, यह इनसान की सक्सियत और रिस्तों में जलगता है। सोलवह कदम, एहसान तो मानें लेकिन एहसान मंदी की उमीद न करें। एहसान एक फुबसूरत सब्द है, हमें सुख गोजार होना चाहिए। एहसान मंदी एक एहसास भी है और बावना भी। यह हमारी सक्सियत को सुधारती है और चडित्र बनाती है, विनर्मता से एहसान मंदी आती है, यह दूसरों के परती अभाळ दिखाने का एक भाव भी है। यह भाव दूसरे के परती अपनाए गए अपने नजरिये से पता चलता है और हमें बैभार में जलगता है। एहसान का मतलब यह नहीं कि अच्छे कामों का बदला चुकाया जाए क्योंकि एहसान सिर्फ एक लेंदेन नहीं है। बदले में किया गया काम एक अच्छे काम का असर खत्म नहीं करता। दया, देखभाल और धैरज अनमोल है। इसकी किमत नहीं चुकाई जा सकती। एहसान मंदी हमें क्या सिखाती है या हमें आपसी सहयोग और एक दुसरे के पड़ती समझ की कला सिखाती है। एहसान मंदी इमंदारी से होनी चाहिए, धन्यवाद कहना भी एहसान मंदी को दिखाता है। अक्सर हम लोग अपने बहुत नजदिगी लोगों जैसे जीवन साथी, सम्मंदी, दोस का सुखर बजार होना भोल जाते है। एहसान मंदी उन सभी गुनों में सबसे उची है जो एक सक्चे और इमंदार इंसान का चरीत रोर सक्सियत बनाती है। अहंकार अक्सर एहसान मं और विनर्मता के गुनों को हम अपना लेते हैं तो हमारा बेभार अपने आप ही सही होने लगता है। एहसान मंदी जीने का एक तरीका होना चाहिए जिसे हम जितना भी दिखाए कम है। यह मुसकान धन्यवाद या परसंसा के भाव से जाहिर हो सकता है। सोचिए पास पहले से मौजूद हो उनका एहसान हम बहुत कम व्यक्त कर पाते हैं। मुरकर देखिए और उन लोगों को याद करने की कोशिस किजिए जिनका अच्छा असर आपके जीवन पर पड़ा हो। आपके माबाप, सिक्षक या कोई भी दूसरा जिसने आपकी सहता करने के ल अईसा लगे कि उन्होंने अपना करतब निभाया है लेकिन वास्तब में ऐसा नहीं है। उन्होंने अपनी इच्छा से अपने समय, महनत, पैसा और कई चीज़ों का आपके लिए त्याग किया है। उन्होंने आपके परती प्रेम के कारण ऐसा किया ना कि आपके सुक्रव पुजारी पाने के लिए किसी मोड पर बेक्ती इस बात को महसुस करता है कि उसकी जिन्दगी को समारने में कितनी महनत की गई है। सायत आज भी देर नहीं हुई उन्हें धन्यवाद देने के लिए यही वह समय है जब आप बदले में कुछ कर सकते हैं। प्रेम में वे तो सिर्फ एक को छोड़कर सब जा चुके थे। उसमें जीसस को धन्यवाद देने की विनर्मता थी। तब जीसस बोले मैंने कुछ भी नहीं किया। इस कहानी से क्या सबक मिलता है। एक ज्यादातर लोग एहसान फरामोस होते हैं। दो एहसान मानने वाला इंसान आसा सबहरन होता है। तीन जीसस ने सचमुच उन्हें नया जीवन दिया है। और कहा मैंने कुछ भी नहीं किया। जीसस की तरफ हमें भी एहसान की उम्मीद नहीं करना चाहिए। उपर का उधारन हमारे व्यभार और सक्षियस में लागू होता है। हम किसी को थोड़े दिनों के लिए रोटी कपरा देदेते हैं और कहते हैं, देखो मैंने इसके लिए कितना किया। हम अपने इस परुकार को अपने दिमाग में कितना बढ़ा चरहा देते हैं। हम अकषर सुनते हैं, अगर मैं नहीं होता तो यह आदमी आज सरक पर रोता। क्या अंकार है इत्पाक से जब लोग दूसरों से काम निकलवाने के लिए ऐसी बाते करते हैं इत्पाक से क्या आप मेरे लिए यह कर सकते हैं ऐसा कहकर वे काम करने या ना करने के महतु को कम कर देते हैं मैंने यह पाया है कि अगर हम जिन्दगी में किसी के लिए कोई भी काम करते हैं तो यह इतिफाक से नहीं होता बल्कि हमेशा खास तोर पर होता है एक अच्छे इंसान के नजरिये से देखा जाए तो काम करने वाले कुछ भी काम एहसान समझ कर नहीं करते अगर दूसरे की मद करी बात नहीं होती यह हमेशा खास तोर से होती है और ऐसा करना ही उचित है इस कहावत में बहुत सक्चाई है कि नेकी कर कुए में डाल सतरवा कदम भरोसे मंद बने और वफादारी निभाने का प्रयाज करें पुरानी कहावत है एक छटांक वफादारी एक सेर चालाकी से ज्यादा अच्छी है यह सर्व्यापी अटलनियम है काविलियत बहुत जरूरी है लेकिन भरोसे मंद होना अनिवार्ज है अगर आपके साथ कोई ऐसा व्यक्ति है जिसमें सारी खूबियां है लेकिन वह भरोसे मंद नहीं है तो क्या ऐसे व्यक्ति को आप अपनी टीम में रखना पसंद करेंगे नहीं बिलकुल नहीं मुझे यकीन था कि तुम जरूर आओगे दो बचपन के ऐसे दोस्त थे जो स्कूल कालेज और यहां तक की फोज में भी साथ ही भरती हुए यूद छिर गया और दोनों एक ही यूनिट में थे एक रात उन पर हमला हुआ चारो तरफ गोलियां बरस रही थी ऐसे में अंधेरे से एक आवाज आई हैरी इधार आओ मेरी मदद करो हैरी ने अपने बचपन के दोस्त बिल की आवाज फोरन पहचान ले उसने अपने केप्टन से पूछा क्या मैं जा सकता हूं केप्टन ने जवाब दिया नहीं मैं तुम्ह फिर वही आवाज आई हैरी आओ मेरी मदद करो हैरी चुप बइठा रहा क्योंकि केप्टन ने उसे जाने की इजाज़त नहीं दी थी वह आवाज बार बार आई हैरी अपने को और अधिक रोक ना सका और उसने केप्टन से कहा केप्टन वह मेरे बच्पन का दोस्त है ले आया, उन लोगों ने पाया कि बिल तो मर चुका था, अब कैप्टर नराज हो गया और हैरी पर चिल लाया, मैंने कहा था न कि वह नहीं बचेगा, वह मर गया है और तुम भी मारे जाते और मैं एक और आदमी खोब बैठता, तुम्हारा जाना एक गलती थी, हैरी ने जव किया वह ठीक था, जब मैं बिल के पास पहुंचा तो वह जीवित था, और उसके आखरी सब्ज थे, हैरी मुझे यकीन था कि तुम जरूर आओगे, अच्छे रिष्टे मुश्किल से बनते हैं और एक बार बन जाएं तो उन्हें निवाना चाहिए, हमें से अक्सर कहा जात हैं, हमें अपने परिवार, दोस्तों और उन लोगों जिनकी हम परवाह करते हैं, जो हम पर निर्वर्क हैं और हम पर भरोसा करते हैं, उनके लिए त्याग या कुर्वानी करने की जरूरत है, अठारवा कतम, द्वेस न रखें, छमा करें और भूल जाएं, कूरा इकठा कर करने वाले न बने, क्या आपने वह कहावा सुनी है कि माफ तो कर सकता हूं, लेकिन भूल नहीं सकता, जब एक व्यक्ति माफ करने से इंकार कर देता है, तो वह उन सभी दर्वाजों को बंद कर देता है, जिने खोलने की किसी दिन उसे जरूरत पर सकती है, जब हम मन में की दोस्ती में दरार पर गई, और वे 25 साल तक एक दूसरे से नहीं बोले, जेरी मिर्तु सया पर पढ़ा था और दिल पर बोज लेकर मरना नहीं चाहता था, इसलिए उसने जिम को बुलवाया और माफी मांगते वे कहा, हम एक दूसरे को छमा कर दें और पिछली बातों को भूल जाएं, जिम ने सोचा यह अच्छा विचार है और उसने जेरी से अस्पताल जाकर भेट करने का फैसला किया, उन्होंने बीते पचीस सालों को याद किया, अपने मतवेदों को भुलाया और घंटों साथ गुजारे, जब जिम जाने वाला था, जेरी पीछे से चिला कर बोला, जिम अगर मैं नहीं मरा तो याद रखना या माफी मानी नहीं जाएगी, द्वेश भाव रखने के लिए जीवन बहुत छोटा है, द्वेश रखना बियर्थ है, लानत है मुझे पर, जहां एक तरफ द्वेश रखना अच्छी बात नहीं, वहीं बार बार चोट किसी ने ठीक ही कहा है, तुम मुझे एक क्वार दोखा देते हो, तो तूम पर लानत है, तुम मुझे दोबारा दोखा देते हो, तो मुझे पर लानत हैर। का मतलब यह था कि दुबारा ठगे जाना या धोखा खाना अकल की बात नहीं है 19 कदम सच्चाई इमंदार और निस्कपट बनने की प्रैक्टिस करें कई बार सच्चाई की चमक सेटान की रोशनी दिखाने के बजाए और अंधा बना देती है इमंदारी का मतलब है कि सच्चा और असली होना न की नकली और जूटा अपने उपर भरोसे मंद होने की च्छाप लगवाईए और अपनी पहचान एक विश्वस्निय ब्यक्ति के रूप में बनाईए अगर कोई चीज है जो घर में दफ्तर में और समाज में रिष्टों को बनाती है तो व अपने और दूसरों के परती सम्मान दरसाती है इमंदारी इमंदार होने में है ना कि इमंदार दिखने में जूट की रब्तार भले ही देज हो मगर सच टिकाओ होता है इमंदारी कंपनी के टाइटल ब्रोसर या उहदे में नहीं बलकि लोगों के चरित्र में पाई जाती ह क्या अपनी इमंदारी से समझोता करना और जीतने या आगे बढ़ने के लिए छोटे रास्ते चुनना उचित है बैमानी से जीती हुई ट्राफी हासिल करके क्या कोई इंसान फुष से वास्ता में फुष रह सकता है ट्राफी जीतने से कहीं ज़्यादा महतकुन है एक अच्छा इंसान बनना एक सेर मक्षन एक किसान एक बेकर को एक सेर मक्षन बेचा करता था एक दिन बेकर ने या परखने के लिए की मक्षन एक सेर है की नहीं उसने दोबारा तोला और उसने पाया की मक्षन कम था इस बात से वह गुस्टा हो गया और किसान को अदालत में ले गया जज ने किसान से पूछा कि उसने तोलने के लिए किस बाट का इस्तेमाल किया था किसान ने जवाब दिया हुजूर मैं अग्यानी हूँ मेरे पास तोलने के लिए कोई सही बाट नहीं है लेकिन मेरे पास एक तराजू है जज ने पूछा तो तुम मक्खन को कैसे तोलते हो किसान ने जवाब दिया इसने मक्खन को तो मुझसे अब खरिदना शुरू किया मैं तो बहुत पहले से इससे एक सेर ब्रेड खरिद रहा हूँ रोज सुबा जब बेकर ब्रेड लाता है तो मैं ब्रेड को बाट बना कर बरावर का मक्खन तोल कर दे देता हूँ अगर इसमें किसी का दोस है तो वह है बेकर का इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है जिन्दगी में हमें वही वापस मिलता है जो हम दूसरों को देते हैं जब भी आप कोई कदम उठाएं तो खुच से यह सवाल पूछें क्या जो पैसा मुझे मिलता है उसके बरावर की मैं मेहनत भी कर पाता हूँ अगर हाँ तो मुनासिब है अगर नहीं तो उस पैसे पर हमारा हक नहीं है इमंदारी और बैमानी एक आदत बन जाती है कुछ लोग बैमानी की प्रैक्टिस करते हैं और सीथे मू बड़ी असानी से जूट बोल सकते हैं दूसरे इतना जूट बोलते हैं कि सच क्या है यह भी भूल जाते हैं मगर वो वे किसको दोखा दे रहे हैं किसी और को नहीं बलकी खुद को इमंदारी तहजीब से पेस की जाती है कुछ लोग निर्दाई इमंदार होने में गर्ब महसूस करते हैं ऐसा लगता है कि उन्हें उस निर्दाईता में जादा अनदाता है बजाय इमंदारी में इमंदारी परतने में सब्दों का चुना और बैभार मातकुन है सच्चाई हमेशा आपकी मनपसंद नहीं होती सच बिना कठफोर वे भी बोला जा सकता है लेकिन ऐसा हमेशा संभब नहीं होता एक इमंदार दोस्त की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वह सच्चा हो कुछ लोग करवे सच से बचने के लिए ऐसे चापलूस दोस्तों का चुना करते हैं जो वही बोलते हैं जो उन्हें पसंद हो वे खुद को दोखा देते हैं या सच जानते हुए भी कि उनके दोस्त सच्चे नहीं है सच्ची आलोचना तकलीफ देख हो सकती है अगर आपका परिचय बहुत सारे लोगों से हो मगर दोस्त बहुत ही कम हूँ तो यहीं रुपकर अपने रिष्टों की गहराई को परखने की जरुवत है इमंदारी की कमी को चतुराई, जनसंपर्क और राजनिती का नाम दिया जाता है सवाल यह है कि क्या असलियत में ऐसा है जूट बोलने के साथ सबसे बड़ी समस्याया है कि बेक्ति को अपने जूट याद रखने पड़ते है इमंदारी में डीर्था और कमिंट्मेंट की जरुवत होती है कितनी बार हम लोग इन बातों के दोसी रह रहे है सपेद जूट चापलुसी सच्चाइची पनाया आधे सच बोलना चुप रह कर सबसे बड़ा जूट बोलना खुद को एक इमंदार इंसान बनाएं तो आप निश्चित हो सकते हैं कि दुनिया में एक धूर्थ आदमी कम हो गया थामस कारलायल विश्वसनियता उस चरवाहे लरके की कहानी हम सभी जानते हैं जो भेरिया आया भेरिया आया चिलाता था गाउवाले को परिसान कर बच्चे ने मजा लेने की सोची और वह चिलाया बचाओ बचाओ भेरिया आया गौवाले ने उसकी आवाज सुनी और उसे बचाने दोड़े जब वे वहाँ पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वहाँ कोई भेरिया नहीं था और वह बच्चा उन पर हसने लगा वे सब चले गए अगले दिन उस लड़के ने फिर वही चाल खेली और गौवाले फिर मदद के लिए दोरे तीसरे दिन वह लड़का जब भेरों को चरा रहा था तो उसने सचमुच एक भेरिया देखा और मदद के लिए चिलाया गौवालों ने उस लड़के की आवाज तो सुनी मगर उसकी मदद के लिए कोई नहीं आया उन्होंने सोचा की लड़का फिर वही चाल खेल रहा है और उन लोगों ने उस पर यकीन नहीं किया उसकी बेरे खा गई और नुपसान हो गया इस कहानी से क्या सिक्षा मिलती है इस कहानी से सिक्षा मिलती है कि जब लोग जूट बोलते हैं तो अपनी विश्वस्नियता खो देते हैं एक बार जब वे अपनी विश्वस्नियता खो देते हैं तो सच बोलने पर भी कोई उनका यकीन नहीं करता जब इंसान पर जूटे होने की छाप लग जाती है तो वह सच भी बोले लेकिन कोई उसका यकीन नहीं करता एक अच्छे चरित्र का गुन है इमंदारी सच को दो गलत तरीके से पेस किया जा सकता है एक अधूरे सच या अधूरी जानकारी दो बढ़ा चरा कर बुला गया सच आधे अधूरे और गुमा फिरा कर पेस किये गए सच से बचे एक नाविक तीन साल से एक ही जहाज पर काम कर रहा था एक रात वह नसे में धुत हो गया और ऐसा पहली बार हुआ था केप्टन ने इस घटना को रैस्टर में दर्ज कर लिया नाविक आज रात नसे में धुत था नाविक ने यह बात पढ़ ली और वह जानता था कि इस एक वाक से उसकी नोकड़ी पर असर पड़ेगा इसलिए वह केप्टन के पास गया माफी मांगी और केप्टन से कहा कि जो कुछ भी उसने लिखा है उसमें यह भी जोड़ दें कि ऐसा तीन साल में पहली बार हुआ जो असलियत है और पुरी बात है केप्टन ने मना कर दिया और कहा मैंने जो कुछ भी रजिश्टर में धर्ज किया वही असली सर्च है अगले दिन रजिश्टर भरने की बारी नाविक की थी उसने लिखा आज की रात केप्टन ने सराब नहीं पी केप्टन ने इसे परहा और नाविक से कहा कि इस वात को या तो वह बदल दे या इसमें पुरी बात लिखने के लिए आगे कुछ और लिखें क्योंकि जो लिखा गया उससे जाहिर होता था कि केप्टन हर राज सराब पिता था नाविक ने केप्टन से कहा कि उसने जो कुछ भी रजिश्टर में लिखा वही सच था दोनों बातें सही थी लेकिन दोनों से जो संदेश मिलता है वह एकदम भटकाने वाला है और उसमें सच्चाई की जलक नहीं है बढ़ा चड़ा कर कहना बढ़ा चड़ा कर कहने से दो बातें होती है एक यह किसी भी बेक्ति की बात के असर को कम करता है और उसकी विश्वस्नियता गड़ती है दो यह एक लट की तरह है यह एक आदत बन जाती है कुछ लोग बिना बढ़ाय चड़ाय सच कह नहीं पाते सदभाव रखें और निस्कपट बने सदभाव मन की इच्छा है इसका सबूत देना मुश्किल है लेकिन यह हमारे बेभार में जलगता है निस्कपट होकर दूसरों की मदद करने की भावना से ही हम अपने लक्षों को प्राप्ट कर सकते हैं दिखावे से दूर रहे मुसीवत में परे दोस्त से पूछना मेरे लायक कोई काम हो तो बताओ बहुत अखरता है क्योंकि बहुत बारिया दिखावे के लिए कहा जाता है लेकिन बगेर मन की इच्छा कि अगर आप सचमुछ मदद करना चाहते हैं तो करने लायक कोई भी काम चुन लेजिए और कीजिए बहुत लोग अपने स्वार्थ को छिपाने के लिए इंसानियत का नकाव लगा लेते हैं ताकि जब कभी उन्हें तकलीफ हो तो वे बदले में हग से सहता मांग सके जूटी और व्यकार की नाटकवाजी से दूर रहे साबधान निस्कपटता सही फैजले का माप डंद नहीं है एक इंसान निस्कपट होते हुए भी गलत हो सकता है काम खुद बखुद बोलते हैं सब्द नहीं किसको है प्यार सब से ज़ादा जब नन्हा जान कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ मा फिर अपने भी काम छोड़ कर वह पुपी उच्छालता हुआ बगीचे में जूलने चला जाता है और छोड़ जाता है मा को पानी भरने और लकडियों लाने के लिए जब रोजी नेल कहती है मैं तुमसे प्यार करती हूँ मा इतना की सब्दों में बयान करना मुश्किल है तो वह आधे दिन तक मा तो परिसान करती रही और जब वह खेलने चली गई तो मा ने राहत की सांस ली मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ मा इस बार भैन ने कहा मैं कितनी खुस हूँ कि आज स्कूल बंद है इसलिए मैं आज जी भरकर तुम्हारी मदद करूंगी और वह छोटे भाई को गोद में लेकर जोलाती रही जब तक कि वह सो न गया फिर उसने जारो उठाई और फर्श साफ किया वह पूरे दिन काम करती रही और खुस रही उतनी ही खुस और मददगार जितना की एक बच्चा हो सकता है हम तुम्हें प्यार करते हैं मा तीनों ने फिर कहा और सोने के लिए चले गए आपकी समझ में उस मा की क्या राय थी किसको है प्यार सबसे ज़्यादा उसमें जय एलिसन इमंदारी और निष्ठा बनाए रखें प्राचिन ग्यान कहता है ऐसी कोई सी चीज जो बेची और खरी दी जाए वह तब तक मुलेवान नहीं होती जब तक उसमें एक अनमोल खुवी ना हो जो बिकाव नहीं है वह खुवी क्या है वह अनमोल खुवी जो हर चीज में होती है वह है उसके बनाने वाले की विश्वस्नीयता इमंदारी और उसकी परतिष्ठा यह राज नहीं है लेकिं अनमोल जरूर है इमंदारी का दूसरा पहलू है जिस पर सवाल लग सकता है तीन अधिकारी इस बात पर जगर रहे थे कि खाने का बिल कौन देगा एक ने कहा मैं दूँगा क्योंकि मुझे टेक्स में छूट मिल सकती है दूसरे ने कहा मुझे देने दो क्योंकि मुझे कमपनी से मिल जाता है तीसरे ने कहा मैं भैसा दूँगा क्योंकि अगले सब्ता मैं दिवालिया होने की कुष्णा करने जा रहा हूँ विश्वा कदम विनम्रता की प्रैक्टिस करें विनम्रता के बिना आत्म विश्वास आंकार है विनम्रता सारी कुवियों की बुनियाद है यह महानता को दर्शाती है और बरप्पन की पहचान है सच्ची बिनर्मता अकरसित करती है लेकिन बनावती बिनर्मता बेमुक करती है और परे धकेलती है बहुत साल पहले एक गुरसवार ने उस सेनिकों को देखा जो एक लकड़ी के गठे को उठाने में नकामयाब हो रहे थे नायक भी वहीं ख़ड़ा था जब सेनिक संघर्स कर रहे थे गुरसवार ने नायक से पूछा कि वह उनकी मदद क्यों नहीं करता नायक ने जवाब दिया मैं इनका नायक हूँ और मेरा काम इनको आदेश देना है गुरसवार अपने गोड़े से उतर कर उन सेनिकों के पास गया और उसने उस गठे को उठाने में मदद की उसकी मदद से वह गठा उठा दिया गया गुरसवार चुपचा अपने गोड़े पर सवार हो गया और उस नायक से बोला अगली बार जब तुम्हें सहयता की जरुवत परे तो तुम अपने कमांडर इंचीफ को बुला लेना जब वह गुरसवार चला गया तो नायक और सिपाईयों को पता चला कि गुरसवार और कोई नहीं बलकि जोर्ज वासिंग्टन थे बरे लोगों का यही तो बरप्पन है संदेश बिलकुल साफ है सफलता और विनमता हाथ में हाथ डाले चलती है जब दूसरे आपकी परसंसा करते हैं तो आवाज बहुत दूर तक जाती है जरा इसके बारे में सूचिए सादगी और विनमता महंता की दो भाचान है विनमता का मतलब अपने आपको गिराना नहीं गिराना तो अपने आपको छोटा बनाने के समान होगा 21. कदम दूसरों को समझने और खयाल रखने वाला बने रिस्तों में हम सभी से गलतिया होती है कभी-कभी हम दूसरों की जर्वतों के परती रुखे या और सम्विदन सील हो जाते हैं खासकर उनके परती जो हमारे बहुत कड़ीबी है फिर इससे मायूसी और नाराज की पैदा होती है मायूसी से बचने के लिए आपसी समझदारी जरूरी है आपसी रिष्ते लोगों के परफेक्ट होने के वजह से नहीं बनते बलकि उनकी आपसी समझदारी और परवाह करने की वजह से बनते हैं दूसरों का ख्याल रखने वाला बनने से जादा संतोस मिलता है बजाए सिर्फ एक अच्छा इनसान बनने के ख्याल रखने वाले नजरिये से आपकी अच्छी छवी और ख्याती अपने आप ही बन जाती है जो आपके जीवन का सबसे बेहतर पीमा है जिसके लिए कुछ खास खर्च नहीं करना पड़ता कुछ लोग समझदारी दिखाने और खयाल रखने की कमी को पैसें से पूरा करने की कोशिस करते हैं समझदारी दिखाना और प्रवाह करना पैसों से ज़्यादा महत्पुन है और अगर आप चाहते हैं कि दूसरे आपकी प्रवाह करें और आपको समझें तो आपको भी उनके लिए वही करना पड़ेगा आपसी तालमिल का असली अधार भी समझदारी ही है उदार बनने की प्रैक्टिस करें यह भावनात्मक परिभकता और समझदारी की पाचान है उदार होने का मतलब है कि आप बिना किसी के कहें उनका खयाल रखें और उनके लिए सोचें बिचारें उदार लोग जीवन की नयमतों का जैसा अनुभव करते हैं वैसे स्वार्थी लोग सपने में नहीं कर सकते समझदारी दिखाएं क्योंकि स्वार्थी होने की कीमत चुकानी ही परती है दूसरों की भावनाओं के परती उदार और समेदन सील बने ब्यभारिक रूप से समझदार बने किसी भी रिष्टे में ब्यभारिकता बहुत महत्तपूर्ण है ब्यभारिकता का मतलब है किसी ब्यक्ति को नराज किये बगएर अपनी बात कह देने की कावलियत दयालुता बैसे से बहुत महगा कुटता खरिदा जा सकता है मगर आपकी प्यार और दयालुता की वज़ा से ही वह पूछ हिलाएगा दया का भाव जितनी जल्दी हो दिखना चाहिए क्योंकि ऐसा करने में कब देर हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता दयालुता एक ऐसी भासा है जिसे बहड़े सुन सकते हैं और अंधे देख सकते हैं एक दोस्त के जीवी रहते उसके परती दयालुता दिखाना बेहतर है बजाए इसके की उसके मरने पर उसकी कबर पर फूल चरह है दयालुता से इंसान अच्छा महसूस करता है चाहे वह किसी और के लिए दिखाता हो या उसके साथ दिखाई गई हो मिठी बोली बोलने से जीव को कोई तकलीफ नहीं होती 22. कदम हर रोज विनर्व बनने की प्रैक्टिस करें विनर्वता का मतलब दूसरों का खयाल रखना यह उन दर्वाजों को खोलती है जिने खोलना मुश्किल हो एक तहजीव वाला मगर कम परतिवहसाली इंसान जीवन में बहुत आगे बढ़ेगा बज़य उसके जो परतिवहसाली तो है लेकिन तहजीव वाला नहीं है छोटी छोटी बातें अहमियत रखती है और बरा फरक डालती है क्या आपको कभी किसी हाथी ने काटा है सीधा सा जवाब है नहीं क्या आपको किसी मच्छड ने काटा है हम में से बहुतों को हम सभी सफन जीवन जीने के लिए पैदा हुए हैं मगर हमारी आदतें और माहूल हमें असफलता की ओर ले जाते हैं हमारा जन्म जीत के लिए हुआ है मगर माहूल की वज़ा से हमने हारना सीख लिया है हम अक्सर ऐसी बाते सुनते हैं उस आदमी की किस्मत अच्छी है मिट्टी छुता है तो सोना बन जाता है या फिर वह बदकिस्मत है वह कुछ भी छुए मिट्टी हो जाता है मगर यह सच नहीं है अगर आप जाचें पर्खें तो पाएंगे कि जाने या अंजाने सफल लोग अपने हर काम में सही कदम उठा रहे हैं जबकि हारने वाले लोग अपने हर काम में वही गलतियां दोहरा रहे हैं याद रखें प्रैक्टीस से पुर्णता नहीं आती बलकि सिर्फ सही प्रैक्टीस से ही पुर्णता आती है practice हर उस काम को अस्थाई बना देती है जिसे हम बार-बार करते हैं कुछ लोग अपनी गलतियों की ही practice करते रहते हैं और वे उसी में perfect हो जाते हैं इसलिए वे गलतियां करने में माहिर हो जाते हैं और गलतियां उनके बेवार में खुद बखँद आने लगती है बेवसाइक लोग अपना काम असानी से इसलिए कर जाते हैं क्योंकि उन्होंने उस काम में पूरी महारत हासिल कर ली होती है बहुत से लोग काम सिर्फ तरक्की को दिमाज में रख कर करते हैं लेकिन वे जिनकी अच्छा काम करने की आदत बन जाती हैं वही तरक्की के असली हकदार हैं किसी चीज की आदत डालना खेती करने के समान है इसमें समय लगता है यह बेक्टी के अपने अंदर से उपजती है एक आदत दूसरी आदत को जन्म देती है अंतर प्रेर्णा एक बेक्टी से काम सुरू कराती है प्रेर्णा उसे सही राह पर बनाए रखती है और आदत की वजह से अस्थाई रूप ले लेती है और काम फुद बखुद होता चला जाता है संकत के समय में भी साहस दिखाना लालच के सामने आत्मसयम दिखाना दुख के सामने कुसी चुनना निरासा के सामने चरित्र दिखाना और बाधाओं में भी अवसर की तलास करना ये गुन सिर्फ संयोग या किसमत से नहीं आते बलकि ये तो सारिलिक और मांसिक रूप से की ग कि हमने प्रैक्टिस से की है फिर चाहे वह नकारात्मक हो या सकारात्मक जब हम छोटी छोटी बातों में कायरता और बैमानी जैसे अगुन अपनाते हैं तो यह सोचकर कि जब बड़े काम करने होंगे तब साहस और इमंदारी जैसे सही गुन दिखाएंगे मगर ऐसा हो नहीं पाता क्योंकि हमने अच्छे गुनों की प्रैक्टिस नहीं की है क्योंकि जिस चीज की प्रैक्टिस करते हैं वही वेभार में जहलती है जब हम खुद को एक बार जूट बोलने की छूट दे देते हैं तो अगली बार जूट बोलना थोड़ा और आसान हो ज जाता है सफलता की फिलासफिक है कायम रहें और संयम रहें जिसे करना चाहिए उसे करो और जिसे नहीं करना चाहिए उससे बचो जब तक हमारी आदत नहीं बन जाती तब तक जो जरूरी है उस पर कायम रहें और गएर जरूरी में संयम बढ़ते हैं इंसान की फित्रत है कि वह दिमाग से कम और दिल से ज़्यादा काम लेते हैं, इमंदारी और निष्ठा हमारी प्रैक्टिस और यकीन का नतीजा है, कोई भी काम जिसे हम लंबे अर्शी तक करते हैं, वह हमारे व्यक्तित का एक हिस्सा बन जाता है और आदत भी, एक इंसान ज जो हमेशा इमंदारी बरतता है, जब भी पहली बार जूट बोलता है, तो पकड़ा जाता है, जबकि किसी ने जूट बोलने की ही प्रैक्टिस की हो, तो पहली सच बोलने पर पकड़ा जाता है, खुज से और दूसरों से इमंदारी या बैमानी बरतना दोनों ही आदतें ब बनाती है इससे पहले कि आप आदत को अपनाने की सोचें आदत आपको अपना चुका होती है हमें सही सोचने की आदत डालने की जरुरत है किसी ने कहा है हमारे विचार काम की तरफ ले जाते हैं काम से आदतें बनती है आदतों से चडित्र बनता है और चडित्र से हमारा भव आदतन होता है यह पिना सोचे समझे अपने आप होता रहता है चरित्र हमारी आदतों का मिला जुला रूप होता है अच्छी आदतों वाला इंसान अच्छे चरित्र वाला माना जाता है और एक बुरी आदतों वाला इंसान बुरे चरित्र वाला माना जाता है आदतें तरक और समझदारी से कहीं ज़्यादा सक्विसाली होती है आदतें अपने शुरू में इतनी मामूली लगती है कि आप धिहान नहीं देते और बात में वे इतनी मजबूत हो जाती है कि उनसे छुटकारा मिलना मुस्किल है आदतों का विकास या तो अंजाने में होता है या निश्य पुर्वक्त मुझे याद है कि बच्पन में मेरे माता पिता कहते थे तुम अच्छी आदतें डालो क्योंकि आदतें ही चरित का निर्मान करती है हम आदतें कैसे बनाते हैं? किसी काम को जब बारबार किया जाये तो वह एक आदत बन जाती है हम काम करने से ही सीखते है साहस भरा वेभार करने से हम साहस सीखते है इमंदारी और निर्पेख्षता के गुन हम की प्रैक्टिस से सीखते है इन ही गुनों की लगातार प्रैक्टिस करने से हम इन में निपुनता हासिल करते हैं और माहिर हो जाते हैं इसी तरह जब हम बैमानी गलत बैभार या अनुसासन जैसी बुरी आद्टों की प्रैक्टिस करते हैं तो उन ही में निपुन हो जाते हैं अगर हम कोई चीज अच्छा करना चाहते हैं तो यह स्वभाविक रूप से हमें सही काम करने के लिए अगर सोचना पड़े तो हम इसे कभी भी अच्छे और सही तरीके से नहीं कर पाएंगे इसका मतलब है कि हमें इसकी आदत बनानी पड़ेगी हम लगातार वातावरन या माहोल और मिडिया से प्रभावित हो रहे हैं और इनके आदी बनकर रोबोट की तरह बेवार कर रहे हैं या हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने आपको अच्छी बातों के आदी बनाएं जब मैं मार्सल आर्ट का एस्टूटेंट था तो मैंने गौर किया कि बलेक बेल्ट होल्डर भी गोसा मारने और बार रोकने जैसे साधारान एक्षन की प्रैक्टिस कर रहे थे क्योंकि जब उन्हें इन कलाओं की जरुरत पड़े तो बहुत स्वाविक रूप से इनका परियोग कर पाएं अच्छी आदतों को अपनाना मुस्किल है लेकिन उनके साथ जीना आसान है बुरी आदतें अपनाना आसान है मगर उनके साथ जीना मुस्किल है हम आदतों के आदी कैसे बन जाते हैं उस विसाल हाथी के बारे में सोचिए जो एक टन से भी ज़्यादा का वजन सिर्फ अपनी सूर से उठा लेता है जरा सोचिए कि एक हाथी को एक पतली रसी और एक फूटे से एक ही जगह पर बंधे रहने का आदी कैसे बना दिया जाता है बच्चपन में हाथी को एक मजबूत जंजीर और एक मजबूत पेर से बांधा जाता है हाथी के बच्चे की तुलना में जंजीर और पेर मजबूत होते है बच्चे को बंधे रहने की आदत नहीं होती इसलिए वह उस जंजीर को खीचने और तोड़ने की लगातार निसफल कोशिस करता रहता है एक दिन ऐसा आता है जब बच्चा समझ जाता है कि खीचने और तोड़ने की कोशिस करने से कोई भैदा नहीं वह रुक जाता है और सांध खरार रहने लगता है अब वह दिमागी रूप से इसका आदी हो चुका होता है और जब वही बच्चा एक विसाल हाथी बन जाता है तो उसे एक कमजोर रसी और कूटे से बान दिया जाता है वह हाथी चाहे तो एक जटका देने से ही आजाज हो सकता है मगर अब वह कहीं नहीं जाता क्योंकि वह बच्पन से ही दिमाग से इसका आदी हो चुका है जाने अंजाने बहुत सी चीजों का असर हम पर पढ़ता चला जाता है और हम उनके अनुसार ढलते चले जाते हैं जैसे किताबें हम पढ़ते हैं जैसी फिल्में और टीवी प्रोग्राम हम देखते हैं जैसा संगीत हम सुनते हैं जैसी संगती में हम राते हैं गारी चलाते समय अगर हम एक ही धुन बहुत दिनों तक सुनें और एक दिन टेप रिकाडर खराब हो जाए तो अंदाजा लगाईए कि हम कौन सी धुन गुन गुना रहे होंगे पागलपन की पडिवासा है कि एक ही काम को बार बार करना लेकिन हर बार अलग नतीजे की अपेक्षा कर रखना अगर आप वही करते हैं जो आप करते रहे हैं तो आपको वही मिलता रहेगा जो आपको मिलता रहा है आदतों को बदलने के लिए सबसे मुश्किल बात यह है कि जो चीज काम नहीं कर रही है उसे कैसे भुलाया जाए और जो काम कर रही है उसे कैसे अपनाया और बढ़ाया जाए गीगो सिध्धान्त कम्पिटर का एक सिध्धान्त कीगो G.I.G.O यानि गारबेज इन, गारबेज आउट है जो बिल्कुल सही है अपने अंदर गलत डालिये गलत बाहर आएगा सही डालिये, सही बाहर आएगा अच्छा डालिये, अच्छा बाहर आएगा हम जितना डालते हैं उतना ही निकालते हैं हमारा अवचितन मन भेदवाव नहीं करता हम जो कुछ भी अपने अवचितन मन में डालेंगे वह उसे स्विकार कर लेगा और वही बात हमारे बैभार में उतारेगी टेलिविजन का हमारे नेतिक मुल्यों सोचने के ढंग और संस्क्रिती पर काफी हद तक अच्छा या बुड़ा असर पड़ता है टेलिविजन ने जहां हमें बहुत सी अच्छी और फैदेमंद सुचनाएं दी हैं वहीं यह हमारी रूचियों में घट्यापन लाया है इसने हमारी नेतिकता को भरष्ट किया है और बच्चों में अपराद की परविर्थी को बढ़ाया है यह तो बोलने की आजादी या टेलिविजन की आजादी के लिए एक बहुत बड़ी कीमत है अठारा साल की उम्र तक बच्चे लगभग दो लाख हिंसा के सीन टेलिविजन पर देख चुके होते हैं क्या यह टेलिविजन ने किया है या जैसे प्रोग्राम हम देखने को चुनते हैं उन्होंने अब रिमोट कंट्रोल तो आपके हाथ में है और साथ ही फैसला भी इस्तिहार निकालने वाले अपने दर्सकों को प्रभावित करने में माहिर होते हैं निश्चित रूप से इस्तिहारों से विक्री बढ़ती है वरना कंपनियां इस्तिहार क्यों देती जब हम टीवी पर इस्तिहार देखते हैं या रेडियो पर सुनते हैं तब हमारा चितन मन उस पर ध्यान नहीं दे रहा होता मगर हमारा अब चितन मन हर उस चीज को स्विकार कर लेता है जो कुछ भी उसमें डाला जा रहा है क्या आपने कभी टीवी से बहस की है कभी नहीं हम जब पिक्चर देखते हैं तो हसते हैं और रोते भी है क्या ऐसा इस वज़ा से होता है कि उन्होंने सीट में कुछ लगाया होता है या इस वज़ा से कि हम जो भी भावनात्मक सीन देखते सुनते हैं उसी का भवनात्मक असर तुरंत हम पर होता है इन्पुट में बदलाओ करें और तो आउट्पुट खुद बदल जाएगा जेतन और अब जेतन मन याद रखिए हमारे जेतन मन के पास सोचने की सकती है यह स्विकार कर सकता है और अस्विकार भी मगर अब जेतन मन सिर्फ स्विकार करता है यह इन्पुट को लेकर कोई भेदभाव नहीं करता अगर हम अपने मन में डर, संखा, नफरत के भाव भड़े हैं तो यह आत्म सुझाओ इन सभी भावों को सक्रिय बनाकर वास्तविक्ता में बदल देगा हमारा अब जेतन मन एक डाटा बेंक की तरह है इन दोनों में अब जेतन मन ज्यादा सक्ति साली है अब जेतन मन एक गाड़ी की तरह है और जेतन मन एक ड्राइवर की तरह सक्ति तो गाड़ी में होती है मगर उसका कंट्रोल ड्राइवर के पास अवचेतन मन हमारे फैदे या नुक्सान के लिए काम कर सकता है इसमें सोचने समझने की छमता नहीं है जब हम सफल नहीं होते तो हमारे अवचेतन मन को दोबारा नए और सही तरीके से री प्रोग्राम करना पड़ेगा अवचेतन मन एक बगीचे की तरह है इसमें कोई परवाह नहीं कि आप कैसे पोधे लगाते हैं या निर्पेक्ष है इसकी अपनी कोई इच्छा नहीं है लेकिन अगर आप अच्छे बीज बोएंगे तो आपको बगिचा सुन्दर होगा नहीं तो आपके बगिचे में जंगली पोधे उगाएंगे मैं तो एक और कदम आगे बढ़ कर कहूंगा अगर आप अच्छे बीज भी बोएंगे तब भी जंगली पोधे उगी आएंगे और उन्हें उखार फेकने का सिलसिला लगाता चलता रहना चाहिए इनसान का दिमाग इससे कोई अलग नहीं है याद रखिए सही और गलत विचार हमारे मन में एक साथ नहीं रह सकते कमपनियां बिसे सबसरों पर 30 सेकेंड के इस्तिहार पर करोरों रुपे खर्च कर देती है जाहिर है कि उन्हें इसका फायदा मिल रहा होता है जब किसी खास ब्रांड की ड्रिंक या तूदपेस्ट का इस्तिहार देखते हैं तो हम दुकान पर जाकर उसी ब्रांड को खरिदना चाहते हैं हम किसी दूसरे ब्रांट की ड्रिंग नहीं चाहते केवल उसी ब्रांट को चाहते हैं ऐसा क्यों क्योंकि हमारे अपचेतन मन में उस ब्रांट की छवी बन चुकी होती है जिसे हम उसके आदी हो जाते हैं और उसी के अनुसार काम करते हैं हम अपने अपचेतन मन को इस तरह ढालने की जरूरत है कि वह हमें सही और ठीक राज़ते पर ले जा सके हम आदी कैसे बनते हैं सोचिए हमने सैकिल चलाना कैसे सीखा इसके चार अस्तर है पहले अस्तर को अपचेतन आयोगिता कहते है यह वह अस्तर है जब हम नहीं जानते की हम नहीं जानते बच्चा यह नहीं जानता की सैकिल चलाना क्या है अपचेतन नहीं वह सैकिल चला सकता है आयोगिता यह अपचे पड़ा होकर जान जाता है कि सैकिल चलाना क्या है मगर वह खुद नहीं चला सकता इसलिए वह जेतन तो है मगर योग है फिर वह सैकिल चलाना सीखता है और यह तिसरा अस्तर है जो जेतन योगिता कहलाता है अब वह सैकिल चला तो सकता है मगर ऐसा करने के लिए उसे हर बार चेतन रूप से सोचना पड़ता है इस तरह इन सभी सचेत, सोच और पढ़ियास के साथ बच्चा सैकिल चलाने योग्य है चौथा अस्तर अवचेतन योग्यता का है यह तब आता है जब बच्चे ने पूरी समझ के साथ सैकिल चलाना इतनी अच्छे से सीख लिया होता है कि उसे अब सचेत रूप से सोचना नहीं पड़ता यह सिलसिला अपने आप चलने लगता है चैकिल चलाते समय वह लोगों से बाते कर सकता है और दूसरों को हाथ से इसारा कर सकता है इसका मतलब यह है कि वह अब जेतन योग्यता के अस्तर पर पहुंच गया है इस अस्तर पर हमें ध्यान देने और सोचने की जरूरत नहीं होती क्योंकि यह हमारे बेभार में खुद बख़ुद उतरने लगता है यही वह अस्तर है जहां हम अपनी अच्छी आदतों को पहुचाना चाहते हैं दुख की बात है कि हमारी कुछ बुरी आदते हमारे अपचितन योगिता के अस्तर तक पहुँचाती है और वे हमारी तरक्की में रुकावट डालती है तजुर्बे और अध्यान से पता चलता है कि लगबग 90% सिग्रेट पिने वाले इसकी आदत 21 साल की उम्र से पहले ही डाल चुके थे अगर किसी ने 21 वर्ष की उम्र तक सिग्रेट न पी हो तब इसकी गुंजाइस बहुत कम है कि उसे जिन्दगी में इसकी लट पड़ेगी इस साफ जाहिर होता है कि सिग्रेट पीने की आदत हमारे अवचितन मन में कच्ची उम्र से ही पर चुकी होती है और इसके लिए हमारा दिमाग छोटी उम्र से ही ढलना सुरू हो जाता है कुदरत खाली पंद पसंद नहीं करती मेरे दो भातिजे हैं जिनकी उम्र 12 और 14 साल है उन्हें टेनिस बहुत पसंद है एक दिन उनके पिता ने मुझसे कहा यह खिल बहुत महगा होता जा रहा है इन बच्चों के लिए रैकेट, गेंदे, लाउन की फीज देनी पड़ती है तो अब तो इन्होंने एक पोज भी रख लिया है यह सब बहुत महगा पर रहा है तब मैंने इन से पूछा यह किस चीज की तुलना में जादा महगा पर रहा है तुम अपने बच्चों का टेनिस खेलना रुखवा सकते हो और पैसे पचा सकते हो लेकिन अगर वे खेलना छोड़ देंगे तो इस्कूल से घड़ लोटने पर समय और इनरजी का क्या करेंगे वे कुछ देर चुपचाप सोचते रहे और फिर पोले मुझे लगता है इने खेलने देना चाहिए या सस्ता ही पड़ेगा उन्होंने बच्चे को अच्छे रास्ते पर लगाए रखने का मा तो समझ लिया नहीं तो वे बुरी चीजों की तरफ मुड़ते क्योंकि कुद्रत को खालिपन पसंद नहीं या तो हमारे पास अच्छा होता या बुरा इन दोनों के बीच निस्वक्ष रास्ता कोई नहीं होता चरित का निर्मान करना एक आदत सी बन जाती है अगर हम एक अच्छी सक्सियत बनना चाहते हैं तो हमें अपनी आदतों को गहराई से जाचना होगा जो बात कभी-कभी मोज मस्ती करने की वज़ा से सुरू होती है वह एक अस्थाई दोस्या कमी बन जाती है खुझ से ये सवाल करें एक क्या आप अपने काम की क्वाल्टी को गिरने देते हैं दो, क्या आप इधर उधर की बातें और पीठ पीछे दूसरों की बुराई करते हैं तीन, क्या इर्सिया और अहंकार आपके साथ ही है चार, क्या दूसरे के मनोभावों को समझने की छमता आप में कम है ऐसे कितने ही सवाल हो सकते हैं हम आदतों के गुलाम है ऐसा होना अच्छी बात है क्योंकि अगर हमें हमेशा कुछ करने से पहले सोचना पड़े तो कुछ भी ठीक से नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारी जिन्दगी में इतना तो समय ही नहीं होता हम अपनी सोच पर काबू और आत्म अनुसासन की प्रैटिक्स के द्वारा अपनी आदतों को कंट्रोल करते हैं हमें अपने अपजितन मन की सकती का फाइदा उठाने की जरूरत है हमें आदतों को बच्पन से ही समारना चाहिए ताकि बड़े होने पर या हमारे अच्छे चरित का निर्मान कर सके जिंदगी की सुरुआत में ही अच्छे बिचारों के बीच बोने चाहिए फिर भी इसकी सुरुआत करने में कभी तेर नहीं होती हर अच्छा या बुरा तजुरवा कुछ न कुछ असर करता है नई आदतों को सीखने में समय लगता है मगर अच्छी आदतें एक बार सीख ली जाए तो जीवन को नए माइने देती है आसावादी या निरासावादी होना भी एक आदत है आदतें दुख या सुख के सिध्धान का एक बिशे है हम कोई काम या तो सुख पाने के लिए या फिर दुख से बचने के लिए करते है जब तक नफ़ा नुकसान से ज़्यादा होता है तब तक हम उस आदत को चारी रखते है मगर जब नुकसान नफ़े से ज़्यादा होने लगता है तो हम उस आदत को छोड़ देते है मिसाल के तोर पर जब doctor cigarette पीने वाले को cigarette पीने से माना करता है तो जबाब देता है मैं नहीं छोड़ सकता यह एक आदत है जिसमें मुझे मज़ा आता है और वह cigarette पीना जारी रखता है यहाँ मज़ा दर्ज से ज़्यादा है और जब एक दिन वह एक खतरनाक बीमारी का सिकार हो जाता है तब डक्टर कहता है अगर आप जिंदा रहना चाहते हैं तो सिग्रेट पिना इसी वक्त बंद कर दीजिए और वह उसी समय सिग्रेट पिना छोड़ देता है क्योंकि यहाँ पर नुक्सान नफे से ज़्यादा है बदलाओ का विरोध जब लोग अपनी बुरी आदतों को पहचान लेते हैं तो उन्हें बदलते क्यों नहीं उनके न बदलने का कारण है कि वे जिम्मेदारी कबूल करने से इनकार करते हैं अपनी आदतों को बनाए रखने में उन्हें तो मज़ा आता है वह बदलाओ के दर्द से ज़्यादा होता है उनमें सायद बदलाओ की इच्छा की कमी हो बदलाओ के लिए जरूरी अनुसासन की कमी हो अपने आपको बदल पाने के विश्वास में कमी हो बदलाओ के लिए जर ने का हक है बुरे बेभार को नजर अंदाज करते हुए हम यह हसा कर सकते हैं कि वह खुद वखुद चला जाएगा यह सुतुर मुर्ग का तरीका हुआ या इसका मुकाबला करें इस पर काबू पाएं और हमेशा के लिए मिटा दें बेबुनियादी डर और अपनी आरामदाय जिन्दगी के दैरे से बाहर निकल कर ही आदतों में सुधार किया जा सकता है याद रखिए डर एक सीखी हुई आदत है और इससे छुटकारा पाया जा सकता है अपनी बुरी आदतों को ना बदलने के बरे आम बहाने नीचे लिखे हुए हैं हम लोग हमेशा इसी तरह करते आये हैं हमने इस तरह कभी नहीं किया है यह मेरा काम नहीं है मैं नहीं समझता कि इसमें कोई फर्क पड़ेगा मैं बहुत वियस्त हूँ अच्छी आदतें डालें बदला कभी भी लाया जा सकता है चाहे हमारी उम्र कुछ भी हो या आदत कितनी ही पुरानी हो सही जानकारी और बेभार बदलने वाले तरीकों का इस्तमाल करके बदला कभी भी लाया जा सकता है हम हमेशा सुनते हैं कि बुढ़े कुटे को नहीं कलावाजियां नहीं सिखा सकते यह बात इंसानों पर लागू नहीं होती क्योंकि हम कुटे नहीं हैं और नहीं हम कलावाजी कर रहे है हम बुरी और नुकसान पहुचाने वाली आदतों से शुटकारा पा सकते हैं और अच्छी आदतें डाल सकते हैं सफल लोगों का राज यह है कि वे काम करने की उन आदतों को डाल लेते हैं जो असफल लोग करना नहीं चाहते और नहीं करते हैं जरा उन चीजों के बारे में सोचिए जो सफल लोग नहीं करना चाहते ये वही काम है जिनें सफल लोग भी करना नहीं चाहते लेकिन वे फिर भी करते हैं मिसाल के तोर पर असफल लोग अनुसासन और मेहनत करना पसंद नहीं करते सफल लोग भी अनुसासन और करी मेहनत एक खिलारी रोज सुबा उठकर प्रैक्टिस करने के लिए अनुसासन को पसंद नहीं करता लेकिन फिर भी नियमित रूप से करता है ना पसंद करते हैं लेकिन फिर भी ऐसा करते हैं क्योंकि इन लोगों ने उन कामों को करने की आदत डाल ली है जैसा असफल लोग नहीं कर पाते सभी आदतें बहुत छोटे रूप से सुरू होती है लेकिन अंत में इन से छुटकारा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है नजरिये और सोच का तरीका एक आदत है और इसे बदला जा सकता है यह सवाल है पुरानी बुरी आदतों को पदल कर नई अच्छी आदतों को अपनाने का बुरी आदतों को न अपनाना उन पर कावू पाने से असान है मोह और लालच पर कावू करने से अच्छी आदतें बनती है खुस मिजाजी और चिरचिरापन भी आदतें है उम्दा या अच्छा होना लगातार सचित मन से तब तक किये गए पडियास और मेहनत का नतिजा है जब तक यह सब आदत नहीं बन जाता इसे एक आदत में बदलने के लिए बहुत अधिक प्रैक्टिस की जरूत होती है हम सभी में कुछ खराब आदते हैं जो हमें नीचे खिचती है पांच मिनट तक किसी भी सांथ जगा पर अकेले बैट कर उन बुरी आदतों की सुची बनाईए जो आपको नीचे खिचती है पंद्रह मिनट तक किसी भी सांट जगा पर अकेले बैट कर उन अच्छी आदतों की सुची बनाईए जो आप अपने में लाना चाहते हैं अच्छी आदतों के निर्मान के लिए 21 दिन का फार्मूला आत्म सुझाओ आत्म सुझाओ क्या है आप कैसा इंसान बनना चाहते हैं इस सोच को वर्तमान काल में कहे जाने को ही आत्म सुझाओ कहते हैं आत्मसुज़ाव इस्तिहार की तरह है, जो आप अपने आपको अपने बारह में अपने लिए लिखते हैं ये आपके चेतन और अपचितन मन दोनों को प्रभावित करते हैं जिसका असर आपकी नजरिये और वेवार पर पड़ता है आत्म सुझाओ आपके अबचितन मन को ढालने प्रोग्रेम करने का एक तरीका है आत्म सुझाओ अच्छे या बुरे हो सकते हैं बुरे आत्म सुझाओ के कुछ उदारन मैं थका हुआ हूँ, मैं फुर्तिला नहीं हूँ, मेरी यादास्त कमजोर है मैं हिसाब में अच्छा नहीं हूँ जब हम बुरे आत्म सुझाओं को बार-बार दोहराते हैं तब हमारा अबचितन मन उन पर विश्वास करने लगता है और ये असलियत बन कर जीवन में उतर जाते हैं मिसाल के तोर पर जब मैं किसी से बात करता हूँ समय यह भूल जाओं कि मुझे क्या कहना था तो मैं उस आदमी से कहता हूँ देखिए मैं भूल गया जो मुझे कहना था मेरी यादास्त बहुत कमजोर है इससे साब जाहिर होता है कि अब चितन मन यकीन करता है यादास्त कमजोर है और उसे बेभार में उतार लेता है जिसका वास्ता अपराज से पहली बार पड़ता है वे इसे नफरत करते हैं लेकिन इसके अनुहब से वे इसके आदि हो जाते हैं और अगर अनुहब बहुत लंबा होता है तो वे इसे अपना भी लेते हैं और इस तरह वे अपनी बदकिस्मती का पन्ना फुद लिखते हैं एक विक्ति जब किसी विश्वास को बार-बार दोहराता है तो यह उसके अब जितन मन की गहराई में बैट जाता है और एक असलियत का रूप ले लेता है बार-बार दोहराया गया जूट या तो असलियत में बदल सकता है या सच भी मना जा सकता है सही आत्म सुझाओ का तरीका मेडिकल और एस्पोर्ट के छेतर में काफी इस्तिमाल किया जा रहा है आत्म सुझाओ सकारात्मक्त होना चाहिए क्योंकि हम अपने दिमाग में जो पाना या बनना चाहते है उसकी तस्वीर बनाए बजाए इसके लिए हम क्या नहीं पाना या बनना चाहते है कोई भी तस्वीर जो हमारे दिल और दिमाग में ज़्यादा देर तक रहती है असलियत का रूप ले लेती है आत्म सुझाओं बार बार दोहराने का सिलचिला है एक इंसान जब इन वाक्यों को लंबे समय तक दोहराता है तो ऐसा करके वह इन अपने अवचेतन मन की गहराई में बैठा देता है मिसाल के तोड़ पर मैं अराम से हूँ, मैं सांथ हूँ, मैं धीरे और गंभीर हूँ और आत्म सुझाओं की प्रैटिस नकारात्मक रूप में नहीं होनी चाहिए जैसे मैं तनाव में नहीं हूँ, मैं गुसा नहीं करूंगा चकारात्मक वाक्य इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि हमारी सोच एक तस्वीर के रूप में आती है न की सब्दों के रूप में अगर मैं कहूं नीले हाथी के बारे में मस सोचो तो आपके मन में पहली तस्वीर कौन सी आती है नीले हाथी की जब मैं कहता हूँ मा तो आपके दिमाग में क्या आता है मा की तस्वीर या उसकी एस्पेलिंग जब हमारे आत्म सुझाओ में कोई नकारात्मक सब सामिल होता है तो यह एक गलत तस्वीर बनाता है जिस से हमें बचना चाहिए और दूर रहना चाहिए वर्तमान काल में ही क्यों क्योंकि हमारा मन एक कालपनिक और वास्तिवी कनभब में फर्क नहीं कर पाता विसाल के तोर पर मा बाप चाहते हैं कि उनका बच्चा साहे 9 बज़े तक घर आ जाए लेकिन बच्चा देर तक घर नहीं लोटा और अब एक बज रहा है मा बाप के मन में क्या चल रहा है वे आसा कर रहे हैं कि सब कुछ ठीक है मैं आसा करता हूँ कि बच्चे के साथ कोई धुर्गटना न हुई हो फिर क्या होता है उनका ब्लड प्रेसर बढ़ता है यह एक कालपनिक अनुभब है सच्चाई यह हो सकती है कि बच्चा किसी पार्टी में मोज मस्ती में मस्गूल हो और गयर जिम्मेदारी दिखा रहा हो और वह घर उस समय नहीं लोटा जब उसे लोटना चाहिए था अब परस्तिती को उल्टा करके देखें मानने की बच्चा बहुत जिम्मेदार है और वास्तव में वह सारे 9 बजे घर आने वाला है मगर एक दुरघटना का सिकार हो गया और एक बजे तक घर नहीं पहुचा मावाब के बलड प्रेसर का क्या हाल हो रहा होगा वह फिर भी बढ़ेगा पहले हालत में अनुभव काल्पनिक था और दूसरे में वास्तविक मगर सरीर पर दोनों का असर एक सा था हमारा मन काल्पनिक और वास्तविक अनुभव में फर्क नहीं महसूस करता अब चेतन मन को तयार करें हम आत्म सुझाओं को किस तरह बुरी या गलत आदतों को छुराने और सही या अच्छी आदतों को लाने में इस्तमाल कर सकते हैं हम सभी आत्म सुझाओं का जाने अनजाने इस्तमाल कर चुके हैं मिसाल की तोर पर कभी जब आपको सुबा साथ बजे ट्रेन पकड़नी हो और आपके पास अलार्म घरी ना हो तो आप अपने अपचेतन मन से कह कर सूते हैं कि मुझे पांच बजे उठना है तो क्या आप उठते हैं? अगर उठते हैं तो इसके पीछे क्या चीज काम कर रही है? वह है आत्म सुझाओ एक तैयार अपचेतन मन को पहले से ही अभास और एहसास हो जाता है। विक्ता में बदल जाते हैं। बार बार दोहराना काफी नहीं है जब तक इससे साथ भावनाओं और एहसास का संयोग नहीं हो। बिना कल्पना के आत्म सुझाओ का कोई नतीजा नहीं होता। जब पहली बार हमने मन को एक आत्म सुझाओ दिया जाता है तो वह उसे वस्व कार कर देता है क्योंकि चुकि यह विचार अजनभी होता है। इसलिए हमारे सोचने की ढंके विब्रीत होता है। सफलता हमारे ध्यान देने और इस सिल्सिले को बार बार दोहराने की काविलियत पर निर्वर करती है। आत्म सुझाओ का पालन करने के कदम। एक ऐसी जगह पर जाईए जहां आपको कोई परिसान ना करें। अपने सुझाओ को लिखें। जो कुछ शुरू किया गया है उ असलियत में बदलें। एक वर्तमान काल के अपने आत्म सुझाओं की एक लिस्ट बनाएं। दो, दीन में कम से कम दो बार आत्म सुझाओं को दोहराएं। एक बार सुबह और एक बार रात को। ऐसा। इसलिए करें क्योंकि सुबह, मन, सांत, धर्जवान, ताजा और चारों से करने से दिन भर के लिए एक फुब्सूरत सी लेव बन जाती है। तीन, इसे लगातार 21 दिन तक दोहराएं। चार, जव तक कि यह एक आदब न बन जाये। सिर्फ आत्म सुझाओं अकेले काम नहीं करेगा। इसके लिए कल्पना की भी जरुरत होती है। कल्पना, कल्पना मन में छवी बनाने और देखने का एक सिलसिला है। उनका जो आप पाना या करना या बनना चाहते हैं। कल्पना और आत्म सुझाओं देना दोनों साथ साथ चलते हैं। कल्पना किये बिना आत्म सुझाओं मसीन की तरह दोराना और वह बेसर होगा। नत भी हो सकता क्योंकि यह एक अजनवी विचार है मिसाल के तोड़ पर अगर पिछले कुछ सालों से मेरा विश्वास रहा है कि मेरी यादास्त कमजोर है और अचानक मैं अपने आपसे कहता हूं मेरी यादास्त बहुत अच्छी या तेज है तो मेरा मन इसे स्विकार नहीं और वह कहेगा तुम जूते हो तुम्हारी यादास्त कमजूर है क्योंकि आज तक उसके दिमाज में यही बात बैठी वी थी कि उसकी यादास्त कमजूर है उसे इसी पर विश्वास्ता इस विचार को हटाने में 21 दिन लगेंगे 21 दिन ही क्यों क्योंकि किसी भी आदत को बनाने या हटाने में कम से कम 21 दिन तक का लगातार सचेत प्रैक्टिस की जरुवत पड़ती है महत्पुन सवाल या है कि क्या 21 दिनों की सचेथ प्रैक्टिस जीवन को बेहतर बनाने की बहुत बड़ी कीमत है या लगता तो सरल है मगर इसे करना असान नहीं है सवाल या है कि सिर्फ गिंती भर लोग ही क्यों अपनी जिंदगी को बदलना चाहते है अपने आत्म सजाओं की एक लिष्ट बनाए इन्हें अपनी कल्पना में रखकर 21 दिन तक दोहराए अध्याय साथ लक्ष बनाए अपने लक्ष बनाना और हासिल करना ग्यान आपको मंजिल तक पहुंचने में मदद करता है बसरते की आपको अपनी मंजिल का पता हो प्राचिन भारत में एक रिसी अपने सिस्यों को तिरंदाजी की कला सिखा रहे थे उन्होंने लक्ष के रूप में एक लकडी की चिडिया रखी और अपने सिस्यों से उस चिडिया की आँख पर निसाना लगाने को कहा उन्होंने पहले सिसी से पूछा कि तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है सिसी ने कहा मैं पेर, टाहनिया, पत्ते, अकास, चिडिया और उसकी आँख देख रहा हूं रिसी ने उसे सिसी को इंदजार करने को कहा तब उन्होंने दूसरे सिसी से वही सवाल किया और दूसरे सिसी ने जवाब दिया, मुझे सिर्फ चिडिया की आँख दिखाई दे रही है तब रिसी ने कहा, बहुत अच्छा, अब तीर चलाओ तीर सीधा जाकर चिडिया की आँख में लगा इस कहानी से क्या सिक्षा मिलती है अगर हम अपने मकसक पर धियान न लगाएं तो अपने लक्ष को हासिल नहीं कर सकते अपने मकसक पर धियान लगाना एक मुझ्किल कार्ज है मगर यह एक गुन है जिसे सीखा जा सकता है जीवन के रास्तों पर चलते हुए अपनी आखें अपने लक्ष पर लग्जम आये रहें आम पर ध्यान दें गुठली पर नहीं अग्यात अपनी नजर लक्ष पर रखें चार जुलाई उन्हेसव बावन को फ्लोरेंस चेडविक केटलिना चेनल को तहर कर पार करने वाली पहली महिला पनने वाली थी वह इंग्लिस चेनल को पहले ही पार कर चुकी थी सारी दुनिया देख रही थी चेडविक ने घने कोहरे, हटियां तक कपकपाने वाली ठंड और कई बार सार्क मचलियों का मुकाबला किया वह किनारे पर पहुँचने का प्रियास कर रही थी लेकिन जब भी उसने अपने चस्मे से देखा उसे घणा कोहरा ही दिखाई दिया किनारा ना दिखाई दिने की बज़ा से उसने हार मान ली चैटविक को सत्मा तब लगा जब उसे पता चला कि वह किनारे से सिर्फ आधा मिल दूर रह गई थी उसने हार मन लि थी इसलिए नहीं कि बाधाओं ने इसकी हिंमत तोड़ दी थी बलकि इसलिए कि उसने अपना लक्ष कहीं नजर नहीं आ रहा था उसने कहा था मैं बहाने नहीं बना रही हूं अगर मैंने किनारा देखा हो था तो मैं जरूर काम्याब हो जाती दो महिने बाद वो फिर वापिस गई और उसने केटलीना चेनल को पार कर लिया इस बार खराब मोशन के बाबजूद भी उसने अपने लक्ष पर निगाह रखी और न केवल सफल रही बलकि उसने पूरुसों के रिकाउट को भी दो घंटे के समय से तोड़ा लक्ष क्यों जरूरी है तेज धूप और सक्तिसाली मेगनिफाइंग गलास के वावजूद भी कागज को आग तब तक नहीं पकड़ सकती जब तक आप उसे हिलाते रहेंगे लेकिन अगर थोड़ी देर आप उसे अस्थीरता से पकड़े रहेंगे तो एक्तम कागज आग पकड़ लेगा धियान लगाने और फोकस करने में ऐसी ताकत होती है एक बार एक यात्री एक चौराहे पर रुका उसने एक बुजूर्ग से पूछा या सरक मुझे कहां ले जाएगी बुजूर्ग ने फलट कर पूछा तुम कहां जाना चाहते हो उस यात्री ने कहा मैं नहीं जानता बुजूर्ग ने कहा तब कोई भी सरक ले लो क्या फरक पड़ेगा कितनी सही बात है जब हम यह जानते ही नहीं कि हमें कहां जाना है तो कोई भी सरग हमें वहां ले जाएगी मान लीजिए कि आपकी फुटवाल की टीप खेलने के लिए पूरे उत्साह के साथ तयार है तभी अचानक कोई गोल पोस्ट को हटा देता है तब खेल का क आप कुछ भी नहीं बचा आप एस पूर कैसे रखेंगे आप कैसे जानेंगे कि आप पहुंच गए हैं बिना दिशा के उच्छा जंगली आग की तरह है जिससे मायोसी ही मिलती है लक्ष दिशा का एहसास कराते हैं क्या आप किसी ऐसी ट्रेन या बस में बठेंगे बिना य लक्ष के लोग चलने को क्यों तयार हो जाते हैं सपने लोग लक्षों को अक्सर इच्छा या सपने समझने की भूल करते हैं सपने और इच्छाएं सिर्फ चाहत की सिवा कुछ नहीं है चाहते कमजोर होती है चाहते तम मजबूत होती है जब इनकी बुनियाद नीचे में अंतर करती है लक्ष वे सपने हैं जिसमें निश्चित समय और हासिल करने का प्लान होता है लक्ष मुलवान या मुलहीन हो सकते हैं लगन ही सपनों को असलियत में बदलती है ना कि सिर्फ इच्छा सपनों को असलियत में बदलने के कदम एक लक्ष निश्चित और साफ लि नहीं बनाते इसके कई कारण हैं जिन में से कुछ नीचे लिखे हैं एक निरासावादी नजडिया संभाबनाओं की बजाए हमेशा रास्तिक की बधाओं को देखना दो असफलता का डर अगर मैं नहीं कर सका तो क्या होगा लोगों के अब जितनमन में ये विचार रहते हैं क अगर वे लक्ष बनाएं और उन्हें हासिल न कर पाएं तो वे फेल हो गए दूसरी तरफ यह सोचते हैं कि अगर वे लक्ष नहीं बनाएं और उसे हासिल न कर पाएं तो वे फेल नहीं हुए मगर ऐसे लोगों की शुरुआत ही असफलता से होती है तीन इच्छा या अभिलासा की कमी यह हमारे जीवन मुल्यों का नतीजा है और साथ ही साथ एक भरपूर जिन्दगी जीने की इच्छा का अभाओ हमारी बंद दिमागी हमें आगे बढ़ने से रोकती है एक मचवारा था जो जब भी कोई बड़ी मचली पकरता तो उसे वापिस नदी में फेक देता था और सिर्फ छोटी मचलीयों को अपने पास रहने देता उसकी इस अजीव हरकत को देखने वाले एक आदमी ने उससे मचवारे की तरह छोटी कराही ही लेकर घूमते हैं यही बंद दिमागी है चार और स्विकार की जाने का डर अगर मैं सफल नहीं हो पाया तो लोग क्या कहेंगे पांच टाल मटोल कभी न कभी तो मैं अपना लक्ष बनाऊंगा यह इच्छा के अभाव की तरह ही है चा कमज प्रूनी सक्ती से नहीं चलता और जीवन में प्रेणह का अभाव होता है तो यह कमजोड़ स्वाभिमान को दिखाता है साथ लक्ष को महत्वना समझ पांगा किसी ने उन्हें इसके बारे में सिखाया नहीं ओर ना लोगों ने कभी लक्ष के महत्व को समझा ही नहीं आठ लक्ष कैसे बनाता है ग्यान की कमी लोग लक्ष बनाने के तरीकों को नहीं जानते उन्हें एक साफ नक्षे की जरुत होती है जिसे वे गाइड बनाकर अपना सके लक्ष बनाना एक के बाद एक कदम उठाए गए का नतीजा है जब आप ट्रेन का एक टिकट खरिकते हैं तो इस पर क्या लिखा होता है यात्रा क्रा आरंब करने का अस्थान कीमत गंतव अस्थान यात्रा सुरू करने की तारीक सिरेनी या दर्जा टिकट समापती की तारीक अगर आप लोगों से जिन्दगी का कोई एक बड़ा मकसद बताने को कहें तो वे सायद आपको अस्थान जवाब देंगे जैसे कि मैं सफल होना चाहता हूं खुस रहना चाहता हूं अच्छा जीबन गुजारना चाहता हूं और यहीं रुख जाएंगे यह सभी कोड़े सपने हैं और इन में से कोई भी लक्ष साफ नहीं है लक्षों को स्मार्ट होना चाहिए एक एस यानि स्पेसिफिक अस्पस्ट मिसाल के तोर पर मैं वजन घाटाना चाहता हूं यह सिर्फ यह इक इच्छा है यह लक्ष तब बनता है जब हम यह तै कर लेते हैं मैं 90 दिन में 10 पाउंट वजन घाटाऊंगा 2. M यानि मेजरेबल मापा जा सकने वाला जिसकी सही माप की जा सके अगर हम माप नहीं सकते तो हम इसे हासिल भी नहीं कर सकते 3. A यानि हासिल करने के काविल हासिल करने के काविल होने से मतलब है कि यह चुनोती भरा और मुश्किल तो है लेकिन नामुम्किन ना हो क्योंकि असंभब लक्ष हमें निरासा ही करेगा 4. R यानि रियलिस्टिक वास्त्विक वास्त्विकता से भरा एक इनसान जो 30 दिन में 50 पॉंड वजन घटाना चाहे तो यह बिल्कुल वास्त्विक है 5. T यानि टाइम बॉंड समय वद काम के शुरू और अंत का एक निश्चित समय होना चाहिए लक्ष ऐसे हो सकते हैं एक थोड़े समय यानि एक साल तक दो बीच का समय यानि तीन साल तक तीन लंबा समय यानि पांस साल तक लक्ष पांस साल से भी ज्यादा समय के हो सकते हैं लेकिन तब वे जीवन का उद्यस बन जाते हैं जीवन का उद्यस होना बहुत जरूरी होता है क्योंकि इसके बिना हमारा देखने का नजर्या तंग हो जाता है और फिर हम जीवन में लक्षों को हासिल करने तक ही सिमी تरह जाते हैं और वदेशयों को भूल जाते हैं लक्षों को असानी से हासिल किया जा सकता है योदि उन्हें छोटे-छोटे हिस्सों में बांट लिया जाए लक्ष संतुलित होने चाहिए हमारी जिन्दगी एक पहिय की तरह है जिसमें अच्छा एस्पोक्स लगे होते हैं एक पड़िवार फैमिली हमारे प्रियेजन ही हमारे जीने और जीविका कमाने का मकसद है दो आर्थिक हमारे केरियर और उन चीजों को दर्साता है जिन्हें पैसे से खड़िदा जा सकता है तीन सारी रिरिक हमारी सेहत जिसके बगर किसी चीज का कोई माइने नहीं रहता है हर ब्यक्ति और संगठन की कुछ समाजिक जिम्मेदारियां है जिनके पूड़े न किये जाने पर समाज गिरने लगता है हमारे जीवन मुल्य नेतिकता और चरित को दिखाते हैं इन में से कोई भी हैसपोक अपनी जगह से खिसक जाए तो हमारे जीवन का संतुलन डगमगा जाता है थोड़ा समय निकाल कर जरा सोचिए अगर इन च्छा में से कोई एक न रहे तो जीवन कैसा होगा संतुलन सन 1923 में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में से आठ लोग मिले अंदा लगाया जा सकता है कि उनकी संपत्ती का जोर अमीर का सरकार की कुल संपत्ती से भी जादा था इन लोगों से जादा कौन जानता था कि पैसा कैसे कमाया और जोड़ा जाता है अब आएए देखें 25 साल के बाद इनके साथ क्या हुआ एक सबसे बड़ी स्टिल कमपनी के मालिक चाल्स स्वाब उधार की पुंजी पर 5 साल तक जिये और फिर वे दिवालिया होकर मर गए दो सबसे बड़ी गयास कमपनी के प्रेसिडेंट हावर्ड हवसन पागल हो गए तीन एक बहुत बड़े वेपारी आर्थर क्यूटन दिवालिया होकर मर गए चार नियुवार्क स्टाउक एक्सेंग्ज के प्रेसिडेंट रिचर्ड वैटनी को जेल जाना पड़ा पाँच राष्टपटि के केविनेट सदस अलवर्ट फाल को जेल से इसलिए छोड़ दिया गया ताकि वे अपने जीवन के अंतिम दिन घर पर बिता सके चार वाल स्ट्रीट के सबसे बड़े सक्टेवाद जेसी लिवर्मोर ने आत्मत्या कर ली साथ दुनिया के सबसे बड़े एकादिकार के प्रेसिडेंट इवार रूजर ने आत्मत्या कर ली थी पैसा कमाने में तो ये माहिर थे लेकिन यह भूल गए थे की जिन्दगी को कैसे बनाया जाए ऐसी ही कहानियां लोगों के मन में भरम डालती है कि पैसा ही सब बुराईयों की जड़ है यह सच नहीं है पैसा भूखे को खाना गरीब को दबाई और जरुरत मन्द को कपड़ा देता है पैसा सिर्फ लेंदेन का जड़िया है हमें दो तरह की सिख्षा चाहिए एक वह जो हमें रोजी रोटी कमाना सिखाए दूसरी वह जो हमें जीने का ढंग सिखाए जवाह हो जाते है उनसे पूछने पर कि वह ऐसा क्यों करते हैं उनका जवाब होता है कि वह यह सब अपने पड़िवार के लिए ही दो कर रहे हैं जब हम घर से निकलते हैं तो हमारे बच्चे सो रहे होते हैं जब हम घर लोड़ते हैं तब भी वे सो रहे होते हैं और 20 साल बाद हम पाते हैं कि वे सभी हमें छोड़ कर चले गए हैं अब हमारा परिवार ही नहीं रहा हमारी जिन्दगी में कौन सी चीज सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है हमारा परिवार और किसे हम सबसे ज़्यादा नजर अंदाज करते हैं हमारा परिवार बरे दुख की बात है quantity नहीं quality आम तोर पर सुना जाता है कि परिवार के साथ quantity का नहीं बलकि quality का समय बिताना चाहिए जरा इसके बारे में सोच कर देखिए क्या या वास्ता में सही है मान लिजिए कि आप सहर के एक restaurant में गए जहां हाथ में सभे दस्ताने पहने बगेरे इंग्लेंड के बने काटे चमच, फ्रांस की क्राकरी, स्विट जर्लेंड की चाकलेट और ऐसी बहुत सारी चीजे हैं आप सुनहरी फ्रेम वाली मेनों उठा कर साही पनीर टिक्का का order देते हैं, कुछी देर में बहुत सारा अच्छा बना साही पनीर टिक्का का छोटा सा टुकरा लाकर आपको देता है आप उसे खाते हैं, वह बहुत लजीज बना होता है, आप उसते हैं क्या बस इतना ही मिलेगा बैरा जवाब देता है quantity से जादा महत्व quality का होता है, आप कहते हैं कि आप अब भी भी भूखे हैं लेकिन जवाब आपको फिर वही मिलता है मुझे उमीद है कि आपको बात समझ में आ गई होगी, हमारे परिवार को quality और quantity दोनों की जरुरत होती है सेहत पैसा कमाने के चक्कर में हम अपनी सेहत को बढ़ते हैं और खुई भी सेहत को पाने के चकर में अपना पैसा इस तरह पैसा भी चला जाता है और सेहत भी समाजिक दाइत पैसा कमाने के चकर में हम अपने समाजिक दाइतों को नजर अंदाज करते हैं और समाज में गिरावट आने देते हैं यहां तक कि हम खुद ही उसके सिकार बन जाते हैं अपने लक्षों को जाचे परकें, जो इंसान किसी चीज पर निसाना ही नहीं लगाता वह चुकेगा किया, छोटे लक्ष बनाना ही सबसे बड़ी गलती है, जितने वाले लक्ष को देखते हैं और हारने वाले रुकावटों को, हमारे लक्ष इतने बरे होने चाहिए कि हमें प्रेड़ना दे सके मगर असल्यस से इतनी दूर भी ना हो कि हम निरास हो जाए हम जो कुछ भी करते हैं ya तो वो हमें लक्ष के करीम ले जाता है या उससे दूर हर लक्ष इन पङमानों पर तोला जाना चाहिए रोटरी के चार सुत्रिये टेश्ट की तरह ही 1. क्या इसकी बुनियाद सच्चाई और इमंदारी है या हमारे मुल्यों का आइना है 2. क्या यह सबके लिए निस्बक्ष और उचित है 3. क्या इससे मुझे ख्याती मिलेगी 4. क्या यह मुझे सेहत, धन और मन की सांती देगा 5. क्या यह मेरे दूसरे लक्षों के अनुकूल और संगती में है 6. क्या मैं अपने आपको इसके लिए कमिट कर सकता हूँ नीचे लिखे उधारन इस कसोटी पर खरे नहीं उतरते 1. अगर मेरा लक्ष सेहत बंद बनना हो लेकिन जेब में पैसा न हो तो यह बिल्कुल साफ है कि यह प्रैक्टिकल नहीं है इसका मतलब है कि इसका तालमेल हमारे दूसरे लक्षों के साथ नहीं है और नहीं यह उसके अनुकूल है 2. एक इंसान दुनिया में जितना चाहे धन कमा सकता है लेकिन अगर वह अपनी सेहत और पडिवार को देता है तो क्या यह इस काविल है 3. कोई ब्यक्ति चरस और गांजा बेचकर करोरों रुपिय कमा सकता है क्या इस से उसे मानसिक सांती मिलेगी या कानून से भागता रहना पड़ेगा या उसकी मानसिक सांती को छीन लेगा और उसका इस तरह का व्यभार किसी के लिए भी उजित नहीं है और नहीं इस से उसे कोई यस मिलेगा हर लक्ष को इसी कसोटी पर परखा जाना चाहिए और सभी लक्षों की आपस में संगती और अनुकुलता होनी चाहिए बिना एक्सन के लक्ष फोकले सपनों की तरह होते है एक्सन ही सपनों को लक्षों में बदलता है अगर हम अपना लक्ष नहीं भी हासिल कर पाते तो इसका मतलब वासफल होना नहीं होता देरी होने का मतलब हारना नहीं है इसका सिर्फ यही मतलब है कि अपने लक्ष को पाने के लिए फिर से प्लान बनाने की जरूरत है ठीक एक कैमरे की तरह जिसे एक तस्वीर लेने के लिए फोकस करना पड़ता है हमें भी सफल जीवन पाने के लिए लक्ष बनाने की जरुरत पड़ती है हमारे लक्षों और नैतिक मुल्यों के बीच मेल होना चाहिए लक्ष हमारे जीवन को अर्थ देते हैं यह हमें अपने उद्यस्यों की तरफ ले जाते हैं यह सफलता की और पहला कदम है चांद को लक्ष बनाए अगर आप चूख भी गए तो एक तरह तो बन ही जाएंगे बाधाएं ऐसी तरावनी चीजे हैं जो लक्ष से आखें हटने पर आपको दिखाई देती है हेंरी फोर्ड इस दुनिया में हम सभी का जीवन में एक उद्यस हैं और यह उद्यस हर इंसान का अलग-अलग हो सकता है एक आर्केस्ट्रा में अगर हर कोई एक ही म्यूजिकल एस्ट्रूमेंट बजा रहा हो तो वह सुनने में सायद अच्छा नहीं लगेगा छोटी योजनाएं न बनाएं उनमें इंसान के दिलों में जोस भढ़ने वाला जादू नहीं होता बरी योजनाएं बनाएं पूरी आसा के साथ उचाई की और बढ़े और काम करें इस से कोई फर्क नहीं पढ़ता कि हम कहां है महत्व इसका है कि हम किस दिसा में जा रहे है बिना किसी उद्यस के मेहनत और साहस भी प्यकार होते है चिंता गलत लक्ष बनाने की और ले जाती है यह उन बातों के बारे में सोचना है जिन्हें आप चाहते हैं कि ना हो सक्रियता का यह मतलब नहीं की काम पूरा हो रहा है सक्रियता और काम पूरा होने में बहुत फर्क है एक फ्रांसिसी बेग्यानिक फेब्रे ने इस बात को एक भेरचाल वाले केटर पिलर्स के साथ एक एकस्पेरिमेंट करके दिखाया केटर पिलर्स अपने सामने वाले की नकल करते हुए आखे मुन कर चलते हैं फैबरे ने उन्हें एक फूलदान के घेरे में इस तरह से ब्यवस्तित किया कि सबसे आगे वाला केटर पिलर पास्ताब में सबसे पीछे वाले केटर पिलर के ठीक पीछे रहे फिर उसने चीड के काटे जो केटर पिलर का भोजन है उस फुलदान के बीच में रख दिये केटर पिलर उस फुलदान में एक खेरे में ही गुमते रहे आखिरकार एक हथे तक चक्कर लगाने के बाद वे थकान और भोग से मर गए जबकि खाना उनसे कुछ ही इंच दूर था हमें केटर स्पिलर से सीख लेनी चाहिए सिर्फ काम करते रहने का मतलब यह नहीं है कि आप काम्याबी की तरफ बढ़ रहे हैं हर किसी को अपने काम को परक्ष दे रहना चाहिए ताकि हमारे काम का फल मिल सके एक आदमी अपनी पत्नी के साथ गाड़ी चला रहा था और पत्नी ने कहा पिडिया हम लोग गलत दिसा में जा रहे हैं पत्ती ने जवाब दिया कौन परवाह करता हम बिफोर टाइम चल रहे हैं अगर हम सिर्फ रफतार और काम करने को काम्याबी समझ बैठे तो हमारी कारी तो बहुत अच्छी चलेगी मगर हम कहीं नहीं पहुँचेंगे बे मतलब लक्ष किसी किसान का एक कुटा सरक की किनारे बैठकर आने वाली कारीयों का इंतजार करता रहता था जैसे ही कोई कारी आती वह भोगता हुआ उसके पीछे दोड़ता एक दिन उसके पड़ोसी ने उसकिसान से पूछा क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हारा कुटा कभी किसी कारी को पकर पाएगा उसकिसान ने जवाब दिया सवाल यह नहीं कि वह किसी कारी को पकर पाएगा सवाल यह है कि अगर पकर पाएगा तो वह क्या करेगा बहुत से लोग उस कुट्टे की तरह बे मतलब लक्षों के पीछे भागते रहते हैं अध्याए आठ नैतिक मुल्य और दूर अंदेशी सही काम सही वजह के लिए करना महत्मा गंधी के अनुसार साथ महापाप है मेहनत के बिना दौलत, आत्मा के बिना आनंद, चरित्र के बिना ग्यान, नैतिक मुल्यों के बिना बैबार, इंसानियत के बिना साइंस, त्याग के बिना धर्म, सिध्धान्तों के बिना राजनिती जब एक बच्चे का जन्म होता है तो खुसिया कौन मनाता है माँ बाप रिष्टेदार और दोस्त लेकिन रोता कौन है वह बच्चा हलाकि जब हम इस दुनिया से जाते हैं तब इसका फुल्टा होना चाहिए हमें खुसी होनी चाहिए और संतुष्टी होनी चाहिए कि हमने दुनिया को जैसा पाया था उससे बेहतर छोड़कर जा रहे हैं दुनिया को रोने दे कि इसने एक ऐसे अच्छे इंसान को खो दिया जिसके जाने से दुनिया थोड़ी गरीब हो गई हमारा काम दुनिये से सिर्फ लेना नहीं है बलकि देना भी है जग में जब तूं आया था जग हसा तूं रोया था बसर कर जिंदगी ऐसी जग रोय तूं हसता जा हिंदू फिलोसोफी का मानना है कि जब एक अच्छे हिंसान इस दुनिया से जाते हैं तो वे मरते नहीं सिर्फ गुजर जाते हैं उनका नाम उनके अच्छे कामों की वज़ा से सदा अमर रहता है दूसरी और मौत तो सिर्फ धूर्तों को आती है और उनके जाने से धर्ती का बोज हलका होता है याद किजिए आपने आखरी बार कब सर्धान जली सुनी थी जब लोग अपनी सर्धान जली दे रहे होते हैं तो सबसे आम बात जो होती है वह उस व्यक्ति दुवारा जीवन में किये गए छोटे से छोटे अच्छे काम की चर्चा होती है वास्तब में उनके गुजरने के बाद उन्हें और भी जादा याद किया जाता है यही वह समय है जब लोग महसूस करते हैं कि गुजरने वाले के छोटे छोटे काम याद करने वाले और दूसरों के लिए कितने महत्पूर्ण थे आज तक कोई इंसान इसलिए सम्मानित नहीं हुआ कि उसने दुनिया से क्या लिया लेकिन इसलिए जरूर हुआ कि उसने क्या दिया कालविन कुलीज हम अपने जीवन मुल्यों को किस तरह परकते हैं मेरे ख्याल से इसके दो ही टेस्ट है सबसे उचा टेस्ट ममा टेस्ट कहलाता है आप कुछ भी कह रहे हों जब भी कर रहे हों जो कर रहे हों जहां भी कर रहे हों जिसके साथ भी कर रहे हों घर या बाहर अकेले मैं या किसी के साथ अगर मुल्यों का सवाल हो तो खुद से पूछे अगर मेरी माँ देख रही होती की मैं क्या कर रहा हूँ तो क्या वह गर्व करती और कहती साबास मेरे बच्चे या वह सर्म से सिर जुका लेती यहां रुप कर थोड़ा सोचिए आपकी जीवन तुरंत साफ हो जाएंगे अगर आप ममा टेस्ट पास कर लेते हैं और दूसरे सभी टेस्ट में फेल हो जाएं तो भी आप पास हैं और अगर आप ममा टेस्ट में फेल हो गए और सभी टेस्ट में पास हो गए तो भी आप फेल हैं यह बार-बार आजमाने योग हैं इसके बारे में सुचिए जब भी आपको जीवन मुल्यों को लेकर कोई तुभी था हो तो अपने आप से पूछे अगर मेरी मां यह देख रही होती कि मैं क्या कर रहा हूँ तो क्या वह गर्व करती और कहती सावास मेरे बच्चे या वह सर्म से सीर जुका लेती संका के बादल तुरत छट जाएंगे और आपको अपना जवाब असानी से मिल जाएगा अगर ममा टेस्ट से जवाब नहीं मिलता तो मेरे पास एक और टेस्ट है जिसे कहते हैं बाबा टेस्ट आप कुछ भी कर रहे हों जब भी कर रहे हों जो भी कर रहे हों जहां भी कर रहे हों और जिसके साथ भी कर रहे हों घर या बाहर अकेले में या किसी के साथ अगर मुल्यों का सवाल हो तो खुछ से पुछे अगर मेरे बच्चे मुझे देखें जो मैं अभी कर रहा हूं तो क् चाहूंगा कि वह इसे देखें या मैं सरमिंदा होंगा एक बार फिर संकात के बातल जल्दी छट जाएंगे और आपको अपना जवाब मिल जाएगा अगर ये दोनों टेस्ट किसी इंसान के जीवन मुल्यों को नहीं परक पाते तब वह इंसान इंसान नहीं है और उसकी अंतरा आत्मा मर चुकी है हमारे जीवन मुल्य कैसे बदलते हैं लगातार संपर्ग में आने से जो असहनिय है वह भी स्विकार करने लायक हो जाता है और फिर हम उसमें उलच जाते हैं और इस सारे बदलाओं के सिल्सले के दोरान हर बात को मानने के लिए रोज नए बहाने बनते जाते हैं समय बदल रहा है हम युवा पिढ़ी की बात करते हैं उनका आखिरकार क्या होगा उनके जीवन मुल्यों का क्या होगा उन पर उंगली उठाने से पहले आईए देखे क कि दोस किसका है हमें यह याद रखना चाहिए कि नेतिक मुल्य अच्छी आजते और सदगुन पैदाईसी नहीं है वे सीखे जाते हैं हमें अपनी सही प्रार्थमिक्ताएं निर्धारित करने की जरूत है हम आजविका के लिए क्या करते हैं और हम आजविका के साथ क्या कर बहुत से लोगों के पास पैसा काफी है। मगर वे फिर भी गरीव है। हमारा लक्ष होना चाहिए कि हमारे पास पैसे भी हो और हम अवीर भी हो। जब पैसा बोलता है तो अकल की बात नहीं बोलता और जब भी पैसा बोलता है तो सच्चाई चुप रहती है सबसे दुख की बात जिंदगी में यही है कि लोग बिना कमाए पैसा बनाना चाहते हैं पैसा कमाना तो असान है लेकिन उसे संभालना मुस्किल है दुनिया की सबसे अच्छी और सबसे सुन्दर चीजों को न तो देखा और नहीं छुआ ही जा सकता है उन्हें दिल से महसूस किया जाना चाहिए मेहनत इंसान को पैसे की कीमत सिखाती है इसलिए यह बहुत जरूरी है कि माबाब अपने बच्चों को यह बात सिखाए मुझे युबाब इढ़ी के बारे में सोचकर बहुत दुख होता है जो बिना मुल्यों को सिखे दौलत विरासत में पालेते हैं बिना सही सिख्छा और नेर्जेशन के वे हर चीज को पैसे से तोलते हैं उनका मानना है कि हर चीज विकाव है और हर चीज की कीमत है वास्तम में यह सच नहीं है वे लोग जिनका जीवन मुल्यों पर आधारित है विकाव नहीं होते और ना ही वे अपनी कोई कीमत लगाते हैं चरित्र अमुल्य है एक अंग्रेज फिल्म इंसीडेंट प्रुपोजल में यह बात साफ रूप में दिखाई गई है यह एक ऐसे पती-पत्नी की खाहनी है जो एक दुसरे से बहुत प्यार करते हैं एक बार एक करोड़ पती ने पत्नी को एक रेस्टोरेंट पे देखा और उसने उन दोनों का यह आफर दी की यदि पत्नी एक रात उसके साथ सो जाए तो वह उनको एक मिलियन डॉलर देगा आफर सुनकर उनके स्वाभिमान को धक्का लगा और उन्होंने इसका विरोध किया लेकिन धिरे धिरे अपनी रोजामा की परिसानियों के चलते वे इस आफर पर सोचने लगे और वे अपने आप से समधोता करने लगे कि एक रात में क्या जाता है अगर चंद घड़ियों के लिए नेतिक मुलियों से समधोता करके सुक और दुख के साधन हासिल किये जा सकते है तो क्या फर्त पड़ता है वे दोनों एक दूसरे को प्यार करते हैं और करते रहेंगे और सदा एक दूसरे के साथ रहेंगे और जब वे इस पर आपस में राजी हुए तो उन्हें एक मिलियन डॉलर मिल तो गए लेकिन फिर न तो वे एक दूसरे के साथ रह पाए और नहीं खुद के अपने साथ लोग रातों रात सफल होना चाहते हैं चाहे फिर उन्हें अपनी आत्मा को ही क्यों न बेचना पड़े लेकिन फिर भी बात नहीं बनती ऐसा इसलिए है क्योंकि सच्चे जीवन मुल अमुल होते है जैसे ही मुलियों की कोई कीमत लग जाती है तो वे मुल अपनी कीमत खोब बेटते है कोई भी फाइदा उस नुकसान की भरपाई नहीं कर सकता पैसे का होना और उससे खड़िदी चीजों का होना ठीक है मगर पैसे कमाने के दोरां हम उन चीजों को नहीं खोना चाहते जो अनमुल है पैसे से वही चीजें खड़िदे जा सकती जिनकी कीमत लग सकती है और वास्तम में सबसे अच्छी कीमती चीज़ें वहीं है जो पैसे से खरीदी ही नहीं जा सकती जिसे पैसा नहीं खरीद सकता जिन्दगी की सबसी कीमती चीज़ें पैसा खरीद ही नहीं सकता हम अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुनते हैं कि हर आदमी की एक किमत होती है जो लोग ऐसी बाते करते हैं वे वास्तम में खुत विकाओं होते हैं अच्छे चरित निष्ठा और सही जीवन मुल्यों वाले लोग विकाओं नहीं होते पैसा खड़ीच सकता है हसी मगर कुशी नहीं विश्तर मगर नींद नहीं कितावे मगर ग्यान नहीं एक घड़ी मगर समय नहीं साथी मगर दोस्त नहीं चमक दमक मगर फूपसूरती नहीं खाना मगर भूक नहीं मकान मगर घर नहीं दवा मगर सेहत नहीं हंगुठी मगर जीवन साथी नहीं जीवन में दो तरह के दुख होते हैं एक जो न मिलना जो चाहा दुख ज्यलने वालों के लिए एक नसीहत मैंने इसवर से सक्ति मांगी थी ताकि मैं कुछ हासिल कर सकूँ उसने मुझे कमजोर बनाया ताकि मैं दूसरों की सेवा अदव से करूँ मैंने सेहत मांगी थी ताकि मैं बड़े काम कर सकूँ मुझे दुर्बलता मिली ताकि मैं अच्छे काम कर सकूँ मैंने धन दौलत मांगी थी ताकि मैं पुछ रह सकूँ मुझे गरीबी मिली ताकि मैं बुदिमान बन सकूँ मैंने रुत्वा मंगा था तकि लोग मुझे सरा है, मुझे आसा है बनाया था कि मैं इसवर की ज़रुवत महसूस करूँ मैंने सब चीजे मंगी थी तकि मेरा जीवन फूशाल गो, मुझे सिर्फ जीवन मिला था कि मैं हर चीज से कोशी पास थकूँ मैंने जो भी मांगा नहीं मिला मगर वह सब कुछ मिला जिसकी आसा की थी ऐसा करने के बावजूद मेरी अनकही प्रार्टनाई सुनी गए मुझ पर सब इंसानों से ज़्यादा किरपा हुई अग्याद दो मिलना जो चाहा जब हमारे जीवन मुल्य साप न हूँ तब हमारी इच्छाओं का बुरा होना ज़्यादा दुगदाई हो सकता है राजा मिदास की कहानी से इसके बारे में पता चलता है मिदास का असपर्स हम सभी लालची राजा मिदास की कहानी जानते हैं उसके पास सोने की कमी नहीं थी लेकिन सोना जितना बढ़ता उतना ही वह और चाहता उसमें सारे सोने को खजाने में जमा कर लिया था और हर रोज उसे गिना करता था एक दिन जब वह गिन रहा था तो एक अजनवी कहीं से आया और बोला कि तुम मुझे से ऐसा कोई भी बर्दान मांग सकते हो जो तुम्हें दुनिया में सबसे ज़्यादा खुसी दे राजा फुस हुआ और उसने कहा मैं चाहता हूँ कि हर वह चीज जिसे मैं छोओ शोना बन जाए अजनवी ने राजा से पूछा क्या सच मुझ तुम यही चाहते हो राजा ने कहा हाँ तो अजनवी बोला कल सूरज की पहली किरन के साथ ही तुम्हें यह कोल्टन टच मिल जाएगा राजा ने सोचा कि वह सपना देख रहा होगा यह सच नहीं हो सकता लेकिन अगले दीन जब राजा निन से उठा तो उसने अपना पलंग कपड़े छुए और सब कुछ सोना बन गया उसने खिरकी के बाहर देखा और अपनी नन्ही बच्ची को खेलते पाया उसने अपनी बिटिया को यह अजुवा दिखाना चाहा और सोचा कि वह पुस होगी लेकिन बगिचे में चाने से पहले उसने एक किताब पढ़ने की सोची जैसे ही उसे छुआ वह सोने की बन गई और वह किताब को पढ़ना सका फिर वह नास्ता करने बैठा और जैसे ही उसने फ़लों और पानी की गिलास को छुआ वह सोने के बन गई उसकी भूख पढ़ने लगी और वह कुछ से बोला मैं सोने को खा और पी नहीं सकता ठीक उसी समय उसकी बेटी दोड़ती हुई वहाँ आई और उसने उसे बाहों में भर लिया और वह एक सोने की मुर्थी बन गई अब राजा की चेहरे से कुछी गाया हो गई राजा सीर पकड़ कर रोने लगा वह बरदान देने वाला अजनवी फिर आया और उसने राजा से पूछा कि क्या वह अपने गोल्डन टच से खुस है राजा ने बताया कि वह सबसे दुखी इंसान है और राजा ने उसे सारी बाते बताई अजनवी ने पूछा अब तुम क्या पसंद करोगे अपना भोजन और प्यारी बिटिया या सोने के धेर और बिटिया की सोने की मुर्ती राजा ने गिर गिरा कर माफी मागी और कहा मैं अपना सारा सोना छोड़ दूँगा महरवानी करके मेरी बेटी मुझे लोटा दो क्योंकि उसके बिना मेरी हर चीज मुलहीन हो गई है अजनवी ने राजा से कहा तुम पहले से बुद्धिमान हो गए हो और उसने गोल्डन टच के वरतान को वापस ले लिया राजा को अपनी बेटी फिट से मिल गई और राजा को एक ऐसी सीख मिली जिसे वह जिन्दगी भर नहीं भुला सकता इस कहानी से क्या सिक्षा मिलती है एक घटिया या विक्रित जीवन मुल्यों से दुख ही मिलता है दो, कई बार इच्छा का पूरा होना ना पूर होने से बरा दुख बन जाता है तीन, जिन्दगी के खेल में न तो खिलारी बदले जा सकते हैं और नहीं खेल दुबारा खेला जा सकता है चार, राजा को दुखों से बचने का दूसरा मुका मिला लेकिन आप और हम राजा नहीं हैं और नहीं हमें हर चीज के लिए दुबारा मुका मिला है पांच, हम जब भी अपने लक्ष बनाएं उनकी बुनियाद मुल्य और सिथान्थ होने चाहिए आप कैसे याद किये जाना पसंद करेंगे करीब सौ साल पहले एक आदमी ने सुबह के अकवार में जब अपना नाम उठावनी कलम में देखा तो वह हैरत में पड़ गया अकवार बालों ने गलत फामे की वज़ा से उसका नाम चाप दिया था यह परकर वह एक बार तो चौक गया मैं जिन्दा हूँ या मरा हुआ जब वह थोड़ा संबला तो उसके मन में विचार आया कि देखूं लोगों ने मेरे बारे में क्या कहा है उसके बारे में लिखा था डैनामाइट का बाजसा मर गया और वह मौत का सौदागर था इस विक्ति ने डैनामाइट की खोज की थी और अकवार में अपने लिए मौत का सौदागर बढ़कर उसने पुछ से सवाल किया क्या इसी तरह मुझे याद किया जाएगा उसकी भावनाओं ने उसे छू लिया और उसने फैसला किया कि वह हरगिज नहीं चाहेगा कि लोग उसे इस तरह याद करे उस दिन से उसने सांती के लिए काम करना सुरू किया उसका नाम था अलफ्रेट नोबल और आज उसके नाम से नोबल प्रसकार के रूप में याद किया जाता है जिस परकार अलफ्रेट नोबल ने अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनी और अपने जीवन मुल्यों को दुबारा से देखा उसी परकार हमें भी जिन्दगी में पिछे मुर कर अपने मुल्यों को दुबारा से देखने की जरूरत है दुनिया को आपकी देन क्या है आप क्या छोड़ कर जा रहे हैं आपका योगदान क्या है आप किस तरह याद किये जाना चाहेंगे क्या आपके बारा में लोग अच्छी बाते कहेंगे क्या आपको प्यार और इचत के साथ याद किया जाएगा क्या आपका ना होना किसी को मिस होगा छोटी छोटी बातें बरा फर्ख डालती है एक आदमी सुबह को सबुन्ठ के किनारे टहल रहा था उसने देखा कि लहरों के साथ सेक्रों एस्टार मचलियां टट पर आ जाती है और जब लहरे पीछे जाती है तो मचलियां किनारे पर ही रह जाती है और धूप से मर जाती है लहरे ताजी थी और एश्टार मचलियां जिवित थी वह आदमी कुछ कदम आगे बढ़ा उसने एक मचली उठाई और पानी में फेग दी ऐसा वह बार बार करता रहा उस आदमी के ठीक पीछे एक और आदमी था जो यह नहीं समझ पा रहा था कि वह क्या कर रहा है वह उसके पास आया और पुछा तुम क्या कर रहे हो यहां तो सेक्रों मचलियां है तुम कितनों को बचा सकोगे और इससे क्या फर्क पड़ेगा उस आदमी ने कोई जवाब नहीं दिया दो कादम आगे बढ़कर एक और मचली को उठा कर पानी में फेट दिया और बोला इससे इस एक मचली को फर्क पड़ता है हम कौन सा फर्क डाल रहे हैं बरा या छुटा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता अगर सब लोग थोड़ा थोड़ा फर्क लाएं तो बहुत बरा फर्क पड़ेगा क्या आपका जीवन बचाने लाइक है एक लड़का नदी में डूब रहा था तो वह मदद के लिए चिलाया एक आदमी जो उधर से गुजर रहा था नदी में उध पड़ा और उसने लड़के को बचा लिया जब वह आदमी जाने लगा तो बच्चे ने कहा धन लड़के ने जवाब दिया मेरी जिन्दगी बचाने के लिए उस आदमी ने लड़के की आँखों में देखा और कहा बेटा जब तुम बड़े हो जाओ तो इस बात को याद रखना कि तुम्हारी जिन्दगी बचाने लाइक थी यह सोचने का समय है यह सचेत होने का समय है सफलता बिना आत्मसंतुष्टी के प्यार्थ है जब तक जीवन का कोई अर्थ नहीं अर्थ और उद्यस नहीं जीवन सुना और उदास है फिर चाहे किसी के पास कितनी ही इच्चत पैसा और डिग्रियां क्यों नहीं हो सेहत पैसा परिवार समाज और जीवन मुल्यों की पारे में अपनी व्यक्तिकत सफलता की फिलासुपी बनाने से ही सफलता की सुरुवात होती है अगर हमारे जिंदगी में साफ उद्यस और फिलासुपी राह नहीं दिखाएंगे तो जूटे सपने और खयाली पुला ही हमा सफलता की फिलासुपी को अपना लिया है क्य बार हम उन चीजों को अंदेखा कर देते हैं जिनहें अंदेखा नहीं करना चाहिए और उन चीजों को अनदेखा नहीं करते जिने अनदेखा करना चाहिए commitment अच्छे नैतिक मुल्यों का जरूरी हिस्सा है commitment जब हमारे जीवन मुल्य साफ होते हैं तो फैसला लेना और commitment करना असान हो जाता है उदारन के तोर पर आप दूस्मनों को अपने देश के राज बेचकर अपने देश के परती एक commitment नहीं कर सकते अपने दोस्त के राज दूसरों को बता कर दोस्ती बरकरार नहीं रख सकते जितना कम हो सके उतना कम काम करके आप अपनी नोकली या काम के परती कमिटेट नहीं हो सकते कमिटमेंट पूरी न करने का नतीजा बैमान बेभार होता है मुझे हैरानी है कि कोई रिष्टा चाहे वह व्यक्तिगत हो या व्यफसाई कैसे कायम रहेगा अगर कुछ ऐसी बातें की जाए मैं कोशिस करूँगा मगर मैं कमिटमेंट नहीं कर सकता मैं इसे कर लूँगा मगर मेरे भरोसे मत रहना अगर हो सका तो मैं आऊँगा मगर कम ही आजा रखना जब तुम काम्याब हो मैं तुम्हारे साथ रहूँगा जब तक तुम्हारी सिहत अच्छी है मैं तुम्हारे साथ रहूँगा जब तक मुझे कुछ और अच्छा नहीं मिल जाता है मैं तुम्हारे साथ रहूँगा अगर ये रिष्टे एक दूसरे पर भरोसा नहीं कर सकते तो मुझे समझ में नहीं आता कि दुनिया का काम कैसे चलेगा मा, बाब, एवं बच्चा, पती-पत्नी, गुरुसिस, विक्रेता ग्राह, मालिक, क्रमचारी दोस्त-दोस्त, और स्थिर्था और और सुरक्षा का ऐसास इंसान को पागल बना देता है हमारे सबसे मजबूत रिष्टे एक ऐसे धागे से बंदे होते हैं जिसे कमिट्मेंट कहते हैं, आज वादों को दोड़ना कोई बड़ी बात नहीं है कमिट्मेंट के अभाव में सभी रिष्टे खटाई में पढ़ जाते हैं कमिंटमेंट की कमी रिष्टों में दरार डाल देती है और और सुरक्षा बढ़ाती है किसी को किसी पर विश्वास नहीं रहता नहीं रिष्टे की मजबूती और गहराई का पता चल सकता है कमिंटमेंट में सामिल है भरोसे मंदी, विश्वस्नियता, निश्चित्ता, गहराई, परवाह करना, एहसास, जिम्मेदारी का भव, इमंदारी, चरीद्र, निश्ठा, वफादारी, इम्मत इनमें से अगर एक भी गुन कम हो तो कमिंटमेंट कमजोर हो जाती है जब कोई ब्यक्ति किसी से कमिंटमेंट करता है तो वह वास्तव में कहता है चाहे कुछ भी हो तुम मुझे पर भरोसा कर सकते हो और जब भी तुम्हें मेरी जरूरत हो मैं तुम्हारे साथ होंगा बिना किसी सर्थ के commitment कहता है और निश्चित भविस में मैं ही निश्चित हूँ भविस को कौन सी चीजे और निश्चित बना सकती है आपकी जिंदगी और हालात में बदलाओ मेरी जिंदगी और हालात में बदलाओ बाहरी हालात में बदलाओ और निशित्ता के बावजूत कमिंटमेंट कहता है तुम मुझे पर भरोसा कर सकते हो एक इंसान जो कमिंटमेंट करता है वो बहुत कुछ पुरुबान करने को तयार रहता है किसलिए जवाब साफ है इसके नाम बहुत कीमती हो सकते है कमिंटमेंट कहता है मैं त्याक करने को तयार हूँ योगी मैं परवाह करता हूँ मैं भरोसे मंद ब्यक्ति हूँ तुम मुझे पर विश्वास कर सकते हो मैं तुम्हें धोखा नहीं दूँगा तकलिफों के बावजूद मैं तुम्हारे साथ रहूँगा अच्छे या बुरे समय में मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूँगा कमिंटमेंट एक कानूनी कंट्रेक्ट की तरह नहीं होता जिसे पूरा करना ही पड़ता है इसकी बुनियाद एक कागज के टुक्टे पर किया गया दसकत नहीं बलकि चरित, निष्ठा और दूसरे के मनोभावों को समझना है कमिंटमेंट करने का मतलब यह नहीं की और कोई रास्ता ना बचने पर ही इसे निभाया जाए इसका मतलब है बहुत से रास्ते होने पर भी अपने कमिंटमेंट पर डटे रहना उपर लिखे गुनों के बिना कोई भी इंसान दूसरों से देड़ तक के लिए कमिंटमेंट नहीं कर सकता कमिंटमेंट बनाए रखने के फायदे क्या है यह लाता है निश्चित्ता, सुरक्षा, व्यक्तिगत विकास, व्यक्ति और समाज में अटूट रिष्ता टिकाउ, व्यक्तिगत और व्यक्तिगत और व्यक्तिगत रिष्ते चोर उचकों और गुंडों मवालियों को भी इमंदारी के साथ कमिंटमेंट निभाने वालों की तलास रहती है वादा वियावन जंगल में हर्याली के एक टुकड़े की तरह है हम इसे और सुरक्षित संसार में सुरक्षा कोज काते हैं कमिंटमेंट के लिए की गई मेहनत वाजिब भी है और मुल्यवान भी कमिंटमेंट का मतलब है दूसरों की जरुतों के लिए अपनी इच्छाओं का त्याग करना याद रखें और गांट बांदले की जरुरतें इच्छाओं से ज़्यादा गहरी या मजबूत होती है कमिंटमेंट रिस्तों को जोडने वाली गोंद की तरह है कमिंटमेंट निभाने का मतलब है अपने सुखों को त्याग कर दुख को इच्छा पुटवक स्विकार करना मिसाल की तोर पर एक दोस्ती में कमिंटमेंट निभाने का मतलब है विश्वसनेत्या कायम रखना दो, ग्राहों को के परती कमिटमेट निभाने का मतलब है अच्छी सेवा देना तीन, बैवाईक जीवन के परती कमिटेट रहने का मतलब है वभधार होना चार, सिश्टता के परती कमिटेट होने का मतलब है अस्टीलता और घटियापन से दूर रहना पांच देख्ष भक्ती के परती कमिटेड होने का मतलब है त्याद करना चा नोकडी के परती कमिटेड होने का मतलब है सच्चा और रहिमंदार होना साथ समाज के परती कमिटेड होने का मतलब है जिम्मेदार होना कमिटमेंट परिपकुता और समझदारी की पहचान है कमिटमेंट का मतलब है दूसरा रास्ता मिलते ही कठिनाईयां सामने आते ही अपने फर्ज से मुह न मुड़ना सिर्फ मजबूत इरादे के लोग ही एक मजबूत समाज का निर्मान करते हैं रिष्टे कमिटमेंट पर अधारित होते हैं सिर्फ निकरता और धनिष्टा पर नहीं कोई व्यक्ति करीबी और धनिष्ट हो सकता है लेकिन जरूरी नहीं है कि कमिटेड ही भी हो आजकल बदलते जीवन मुल्यों के साथ बिना कमिटमेंट के समध बनाना भी अच्छा समधा जाना लगा है बहुत से लोग कमिटेड होना नहीं चाहते क्योंकि वे सोचते हैं कि वे इसके लिए पुरी तरह तयार नहीं है फिर भी सालों तक वे एक दूसरे की हर चीज इस्तमाल करते रहते हैं बहाना या होता है कि कमिटमेंट होने से पहले हम एक दूसरे को परक रहे वे सालों साल परकते रहते हैं वे ऐसी क्या चीज परकते हैं जिसे उन्होंने पिछले कुछ दिनों या कुछ महिनों या कुछ सालों में नहीं परका है मेरे बिचार से ऐसे लोग स्वार्थी जोंग की तरह है जब तक सब ठीक है तब तक जितना संभव है उतना फैड़ा उठा लेना चाहते हैं ये केवल लेना जानते हैं और समाज के लिए एक बोज है बहुत से लोग कमिट्मेंट को पंधन समझ बढ़ते हैं रिष्टे प्यार और मोह से नहीं चलते बलकि कमिट्मेंट और एक दूसरे के मनोभावों को समझने से चलते हैं कमिट्मेंट का मतलब है कि दूसरों की जरुतों को अपनी जरुत से जादा महतु देना कई बार अच्छे लोग जिनके इरादे भी अच्छे हैं उन्हें उल्जन बरे कमिट्मेंट का सामना करना पड़ता है उदारन के तोर पर एक सिपाई आक्री सांस ले रही अपनी पतनी की देखवाल के लिए परती कमिटेड है तभी अचानक उसे इमर्जेंसी से निपटने के लिए बुलावा आता है सहर में कहीं दस लोगों का जीवन खत्रे में है उसे क्या करना चाहिए दो एक सर्जन अपनी बेटी की साधी की तयारी में लगा हुआ है जीवन में एक बार आने वाले इस अवसर का वह बेतावी से इंज़ार कर रहा था सब महमान पहुँच चुके हैं तभी उसे एक इमर्जेंसी सुचना मिलती है कि एकसीडेंट की वज़ा से घायल हुए एक आदमी का जीवन बचाने के लिए उसी आउपरेशन करना है और कोई सर्जन इस समय सहर में मौजूद नहीं है उसके पास क्या रास्ता है किसी एक का चुनाओ करने का मतलब यह नहीं कि हम दूसरे के परती कमिटेट नहीं है इन दोनों जीमेदारियों में से एक को चुनते समय प्रार्थमिक्ता जीमेदारी और करतब्य का धियान रखना पड़ता है एक के बज़ाए दूसरे को प्रार्थमिक्ता देना नेतिक मुल्यों को दिखाता है सर्जन अपनी बेटी की साधी में ही रुकना चाहता है इसमें कोई सक नहीं लेकिन इससे कोई फर्थम नहीं पड़ता कि वह क्या चाहता है कमिटिमेंट में 12 बातें सामिल हैं जिनके बारे में हम पहले बता चुके हैं भले ही हम उन्हें पसंद करें याना करें कमिटिमेंट को निभाना चरित की डीर्टा को दिखाता है ऐसे में अपनी इच्छाओं के बदले दूसरों की जरूरतें को प्रमुकता दी जाती है ना कि उनकी सनक और उर्पटांग इच्छाओं को जरूरतें आवस्थे हैं जबकि इच्छाओं अनंत हैं कसमकस के समय जरुरतों का फैसला उनकी परमुकता जिम्मेदारी और करतब की बुनियाद पर तैक करना चाहिए। विवाह जैसे रिष्टे में दो लोग एक दूसरे की परती कमिटेट होते हैं। मान लेजिए अगर एक पुसादी के एक साल बाद ही कैंसर हो जाए तो दूसरे को क्या ऐसा महसुस करना चाहिए कि उसके साथ चल हुआ है। कमिटिमेंट कायम रहता है अगर उसे पूरा न कर पाना एक पुल की कारण हुआ हो। लेकिन अगर यह जान बुझकर की गई हो तो इस पर गोर करने की जरुवत है। गलती से की गई भूल को प्यार और माफी से संभाला जा सकता है। जबकि धोखे या कपट से किया गया नुकसान करता है कि अगर तुम मुझे एक बार धोखा देते हो तो तुम पर लानत है। अगर तुम मुझे दूसरी बार धोखा देते हो तो मुझे पर लानत है। किसी भी तरह देखें आपके अपने हक में सही जवाब है माफी। जैसी की कहावत है जक भर जाते हैं मगर दाग रह जाते हैं। बिना माफी के कमिंटमेंट सायद ही पूरी की जा सकती है। मिसाल की तोर पर एक बच्चा जूट पूलकर धोका देकर अपने माबाब का विश्वास खोड़ सकता है। लेकिन अगर बच्चा अपनी गलती दिल से समझे और सुधारे तो माफ करना ही उचित है। लोग कमिंटमेंट से बचना चाहते हैं क्योंकि वे सिर्फ आज के लिए जीना चाहते है। हमारा सबसे बरा कमिंटमेंट क्या है? अगर हम अजने में गलत या अनेतिक कमिंटमेंट कर बठे हैं जो हमारे मुल्यों और आփत्मा की अवाज के खिलाब होँ, तो ऐसे हाल में हमें क्या करना चाहिए ऐसे हाल में हमें सोचना है कि उस commitment को निभाए या तोड़े अगर हमने जाने अंजाने में एक गलत commitment कर दिया है जो की अनेतिक है तो सवाल या है कि उसे निभाने के लिए क्या दूसरी तीसरी और चोथी गलती करनी चाहिए मुल्यों के परती कमिटमेंट वफादारी खरीदी नहीं जा सकती इसे कमाया जाता है और हम किसके परती वफादार होते हैं क्या व्यक्तियों के परती या संगठनों के परती तो जवाब है इन में से किसी के परती नहीं हमारी वफादारी मुल्यों और सिधान्तों के परती होती है जहां मुल्यों में ठकराव हो वहां लोग ना तो एक साथ एक घर में रह सकते हैं ना ही एक संगठन में साथ काम कर सकते हैं जब कोई इंसान वफादारी का commitment किसी वेक्ति या संगठन से करता है तो वह वास्तव में क्या कहता है वह कहता है मैं तुम्हारे साथ हूँ क्योंकि जिस चीज में तुम यकीन रखते हो उसी में मैं भी रखता हूँ अगर मैं एक ऐसे नेता जीवन साथी मालिक या करमशारी की परती committed हूँ जो देश के खिलाब जासूस बन जाता है तो मुझे क्या करना चाहिए क्या उसका साथ देना चाहिए जारी रखूँ क्योंकि मैं पहले committed हूँ बिलकुल नहीं क्योंकि उनके सिधान्त बदले तो commitment भी मैं अनेतिक और गयर कानूनी काम करने वाले बैवार के परती committed नहीं हूँ अधूरे commitment की वज़ा से होता है परिवार का टूटना अधूरी जिंदगी बच्चों का भटकना बैपार में नुकसान कमजोर रिस्ते अकेला पन भारी तनाव मायूसी सर्मिंदगी commitment करें और उन पर कायम रहे नैतिकता गलत फैसले और बुरी जिंदगी के लिए खराब हालत को दोसी नहीं ठाराया जा सकता नैतिक मुल्य और सिधान सिर्फ अच्छे दिनों के लिए नहीं बने हैं बलकि बुरे दिनों से भी बचाते हैं वे किसी देश के कानून की तरह हैं जिनकी बुरे लोगों से बचाव करने के लिए पड़ती हैं हर चुनाव सिधान्त का चुनाव नहीं है मिसाल के तोर पर कैसे कपड़ें घर दें या कैसा टीवी घर दें यह वेक्तिगत चुनाव है जो इस पर निर्वर करता है कि हमारे लिए क्या ठीक है इन कामों में नेतिकता या अन्यक्तिक्ता का सवाल नहीं उड़ता। कुछ लोगों के लिए सोनी टीवी की जगा पैना सोनी किफायती होने की वज़ा से सही चुनाव हो सकता है। व्यक्तिगत पसंद मन पर अधारित होती है न कि किसी योजना पर और वे नैतिक सवाल न भी हो तब भी उन में जिम्मेदारी दिखाने की आवसकता होती है। नेतिकता पर अधारित फैसला सही और गलत के पीच चुनावों को दिखाता है। नेतिक चुनाव सिथांत का होता है और व्यक्तिगत चुनाव सिथांतों का नहीं होता। यही वज़ा है कि जब हम एक अनेतिक कदम उठाते हैं तो हमारी आत्मा हमें धिकारती है। जबकि एक गलत व्यक्तिगत चुनाव करने का ऐसा नहीं होता। चुनाव व्यक्तिगत होते हैं क्योंकि वह फैसला व्यक्ति लेता है लेकिन इसका गलत या सही होना हर इनसान के लिए एक सा है जो एक इनसान से दूसरे इनसान के लिए नहीं बदलता। जैसे कि गनित में इम्तहान मे कौन इम्तहान देता है और क्या जवाब लिखता है उनके जवाब अलग-अलग हो सकते हैं मगर जवाब का सही होना उनके चुनाओ पर निर्पर नहीं करता बलकि वह तो सतंथ होता है उस अस्तिती में नैतिक चुनाओ और गनित के चुनाओ एक जैसे नहीं होते ठीक उसी तर हुए भी एक जूटा और भड़े भी इंसान हो सकता है ऐसा बेभार उसे अच्छी तहजीव वाला तो बना सकता है लेकिन चरित्रवान नहीं तहजीव उसे समाजिक स्विकृति देती है सिर्फ तहजीव का मतलब अच्छाई नहीं होता वास्तव में आज हमारे ज्यादतर फ हारित है ना कि काम करने की जिम्मेदारी पर तीन समाजिक चलन और परचार दूसरे सभी कर रहे हैं इसलिए मुझे भी करना चाहिए यह एक आम धरना है कि सिध्धान्त और सिध्धान्तों का चुना उल्जा देते हैं मगर अहम सवाल या है कि किसको उल्जा देते हैं जो जैसा महसूस करते हैं कि सिधान्त हर हाल में एक से नहीं हो सकते बलकि हालात के अनुसार बदलते रहते हैं तो लोग तरह तरह से सफाई पेस करके अपने बदलते सिधान्तों को सही ठाराते हैं और अलग-अलग हालात और अलग-अलग विक्तियों के साथ अपने सिधान्त कि french mark हम Estenders क्यों बनाते हैं वे एक पैमाना होते हैं यूर्रोप और एस छला में एक मीमीटर 100γ होता आ यूर चाहिं नहीं होता है जो लोग नेतिक Estenders पर यकीन नहीं रखते वे नियंतित्था की परिभासा यह का कर बतलते रहते हैं कि कुछ भी गलत या सही नहीं होता हमारी सोच ही उसे ऐसा बनाती है गलत या सही का फैसला सोच पर अधारित है ना कि बेभार पर वे महसूस करते हैं मेरा बेभार तो ठीक है आपकी सोच ने मेरे बेभार को गलत बना दिया है मिसाल के तोर पर हिटलर सोच सकता था कि वह सही था मगर स पैशेर सगांजे के लिए पैसे देना गलत है, समान्य हालत अस्तर तैय करता है, अगर सीब खास हालात तब्दिली ला सकते हैं, मिसाल के तोर पर हत्या करना गलत है, यह एक आम्धर्णा है, माना हुआ सत्य है और एक नेतिक बैमाना है, जब तक यह हत्या आत्मरक्षा के लि जा मेरा दिल कर रहा है तो हत्या करना जैज है। काम के अलावा एक इंसान की दिल्चस्पियां उसके बारे में काफी कुछ बताती है। कोई इंसान अपने ख्राली समय को किस तरह पिताता है, वह दफ्तर में उसके काम में जहलगता है। पैसे की कमी पढ़ने पर एक चरस्या के अपराधी बनने की गुंजाइस जादा है बजाए उस इंसान के जो इलत का आदी नहीं है। हमारे नितिकता का अस्तर इस बात से भी पता चलता है कि हम कैसे सलाहकार चुनते हैं, कैसे सप्लायर चुनते हैं और कैसे खरिदारों से नाता रखते हैं। अलग-अलग संस्कृतियों में लोगों की अलग-अलग राय और मत हो सकते हैं। मगर निस्पक्षिता, नियाय, निष्ठा और कमिंटमें जैसे मूल, अजर और अमर है। उनका किसी खास संस्कृति से कुछ लेना देना नहीं होता। ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि समाज में विर्था के बदले कायरता का सम्मान किया गया हो। नियाय और नेतिकता में ये गुन सामिल है। एक दूसरे के मनोभावों को समझना, निस्पक्षिता, दुखी के लिए दया, समाजिक हित। जादा लोगों के एक बात पर सहमत होने का यह मतलब नहीं कि वह बात सही है। मिसाल के तोर पर अगर दस घटिया और नीच लोग किसी सरीफ इंसान को सताने के लिए सहमत हो जाए, तो क्या सताना को सही गिना जाएगा। नहीं। गुरुत्वाकर्सन के नियमों की तरह ही नैतिक मुल्य और सिथांत सर्व व्यापी है, जिस तरह अनुसासन के बिना आजादी बरबादी लाती है। उसी तरह मुल्यों और सिथांतों के बिना समाज अपाहिज हो जाता है। अगर सच्मुच सिधानतों का सही या गलत होना हर एक की रहे पर ही निर्भर होता तो किसी को अपराधी ठाराने का समाज को कोई हक ही नहीं है। फिर पुलीस की क्या जरुद है। एक समाज अच्छा या बुरा उसके नागरिकों के नेतिक मुल्यों के अधार पर बनता है। और इन ही नेतिक मुल्यों से समाज को सक्ती मिलती है। कुछ लोग चरस काजा लेना पसंद करते हैं इससे उन्हें आनंद मिलता है। लेकिन क्या उनका आनंद बाना इस काम को ठीक बना देता है जो लोग सापेक्षता के सिधान्त में विश्वास रखते हैं वे अपनी बिटमणाओं में ही फसकर रह जाते हैं वे कहते हैं सब कुछ सापेक्ष है यही बिल्कुल सही है यह अपने आप में ही बिरोधा भासी है गलत और सही इमंदारी और बैमानी में फर्क करने के लिए पहले हमें इनके वुजूद की मौजूद्गी को मानना और स्विकार करना होगा फिर इनके बीच के अंतर को देखना और समझना होगा जैसे किसी चीज का लेबल बदलने से चीज नहीं बदल जाती ठीक वैसे ही नाम बदलने से उसका मतलब नहीं बदल जाता लोग नेतिक मुल्यों को नए नए नाम देकर बदलते जा रहे हैं और मीडिया उन्हें बढ़ा चरह कर दिखा रहा है जूटे लोग इन लेबलों के पीछे छिपे रख जाते हैं जैसे बरबोलापन ब्यभार कुसलता आदी 1993 में जब कोलंबिया युनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट माइकल सोबर्ड ने रेजिगनेशन दिया तो एक रिपोर्टर ने उनसे पूछा कि क्या कोई काम उनसे अधूरा छूट गया है सोबर्ड ने जवाब दिया हाँ बस एक ही काम बाकी रह गया है उन्होंने नैतिक सिक्षा की कमी की तरफ इसारा किया एक आम स्टूडेंट को इन विस्यों की कोई सिक्षा नहीं दी जाती ज्यादतर टीचर्स इन विस्यों को छूने से कतराते हैं नेतिक सिक्षा देना माबाप के जिम्मे छोड़ दिया जाता है नतिजा यह है कि इस देश में नई पिढ़ी जिन्हें नेतिक सिक्षा और सिधान्तों की बहुत ज़्यादा जरूरत है को यह अब पहले से भी कम मिल रहे है सिधान्त और नेतिक मुल कोई धर्म नहीं है यह सूजबुज भड़े अच्छे ब्यबार के सिधान्त है जिनकी जरूरत एक संति पिरिया समाज में होती है नेतिकता और कानून ज्यादातर लोग इस बात से समत होंगे की नेतिकता और कानून एक ही चीज नहीं है जो बात नेतिक हो सकती है वह कानून के दैरे में हो भी सकती है और नहीं भी इसका उल्टा भी उतना ही सच है जिसे जादा कमिशन पाने की चिंता है बजाए इसके की अपने ग्राहत को सबसे उप्योगी पोलिसी बेचे वह अपने ग्राहत को गलत पोलिसी बेचता है उसका काम कानूनी तोर पर सही है मगर अनेतिक और सिधान्थ के खिलाब है दो, एक नौजवान अधिकारी अपने जखमी बच्चे को बचाने के लिए स्पीड लिमिट से देजगारी चला रहा है ऐसी अस्तिती में सायद ही कोई उसे कानून तोरने समंधी नेतिकता का प्रस्म होठाएगा उस बच्चे का जीवन बचाने के लिए डॉक्टरी सहता उपलब्द न कराना सिधान्थ की खिलाब होगा फिर चाहे इसके लिए ट्रैफिक के नियमों को तोड़ना पड़े कानून कम से कम एस्टेंडर्स तैक करता है जबकि नेतिकता और मुल्य इन एस्टेंडर्स से काफी ज़्यादा आगे जाते हैं नेतिक्ता और मुल्य निस्वक्षता और नियाय पर अधारित है ये लोगों को खुस या नाखुस करने के लिए नहीं है या लोगों की जरुतों और अधिकारों का सम्मान और इज़त करना है जीवन का उदेश इच्छाएं कई तरह की होती है सफल होने की इच्छा अपने खुशी की कीमत पर भी अपने कर्तब निभाने की इच्छा मकसद पाने की इच्छा जीवन को अर्थ देने वाली किसी चीज के लिए मर मिटने की इच्छा अपनी आत्मा और जमीर को बेच कर सारी दुनिया हासिल कर भी ले तो उसका क्या फैदा है एक उदेश हिन जीवन जीते जी मरने के समान है आपका उदेश क्या है क्या आपके पास कोई उदेश है भी उदेश लगन लाता है एक उदेश पाईए या बनाईए और फिर उसे लगातार लगन और जज़बे से पुड़ा कीजिए हर रोज हमें अपने से यह सवाल पूछना चाहिए क्या मैं जीवन में अपने उदेश के करीब पहुँच रहा हूं क्या मैं दुनिया को रहने लायक एक और भी बेहतर जगह बना रहा हूं अगर जवाब ना है तो मैंने आज अपने जीवन का एक दिन बरबाद कर दिया जिन्दगी हमें उसी हिसाब से देती है जो हम उसे देते हैं हम जीवन में अपने उदेश जितनी जल्दी हो ढूंड लें उतना ही अच्छा है ऐसा लगता है कि जीवन में उदेश खुजने की अनंत तलास ही सबसे बरी जुनोतियां लाती है यह सिर्फ व्यक्ति के साथ ही नहीं बलकि हमारे परिवारों, संगठनों और देश के साथ भी होता है एक बार हमारा उदेश और नेतिक मुल्य साफ हो जाएं तो व्यक्तिगत फायदों और समाजिक जिम्मेदारियों के बीच के संगर्स में एक नेतिक संतुलन आ जाता है हम जागरूप हो जाते हैं कि हमें कब डेटता से खरे होना है यही वह समय है जब हम दूर के फायदे की सोच कर सही फैसले करने लगते हैं बजाए इसके की अभी के फैसले के लिए गलत फैसले करने के समझदारी और बुद्धी मत्ता से बड़े मुद्ध के बारे में बहतर समझ पैदा होती है पर हो ऐसे की जैसे तुम्हें सदा जीना है जी हो ऐसे की जैसे तुम्हें कल ही दुनिया से चले जाना है महत्मा गांधी दूसरों की मदद किये बिना हम अपनी मदद नहीं कर सकते हैं दूसरों को फाइदा पहुचाए बिना हम खुद को फाइदा नहीं पहुचा सकते हैं। दूसरों को खुशाली दिलाए बगर हम खुद खुशाल नहीं हो सकते। Janet Call, SPL Man College Janet Call ने एक बार कहा मुझे ऐसा ब्यक्ति दिखलाओ जो साधारन अस्तर से संतुष्ट हो तो मैं तुम्हें एक ऐसा ब्यक्ति दिखाऊंगा जिसकी हिम्मत में और सफल होना लिखा है। जिन्दगी तमासा बिनों का खेल नहीं है। हम चुपचाप बैटकर कुछ होते हुए नहीं देख सकते। जिन्दगी को सार्थक बनाने के लिए जरूरी है एक उदेश को खोजना और उसे पाने की कोशिस करना। उदेश के साथ जीना हम सभी इस धर्ती पर एक उदेश के साथ भेजे गए हैं। हम इस विशाल तस्वीर का एक हिस्सा हैं लेकिन बहुत कम लोग ही जीवन में अपने उदेश को फोज या पहचान पाते हैं। हम में से जादतर सिर्फ जीते हैं और अपने दिन गिनते रह करते हैं बजाए उन्हें महत्पुर्ण बनाने के। डॉक्टर अलबर्ट आइंस्टीन से एक बार पूछा गया हम यहां क्यों आये हैं। तो उन्होंने जवाब दिये अगर दुनिया एक एक एक्सिटेंट है तो हम भी एक्सिटेंट है। अगर दुनिया के होने का कोई मक सब्सक्राइब और आगे बोले मैं जितना ही भोतिक ग्यान पढ़ता हूं उतना ही मैं अध्यात्मिक ग्यान की तरफ खीचता जाता ह। मैं उस काम में असफल होना पसंद करूंगा जो आखिर में सफल होगा बजाए उस काम में सफल होने की जो आखिर में असफल होगा। उ अमेरिका के एक हाई स्कूल एस्टूटेंट को जीबन मुल्यों के बारे में परा रहे थे। किलास की एक लर्की को 1000 डालर से भरा पर्स मिला और लर्की ने वह उसके मालिक को दे दिया। टीचर ने स्टुटेंट्स की राय जाननी चाही कलास के हर स्टुटेंट्स ने उस लरकी को वेवभूफ बताया। ज्यादातर स्टुटेंट्स का यह मानना था कि अगर कोई अपने समान के परतिला परवा है तो उसे इस बात की सदा मिलनी चाहिए। जब टीचर से पूछा गया कि उसने बच्चों से क्या कहा तो उसने जवाब दिया मैंने कुछ भी नहीं कहा। अगर मैं उन्हें यह बताऊं कि क्या सही है और क्या गलत तो मैं उनका काउंसलर नहीं बन जाऊंगा। मैं अपने विचार उन पर नहीं लाज सकता। अगर हम नेतिक्ता अपने माबाब और सिख्चकों से नहीं सीखते तो हम किस्से सीखते हैं। और ऐसे दूसरे गलत जड़ियों से अन्जाने में शीखने लगते हैं। कोई आर्शचज की बात नहीं है कि इससे समाज में गंधगी पहल जाती है। एक ऐसा टीचर जिसका उदारन उपर दिया गया है ना केवल घटिया जीवन मुल्यों के साथ गैर जिम्मेदार है बलकि उसे हमारे बच्चे को पठाने का भी हक नहीं है जीत और विजेता में फर्क जीत और विजेता में क्या फर्क है? जीतना एक घटना है विजेता होना एक भावना है विजेता जीत को अपने सिध्धान्तों के तराजू पर तोलते हैं तीन प्रेरक विजेता एक ओलंपिक में भाग लेना जीवन की एक बहुत बड़ी बात है लारेंस लेमी एक्स नाव की रेस के दोरान मुसीवत में फसे अपने एक परतियोगी की मदद करने के लिए रुगे सारी दुनिया देख रही थी अपने जीतने की इच्छा से ज़्यादा दूसरे के जीवन की रक्षा करने को उन्होंने परार्थ मिक्ता दी हलांकि वे दोर में नहीं जीते फिर भी विजेता थे सारी दुनिया की राजा और रानियों ने उनका सम्मान किया क्योंकि उन्होंने ओलंपिक की भावना को जीवीत रखा दो मैंने रूबेन गाउन जेलिस की कहानी सुनी जब रेकेट बॉल टूर्णामेंट का फाइनल मेच खेल रहे थे यह एक महत्पुर्ण मुकाबला था और वह विस्व किताब के लिए खेल रहे थे फाइनल मेच में मेच पॉइंट पर गाउन जेलिस ने एक बहुत अच्छा सौर्ट खेला रेफरी और अलाइंसमें दोनों ने उनके सौर्ट को सही बताया और उन्हें बिजेता खोसित कर दिया मगर गाउन जेलिस थोड़े रुकने और हिचकने के बाद पीछे मुर कर अपनी परतिद्योंदी से हाथ मिलाते हुए बोले सौर्ट गलत था नतीजा यह हुआ कि वे सर्विस हार गए और मेच भी हर कोई हैरान रह गया कौन सोच सकता था कि एक खिलारी जिसके हग मैं सारी बाते हों हार को इस तरह गले लगा लेगा जब पूछा गया कि उसने ऐसा क्यों किया तो गाउन जेलिस ने जवाब दिया अपने जमीर को बनाए रखने के लिए मेरे पास यही एक रास्ता था वह मेच हार गया लेकिन फिर भी वह एक वीजेता था तीन कुछ सेल्समेन के एक गुरूप ने मिटिंग के लिए सहर से बाहर जाते समय अपने परिवार वालों से कहा कि वे सुक्रवार की रात को खाने के समय तक आ जाएंगे लेकिन जैसा कि इस तरह के दोरों में होता है एक के बाद एक काम होने की वज़ा से वे निश्चिस समय प विसायत न उरागो इसी भागदोर में उनमें से एक उस मेज से टकरा गया जिस पर फलों का एक टकरा रखा था सारे फल इधर उधर बिखर गए और खराब हो गए लेकिन उनके पास उटने का समय नहीं था वे दोरते रहे और जहाज के अंदर पहुँचकर उन्होंने चैन क्या है वह उस गिरीवी मेज के पास गया और उसने उस मेज के पीछे एक तस साल की अंधी बच्ची को देखा जो रोजी रोटी के लिए फल बेशती थी उसने कहा मुझे उमीद है कि हमने तुम्हारा बहुत नुकसान नहीं किया तुम्हारा दिन खराब नहीं किया उसने दस डॉलर जेब से निकाल कर उस लरकी को दिये और कहा यह तुम्हारा नुकसान पूरा कर देगा और इसके बाद वह चला गया लरकी यह सब कुछ तो देख न सकी वह केवल दूर जाते हुए कदमों की आवाज सुन पा रही थी जैसे ही जाते कदमों की आवाज धीमी वह विजेता था यकीनन अगर जीत को सही नजरिये से न देखा जाए तो बिना मेडल के भी कोई विजेता हो सकता है और मेडल जीत कर भी हारने वाला हो सकता है जीत एक घटना है विजेता होना एक भाव मेरा थन रेस में अन्य सेक्रों लोगों के साथ तीन लोग भी भाग रहे थे मेडल किसी चोथे ने जीता लेकिन क्या इसका मतलब यह हुआ कि वे तीन लोग हार गए हरगीज नहीं उन तीनों ने अलग अलग वजहों से रेस में भाग लिया था पहले ने अपनी चमता आजमाने के लिए रेस में भाग लिया था और उसने आसा से अच्छा परदर्संग किया दूसरा अपने पिछले परदर्संग को बेहतर बराना चाहता था और उसने वैसा ही किया तीसरे ने कभी मेराथन में भाग नहीं लिया था उसका उद्यस था रेस में भाग लेना और उसे पूरा करना और उसने किया भी इससे हमें क्या पता चलता है वे तीनों अलग-अलग उद्यस लेकर दोरे और तीनों विजेता रहे चाहे उनमें से किसी ने भी मेडल न जीता हो जैसा कि मार्क ट्वेन ने कहा है किसी सम्मान के योग होते हुए भी उसे न बना अयोग होकर उसे पाने से बहतर है ऐसा इसलिए कि सही सम्मान योगता में है ना कि उसे पाने में अगर जीतना ही एक माच उद्यस हो तो इनसान अपने मन के उस खुसी के आहसास से महरूम हो जाता है जो सिर्फ जीतने की वज़ा से मिलता है उसे मेडल तो मिल गए जाएगा लेकिन जीत का एहसास नहीं जीतने से ज़्यादा जरूरी इज़त और सम्मान के साथ जीतना और उस जीत के काबिल होना है बैमानी की जीत से सम्मान की हार अच्छी है सम्मान कुलवक हारना दिखाता है तैयारी में कमी लेकिन बैमानी की जीत दिखाती है चरित की कमी जब किसी इंसान को यह पता हो कि कोई नहीं जान पाएगा कि उसने क्या किया और क्या नहीं किया तब वह क्या करता है इसी बात से उसके चरित की असली पहचान होती है कोई भी जीत इस योग नहीं की अपनी निष्ठा और जमीर से समझोता करके छोटे रास्तों को अपना या जाए ट्रॉफी तो आप भले ही जीत लें लेकिन यह जानते हुए कि वह सच्चाई से नहीं जीती गई तो वह आपको कभी मन की खुशी नहीं देगी एक ट्रॉफी जीतने से ज्यादा आहम बात है एक अच्छा इंसान होना विजेता हर दिन यह सोचकर जीते और काम करते हैं कि यह उनके जीवन का आखरी दिन है क्योंकि इन में से कोई एक दिन हमारा आखरी दिन होगा और हम नहीं जानते कि वह दिन कौन सा होगा जब वे इस दुनिया से जाते हैं तो एक विजेता की तरह जाते हैं कई बार जीत से ज़्यादा हार में विजे होती है माइकल डी मांटे गन विजेता उदार और एहसान मंद होते हैं याद रखिए विजेता उदार होते हैं वे कभी अपने बारे में डिंग नहीं हांते, वे अपने साथी और विवक्षी खिलारियों दोनों को पूरा सम्मान देते हैं और परसंसा करते हैं बहुत से लोग यह जानते हैं कि सफल कैसे हो लेकिन बहुत कम ही जानते हैं कि सफलता को कैसे संभला जाए सफलता में कुछ ऐसी बात है जो लोगों को नाखुस कर देती है जिन्हें यह हासिल नहीं होती सफलता का बुलूप्रिंट हम तीन दिन का एक सेमिनार जिसका नाम है बुलूप्रिंट फोर सक्सेस दुनिया के बहुत से संगठनों और पबलिक के लिए आयोजित करते हैं यह इस सिधान्त पर अधारित है जितने वाले अलग काम नहीं करते वे हर काम अलग धंग से करते हैं यह सिधान्त इस सोच के जवाब में आया जीत ही सब कुछ है इस फिलास्पी को मानने वाले की निष्ठा पर मुझे सक होता है यह किलर इंस्टिंक्ट का गलत मतलब है अगर आप किसी राह चलते इंसान से पूछें किलर इंस्टिंक्ट का मतलब क्या है तो ज्यादातर लोग यही जवाब देंगे जैसे भी हो आपको जीतना है रास्ता चाहे टेड़ा हो या सीथा यह किलर इंस्टिंक्ट नहीं बलकि पूरी बैमानी है एक अच्छे खिलारी के लिए किलर इंस्टिंक्ट का मतलब है एक आप एक सपर्दिसत नहीं बलकि दो सपर्दिसत मेहनत और पोसिस किजिए दो जीत के लिए विपक्षी की गल्ती का फैदा उठाए विपक्षी की गल्ती का फैदा ना उठा पाना एक गल्ती है लेकिन जीत के लिए खेल के नियमों को तोड़ना या उलंकन करना किलर इंस्टिंक नहीं सरासर बैमानी है अनुची जीत थोड़े समय की सफलता तो दे सकती है मगर मन की संतुष्टी नहीं सच्चाई यह है कि जिन्द की परतियोकता है और हम सभी वो भाग लेना है वास्तव में परतियोकता भाग लेने वालों को और बेहतर बनाती है इसमें कोई सक नहीं की उद्देश तो जीतना होता है मगर यह जीत इमंदारी उदारता असपश्टता और खेल के नियमों के अनुसार होनी चाहिए विजेता कदमों के निसान छोड़ जाते हैं महान लोग अपनी पाचान पीछे छोड़ जाते हैं विजेता इस बात को महसूस करते हैं कि कोई अकेला ही इसे हासिल नहीं कर सकता अलाकि चंपियनों को मैडल मिलते हैं लेकिन वे जानते हैं कि उनकी सफलता के पीछे बहुत सारे लोगों का हाथ है जिनके बिना यह सब संभब ना हो पाता उनके सिक्षक, माबाब, पोच, प्रसंसक और उनके गुरू विजेताओं की सहता करने वालों का कर्ज अदा नहीं किया जा सकता विजेता के पास अपना अभार जताने का एक ही रास्ता है कि वह आने वाली पीडियों का सही मार दर्सं करे यह कविता इस बात को साफ जाहिर कर देती है रास्ता बनाने वाला एक बुजुर्ग जो एक सुंसान सरक पर जा रहा था साम होते होते ठंडा और ठिटूटता पहुंचा एक लंबे गहरे और चोरे धड़े के करीब जिसके अंदर तेज पानी बह रहा था बुजुर्ग ने साम के धुंदले के में उसे पार किया पानी की धारा से उसे कोई ड़ड नहीं लगा मगर वह पीछे मुरा सुरक्षित पार कर जाने के बाद और उन लहरों के आरपार एक पूल बनाया और बुजुर्ग एक साथी ने उसे पुकारा तुम इसे बनाने में बेकार मेहनत कर रहे हो तुम्हारी यात्रा दिन के धलते ही खत्म हो जाएगी और फिर तुम कभी इस रास्ते से नहीं गुजरोगे तुमने इस चोड़े और गहरे दर्रे को पार कर लिया है तुम इस धारा पर पुल क्यों बना रहे हो उस बिजुर्ग ने अपने सिर को उठा कर कहा प्यारे दोस्त जिस रास्ते से मैं आया हूँ उस राह में मेरे पीछे आ रहा है एक नोजवान जिसे यहीं से गुजरना है यह दर्रा जो मेरे लिए मुश्किल रहा उस सजिले नोजवान के लिए एक बड़ा खत्रा हो सकता है उसे भी साम के धुनलके में पार करना पड़ेगा मेरे दोस्त मैं यह पूल उस नोजवान के लिए बना रहा हूँ उद्रे को ना हासिल हुआ होता थोवा मर चुका होता हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी अपनी उस पिरासत को आगे वरहना है जिस पर आने वाले पीडियां गर्व कर सके बदलते जीवन मुल्य आज के सिथान बदलाव निशित है हम इसे पसंद करें या ना करें यह होगा ह हम इस मैवाली पीडि और हालात की अनुसार बदलते मुल्यों की सोच को बहुत देख चुके हैं जिससे हमारे मजबूत समाजिक जीवन को बहुत धक्का पोचा है आज हालात यह हो गए कि लोगों को गल्ती करने के बज़ाए पकड़े जाने का दुख है और बहुत से लोगों को वह भी नहीं गलत काम करने और पकड़े जाने पर लोग दुखी तो होते हैं लेकिन पस्चाताब नहीं करते 1958 के एक सर्वे में कई हाई स्कूल की प्रिंस्पल से या सवाल पूछा गया आपके एस्टूडेंस की खास समस्याएं क्या है उनका जवाब था एक हमवर्क ना करना दो संपत्ती का महत्व ना समझना जैसे की कितावों को फेंग देना तीन बत्यां जली और खिरकी दरवाजे खुले छोड़ देना चार कलास में मुह से धुक के बुलबुले निकालना पांच कमरों में भाग दोर करना उसी सवाल को तीस साल एक पिढ़ी के बाद 1988 में पूछा गया जवाब आस्चरजनक रूप से बिलकुल अलग थे आज के हाई स्कूल के एस्टूटेंट्स की मुख समस्याएं हैं एक गर्व बात दो एड्स तीन बलतकार चार चरस गाजा पांच हिंसा की वज़ा से मौत का डर हत्या बंदुकों और चाकों का स्कूल में डर सफल इंसान बनने की कोशिस करने के बजाए सिधानतों वाला इंसान बनने की कोशिस कीजिए अलबर्ट आइंस्टीन पुराने का मतलब किसी पिटे होना नहीं है कुछ लोग जिम्मेदारी, निष्ठा, कमिंटमेंट और देशवक्ती जैसे नयतिक मुल्यों को पुराना समझते हैं ये नयतिक मुल पुराने हो सकते हैं मगर इनका महत कभी खत्म नहीं हो सकता ये समय की कसुटी पर खरे उद्रे हैं और कभी पुराने नहीं परेंगे चाहे न्यूयार्क को नई दिल्ली हो या स्विर्जर्ड लेन हो इन मुल्यों का अर्थ सब जगा एक साही हैं ये सर्वव्यापी है मुझे किसी ऐसे इतिहास के दोर या संस्कृति के बारे में नहीं पता जिसने इन मुल्यों को सम्मान न दिया हो आज नयतिक मुल्य काफी नीचे गिर चुके हैं किसी भी समाज में अनयतिक्ता और नाइंसाफी से निरासा जन्म लेती है लालची और स्वार्थी लोग जो गलत फैदों की तलास में रहते हैं उन पर नयतिक चरित्र वाले लोगों दुआरा अंकुस लगाना जरूरी है हम जिंदगी के रास्ते से भटक गए हैं कोई भी समाज जिसने अपने सिथान्थ को खो दिया है वह विनास की और बढ़ रहा है इतियास गवा है कि जब भी नेतिक मुल्य और सिथान्थ गिरे तो समाज भी गिर गया लगवाग पचास साथ साल पहले अमिरिका जबरदस्त मंदी के दोर से गुजर रहा था उसकी एक तिहाई दोलत कुछ ही महिनों में बरबाद हो चुकी थी उत्पादन में 77% की गिरावट आ गई थी एक चोथाई मजदूर बेकार हो गए थे कई सहरों में स्कूल चलाना भी मुश्किल हो गया था न्यूयार के 20% स्कूली एस्ट्रेंट्स पोशन की कमी के सिकार हो चुके थे एक समय तो 34 मिलियन आदमी और बच्चे बगए किसी आमदनी के थे फिर भी इन गहरी मुश्किलों के दिनों में भूग तकलीफ और पीड़ा के बीच फ्रेंकलिन रूजबेल ने अपने राष्ट के लोगों से रेडियो पर कहा इसवर का सुप्र है कि हमारी मुश्किलें सिर्फ बोतिक और संसारिक चीजों को लेकर है अच्छाई क्या है अगर हम एक सर्वे करें और लोगों से पूछें आप क्या अच्छे हैं तो जाज़तर लोगों का जवाब होगा हाँ उनसे पूछें कौन सी चीज उन्हें अच्छा बनाती है तो जवाब होगा मैं धोखा नहीं देता इसलिए मैं अच्छा हूँ मैं जूट नहीं बोलता इसलिए मैं अच्छा हूँ मैं चोड़ी नहीं करता इसलिए मैं अच्छा हूँ अगर आप उपर दिये जबाब को चाचें और परकें तो पाएंगे कि उन में ज़्यादा दम नहीं है मगर इतनी सी बात से वे अच्छे नहीं बन जाते एक अच्छा इंसान तब बनता है जब वह वास्तव में अच्छे काम करता है ना कि तब जब वह गलत काम नहीं करता नेतिक मुल्यों वाला ब्यक्ति वही होगा जिसमें सच्चाई, दया, साहस, निष्ठा, दूसरों के भ्रोसें न्याई के लिए खड़े होते हैं जरुरत मंद की मदद करते हैं अपनी और अपने आसपास के लोगों की जिंदकी बहतर बनाते हैं अच्छाई को हर रूप में पहचानने के लिए खास एस्टेंडर्स और बेंचमार्सकों की जरुवत पड़ती है ये बेंचमार्क नेतिक या कानुनी या दोनों हो सकते हैं लेकिन बेंचमार्क सिर्फ गलत और सही के बीच के फर्क को नहीं बताते बलकि इनके बीच के धुंदले मुल्यों जो साफ नहीं है का भी समधान करते हैं कि क्या सही है और क किया ज्यादा बुरा है हमारे सिधन्तों का आस्तर कितना उचा है ऐसे हालात में आप क्या करेंगे एक आपको मालूम है कि आपके घर और रिल्वे के बीच का किराया 64 रुपिये है आप पहले भी इतना ही दे चुके हैं और आप जानते हैं कि यही सही किराया है मगर इस बार टेक्सी ट्राइवर 32 रुपिये मांग रहा है तो आप क्या करेंगे दो आप किसी होटल में खाना खा रहे हैं और आपने चार चीजे मंगवाई बै ती से उसने तीन ही चीजों का बील बनाया आप क्या करेंगे तीन आपका सबसे अच्छा दोस्त आख़री सांस ले रहा है और आप जीवन बीमा के एक एजेंट हैं वह एक लाख रुपिय का बीमा कराना चाहता है किसी को पता नहीं है और नहीं किसी को मालूम होगा कि आप का दोस्त मरने वाला है क्या आप उसे पॉलिसी बेचेंगे हर सिधान को कानून में नहीं बदला जा सकता ऐसे हालात में आप अपने बच्चों को क्या सलाह देंगे और जो सलाह देंगे क्या आप वैसा ही बेभार अपने जीवन में कर रहे हैं जन्म के साथ ही नेतिक्ता की सिक्षा हमें मिलनी लगती है और वह सारा जीवन साथ चलती है क्या हम अपना अनेतिक बेभार बदल सकते हैं हां हमें नेतिक सिक्षा की जरूरत है नेतिकता को क्या प्रभावित करता है लालच डर दवाव किसी भी तरह का दवाव अनेतिक काम को उचित नहीं बना सकता समानत कि निस्पाष्षता का बैभार दोनों एक ही नहीं है। उदाहरन के तोर पर एम-हस और दस्वी फेल को आप एक समान बेतन दे सकते हैं क्या नहीं लेकिन निस्पाष्षT Hir तो किया सबता हैं समानता काबिल्य становится है और निस्पाष्षत इंसानियत से पर मैं नेतिकता सिधान्तों का परभाव या अभाव हर किसी के काम में जलगता है लालची टॉक्टर बिना जरुवत के जाच और सरजरी करते हैं वकील सच को तोड़ते मरोड़ते हैं माबाप और बच्चे दोनों सफे जूट बोलते हैं एकाउंटेंट और सेक्रेट्री अक्सर गल सारीं कर रहे हैं समरिदी और स्इमेदारियां लाती है हम नेतिक और समाजिक मुल्यों को नश्ट करके उतियोग धंदें और देश का निर्मान नहीं कर सकते नेतिक नियमों को ना मानने की नतिजिये वैसे ही नहीं होते जैसे की कानूनी नियमों को ना मानने के होते हैं कुछ लोग कभी भी नेतिकता का पालन करने वाले नहीं बनेंगे वे सोचते हैं कि उन्होंने आसान रास्ता चुना है मगर सच तो यह है कि यह रास्ता कठीन है क्या आप खुद का सामना कर पाएंगे अगर आप अपने ग्राहकों को उचित सेवा ना दे क्या अपने बच्चों से डिंग हांकर आपको गर्व होगा क्या आप अच्छा महसूस कर पाएंगे अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आपका बेवार अनेतिक है स्वाभिमान और गर्व इंसान को सही रास्ते पर रखते हैं दूर अंदेसी लोग सेष्टा या उच्छा अस्तर क्यों नहीं हासिल करते इसका सबसे बड़ा कारण दूर अंदेसी की कमी है हमें अपनी नजर जो मुमकिन है उस से आगे ले जाना चाहिए आज हम जो कुछ भी देखते हैं वास्विक्ता बनने से पहले वह एक सपना ही था उच्छा सही रास्ता और सही उदेस के साथ जीएं क्या आपका कोई सपना है अगर है तो क्या क्या आपकी जिंदकी का हर दिन आपको अपने उदेस की नजदिक ले जा रहा है सलाह लेनी ही है तो उन लोगों से ले जो मुश्किलों के बावजूद भी सिधानतों पर ठिके रहे और कुछ कर दिखाया वह असफलता की मुर्ती सफलता का क्या रास्ता दिखाएगी जो खुद ही भटकी हुई है अगर उसे रास्ता ही मालूम होता तो क्या उस रास्ते पर वखभुत नहीं चलते जहां दूर अंदेसी एक साल के लिए हो तो फूल लगाईए जहां दूर अंदेशी दस साल के लिए हो तो पेड़ लगाईए जहां दूर अंदेशी अनंद काल के लिए हो तो लोगों का विकास कीजिए एक प्राचीन कहावत याद रखिए जितने वाले कोई अलग काम नहीं करते वे हर काम को अलग ढंक सिक करते हैं सीव खेडा झाल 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 झाल